तुम जाओगे जब इस लेक्चर के बाद, तो अगर तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने बैठोगे या तुम फिर ncert लगाने बैठोगे, जो भी लगाने लगोगे उसके लिए बहुत कुछ हेल्पफुल होने वाला है। सीके मतलब होता है बिल्कुल चमक गया, है ना। सीके मतलब होता है शॉर्ट में चमक गया। आई थिंक जो अर्जुना बैच वाले वो अच्छे से जानते हैं इस चीज़ को। अब ये देखो, अगर हम पढ़ते हैं जैसे मान लो Functions, तुम्हें पता होगा कि भाई बहुत ज़्यादा लेक्चर लगते हैं, अठारह अठारह बीस बीस लेक्चर लग जाते हैं दो दो घंटे के। उसको समराइज करके चार पाँच घंटे बनाना तो एक टास्क तो है ही है, है ना। तो mod sine x plus mod cos x की रेंज आती है पहले तो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए हम वो सवाल उठा रहे हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लोग ज़्यादा है, आठ लोग हैं अपने पास, बैठाना है आठ लोगों को तीन पांच सीटें में। तो पहले अपन को तो सबसे सीट सबको तो बैठा नहीं सकते हैं, तो आठ में से पांच लोगों को उठाएंगे फिर उनको बैठाएंगे ना। मॉड ऑफ एक्स से mod of x minus a की तरफ गए राइट, मॉड ऑफ एक्स से mod of x plus a गए लेफ्ट। तो लेफ्ट राइट अप डाउन कब होना है ये लिख लेना। Hello everyone, how are you all, कैसे हो सभी। तो हम लोग lakshya jee यूट्यूब के लिए स्टार्ट कर रहे होंगे सीरीज जिसमें कि relation and function one shot में कर रहे होंगे। एक एक functions का जो टॉपिक है सब कुछ कवर हो रहा होगा, Relation का भी एक एक टॉपिक जो है वो सब कुछ कवर कर रहे होंगे, और जितने भी इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं साथ में थ्योरी जो इंपॉर्टेंट है वो सब कुछ कवर हो रही होगी। ये पूरा वीडियो जो रहेगा उसमें सब कुछ तुम्हारा जो jee से related as well as boards के लिए सब कुछ के लिए पूरा हेल्पफुल होगा। तो मेक श्योर वीडियो को टिल तक एंड तक देखे ताकि तुम्हारे लिए हेल्पफुल है, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ किस किस सीक्वेंस में हमें फॉलोअप में लेना होगा, क्या क्या हम टॉपिक्स पढ़ेंगे, है ना। तो स्टार्ट करते हैं आप लोग, और जो कि है Relation And Function, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, क्योंकि Relation And Function अगर हमारा बहुत ज़्यादा अगर जो है हमारा स्ट्रेंथ बन जाती है तो इसमें हमारी ना लिमिट, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ेंगे। आगे जितने भी हम चैप्टर्स पढ़ेंगे तो उसमें काफ़ी कुछ हेल्पफुल रहेगा, खास करके अगर हम Relation And Function को स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं। तो हमारे पांच पार्ट में इसको हमने डिवाइड किया गया है, है ना। तो मैंने जो है इसको वन शॉट लेक्चर को जो है पांच जो है पार्ट में इसको डिवाइड कर दिया है। जो पहला पार्ट रहेगा वो Relation होगा। सेकेंड पार्ट है domain and the range of the different types of the functions. Relation मतलब जैसे कि Relation क्या होता है, डोमेन एंड रेंज क्या होती है Relation की, Types Of Relation क्या होता है हमारे पास। फिर मैंने बताया domain and range of different types of the functions, तो जो है कि डिफरेंट Types Of Function जैसे Polynomial Function क्या होता है, Trigonometric Function क्या होता है, Signum Function क्या होता है, Fractional Part Function क्या होता है, Modulus Function क्या होता है, जेईएफ Function क्या होता है। हर एक टाइप का functions में उसकी डोमेन कैसे निकालते हैं या उसकी रेंज कैसे निकालते हैं, या दो Function जब क्लब हो गए तो उसको हम कैसे निकालेंगे उसकी रेंज डोमेन, तो उस पर अपन डिस्कशन करेंगे। फिर क्लासिफिकेशन ऑफ Function, अब क्लासिफिकेशन ऑफ Function मतलब जिसमें कि जैसे वन वन हो गया, ऑन टू हो गया, जैसे हम Mapping Function कहते हैं तो वन वन हो गया, Onto Function हो गया, मैनी वन हो गया, इन टू Function हो गया। फिर इसमें जैसे अपन पीरियोडिक Function कैसे कहते हैं या इवन ऑड Function कैसे कहते हैं, बाउंडेड Function कैसे कहा जाता है, तो ये सब पार्ट अपन क्लासिफिकेशन ऑफ Function में पढ़ेंगे। फिर आता है फंक्शनल इक्वेशन, डिफरेंट टाइप्स की इक्वेशंस रहती है अपने पास, जैसे मान लो f x plus f of y is equal to f of x plus y है, या f x into f y is equal to f of x plus y है, या f x by f y is equal to f of x minus y है। तो डिफरेंट टाइप्स की हमारे पास इक्वेशंस है, उसको अपन डील करेंगे। फिर लास्ट में आता है अपने पास ग्राफ ट्रांसफॉर्मेशन।
ग्राफ ट्रांसफॉर्मेशन, जैसे मान लो एफ एक्स हमें गिवन है, हमें निकालना है एफ ऑफ मॉड एक्स निकालना है, या एफ एक्स हमें गिवन है, मॉड ऑफ एफ एक्स कैसे निकालना है, या G I F of F x कैसे निकालना है, एफ ऑफ माइनस एक्स कैसे निकालना है, minus of f of minus x कैसे निकालना है, एफ ऑफ मॉड एक्स कैसे निकालना है, मॉड ऑफ एफ एक्स कैसे निकालना है, वो हर एक टाइप के जितने भी टाइप ऑफ ग्राफ होते हैं वो सब कुछ अपन देखेंगे। एफ ऑफ ए एक्स का ग्राफ हो गया, जैसे मान लो साइन एक्स है, साइन टू एक्स का ग्राफ कैसे होगा, टू साइन एक्स का ग्राफ कैसे होगा, मॉड ऑफ एक्स है तो mod of x minus one का कैसे ग्राफ होगा, मॉड ऑफ एक्स प्लस वन का ग्राफ कैसे होगा, ये सब कुछ अपन बात करेंगे वन शॉट लेक्चर में। तो मैंने तुम्हें बता दिया कि Relation अपन पढ़ेंगे, उसमें Types Of Relation क्या आती हैं, डोमेन रेंज क्या आता है, इनवर्स ऑफ द Relation कैसे कहते हैं वो अपन देखेंगे। Domain and the range of the different types of function, जितने भी टाइप्स ऑफ Function होते हैं उसकी डोमेन कैसे निकाली जाती है, रेंज कैसे निकाली जाती है। उसके बाद आता है classification of function. Classification of function में वन वन कैसे, वन वन Function हो गया, या Onto Function हो गया, या इनटू Function हो गया, या मैनी वन Function हो गया, वो सब फंक्शनल इक्वेशन हो गई जो तुम्हें बताई, एंड ग्राफ ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। तो ये सब कुछ कवर हो रहा होगा वन शॉट लेक्चर में। ये स्टार्ट हो, एनर्जेटिक हो, जोश हाई है, let's start with the part of of relation. तो सबसे पहले अपन देखेंगे Relation क्या होता है, एक एक चीज बारीकी में, है ना। कुछ होमवर्क भी देंगे तो उसको तुम कमेंट करके बता देना कि सर इसको इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो हमारा answer ये रहेगा। एक एक चीज सुनना बिल्कुल, है ना। डेफिनेटली तुम देखोगे काफी कुछ हेल्पफुल होगा। तुम जाओगे जब इस लेक्चर के बाद, तो अगर तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाने बैठोगे या तुम फिर ncert लगाने बैठोगे, जो भी लगाने लगोगे उसके लिए बहुत कुछ हेल्पफुल होने वाला है। स्टार्ट करते हैं। चलिए, सबसे पहली चीज आ जाती है कि इसमें सर Relation क्या होता है ना, नाम से क्लियर है Relation. तो Relation के लिए हमारे पास क्या होता है, सेट से आता है। ये ये जो Relation आता है वो सेट से आता है। Relation क्या होता है हमेशा subset of A cross B. मैं एक बार डेफिनेशन पढ़ के दिखा देता हूं क्या लिखा हुआ है। Relation R, relation R from a non empty set, relation R from a non empty set, तो from a non empty set to a non empty set. Set होता है जिसके अंदर एलिमेंट्स डालते हैं, जैसे वन टू थ्री हो गया या ए बी सी हो गया, तो नॉन एम्प्टी मतलब एम्प्टी नहीं होना चाहिए, है ना। Non empty set A to the non empty set B is a subset of the product of A cross B. तो Relation हमेशा क्या होता है, वो हमेशा क्या होता है, subset of A cross B के बराबर। ये चीज ध्यान रखने वाली बात है। अब ए क्रॉस बी कैसे निकालेंगे उस पर अपन आएंगे, है ना। ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में लिखा होता है। The subset is derived by describing the relation between the first element and the second element of the ordered pair. तो यहां पे वर्ड लिखा हुआ है ऑर्डर्ड पेयर, यहां पे दिख रहा होगा ordered pair in A cross B. The second element is called the image of the first element. अच्छा जी, है ना। तो Relation क्या होता है हमारे पास, subset of A cross B के बराबर। ए और बी कैसे निकालेंगे, ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में। जो ए क्रॉस बी होगा वो हमेशा एक ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में होगा। ए और बी यहां पे क्या है, वो सेट है, ये क्या है, सेट सही है, है ना। तो अब देखते हैं कैसे अपन को निकालना है। मैं तुम्हें एक एग्जांपल के थ्रू समझाना चाहूंगा कि कैसे अपन निकालेंगे। जैसे कि मान लो लिखा हुआ है अपने पास जैसे मान लो कि सर ये कैसे अपन Relation निकालेंगे, जैसे मान लेते हैं एग्जाम्पल में, तो एग्जाम्पल के लिए ताकि तुम्हें पता चल जाए कि Relation कैसे निकालेंगे। ए कोई भी सेट है, कोई भी सेट एज्यूम कर सकते हो किसी भी पॉइंट का जो तुम्हें मन में आता है। तो ए हमने सेट को एज्यूम किया, उसके अंदर एलिमेंट डाल दिए कि ए के अंदर जो एलिमेंट है वो है वन टू थ्री, ठीक है। तो वन टू थ्री हमने एलिमेंट ले लिया, और बी के अंदर एलिमेंट जो ले लिए वो ले लिए ए और बी, है ना। तुम कोई भी एलिमेंट ले सकते हो, मैंने यहाँ पे छोटे एलिमेंट ले लिए, एक ले लिया वन टू थ्री ले लिया, और एक ले लिया ए और बी ले लिया। अब हमें क्या करना है, ए क्रॉस बी निकालना है। तो ए क्रॉस बी के लिए हमेशा क्या करेंगे, ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में लिखेंगे। कैसे बोले, ऑर्डर्ड पेयर। ऑर्डर्ड पेयर मतलब कैसे होगा, जैसे मान लो Relation जो आएगा वो ए क्रॉस सबसेट से आएगा, तो पहले ए क्रॉस बी निकालना तुम्हें सिखा देते हैं, ए क्रॉस बी कैसे निकलेंगे। सबसे पहले बनाएंगे करली वाला ब्रैकेट। क्या बोले, करली वाला एक ब्रैकेट बनाएंगे। अब यहां पे क्या लिखा हुआ है, ध्यान से देखना, यहां पे क्या लिखा हुआ है, वन टू थ्री लिखा है। यहां पे क्या लिखा हुआ है, ए और बी लिखा हुआ है। तो हमेशा ऑर्डर्ड पेयर मतलब पेयर के फॉर्म में होगा, होगा कि नहीं। तो हमेशा क्या करोगे, पेयर के फॉर्म में लिखोगे। तो जो पहला एलिमेंट उठाओगे वो कहां से उठाओगे, यहां से उठाओगे। क्या बोले, पहला एलिमेंट कहां से उठाओगे, यहां से उठाओगे। दूसरा एलिमेंट कहां से उठाओगे, वो यहां से उठाओगे। तो कैसे पेयर लिखोगे, पहले कैसे पेयर लिखोगे, वन कॉमा ए। तो पहले कैसे पेयर लिखोगे, वन कॉमा ए। पहले का, पहले के साथ क्या दोस्ती हो सकती है, वन के साथ ए के साथ दोस्ती हो सकती है, ऐसे करके वन के साथ ए की दोस्ती हो सकती है। फिर दूसरी वन के साथ बी की दोस्ती हो सकती है। अच्छा अच्छा जी, तो वन के साथ ए के साथ दोस्ती, वन के साथ बी के साथ दोस्ती, फिर उसके बाद टू के साथ ए की दोस्ती, जितनी दोस्ती बन सकती है, है ना। बट पहला एलिमेंट याद रखना वो ए से आएगा, ए क्रॉस बी लिखा है तो ए से पहली पहला एलिमेंट बनाना है, टू कॉमा ए हो गया। फिर दूसरा क्या हो गया, टू कॉमा बी हो गया, है ना। उसके बाद कितना हो गया, थ्री कॉमा ए आ गया। उसके बाद कितना आ गया, थ्री कॉमा बी आ गया, आ गया ना। तो ये आ गया ए क्रॉस बी। अब जो Relation आता है वो क्या आता है, subset of A cross B के बराबर, subset of A cross B. तो Relation जो आता है हमेशा वो किसका आता है, सबसेट और equal to A cross B के बराबर, है ना। तो वो Relation क्या आ सकते हैं अपने पास, सबसेट है। अब सबसेट मान लो एक भी हो सकते हैं एलिमेंट, जैसे यहाँ पे कितने एलिमेंट दिख रहे हैं, अगर तुम गिनती करो कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच और छह, है ना। तो यहाँ पे टोटल तुम्हें कितने दिख रहे हैं, छह एलिमेंट दिख रहे हैं, छह। तो यहाँ पे दिख रहे हैं छह एलिमेंट, सिक्स एलिमेंट्स है यहाँ पे, कितने हैं, सिक्स एलिमेंट्स है, सिक्स एलिमेंट्स। अब जो Relation हो सकता है उसमें क्या हो सकता है, किसी में एक एलिमेंट हो, हो सकता है दो एलिमेंट हो, हो सकता है तीन एलिमेंट हो, हो सकता है चार एलिमेंट हो, हो सकता है पांच, हो सकता है छह। तो Relation कैसा भी हो सकता है, बट इसका सबसेट होगा। ए और बी से बनने वाला जो, जैसे तुमने यहाँ पे ए क्रॉस बी बनाया है उसका सबसेट कहलाएगा। तो यहाँ पे जो Relation कहलाएगा, जैसे कि मान लेते हैं ये कहलाया वन कॉमा ए आ गया, तो ये भी एक Relation कहलाएगा, है ना। तो ये भी हमारे लिए Relation कहलाएगा। अगर मान लेते तुम दो एलिमेंट लिखते हो वन कॉमा ए और वन कॉमा बी, तो क्या ये Relation कहलाएगा? तो हाँ ये भी कहलाएगा।
तो वन कॉमा ए लिख लो, वन कॉमा बी लिख लो, फिर तीन के पेयर के फॉर्म में लिख लो, या चार के फॉर्म में लिख लिए, या पांच के फॉर्म में लिख लिए, तो क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, वो Relation कहलाएगा, ठीक है। तो बात क्लियर है, Relation जो आएगा वो हमेशा subset of A cross B होगा। ए और बी में क्या होना चाहिए, नॉन एम्प्टी सेट होना चाहिए। तो यहाँ पे नॉन एम्प्टी सेट मैंने उठाया, ए क्रॉस बी लिखना सिखाया कि कैसे अपन ए क्रॉस बी लिखेंगे, है ना, ये सारी चीजें जानकारी दे चुके हैं। अब यहाँ पे एक यूनिट होता है जो कि तुम लिख सकते हो अगर तुम्हारे काम का है तो। तो number of element in A cross B जो आता है, जो number of element in A cross B जो आता है वो आता है number of element in A into number of element in B. बहुत काम की चीज है ये, है ना। वैसे ये क्लास इलेवेंथ में ncert के पार्ट में होता है कि number of element in A cross B is equal to होता है number of element of A into number of element of B के बराबर ही आता है। तो अगर मान लेते हैं अगर ए और बी के बारे में एलिमेंट पता है, जैसे मान लेते हैं इसमें एलिमेंट थ्री है और इसमें एलिमेंट टू है, तो इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, थ्री इंटू टू सिक्स होता है, और वही वैल्यू आ रही है सिक्स के बराबर ही है, है ना। और यही वैल्यू अगर तुम देखोगे ये किसके बराबर आता है, ये इसी के बराबर आता है number of element in B cross A. तो जब बी क्रॉस ए भी निकालोगे तो वो भी सेम आ जाएगा। अब बी क्रॉस ए जब निकालोगे तो पहला एलिमेंट ए कॉमा वन आ जाएगा, ए कॉमा टू आ जाएगा, ए कॉमा थ्री आ जाएगा, इस तरीके से पेयर बनेंगे। पहला एलिमेंट अगर बी क्रॉस ए लिखा तो पहला एलिमेंट बी से उठाना होगा, ए क्रॉस बी में पहला एलिमेंट किससे उठाओगे, वो ए से उठा रहा होगे, तो पहला एलिमेंट जो आएगा वो ए क्रॉस बी में ए से आ रहा होगा। अगर बी क्रॉस ए की बात करो तो पहला एलिमेंट जो आएगा वो बी से आएगा, ये करेक्ट। I think relation वाला पार्ट तुम्हें क्लियर है, डेफिनेशन वाइज। तो Relation मैंने क्या बताया, relation is subset of A cross B के बराबर, है ना, हमेशा रहेगा। ए और बी जो हो सकते हैं, अब तुम बोलो सर Relation क्या होगा, subset of A cross B cross C हो सकता है क्या? वो नहीं हो सकता है ये, है ना। Relation जो हो सकता है वो दो से ही बनेगा, या ए क्रॉस ए हो गया, या बी क्रॉस ए हो गया, या सी क्रॉस ए सी हो गया, है ना। सेम सेम हो सकते हैं, but A cross B cross C से अपन Relation नहीं बना सकते। कोई पूछने मतलब दिमाग में आ रहा होगा कि ऐसे बना सकते क्या। अब इसमें मेन इंपॉर्टेंट आ जाता है कि टोटल नंबर ऑफ Relation क्या होते हैं। तो जो हमारे लिए टोटल नंबर ऑफ Relation आते हैं, है ना, टोटल नंबर ऑफ Relation, तो जो टोटल नंबर ऑफ Relation अगर हमने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमें पता है तो जो टोटल नंबर ऑफ Relation आ जाते हैं वो टू की पावर पी इंटू क्यू। तो जो Relation आ जाते हैं टू की पावर पी इंटू क्यू। अगर हमें number of elements in A पता है P, number of element in B पता है क्यू, तो टोटल नंबर ऑफ Relation जो आ जाएगा वो टू की पावर पी क्यू आ जाता है। अब अगर इसको सोचोगे कैसे, इसको बाइनोमियल के थ्रू एक्चुअली सोचा जाता है। जैसे मान लो इसको मल्टीप्लाई करके जैसे आया ना सिक्स आया, यहां से मल्टीप्लाई के number of element in A cross B निकाले तो सिक्स आया। तो हमारे पास क्या हो सकता है, मैंने बोला ना कि जैसे मान लो एक एलिमेंट हो सकता है या दो एलिमेंट हो सकते हैं या तीन एलिमेंट हो सकते हैं, तो सिक्स सी वन हो गया, सिक्स सी टू हो गया, सिक्स सी थ्री हो गया, सिक्स सी फोर हो गया, वहां से ये सीरीज बनती है। बट फिलहाल के लिए डायरेक्टली रिजल्ट याद रखें कि टू की पावर पी इंटू क्यू आ जाएगा। जैसे मान लेते हैं ए के अंदर एलिमेंट दिए हुए हैं, एग्जाम्पल में ए के अंदर एलिमेंट दिए हुए हैं वन कॉमा टू दिया हुआ है और बी के अंदर एलिमेंट जो दिया हुआ है वो थ्री कॉमा फोर दिया हुआ है। अब तुमसे पूछता है कि टोटल नंबर ऑफ Relation बता दो, है ना।
ऐसे दिया हुआ है कि ए के अंदर एलिमेंट जो दिए हैं वन कॉमा टू और बी के अंदर एलिमेंट जो दिए हुए हैं थ्री कॉमा फोर दिए हुए हैं। अब इसी में पूछ लिया कि टोटल नंबर ऑफ Relation क्या होगा, है ना। तो पहले गिनती करोगे कितने नंबर ऑफ एलिमेंट है। पहला टास्क यही होगा कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स को गिनती करना। तो यहाँ पे गिनती करोगे तो यहाँ पे कितने दिख रहे हैं, दो दिख रहे हैं। यहाँ पे भी गिनती करो तो गिनती करेंगे तो यहाँ पे कितने आ रहे हैं, दो आ रहे हैं। अच्छा, दो गुणे दो चार आ गया, है ना। मतलब टोटल नंबर ऑफ Relation जो आ जाएंगे, total number of a, number of element in A cross B कितना आ जाएगा, वो चार के बराबर आ जाएगा। बस इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, number of element of A into number of element in B. तो यहाँ पे अगर हमें टोटल नंबर ऑफ Relation चाहिए, क्या बोले, टोटल नंबर ऑफ Relation, तो टोटल नंबर ऑफ Relation जो चाहिए होगा, अगर अपने को चाहिए होगा टोटल नंबर ऑफ Relation, तो ये कितना आ जाएगा, टू की पावर फोर, तो ये कितना आ जाएगा, सिक्सटीन के बराबर। क्लियर? एक एक चीज हमने बता दी कि टोटल नंबर ऑफ Relation, इसमें हमने क्या क्या बताया फिर से हम बता देते हैं। हमने बताया कि Relation क्या होता है, तो Relation आता है हमेशा subset of A cross B, और number of element in A cross B जो आ जाएगा, number of element of A into number of element in B के बराबर। और अगर ए और बी के अंदर एलिमेंट हमें पता है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, number of element in A cross B जो आ जाएगा वो फोर के बराबर आ जाएगा। टोटल नंबर ऑफ Relation जो आ जाएंगे अपने पास वो कितने आ जाएंगे, सिक्सटीन आ जाएंगे। तो ये तो बातें होंगी कि यार ये बेसिक डेफिनेशन कि क्या होता है Relation, क्या मुद्दा होता है, तो ये सब चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब आता है इसमें domain and range of the relation, है ना, कि डोमेन क्या होगा, रेंज क्या होगा Relation की अगर हमें निकालना है तो। अगर मान लेते हैं पहले मैं सेट ले लेता हूं, सेट के अंदर एलिमेंट ले लेता हूं, उसके बाद मैं बता पाऊंगा कि डोमेन क्या होगा। तो वर्ड डोमेन क्या है यहाँ पे, रेंज क्या है, और इसी में एक वर्ड आ जाता है कोडोमेन। तो अगर तुम्हें डोमेन निकालना है, रेंज निकालना है और कोडोमेन निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे, domain, range and the codomain वाला part, domain, range and the codomain. तो डोमेन निकालने के लिए सबसे पहले एलिमेंट ले लेते हैं ए के अंदर। तो जो एलिमेंट ले लेते हैं ए के अंदर एलिमेंट ले लेते हैं वन टू एंड थ्री के बराबर, ठीक है। और बी के अंदर जो एलिमेंट ले लेते हैं वो ले लेते हैं ए बी सी के बराबर। तो जो बी के अंदर एलिमेंट ले लिया हमने वो कौन सा ले लिया, ए बी सी के बराबर। अब हमसे पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है कि domain and range and the codomain बताइए, domain, range and the codomain बताइए कि domain, range and the codomain क्या होगा। तो मैं पहले Relation डिफाइन कर देता हूं कि Relation जो डिफाइंड है, Relation वो डिफाइंड है अपने पास वन कॉमा ए, है ना, और इसके बाद डिफाइंड है two comma B and three comma B. तो ये हमें Relation डिफाइंड है, है ना, ये हमारे पास एक Relation डिफाइन है कि one comma A, two comma B and three comma B. इससे अपन को क्या निकालना है, डोमेन निकालना है, रेंज निकालना है और कोडोमेन निकालना है। किसकी निकालना है, Relation की निकालना है। किसकी निकालना है, Relation की डोमेन एंड रेंज ये। तो सबसे पहले क्या करेंगे अपन, एरो डायग्राम बनाएंगे। कैसे एरो डायग्राम, देखिए आसान पड़ता है। सबसे पहले क्या करो, one comma A, one two comma B, three comma B दिख रहा है, तो पहले वन का ए के साथ पेयर हो रहा है, टू के साथ, मतलब इस साइड वाला ए है, ए क्रॉस बी से बना होगा Relation. तो सबसे पहले क्या करो, ऐसे दो डब्बे बना लो, दो डब्बे, दो डब्बे ऐसे बढ़िया बेहतरीन तरीके से बन गए। अब क्या होगा कि जैसे दो अंदर जो एलिमेंट लिखे हैं, ए के अंदर जो एलिमेंट लिखे हैं वो यहाँ पे लिख लो, यहाँ पे लिख लिए वन टू थ्री, उस साइड में भी एलिमेंट लिख लो A comma B comma C A, है ना, इस तरीके से लिख लिए।
अब पहले पेयर देख लो कौन कौन सा पेयर बन रहा है, पेयर कौन सा बन रहा है। पहले इस साइड में वन टू थ्री लिख लिया, इस साइड में एबीसी। वन के साथ ए का पेयर बन रहा है, खींच दो लाइन, खींच दो भाई, चल भाई आपकी लाइन बन गई है। फिर टू के साथ बोलोगे बी का, अच्छा अच्छा टू के साथ बी का, चलिए टू के साथ बी का बन गया। फिर थ्री का किसके साथ बन गया, बी के साथ बन गया। तो जितने भी एरो थे खींच दिए, खच खच, तो ये सारे खींच दिए अपन ने ये। अब हमें क्या करना है, इस एरो डायग्राम से बताना है डोमेन क्या होगा, रेंज क्या होगा और कोडोमेन क्या होगा। देखिए डोमेन होता है और रेंज होता है कोडोमेन। कोडोमेन क्या होगा, जितने भी एलिमेंट सेट बी में लिखे हैं, जैसे यहाँ पे ए लिखा हुआ है, यहाँ पे बी लिखा हुआ है, जितने भी एलिमेंट सेट बी में होंगे वो हमेशा क्या कहलाएंगे, कोडोमेन। तो कोडोमेन में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। जो कोडोमेन है यहाँ पे कोडोमेन, तो यहाँ पे जो वर्ड दिख रहा है तुम्हें कोडोमेन, तो कोडोमेन क्या होगा, जितने भी एलिमेंट सेट बी के अंदर है, सेट बी, तो सेट बी वाले कोडोमेन कहलाएंगे। इसका मतलब क्या आ जाएगा, A comma B comma C के बराबर। मतलब इसमें तो कुछ सोचने वाला है ही नहीं झमेला, सोचने वाला पार्ट है कि डोमेन एंड रेंज वाले पार्ट में। कोडोमेन का I think clear है कि जो सेट बी के अंदर एलिमेंट आएंगे जो तुम्हें दिख रहे हैं एबीसी, वो कोडोमेन वाला पार्ट कहलाएंगे। अब आती है बारी सेट जो है डोमेन एंड रेंज की। तो अगर मैं डोमेन की बात करूं एकदम बेहतरीन वाले डोमेन की, तो जो डोमेन आ जाएगा वो हमेशा क्या आएगा, ए वाले साइड से आएगा। जितने में भी एरो बना है, एरो, तो एरो तो सभी में बना है, कोई दिक्कत नहीं। देखिए सब में एरो दिख रहा है, यहाँ पे भी एरो, यहाँ पे भी एरो, यहाँ पे भी एरो, तो जितने में भी एरो निकल रहा है वो डोमेन वाला पार्ट कहलाएगा। तो यहाँ पे अगर डोमेन बोलेंगे तो क्या आ जाएगा, वन टू थ्री। अगर यहाँ पे एरो नहीं बना होता तो उसको अपन नहीं कंसीडर करते, है ना। जैसे मान लेते थ्री में यहाँ पे एरो नहीं बना होता, ऐसे करके एरो जो जा रहा है ना वो नहीं बना होता तो हम फिर उसको डोमेन में कंसीडर नहीं करते। उस केस में डोमेन जो आ जाती है वो वन कॉमा टू आ जाती है। तो चलिए हमें ना कोडोमेन सर क्लियर हो गया, और इसके बाद अपन को कोडोमेन डोमेन अपने को क्लियर हो गया। अब बारी आ जाती है कि इसमें ना एक बेहतरीन वाली रेंज है ना। देखिए कोडोमेन अपन ने क्लियर कर लिया, डोमेन अपन ने क्लियर कर लिया, अब बारी आ जाती है इसमें रेंज क्या होगी। तो भाई साहब जो रेंज हो जाएगी, रेंज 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 रेंज, सोच के देखो जो रेंज आती है वो इमेज वाला पार्ट होता है, इमेज। तो रेंज हमेशा क्या होगी, इमेज होती है, इमेज इमेज इमेज, है ना। तो ये इमेज वाला पार्ट कहलाता है। तो इस साइड में जो भी बनेगा, जो बी वाले साइड में एरो से कनेक्टेड है, बी वाले साइड में जो एरो से कनेक्टेड है उसे अपन कहेंगे रेंज। मतलब यहाँ पे कनेक्टेड कौन सा है, ए कनेक्टेड है और बी कनेक्टेड है। सी के साथ कोई एरो नहीं बन रहा। देखो वन के साथ एरो बन रहा है ए का, टू के साथ एरो बन रहा है बी का, थ्री के साथ एरो बन रहा है सी का, तो सॉरी थ्री के साथ भी बी का बन रहा है, सी का तो एरो बन ही नहीं रहा है। तो सी अगर एरो में नहीं है तो उसको अपन कंसीडर नहीं करेंगे। तो जो भी पार्ट अपना कोऑर्डिनेट कर रहा है इमेज के साथ, बस वही पार्ट आएगा और कोई पार्ट नहीं आ रहा होगा। तो रेंज की अगर मैं बात करूं कि रेंज क्या आ जाएगा, वो कितना आ जाएगा, ए कॉमा बी के बराबर, है ना। एक बेहतरीन चीज अपन ने देख ली। तो बीच बीच में देख, इसलिए मैं बार बार वाइंड अप करते जाऊंगा, क्या क्या मैं बताते जा रहा हूं ताकि तुम्हें ध्यान रहे कि क्या, क्योंकि सब कनेक्टेड है ना, बाद में ऐसा ना हो कि यार यार सर Relation भूल गया फिर से मैं। तो Relation क्या होगा, वो हमेशा subset of A cross B होगा। टोटल नंबर ऑफ Relation कोई पूछेगा तो टू की पावर पी इंटू क्यू आ जाएगा, वेयर पी जो कहलाता है number of elements in A, B जो कहलाएगा वो number of elements in B के बराबर।
अब अगर जैसे मान लो number of element in A cross B निकालना है तो वो आता है number of element in A into number of element in B. फिर आता है डोमेन एंड रेंज। तो डोमेन वाला पार्ट बताया जो हमारा ए वाले साइड से जा रहा है, जैसे ए क्रॉस बी है तो ए वाला शायद इनपुट वाला साइड जिसे अपन कहेंगे वो हमारा कहलाएगा, और जो रेंज वाला पार्ट है वो आउटपुट वाला पार्ट कहलाएगा। अगर मैं कोडोमेन की बात करूं तो वो हमेशा सेट बी वाला जो पार्ट होगा वो हमेशा क्या आ जाएगा, कोडोमेन वाला पार्ट आएगा। इतना तक क्लियर है। एक एक चीज हमने बता दी। इस टाइप के अगर तुम्हें क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है कि सर ये डोमेन रेंज वाले, क्योंकि इसमें jee में तो नहीं आएगा कि डोमेन रेंज, ये एक बहुत ही बेसिक पार्ट हो जाता है, तो क्लास इलेवन की ncert में दिया हुआ है ये, तो इस चीज को तुम प्रैक्टिस कर सकते हो, जैसे ऑर्डर्ड पेयर वगैरह हो गया या domain and range of the relation, अगर तुम चाहो इसको प्रैक्टिस करना, ठीक है। अब मेन मुद्दा आता है ना ग्यारहवीं कक्षा में सबसे मेन, सॉरी बारहवीं कक्षा में सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है Types Of Relation. वहां पर तो क्या था, जैसे मान लो क्लास इलेवन का जो मैंने अभी तक तुम्हें बताया वो क्लास इलेवन का पार्ट था। क्लास इलेवन में बताया जाता है कि क्या डेफिनेशन है Relation की, क्या होता है टोटल नंबर ऑफ Relation कैसे निकालते हैं, या हमारे पास आता है नंबर ऑफ जो है number of element in A cross B, या ऑर्डर्ड पेयर कैसे लिखते हैं अपन नहीं है तो ऑर्डर्ड पेयर भी तुम्हें लिखना सिखाया। फिर हमने बताया domain and range of the relation, relation function नहीं, Function तो अपन देखेंगे, domain and the range of the relation, तो वो भी हमने तुम्हें बता दिया। अब बारी आ जाती है टाइप्स ऑफ द Relation. क्या बोले, टाइप्स ऑफ द Relation की, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा हैवी लेवल के इंपॉर्टेंट। यही तुम्हारा क्लास ट्वेल्व के ncert में दिवन है, है ना, जो टाइप्स ऑफ द Relation की बात करो तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ Relation होता है, different types of the relation. तो जो सबसे पहले Relation आ जाता है, अब देखिए Relation अपने को क्लियर है तो हमें समझने में बहुत आसानी पड़ेगी कि टाइप्स में ऑफ द Relation में गया। तो सबसे पहला जो टाइप आ जाता है मेरा वो क्या आ जाता है अपने पास, एम्प्टी Relation आ जाता है। क्या बोले, एम्प्टी, एम्प्टी, खाली खाली खाली, वॉइड Relation अपन कहेंगे ये, है ना। तो Relation जब भी सबसेट आ जाएगा फाई, नाम से क्लियर है कि एम्प्टी मतलब खाली होना चाहिए, तो void relation, let A be the set, उस एम्प्टी Relation क्या कहलाएगा, जिसका कि सबसेट जो आ जाएगा वो फाई आ जाएगा। अगर फाई आ गया Relation में, फाई फाई, तो जब भी फाई आ गया तो उसमें अपन क्या कहेंगे, वॉइड Relation कहेंगे, या तो फिर वो एम्प्टी Relation कहेंगे, ये वॉइड Relation कहेंगे या तो फिर एम्प्टी Relation कहेंगे ये, है ना। जैसे कि मान लो एग्जाम्पल में अगर उनको सर हमें समझना है कि क्या एग्जाम्पल है ये, जैसे मान लेते हैं ए अगर हमने एलिमेंट लिया, ए के अंदर एलिमेंट लिया वन कॉमा टू कॉमा थ्री, है ना, ऐसे करके हमने एलिमेंट ले लिया वन कॉमा टू कॉमा थ्री के बराबर, और हमने ना एक Relation डिफाइन किया, Relation Relation, तो Relation हमने डिफाइन किया कि ए क्रॉस ए से बनना चाहिए, जो सबसेट आना चाहिए वो ए क्रॉस ए से बनना चाहिए, और हमारे पास mod of A minus B की जो वैल्यू आनी चाहिए वो सेवन आनी चाहिए, where A comma B belongs to a capital A, मतलब ए और बी जो एलिमेंट आएंगे वो ए से आएंगे, और mod of A minus B की वैल्यू सेवन आनी चाहिए। क्या कभी ऐसा बन सकता है?
जैसे ए और ए, ए और ए से ही उठाने तो मैं ए के अंदर भी एलिमेंट वन टू थ्री है, तो ऐसा कभी पॉसिबल होगा ऑर्डर्ड पेयर जिसमें कि सेवन माइनस में आ जाएगा? होगा ही नहीं। जैसे वन कमा वन रखोगे यहाँ पे तो जीरो हो जाएगा, हो जाएगा ना वन कमा वन। इवन अगर वन कॉमा टू रखोगे तो वन हो जाएगा, वन कॉमा थ्री रखोगे तो टू आ जाएगा। कभी भी ये सेवन नहीं बन पाएगा। अगर फाइव भी रख दे, मान लो फोर भी रख दे, तब भी नहीं बन पाएगा, है ना। तो ये एक Relation जो एग्जाम्पल अगर देखना चाहिए कि सर इसका एग्जाम्पल कैसे बनेगा एम्प्टी Relation का, तो ये एक एग्जाम्पल है। ऐसे बनने के लिए तो बहुत सारे बन सकते हैं, मैंने एक बता दिया ताकि थोड़ा सा चमक जाए, अच्छा अच्छा इस तरीके से होगा, ठीक है। तो I think तुम्हें एम्प्टी Relation क्लियर होना चाहिए कि जो एम्प्टी Relation होगा या तो एक वॉइड Relation जो आएगा वो क्या कहलाएगा हमारा Relation. एक एग्जाम्पल तुम्हें बता दिया जो कि फाइव के तरह आएगा ना। तो सबसे छोटा सेट जो आ जाता है, smallest set, smallest relation, sorry अगर हम स्मॉलेस्ट Relation कोई पूछेगा तो वो ये एम्प्टी Relation आ जाता है, स्मॉलेस्ट Relation. तो जो स्मॉलेस्ट Relation आ जाएगा, सबसे छोटा Relation, स्मॉलेस्ट, इससे छोटा तो हो नहीं सकता। तो अगर स्मॉलेस्ट कोई पूछे तो क्या आ जाएगा, एम्प्टी Relation या तो वॉइड Relation. फिर आ जाता है यूनिवर्सल Relation. देखिए नाम से क्लियर, यूनिवर्सल मतलब बहुत बड़ी चीज, बहुत बड़ी चीज। तो इसमें जितने भी एलिमेंट है ए क्रॉस ए वाले, वो अगर सारे कवर हो गए, वो अगर सारे कवर हो गए ए क्रॉस ए वाले जितने भी अगर एलिमेंट है वो सारे कुछ कवर हो गए, तो ये हमारा जो Relation कहलाएगा वो यूनिवर्सल Relation कहलाएगा। मतलब उसमें वन कमा वन का ही पेयर आ जाए। जैसे मान लो ए के अंदर हमने वन टू थ्री लिया और Relation एक ऐसा डिफाइन किया जिसमें कि सारा कुछ कवर कर जाए, मतलब वन कमा वन भी कवर कर गया, फिर उसके बाद जो है तुम्हारा वन कॉमा टू भी कवर कर गया, वन कॉमा थ्री भी कवर कर गया, थ्री कॉमा वन भी कवर कर गया। ऐसा Relation अगर डिफाइन हो गया तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वो एक यूनिवर्सल Relation आ जाएगा, यूनिवर्सल Relation आ जाएगा। तो यूनिवर्सल मतलब एक लार्जेस्ट Relation पॉसिबल है। और अगर मान लो मैं पूछूं कि एम्प्टी Relation, वो सबसे छोटा Relation पॉसिबल है, लार्जेस्ट हो गया, सबसे लार्जेस्ट, इससे लार्जेस्ट पॉसिबल नहीं है ये, ठीक है। फिर आ जाता है आइडेंटिटी Relation, आइडेंटिटी है ना, इसको भी देखेंगे अपन क्वेश्चंस के थ्रू भी देखेंगे। आइडेंटिटी Relation, आइडेंटिटी से नाम से क्लियर है, आइडेंटिटी मतलब आएगा हमेशा ए कॉमा ए का पेयर आना चाहिए। तो आइडेंटिटी मतलब क्या आ जाएगा, ए कॉमा ए का पेयर आना चाहिए और कोई पेयर नहीं आना चाहिए। जैसे ए के अंदर वन टू थ्री है तो Relation जो आ जाएगा वो ए क्रॉस ए से ही बनेगा। तो इसमें जो पेयर बनने चाहिए वो वन कॉमा वन का बनना चाहिए, टू कॉमा टू का बनना चाहिए और थ्री कॉमा थ्री का, है ना। Identify the relation, in other words relation I A, जो आई ए अगर लिखा हुआ है इसका मतलब आइडेंटिटी Relation की बात चल रही है। If every element of the set A is related to itself, तो every element of set A is related to itself, मतलब खुद से एक Relation बना के चले। इसका एग्जाम्पल के थ्रू बताइए सर, एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। जैसे मान लेते हैं ए के अंदर मैंने एलिमेंट ले लिया वन टू थ्री, है ना, तो Relation जो है आइडेंटिटी Relation निकालना है, आइडेंटिटी, तो ये जो बनेगा वो ए क्रॉस ए से बनेगा। देखिए सब कुछ अपन ए क्रॉस ए से ही बात कर रहे हैं। एम्प्टी Relation हो गया, यूनिवर्सल Relation हो गया, आइडेंटिटी Relation हो गया, ये सब कुछ ए क्रॉस ए से ही अपन डील करते हैं। अब आता है आइडेंटिटी, इसमें Relation क्या आएगा, तो आइडेंटिटी वाला जो पेयर आएगा वो हमेशा क्या आएगा, ए कॉमा ए का पेयर आएगा। अब इसमें कोई छूटना नहीं चाहिए।
छूटना मतलब जैसे मान लो आधा लिख दिया आधा नहीं लिखे तो फिर नहीं कहलाएगा आइडेंटिटी। तो ये वन कॉमा वन कहलाएगा, टू कॉमा टू कहलाएगा और थ्री कॉमा थ्री कहलाएगा। तो आइडेंटिटी Relation में सिर्फ और सिर्फ यही पेयर आने चाहिए। अगर इसमें तुम एक्स्ट्रा रख देते हो, एक्स्ट्रा इन सेंस, अगर मान लेते हैं जैसे मान लो एक Relation डिफाइन किया तुमने, यहाँ पे वन कॉमा वन रख दिया, टू कॉमा टू रख दिया और थ्री कॉमा थ्री रख दिया और वन कॉमा टू भी रख दिया, क्या ये आइडेंटिटी Relation कहलाएगा? तो ये आइडेंटिटी नहीं कहला पाएगा। अगर तुमने एक्स्ट्रा डाल दिया फिर नहीं कहलाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ आइडेंटिटी Relation किस केस में कहलाएगा? जब यहाँ पे one comma one, two comma two और थ्री कॉमा थ्री का पेयर आ रहा होगा। इसके अलावा अगर आएगा तो फिर अपन नहीं कंसिडर करेंगे, है ना। तो एम्प्टी मतलब हो गया सबसे छोटा वाला, यूनिवर्सल मतलब जिसमें सारे पेयर मेरे कवर कर जाएं अपने पास। आइडेंटिटी Relation कौन सा कहलाएगा? One comma one, two comma two and three comma three के बराबर ही है, है ना। अगर ए के अंदर एलिमेंट चार है तो फिर one comma one, two comma two, three comma three and four comma four के बराबर, है ना। तो ये हो गया आइडेंटिटी Relation. अब आ जाता है अपने पास रिफ्लेक्सिव Relation. रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव नाम ये याद रखना है। देखिए नाम से, नाम के बिना फिर अपन अधूरे हैं ये, तो ये सब नाम तुम्हें याद रखना है कि आइडेंटिटी क्या होता है या रिफ्लेक्सिव क्या होता है। और जितने भी अपन ने देखे, अपन ने यूनिवर्सल हो गया, एम्प्टी या तो वॉइड हो गया, अभी और भी देखेंगे सिमेट्रिक हो गया, ट्रांजिटिव हो गया, एक एक वर्ड को अपन ट्रैक करेंगे क्योंकि इसी से अपने पास jee में क्वेश्चंस आ रहे होंगे या तुम्हारा जो ncert भी तुम करोगे। रिफ्लेक्सिव Relation हो गया, a relation R on the set A is said to be the reflexive, is said to be the reflexive if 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 every element, देखो यहां पे लिखा हुआ है every element of A is related to itself. अच्छा, तो फिर अंतर क्या हुआ? आइडेंटिटी में भी आपने यही कहा था कि every element of A is related to itself, तो आइडेंटिटी और इसमें अंतर क्या है? Identity relation is a non void set, is always a reflexive. तो अगर कोई आइडेंटिटी Relation है, है तो वो रिफ्लेक्सिव जरूर होगा, वाइसा वर्सा ट्रू नहीं आएगा, रिफ्लेक्सिव Relation जरूर होगा। However a reflexive on A is not necessarily, देखो यहां पे वर्ड लिखा हुआ है not necessarily, मतलब जरूरी नहीं है कि वो आइडेंटिटी हो। इसका मतलब ये होगा कि अगर कोई आइडेंटिटी Relation है, अगर लिखा हुआ है आइडेंटिटी Relation, वो 101% रिफ्लेक्सिव है, बट अगर रिफ्लेक्सिव लिखा हुआ है तो वो आइडेंटिटी नहीं कहलाएगा। कहने का क्या मतलब है, जैसे मान लो मैं तुम्हें एक एग्जांपल बताता हूं, एग्जांपल से हमें एक और अच्छी क्लैरिटी मिलेगी एग्जांपल के थ्रू, तो एग्जांपल के थ्रू देखते हैं अपन ये, तो इससे एक अच्छी अपने को पकड़ मिलेगी कि क्या मैं कहना चाह रहा हूं। जैसे मान लेते हैं ए के अंदर मैंने एलिमेंट लिए वन टू थ्री, ए के अंदर हमने एलिमेंट लिया वन टू थ्री, तो ए के अंदर एलिमेंट लिए वन टू थ्री, थोड़ा आसान पड़ता है इसलिए हमेशा वन टू थ्री उठाएंगे तो तुम्हें थोड़ा सोचने में भी ईजी जाएगा। तो अगर मैं कोई Relation डिफाइन करता हूं, यहां से एक Relation डिफाइन किए, तो जो Relation है जैसे मैंने ऐसे डिफाइन किया कि वन कॉमा वन हो गया, टू कॉमा टू हो गया, थ्री कॉमा थ्री हो गया, फिर आ गया वन कॉमा टू आ गया। ऐसे करके हमने एक Relation डिफाइन किया कि वन कॉमा वन हो गया, टू कॉमा टू हो गया, थ्री कॉमा थ्री हो गया, वन कॉमा टू आ गया। अब हमें क्या करना है?
अब हमें क्या करना है, जब हमने ये कर लिया तो हमें बताना है कि कौन सा, मतलब ये आइडेंटिटी Relation है कि रिफ्लेक्सिव Relation है। देखिए मैंने आइडेंटिटी के केस में कहा था कि सिर्फ और सिर्फ ए कॉमा ए का पेयर आना चाहिए और कोई पेयर नहीं आना चाहिए, यही बताए थे कि नहीं? आइडेंटिटी वाले केस में हमने यही बताया था कि सिर्फ और सिर्फ यही पेयर आना चाहिए और कोई पेयर एग्जिस्ट नहीं करना चाहिए। बट यहाँ पे तो एक्स्ट्रा आ रहा है, एक्स्ट्रा वाले केस में रिफ्लेक्सिव को चलेगा, बस उसमें यह कंडीशन है कि ए कॉमा ए का पेयर आना चाहिए, इसके अलावा अगर आ जाता है तो उसको कोई दिक्कत नहीं है ये। तो अगर ये जो एग्जाम्पल लिखा हुआ है ये क्या लिखा हुआ है, ये एक रिफ्लेक्सिव तो कहलाएगा। कोई पूछे क्या ये रिफ्लेक्सिव कहलाएगा तो तुम्हें बोलना यस। अगर कोई पूछे आइडेंटिटी कहलाएगा तो आइडेंटिटी के केस में अपन कुछ कह नहीं सकते। तो जो आइडेंटिटी जो आ जाएगा आइडेंटिटी, तो आइडेंटिटी नहीं कहलाएगा, रिफ्लेक्सिव जरूर कहलाएगा बट आइडेंटिटी नहीं कहलाएगा, है ना। तो ये ध्यान दे दिए कि भैया रिफ्लेक्सिव जरूर कहलाएगा, फिर ये आइडेंटिटी नहीं कहलाएगा, है ना। तो इस चीज को ध्यान से देख लिए, reflexive as well as identity. Identity के केस में अगर इसकी आइडेंटिटी Relation लिखना है आइडेंटिटी, तो वो सिर्फ एक ही Relation पॉसिबल है, one comma one, two comma two and three comma three. Extra इसमें लिख नहीं सकते हैं। रिफ्लेक्सिव के केस में तुम कितने भी एक्स्ट्रा लिख सकते हो, एक क्या दो तीन चार पांच, जितने भी तुम लिखना चाहो वो सब कुछ लिख सकते हो। तो ये हो गया रिफ्लेक्सिव और आइडेंटिटी में जो फर्क मैंने बताया है, है ना। तो ये रिफ्लेक्सिव हो गया, आइडेंटिटी हो गया। फिर आता है सिमेट्रिक Relation. क्या बोले? सिमेट्रिक। सिमेट्रिक मतलब क्या होगा? सिमेट्रिक नाम से क्लियर है, सिमेट्री है ना, जैसे इमेज जैसे बननी चाहिए। तो सिमेट्री मतलब हो गया जैसे अगर ए कॉमा बी का अगर पेयर आ रहा है, क्या बोले? सिमेट्री Relation क्या कहलाएगा? अगर ए कॉमा बी का पेयर आ रहा है, ए कॉमा बी, तो अगर ए कॉमा बी का पेयर आ रहा है तो बी कॉमा ए का भी पेयर आना पड़ेगा। कई बार इसको इस फॉर्म में भी लिखा होता है, ए आर बी, ऐसे करके लिखा हुआ है ए आर बी। इसका मतलब होता है ए का Relation है बी के साथ। इसका मतलब क्या होता है, कोई पूछे हिंदी में क्या अनुवाद है इसका, तो ए का Relation है बी के साथ, तो ए का Relation है बी के साथ, है ना। तो ये ध्यान रखना है, है ना। अगर ऐसा लिखा हुआ है तो घबराने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। तो ए आर बी लिखा हुआ है तो स्मॉल ए आर बी लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि ए का साथ Relation जो है वो बी का है, और बी आर ए लिखा हुआ है मतलब क्या कहलाएगा, बी का Relation है ए के साथ। तो बी का Relation ए के साथ है, ए का Relation बी के साथ है ये। तो अगर ए कॉमा बी का पेयर आ रहा है तो बी कॉमा ए का भी पेयर आना पड़ेगा ये, है ना। सर एग्जाम्पल के बाद साथ बताइए सिमेट्रिक Relation क्या होता है, है ना। तो पहले अपन सिमेट्रिक Relation समझ लेते हैं, उसके बाद आएंगे अपन इक्विवेलेंस वगैरह जो Relation है ये, है ना, और ट्रांजिटिव Relation. तो सिमेट्रिक का मैं यहाँ पे तुम्हें एक एग्जाम्पल दिखा देता हूँ ताकि एक थोड़ी सी बेटर वे में क्लियर हो जाए ये। तो ये आता है सिमेट्रिक का एग्जाम्पल, सिमेट्रिक का एग्जाम्पल ताकि तुम्हें एक बेहतर वे में क्लियर हो जाए, है ना। तो मैंने क्या बताया सिमेट्रिक के केस में क्या बताया, अगर ए कॉमा ए का पेयर आ रहा है ए कॉमा बी का, तो बी कॉमा ए का भी पेयर आना मस्ट है, मस्ट है ना। जैसे मान लो हमने एक, एक सेट ए डिफाइन किया, जो Relation बनेगा वो ए क्रॉस ए से बनेगा अपने पास। तो Relation एक डिफाइन की कि भैया इसके जो ऑर्डर्ड पेयर आएंगे वो इस तरीके से आएंगे, वन कॉमा टू आएगा, टू कॉमा वन आएगा, थ्री कॉमा टू आएगा एंड सो ऑन। बस इतना हमने लिख दिया। फिर तुमसे पूछा क्या ये सिमेट्रिक Relation कहलाएगा, तुम बोलोगे कतई नहीं कहलाएगा, है ना। क्यों नहीं कहलाएगा? देखो यहाँ पे वन कॉमा टू का पेयर आ रहा है तो टू कॉमा वन का पेयर आ रहा है, आ रहा है ना। ए कॉमा बी आ रहा है तो बी कॉमा ए का पेयर आ रहा है, बट थ्री कॉमा टू आ रहा है तो टू कॉमा थ्री कहाँ है? नहीं है ना, नहीं है। तो अगर एक भी मिस हो गया तो मिस हो गया, ऐसा नहीं एक हो गया तो चलो अपना काम हो गया, नहीं, हमें सारे जितने भी ए बी कॉमा ए के पेयर है वो सब कुछ होने चाहिए। तो तुम क्या कहोगे, ये नॉट है, है ना। तो ये वाला एग्जाम्पल नहीं है ये, है ना। तो परफेक्ट इसका answer क्या आ जाएगा, जैसे मान लो इसका परफेक्ट answer लिखना है तो कितना आ जाएगा, वन कॉमा टू लिखा हुआ है, टू कॉमा वन लिखा हुआ है, थ्री कॉमा टू लिखा हुआ है और टू कॉमा थ्री कहलाएगा, करेक्ट। तो ये आ जाएगा हमारा परफेक्ट वाला और answer आ गया। देखिए यहाँ पे ए कॉमा बी था, बी कॉमा ए का भी पेयर आ गया, देख सकते हो यहाँ पे पेयर बन गया इसका, और ये भी इसका पेयर बन गया, बन गया ना। एक बेहतरीन लेवल में तुम्हें पेयर दिख रहा होगा। अब अगर मैं एक और चीज बताना चाहूं कि जैसे मान लो सर ए कॉमा ए का बस पेयर लिखा हुआ है तो क्या वो सिमेट्रिक कहलाएगा? यस यस यस। अगर सिर्फ मान ले लिखा हुआ है वन कॉमा वन, सिर्फ वन कॉमा वन, तो क्या ये सिमेट्रिक Relation कहलाएगा? हाँ, ये वन कॉमा वन ऑलरेडी एक छुपा होता है यहाँ पे वन कॉमा वन, वो हमें दिखता नहीं है। जैसे सेट में अपन लिखते हैं ना तो जो एलिमेंट जो रिपीट करते हैं तो उसको हम बार बार नहीं लिखते हैं। जैसे स्कूल का एग्जाम्पल के सोचो तो कैसे लिखते हो, S C H O L, double O नहीं लिखना लिखते हो ना, तो रिपीटेशन वाले होता है उसको नहीं लिखा जाता है। तो वन कॉमा वन जो है पेयर वहां पे दिख नहीं रहा है, बट ये हमारा सिमेट्रिक Relation कहलाएगा, तो ये सिमेट्रिक कहलाएगा ये, ठीक है। तो सिमेट्रिक में अगर ए कॉमा ए का पेयर है तो उसमें तुम्हें सोचना ही नहीं है, वो तो ऑलरेडी है सिमेट्रिक है। मतलब वहां पे भी था ए कॉमा ए वाले पेयर जो है तीनों आने चाहिए, जैसे मान लो वन टू थ्री है तो तीनों आने चाहिए रिफ्लेक्सिव और आइडेंटिटी के लिए। यहाँ पे एक भी लिखा है तब भी वो सिमेट्रिक Relation कहलाएगा। तो I think symmetric वाला पार्ट तुम्हें क्लियर होना चाहिए, सिमेट्रिक मैंने क्या कहा। अब आता है ट्रांजिटिव वाला, है ना। तो सिमेट्रिक मेरा बता दिया कि सिमेट्रिक क्या होता है। देखिए हम पढ़ते जा रहे हैं तो तुम्हें चीजें ध्यान भी रखना है, ऐसा नहीं कि ध्यान ही नहीं रखेंगे, है ना। स्ट्रेस दे रहे इस चीज का, क्योंकि अभी तो देखो Relation जैसे फिनिश होगा फिर Function आ जाएगा, functions के बाद बहुत सारी चीजें, क्लासिफिकेशन ऑफ Function हो गया, डोमेन रेंज हो गया, बहुत कुछ सीखना बाकी है ना। तो इसी चीज में अगर उलझ जाएंगे तो फिर आगे जाके तो बहुत ज्यादा उलझ जाएंगे, इसलिए आसान है, बस धीरे धीरे ध्यान से देखिए बस क्या क्या मैं कर रहा हूँ। Let A be the any set is said to be the transitive. Transitive कब कहेंगे? ट्रांजिटिव जब ए कॉमा बी का पेयर है, देखिए ध्यान से सुनना, और अगर बी कॉमा सी का पेयर है, अगर ये दोनों पेयर आ रहे हैं तो ये षड्यंत्र में ये पेयर आना चाहिए। ये अगर ए कॉमा बी का पेयर आ रहा है, बी कॉमा सी का पेयर आ रहा है, तो ए कॉमा सी का भी पेयर आना ही पड़ेगा, नहीं आएगा तो ट्रांजिटिव नहीं कहलाएगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है शॉर्ट में ए आर बी लिखा हुआ है, बी आर सी लिखा हुआ है, अगर ये दोनों आ रहे हैं तो ए आर सी को भी आना ही पड़ेगा। फिर A comma B comma C belongs to an A के बराबर। विथ एन एग्जाम्पल अपन देखते हैं, समझते हैं, उसके बाद फिर और भी चीजें अपन पढ़ेंगे। तो ये आता है ट्रांजिटिव Relation का एग्जाम्पल। सर वो ट्रांजिटिव का एग्जाम्पल हो जाता ना तो एक बेहतरीन लेवल का काम हो जाता, थोड़ा समझ में आ जाता कि क्या बातें चल रही है। मैं ट्रांजिटिव Relation का तुम्हें एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे ये ए के अंदर तो हमेशा वन टू थ्री लेके चलते हैं, थोड़ा आसान पड़ता है अपन इसीलिए।
तो ए के अंदर जो एलिमेंट ले लिया मैंने वन टू थ्री ले लिया, ठीक है। अब हम Relation को डिफाइन करते हैं, Relation है ना, तो Relation को डिफाइन करते हैं, कोई भी एक Relation है, तो जैसे हमने डिफाइन किया, यहाँ पे आ गया वन कॉमा टू आ गया, ऐसे करके डिफाइन किया, फिर आ गया टू कॉमा थ्री आ गया, उसके बाद आ गया वन कॉमा थ्री आ गया, ऐसे करके हमने Relation डिफाइन किया, है ना। वन कॉमा टू डिफाइन किया, टू कॉमा थ्री डिफाइन किया और वन कॉमा थ्री। अब अगर इसको ध्यान से देखने की कोशिश करोगे ध्यान से, तो मैंने क्या कहा था, अगर ए कॉमा बी का पेयर है, ध्यान से देखना, अगर ए कॉमा बी का पेयर है और अगर बी कॉमा सी का पेयर है तो ए कॉमा सी का भी पेयर आना पड़ेगा, वरना फिर ट्रांजिटिव नहीं कहलाएगा। कुछ और कहलाएगा हमें कोई मतलब नहीं है, बट ट्रांजिटिव नहीं कहलाएगा। तो A comma B, B comma C आ रहा है तो ए कॉमा सी का आना जरूरी है, हंड्रेड वन परसेंट भाई साहब, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ए ये लिखा हुआ है, देखो ए यहाँ पे लिखा हुआ है, बी यहाँ पे लिखा है, बी यहाँ पे लिखा है, सी यहाँ पे लिखा हुआ है, तो दिख रहा है तुम्हें A comma B, B comma C, तो यहाँ पे क्या आ गया, ए कॉमा सी आ गया, मतलब टू और टू अपना कैंसिल हो गया और वन कॉमा थ्री आ गया। तो ये एग्जाम्पल है प्रॉपर प्रॉपर ट्रांजिटिव Relation का, तो ये प्रॉपर ट्रांजिटिव Relation का कहलाएगा। अगर सिर्फ ए कॉमा ए का पेयर पड़ा होता तो ये ट्रांजिटिव भी कहलाता है, है ना। सिमेट्रिक तो कहलाता है, जैसे मान लो सिर्फ लिखा हुआ है Relation में सर वन कॉमा वन लिखा हुआ है और कुछ नहीं लिखा हुआ है, तो क्या ये ट्रांजिटिव कहलाएगा? यस, ये ट्रांजिटिव भी कहलाएगा, क्योंकि ये छुपे होते हैं। जैसे यहाँ पे तीन बार छुपा होगा, A comma B, B comma C, A comma C. तो अगर वन कॉमा वन लिखा हुआ है, अपना वाला लिखा हुआ है, तो ये ट्रांजिटिव जरूर कहलाएगा, सिमेट्रिक जरूर कहलाएगा, रिफ्लेक्सिव और आइडेंटिटी नहीं कहलाएंगे, उसके लिए तीनों होने चाहिए तभी वो कहलाएगा। ये बात क्लियर है, है ना। तो सोचने वाली बात है, मैंने तुम्हें ट्रांजिटिव के बारे में बताया, रिफ्लेक्सिव बताया, सिमेट्रिक बताया, यूनिवर्सल कराया। अभी एग्जाम्पल देखेंगे और jee के क्वेश्चन देखेंगे तो उससे और थोड़ी बारीकी बनेगी। अब आता है लास्ट में इक्विवेलेंस Relation. इक्विवेलेंस, इक्विवेलेंस, तो इक्विवेलेंस Relation वो Relation कहलाता है जो कि सिमेट्रिक भी हो, जो कि रिफ्लेक्सिव भी हो, और फिर उसके बाद सिमेट्रिक भी हो, और क्या कहलाए, ट्रांजिटिव भी कहलाए। अगर ये तीनों Relation आ रहे हैं, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव, अगर ये तीनों Relation आ रहे हैं, तीनों, अगर एक भी मिस हो गया तो फिर नहीं कहलाएगा। इक्विवेलेंस Relation के लिए रिफ्लेक्सिव भी आना चाहिए, सिमेट्रिक भी आना चाहिए और ट्रांजिटिव भी आना चाहिए, तब वो इक्विवेलेंस Relation कहलाएगा। जैसे कि मान लेते हैं एग्जाम्पल के थ्रू, यहीं पे मैं समझ लेते हैं एग्जाम्पल क्या कहलाएगा। जैसे ए के अंदर एलिमेंट ले लिए वन टू थ्री और Relation हमने डिफाइन किया Relation कि भाई Relation रिफ्लेक्सिव है तो वन कॉमा वन का तो पेयर लेना ही पड़ेगा, टू कॉमा टू का भी पेयर लेना पड़ेगा और थ्री कॉमा थ्री, है ना। तो अगर हमने इतना ले लिया और क्या ये कहलाएगा कि नहीं इक्विवेलेंस Relation, तो तुम बोलोगे हाँ भाई ये रिफ्लेक्सिव तो सर कहलाएगा। सिमेट्रिक मैंने बोला था ए कॉमा ए का पेयर आ रहा है तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ए कॉमा ए वाले पेयर हैं तो सिमेट्रिक भी कहलाएगा। ट्रांजिटिव भी कहलाएगा, मैंने बोला था ए कॉमा ए का पेयर दिखना चेक करने की जरूरत ही नहीं है, वो ट्रांजिटिव भी है, तो रिफ्लेक्सिव भी कहलाएगा, है ना, सिमेट्रिक भी कहलाएगा ये वाला। और अगर कोई पूछे ट्रांजिटिव भी कहलाएगा तो हाँ कहलाएगा, आइडेंटिटी भी कहलाएगा क्या, हाँ वो तो बिल्कुल कहलाएगा। तो ये चारों टाइप का अपना कंसीडर हो गया। बट अभी फिलहाल के लिए क्या ये इक्विवेलेंस कहलाएगा कि नहीं? यस, इक्विवेलेंस कहलाएगा, क्योंकि रिफ्लेक्सिव भी आ रहा है, सिमेट्रिक भी आ रहा है और ट्रांजिटिव भी आ रहा है।
आपको सवाल की तरफ पढ़ेंगे सर, थ्योरी हो गई, ज्ञान की बातें हो चुकी हैं, चलिए सवाल करें तो और बड़ा बेहतरीन पता चले। और jee के सवाल थे वो भी अपन कर रहे होंगे और बोर्ड्स के साथ में लेते हुए, है ना। तो सारी चीजें तुम्हें रहे, कोई भी चीज में मतलब जो है कमी ना हो, बिल्कुल एक एक चीज क्लियर हो, ताकि हम जाएं तो पता चले यार इस लेक्चर के बाद एक भयानक बिल्कुल मचा दे कि यार Relation Function तो यार कहीं से भी कोई भी सवाल आ जाए मचा देंगे, रुकेगा ही नहीं, रुकने वाली बात ही नहीं है कि रुक जाए अपने पास, तो कोई सवाल अपना रुकने वाला है ही नहीं यहाँ पे, है ना। बस अगर ध्यान से अगर पूरी वीडियो देखोगे तो बहुत अच्छे से सब कुछ सिस्टमैटिक तुम्हें समझ में आएगा ये, है ना। बट हाँ देखना है इसको सिंसियरली, आराम आराम से देखे, कोई जरूरी नहीं है, थोड़ी गाड़ी थोड़ी है, एक लेक्चर तो देख लो ढंग से बिल्कुल ही, है ना। तो अब हमें ये प्रूफ करना है कि ये रिफ्लेक्सिव है but neither symmetric not transitive, है ना। ये जो question लिखा हुआ है इसमें हमें पता करना है कि ये जो question है इसमें इसमें नाइदर सिमेट्रिक नॉट ट्रांजिटिव है। ये एक Relation अपन को गिवन है, ये सिमेट्रिक तो है बट यहाँ पे ट्रांजिटिव नहीं है, ना कि जो है सिमेट्रिक है ये। अब अगर तुम ध्यान से देख रहे होगे, है ना, तो यहाँ पे तुम देखो, यहाँ पे वन कमा वन का पेयर दिख रहा है, हाँ भाई, टू कमा टू का पेयर दिख रहा है, हाँ भाई, थ्री कमा थ्री का पेयर दिख रहा है, हाँ भाई। अगर ये दिख रहा है, ये दोनों अगर एक्स्ट्रा में आ गए तो हमें कोई दिक्कत है? बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। तो ये रिफ्लेक्सिव तो कहलाएगा। अगर तुम बोलो क्या ये रिफ्लेक्सिव कहलाएगा, तो हाँ कहलाएगा। सिमेट्रिक क्या कहलाएगा कि नहीं, सिमेट्रिक हमें सोचना है, सिमेट्रिक और क्यों नहीं कहलाएगा ये भी अपन को पता करना है। देखिए हमने क्या कहा था सिमेट्रिक में, तुम्हें इनको तो चेक ही नहीं करना है, one comma one, two comma two, three comma three, A comma A के पेयर लिखे तो इनको चेक ही नहीं करना है सिमेट्रिक के लिए और ट्रांजिटिव के लिए। चेक क्या करना है अपने को, जो ए कॉमा बी वाले पेयर हैं। देखो यहाँ पे वन कॉमा टू लिखा है, देखो टू कॉमा वन मिसिंग है, है ना, टू कॉमा वन मिसिंग है, है ना, कहाँ है, नहीं है। टू कॉमा थ्री लिखा है, थ्री कॉमा टू भी मिसिंग है, ये दोनों पेयर मिसिंग है, इसलिए ये सिमेट्रिक नहीं कहलाएगा। अगर एक भी मिस होगा तब भी अपन सिमेट्रिक नहीं कहते, तो सिमेट्रिक नहीं है ये, है ना। तो सिमेट्रिक वाले केस में मैं कट्टस मार देता हूँ, इससे ये पता चलेगा कि अपने को नहीं करना है। अब आता है ट्रांजिटिव वाला, हमें ये पता करना है क्या ये ट्रांजिटिव कहलाएगा कि नहीं। ट्रांजिटिव हमें ये पता करना है, ट्रांजिटिव। तो ट्रांजिटिव के केस में बताया था कि ए कॉमा बी और बी कॉमा सी का पेयर है तो सी कॉमा ए का पेयर आना चाहिए। तो ए कॉमा ए वालों को तो चेक ही नहीं करना है, चेक करना है तो वन कॉमा टू। तो अगर वन कॉमा टू लिखा है, टू कॉमा थ्री लिखा हुआ है, तो वन कॉमा थ्री का मिसिंग है ना, ये नहीं है ना, ये कहाँ है, ये नहीं है। तो अगर वन कॉमा थ्री मिसिंग हो गया तो ट्रांजिटिव इस केस में नहीं कहलाएगा। तो कोई पूछे ट्रांजिटिव कहलाएगा तो ये कतई नहीं कहलाएगा। कोई अगर पूछे ट्रांजिटिव कहलाएगा तुम बोलोगे नहीं, है ना, तो ये कटस मार देते तो ये नहीं कहलाएगा। इस केस में ये सिमेट्रिक जरूर कहला रहा है, बट यहाँ पे ना ही ये सिमेट सॉरी ये रिफ्लेक्सिव जरूर कहला रहा है, बट ये नाइदर सिमेट्रिक कहला रहा है not transitive कहला रहा है। आइडेंटिटी Relation भी नहीं कहलाएगा, उसके लिए सिर्फ और सिर्फ one comma one, two comma two और थ्री कॉमा थ्री का पेयर आना चाहिए। क्लियर हो रही है चीजें?
सवाल करेंगे तो और अच्छी क्लैरिटी बनेगी कि रिफ्लेक्सिव क्या है, सिमेट्रिक क्या है, ट्रांजिटिव क्या है। क्लियर हो जाएगा धीरे धीरे, तुम देखोगे सारा कुछ क्लियर हो जाएगा, कहीं कोई मामला बचेगा ही नहीं है, ठीक है। अब आते हैं ये वाला सवाल पे। ये jee में आया था 2005 के टाइम पे आया था jee मेंस में। इसमें हमें पूछा था कि आ, ये रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव है, इक्विवेलेंस Relation है या रिफ्लेक्सिव एंड सिमेट्रिक है। ये सब सारे एग्जाम्पल्स दिए हुए थे और हमें चेक करना था कि क्या कहलाएगा। तो हमें ना एक एक करके चेक करना होगा, एक एक करके। जो हमें जो है Relation जो ए के अंदर सेट के एलिमेंट जो दिए हुए हैं वो थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व दिए हुए हैं। तो सबसे पहले अपन चेक करेंगे रिफ्लेक्सिव वाला। सबसे पहला काम तो यही होगा कि रिफ्लेक्सिव वाला चेक करें, फिर ना सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव के पास जाए। तो रिफ्लेक्सिव वाला सबसे पहले चेक होगा, रिफ्लेक्सिव वाला, रिफ्लेक्सिव वाला। भाई साहब रिफ्लेक्सिव वाले के लिए क्या करेंगे, ए कॉमा ए वाले पेयर। आ जाइए भैया, आ जाइए, आ जाइए, सारे हैं देखिए, three comma three, six comma six, nine comma nine, ten twelve comma twelve, बहुत ही बढ़िया, सारे हैं, सारे यूनिक है सारे बिल्कुल ये। तो रिफ्लेक्सिव तो है ये, है ना। अब आते हैं सिमेट्रिक के बारे में। सिमेट्रिक, सिमेट्रिकली हमें देखना है कि कौन से ए कॉमा बी है तो बी कॉमा ए वाले पेयर है कि नहीं है, है ना। तो जैसे यहाँ पे सिक्स कॉमा ट्वेल्व लिखा है तो देखो ट्वेल्व कॉमा सिक्स मिसिंग है, है ना। तो ट्वेल्व कॉमा सिक्स यहाँ पे मेरे को नहीं दिख रहा है तो ये मिस हो गया, मिस हो गया। अगर एक भी मिस हो गया तो हमें आगे निकालने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि थ्री कॉमा नाइन का निकालने की क्या जरूरत है ना। एक ही मिस हो गया तो पूरा सिमेट्रिक उड़ गया। अब बारी आ जाती है ट्रांजिटिव की। क्लियर हो रहा है, एक एक चीज क्लियर हो रही है, कहीं अटक तो नहीं रहा, कहीं मामला अटक रहा है तो जरूर बता देना। फिर आता है ट्रांजिटिव वाला, है ना। तो रिफ्लेक्सिव हो गया, सिमेट्रिक हो गया, ट्रांजिटिव हो गया। तो ट्रांजिटिव के लिए क्या है, थ्री थ्री आ गया, सिक्स सिक्स आ गया, नाइन नाइन आ गया, ट्वेल्व ट्वेल्व हो गया। तो हमने क्या किया था, पेयर आना चाहिए, है ना। तो देखो थ्री सिक्स आ रहा है, थ्री सिक्स आ रहा है और सिक्स ट्वेल्व आ रहा है, तो ये थ्री ट्वेल्व तो बन रहा है यहाँ पे, बन रहा है ना। थ्री सिक्स आ रहा है और जो आ रहा है अपने पास जो है ये आ रहा है, थ्री सिक्स आ रहा है, सिक्स ट्वेल्व आ रहा है, तो थ्री कॉमा ट्वेल्व बन रहा है, तो ये तो पेयर बन गया। कोई ऐसा अगर कोई पेयर छूट जाए तो अपन फिर उस केस में क्या कहेंगे, ट्रांजिटिव नहीं कहेंगे। तो इसलिए हमें चेक करना पड़ेगा कहीं ऐसा तो ना हो जाए कोई पेयर मिस हो जाए। तो थ्री कॉमा नाइन है जैसे, और अगर नाइन कॉमा नाइन से बनाएंगे तो नाइन कॉमा नाइन ही बनेगा ये, है ना। कोई भी ऐसा पेयर हो जैसे थ्री कॉमा थ्री और थ्री कॉमा ट्वेल्व निकालोगे तो थ्री कॉमा ट्वेल्व ही आएगा, थ्री कॉमा थ्री और थ्री कॉमा सिक्स निकालोगे तो थ्री कॉमा सिक्स आएगा, सिक्स कॉमा सिक्स और सिक्स कॉमा ट्वेल्व तो सब निपट ही जाएगा, ट्वेल्व कॉमा ट्वेल्व और जो है यहाँ पे तो कोई पेयर इसके साथ बनेगा ही नहीं, सिक्स कॉमा ट्वेल्व और ट्वेल्व कॉमा ट्वेल्व मिलके तो सिक्स कॉमा ट्वेल्व ही आ जाएंगे, three comma nine, nine comma nine, three comma nine ही बनेगा, थ्री कॉमा ट्वेल्व। तो आई थिंक सारे तुम्हारे पास पेयर आ रहे हैं। ये थ्री कॉमा ट्वेल्व जो है ये एक्स्ट्रा में लिखा हुआ है, है ना, क्योंकि देखो अगर हम जैसे सिक्स कॉमा ट्वेल्व बना रहे हैं, सिक्स कॉमा ट्वेल्व और क्या लिखा हुआ था थ्री कॉमा सिक्स, तो थ्री कॉमा सिक्स और ये इनको मिला के अपने पास आ रहा है सिक्स कॉमा ट्वेल्व आ रहा है, और ये यहाँ पे लिखा हुआ है। अच्छा थ्री कॉमा सिक्स लिखा है और सिक्स कॉमा ट्वेल्व लिखा हुआ है, तो सिक्स कॉमा ट्वेल्व होना चाहिए था। एक सेकंड रुक जाओ, थ्री थ्री कॉमा ट्वेल्व होना चाहिए था, sorry three comma twelve, three comma six लिखा है, सिक्स कॉमा ट्वेल्व लिखा है, तो क्योंकि सिक्स सिक्स उड़ जाएगा, सिक्स सिक्स उड़ जाएगा तो कितना आ जाएगा थ्री कॉमा ट्वेल्व आ जाएगा, थ्री कॉमा ट्वेल्व है। नाइन के साथ वाला कोई पेयर है ही नहीं, जैसे ए कॉमा बी तो उसका बी कॉमा सी का भी पेयर आना चाहिए ना, तो वो है नहीं अपने पास। जैसे मान लो कोई होना चाहिए ना, जैसे सिक्स कॉमा थ्री अगर सिक्स कॉमा थ्री होता, थ्री कॉमा नाइन होता, सिक्स कॉमा नाइन आ जाता, तो थ्री के साथ वाला कोई है ही नहीं अपने पास, मतलब ये प्रॉपर परफेक्ट है जो कि रिफ्लेक्सिव भी है एंड द ट्रांजिटिव भी है। तो मैं एक एक करके सारे पेयर चेक करेंगे, अगर एक भी मिस हो गया तो गड़बड़ा जाएगा, है ना। जैसे रिफ्लेक्सिव वाला अपन ने देख लिया, सिमेट्रिक वाला हमने कहा कि पेयर नहीं होगा, ट्रांजिटिव में केस में ए कॉमा बी है, बी कॉमा सी है, तो पेयर आना चाहिए ए कॉमा सी। तो थ्री कॉमा सिक्स था, सिक्स कॉमा ट्वेल्व था, तो थ्री कॉमा ट्वेल्व होना चाहिए, थ्री कॉमा ट्वेल्व है। थ्री कॉमा नाइन एक्स्ट्रा ही पड़ा है यहाँ पे, मतलब उसका कुछ काम नहीं हो रहा ट्रांजिटिव में, उसके लिए बी कॉमा सी का भी कुछ पेयर होना चाहिए ना, तब ना गड़बड़ होगा। अगर वो होगा ही नहीं, क्योंकि दो होंगे तभी तीसरा बनेगा, अगर एक है तो हमें उससे कोई मतलब नहीं है, तो एक्स्ट्रा पड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं है, ट्रांजिटिव को कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। फिर आ जाता है एक इनवर्स ऑफ द Relation, एक छोटा सा पार्ट है। इनवर्स मतलब बस इसको आर इनवर्स से डिनोट किया जाता है, आर की पावर माइनस वन, है ना, तो ये डिनोट करते हैं बस इसको आर की पावर माइनस वन से। तो Relation जो आ जाता है उसको आर की पावर माइनस वन से डिनोट किया जाता है। तो जो आर इनवर्स जो आ जाएगा वो हमेशा क्या आ जाएगा, बी कॉमा ए का पेयर आ जाएगा बस। तो आर इनवर्स जो आ जाता है वो हमेशा क्या आ जाएगा, बी कॉमा ए के पेयर आ जाएंगे। वहां पे ए कॉमा बी के पेयर आते हैं तो यहाँ पे क्या आ जाएंगे, बी कॉमा ए के पेयर आ जाएंगे। और एग्जाम्पल जैसे मान लो एक Relation तुम्हें डिफाइन है, कोई भी एक Relation डिफाइन है वन कॉमा टू, फिर वन कॉमा थ्री, बस हो गया। इसका तुम्हें आर इनवर्स निकालना है, आर इनवर्स। तो आर इनवर्स के लिए क्या करोगे, बस ये जो पलट दोगे, इमेज वाली चीजें पलट दोगे, तो Relation में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। हाँ, जब हम Function पढ़ेंगे तो वहां पे दिक्कत है, तो ये टू कॉमा वन आ जाएगा और यहाँ पे थ्री कॉमा वन आ जाएगा, बस खत्म। तो ये हमारा आर इनवर्स आ गया, बस पलटना है इसको और कुछ नहीं करना है। ए कॉमा बी का पेयर पड़ा है तो बी कॉमा ए का बस पेयर कर देना, मतलब डोमेन और रेंज यहाँ पे पलट जाती है बस, है ना। तो ये ध्यान रखना कि इनवर्स वाले में क्या हो जाती है, domain and range will interchange. जो डोमेन होगी वो रेंज बन जाएगी, जो रेंज होगी वो डोमेन बन जाएगी। तो डोमेन एंड रेंज क्या हो जाती है इस केस में, वो इंटरचेंज हो जाती है। तो ये ध्यान देने वाली बात है, बाकी सब तो सेम ही है ये। तो जो ऑर्डर्ड पेयर बन जाते हैं वो किसमें बन जाते हैं, किस फॉर्म में, बी कॉमा ए के ऑर्डर्ड पेयर अपने बन जाते हैं ये, ठीक है। तो अब आते हैं आर इनवर्स, यहाँ पे निकालना है आर इनवर्स। जैसे कि मान लो यहाँ पे लिखा हुआ है ऑर्डर्ड पेयर, तो वन कॉमा थ्री का यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो वन कॉमा फाइव लिखा है और टू कॉमा वन लिखा हुआ है। तो जो आर इनवर्स आ जाएगा, आर इनवर्स, आर इनवर्स, तो इसको बस तुम्हें पलट के लिखना होगा। पलट के मतलब ऐसे करके लिखोगे, टू कॉमा वन हो गया, फाइव कॉमा वन हो गया और थ्री कॉमा वन आ गया, बस ये। अगर ये होगा तो ऑप्शन में तो ठीक है, अदरवाइज ये नहीं कहलाएगा। तो यहाँ पे अपने को दिख रहा है one comma two, three comma one, तो ये एक्स्ट्रा तो आ नहीं सकते ना, one comma two, three comma one ये भी नहीं आ रहा, फाइव कॉमा वन तो आ रहा है, थ्री कॉमा वन तो आ रहा है अपने पास। अच्छा टू कॉमा वन का वन कॉमा टू आ जाएगा, है ना। ये ध्यान देने वाली बात है, देखो यहाँ पे टू कॉमा वन है तो यहाँ पे वन कॉमा टू आ जाएगा, टू कॉमा वन नहीं, यहाँ पे वन कॉमा टू आएगा, उल्टा हो जाएगा। तो ए कॉमा बी वाला जो पेयर है वो बी कॉमा ए बन जाएगा, तो उल्टा हो जाएगा। तो वन कॉमा टू तुम्हें दिख रहा होगा, फाइव कॉमा वन तुम्हें दिख रहा होगा, थ्री कॉमा वन दिख रहा होगा, बस। तो यही बस पेयर को उलट देना ही है, पलट देना है।
है ना। तो Relation क्लियर हो रहा है, चीजें क्या क्या आपने पढ़ा, हमने जो है Relation पढ़ लिया, Types Of Relation अपन ने देख लिया। अब इसके बाद अपन jee के पीवाईक्यूज देख लेना है। तो ncert में बनाना तुम्हें इसी टाइप के जो है क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो हमने तुम्हें कराया। अब हम जो है jee के कुछ पीवाईक्यू कर लेते हैं एक दो, ताकि अपने को क्लियर हो जाए कि यार अब कोई सवाल आए तो अपने को बन ही जाए, है ना। अब आते हैं यहाँ पे, जैसे मान लो ये वाले टाइप के क्वेश्चन आते हैं आजकल, तुम देखोगे खास खास करके काफी ट्रेंडिंग है इस टाइप के सवाल, खास करके jee मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अपन देखते हैं कि यहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है। तो देखो यहाँ पे जो लिखा हुआ है कि एक Relation डिफाइंड है जो कि A comma B where one plus A B is greater than zero, ऐसे करके लिखा हुआ है। और हमसे पूछ रहा है कि क्या रिफ्लेक्सिव कहलाएगा कि नहीं, सिमेट्रिक कहलाएगा कि नहीं, ट्रांजिटिव कहलाएगा कि नहीं, और रिफ्लेक्सिव ट्रांजिटिव। तो हमारा रिफ्लेक्सिव के लिए हमने एक ही मीनिंग बताया कि हमेशा क्या आना चाहिए, ए कॉमा ए का ऑर्डर्ड पेयर आना चाहिए, है ना। यही हमने बताया रिफ्लेक्सिव के लिए। तो हमेशा क्या होगा, जब भी तुम्हें रिफ्लेक्सिव को चेक करना है, ध्यान रखना, जब भी तुम्हें रिफ्लेक्सिव को चेक करना है रिफ्लेक्सिव, तो अगर तुम्हें रिफ्लेक्सिव के लिए चेक करना है रिफ्लेक्सिव के लिए, तो क्या करोगे, बी की जगह ए डाल दोगे। क्यों? क्योंकि सिर्फ ए कॉमा ए का पेयर आना चाहिए। तो क्या करोगे यहाँ पे B comma B is equal to A डाल दोगे बस। क्यों डाल रहे हैं? क्योंकि रिफ्लेक्सिव के लिए ए कॉमा ए का पेयर आना चाहिए, दोनों बराबर होने चाहिए, या तो बी बी डाल दो या ए डाल दो, कोई भी जो अच्छा लगता है। तो ए कॉमा ए का पेयर आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या करोगे, जो बी जगह ए डाल दो, यहाँ पे कितना आ जाएगा, one plus A into A greater than zero. अगर ये आइडेंटिटी सही आ गई तो हाँ रिफ्लेक्सिव कहलाएगा, और A square plus one greater than zero तो हाँ ये कहलाएगा, क्योंकि A square plus one greater than zero ही आएगा ना, हमेशा पॉजिटिव ही आएगा ना, तो रिफ्लेक्सिव तो जरूर कहलाएगा। कोई पूछे रिफ्लेक्सिव कहलाएगा, तुम बोलोगे हाँ भाई बिल्कुल कहलाएगा, हंड्रेड वन परसेंट। अब आधी आती है सिमेट्रिक की। तो सिमेट्रिक के लिए क्या बताया था कि अगर ए कॉमा बी का पेयर है, ए आर बी है, तो बी आर ए भी होना चाहिए, है ना, बी आर ए भी होना चाहिए, तभी बात बनेगी सिमेट्रिक की, है ना। तो इसमें क्या है, जैसे मान लो ए कॉमा बी का पेयर हमें लिखा हुआ है कि one plus A B greater than zero, है ना, ये हमें गिवन है, ये ये समझ लो ये तुम्हें गिवन है, ये one plus A B greater than zero. तो हम क्या करेंगे, बी के जगह ए डाल देंगे, क्योंकि वाइसा वर्सा हो जाएगा ना, उल्टा पलट जाएगा। तो ए और बी को बस इंटरचेंज करना है अपने को, कर दो इंटरचेंज। तो जहां पे भी ए लिखा है वहां पे बी लिख लो, जहां पे भी बी लिखा है वहां पे ए लिख दो, फट से, बिल्कुल सोचना ही नहीं है। कितना आ जाएगा, one plus B A greater than zero. तो क्या ये और ये तुम्हें सेम नहीं दिख रहे हैं? हाँ ये तो सेम दिख रहे हैं, तो हाँ तुम कहोगे कि रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक दोनों हो गया। अब बारी आती है ट्रांजिटिव की। तो ट्रांजिटिव के लिए क्या है, मैंने बोला था ए कॉमा बी का पेयर आना चाहिए, तो वो क्या आ जाएगा, one plus A B greater than zero. फिर उसके बाद बी कॉमा सी का पेयर आना चाहिए, तो वो कितना आ जाएगा, one plus B C greater than zero. तो जब ये आ गया तो ये भी आना चाहिए, one plus A C greater than zero, है ना। तो ये दोनों गिवन है। अब ये हमें चेक करना है क्या ये सही है कि नहीं, मतलब ये दोनों सोचो अपन को गिवन है, ये दोनों गिवन है, हमें ये चेक करना है क्या ये कंडीशन हमेशा फुलफिल होगी कि नहीं। देखिए रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक तो हो चुका है, रिफ्लेक्सिव एंड सिमेट्रिक तो ये तो हो गया, बस हमें ट्रांजिटिव के लिए चेक करना है। तो हम कुछ डेटा ले लेते हैं, कोई वैल्यू ले लेते हैं ताकि अपने को आसान पड़े।
कोई भी एक वैल्यू से अज्यूम कर लेते हैं ताकि अपने को एक आसान पड़ जाए, है ना, और कुछ भी नहीं। तो ए की वैल्यू जैसे अपन ले लेते हैं यहाँ पे माइनस वन, ए की वैल्यू माइनस वन ले ली और बी की वैल्यू वन बाई टू ले ली, तो ये सेटिस्फाई करेगा कि नहीं, बस ये चेक करना है। ए की वैल्यू माइनस वन और बी की वैल्यू यहाँ पे हो गई वन बाई टू, हाँ ये सेटिस्फाई कर रहा है। और अगर बी की वैल्यू यहाँ पे जैसे मान लो वन बाई टू ले लेते हैं और सी की वैल्यू अपन ने ले ली एट ले ली, क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं, देख लो। हाँ ये सेटिस्फाई कर रहा है, देख लो यहाँ पे डाल के देख लो, one minus one by two, हाँ सेटिस्फाई करेगा। फिर ये बी की वैल्यू वन बाई टू और सी की वैल्यू एट, हाँ तो ये कर रहा है। तो हमें क्या ये इसमें सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं, है ना। कोई भी ऐसे वैल्यू उठा के रैंडमली चेक करना होगा कि हाँ आ रहा है कि नहीं। तुम यहाँ पे रख के देखो तो ये नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे आ जाएगा one minus one into eight, जो कि लेस देन जीरो आता ही नहीं है, वो तो माइनस सेवन आ जाएगा तो लेस देन जीरो आएगा, है ना, ग्रेटर देन जीरो कहाँ आ रहा है। कोई भी अगर एक भी डेटा अपना फेल हो गया तो फेल हो गया फिर ट्रांजिटिव। अगर हो सकता है तुम बोलो कि ए की वैल्यू सर पॉजिटिव पॉजिटिव ले लें तो ये सेटिस्फाई कर जाएगा, हाँ कर जाएगा। अगर ए की वैल्यू अगर तुमने वन ले ली, जैसे माइनस वन मैंने ली, अगर वन ले लोगे तो ट्रू आ जाएगा। तो हम उल्टा सोचना है भैया, जिसमें गड़बड़ होगा, सही वाला तो हमें दिख ही रहा है आंखों से, तो जो यहाँ पे गड़बड़ी होगी निगेटिव में, वो मैंने सोचा, मैं निगेटिव निगेटिव लिया। मैंने कहा ना अगर एक भी गलती हो गई जीवन में तो गलती हो गई ट्रांजिटिव के साथ, समझ रहे हो। तो ये जीवन में अगर एक भी गलती कर गया कर गया तो रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक यहाँ पे होना चाहिए, बट not a transitive, ये हमारा केस होना चाहिए। समझ में आ रही बात? रिफ्लेक्सिव के लिए मैंने क्या कहा कि बी की जगह बस ए डालना है। सिमेट्रिक के लिए क्या क्या कि बस क्या करना, सॉरी सिमेट्रिक के लिए क्या क्या कि बी की जगह ए डालना, ए की जगह बी डाल देना, तो ए ए कॉमा ए का पेयर डालना। सिमेट्रिक के लिए क्या करना कि अगर ए कॉमा बी का पेयर है तो बी कॉमा ए का भी पेयर आना चाहिए, है ना। कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं जेई के, तो ताकि थोड़ा सा और अच्छी क्लैरिटी बने, है ना। एक तुम्हें होमवर्क दे देंगे तो तुम अपने एंड से करना उसको सॉल्व। ये क्वेश्चन मैं करा देता हूँ, इसके बाद नेक्स्ट वाला तुम्हें होमवर्क दे देंगे तो कमेंट में भर देना कि सर होमवर्क नंबर वन। और जो भी अगर क्लियर होते जा रहा है तो मैं सब कुछ मामला क्लियर हो रहा है कि सर सब कुछ समझ में आ रहा है, तो बस तुम्हें क्या लिख देना, सीके लिख देना, सीके। सीके से ये हो जाएगा कि हाँ भाई तुम्हारा ना सब कुछ क्लियर है मामला, है ना, समझ रहे हो। तो तुम्हें सारे कुछ क्लियर चल रहा है, सब कुछ बिल्कुल जो हम पढ़ रहे हैं एक एक चीज क्लियर है, कहीं से भी कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। सीके मतलब होता है बिल्कुल चमक गया, है ना। सीके मतलब होता है शॉर्ट में चमक गया। आई थिंक जो अर्जुना बैच वाले वो अच्छे से जानते हैं इस चीज को। तो अगर चमक गया, चीजें सब कुछ क्लियर है, एक एक चीज बारीकी से जो जो बताई हमने, सिर्फ Relation अभी तक पढ़े हैं। Relation में हमने तुम्हें टाइप्स बताए, types of relation, domain and range of the relation, और कैसे कैसे Relation के एग्जाम्पल बन सकते हैं, वो सारी चीजें अपन ने डिस्कस कर। किसको अपन ट्रांजिटिव कहेंगे, किसको अपन रिफ्लेक्सिव कहेंगे, किसको अपन सिमेट्रिक कहेंगे, विद एन एग्जाम्पल। अब ये वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये ना एक जेईई मेंस में आया था 2022 में, इस टाइप के क्वेश्चन जरूर आ रहे हैं, तो मैंने इसलिए इस वाले पैटर्न को उठा लिया ताकि तुम्हें दिक्कत हो ही नहीं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ एक Relation अपन को गिवन है, mod of A minus B की value great less than equal to thirteen लिखी है। फिर एक में Relation डिफाइन है कि mod of A minus B की value less than equal to, मतलब नॉट इक्वल टू थर्टीन है। और हमें चेक करना है कि ये दोनों Relation में इक्विवेलेंस कौन सा है। इक्विवेलेंस, इक्विवेलेंस मतलब क्या कहलाएगा, रिफ्लेक्सिव भी कहलाएगा, सिमेट्रिक भी कहलाएगा, ट्रांजिटिव भी कहलाएगा, तीनों चीजें कहलाएंगे। एक भी पार्ट मिस नहीं होना चाहिए, एक भी पार्ट। तो मेरा एक भी पार्ट यहाँ पे मिसिंग नहीं होना चाहिए कि कोई भी पार्ट अपना मिसिंग हो रहा है, करेक्ट।
तो हम देखते हैं इस वाले पार्ट को कैसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले अपन क्या करेंगे, सबसे पहले तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, रिफ्लेक्सिव के लिए चेक करेंगे और सिमेट्रिक के लिए और ट्रांजिटिव के लिए। क्या लिखा हुआ था, फिर से एक बार मैं क्वेश्चन देख लेता हूँ क्या लिखा था। Mod of A minus B is less than equal to thirteen, है ना, इसी टाइप का लिखा था। Mod of A minus B, mod of A minus B is less than equal to thirteen, है ना, इस ऐसे तरीके से लिखा हुआ था। Mod of A minus B is less than equal to thirteen, ये लिखा हुआ था। सबसे पहले अपन को रिफ्लेक्सिव के लिए चेक करना है। रिफ्लेक्सिव, तो रिफ्लेक्सिव के लिए क्या डालना होगा, बस क्या डालना होगा, ए की जगह बी डालना होगा, बस यही डालना होता है। तो रिफ्लेक्सिव के लिए सबसे पहला काम क्या होगा, बी की जगह ए को पुट करना है। अगर ये आ गया तो आ गया, नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं। तो ए माइनस ए आ गया less than equal to thirteen, तो zero less than equal to thirteen, तो हाँ ये होता है, तो ये हमेशा ट्रू आ जाएगा। तो रिफ्लेक्सिव तो है इसमें ये, है ना। अब बारी आ जाती है सिमेट्रिक की। रिफ्लेक्सिव हो गए भाई साहब, अब आती है सिमेट्रिक की बारी। सिमेट्रिक के लिए क्या है कि अगर ए कॉमा बी का पेयर है तो बी कॉमा ए का पेयर आना चाहिए, तो ए और बी को इंटरचेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, mod of B minus A less than equal to thirteen. क्या इसमें से हम माइनस कॉमन ले सकते हैं? देखो यहाँ से माइनस कॉमन ले लो, माइनस कॉमन लोगे तो मॉड से उड़ ही जाएगा, उड़ जाएगा कि नहीं, माइनस साइन के साथ A minus B less than equal to thirteen, तो ये माइनस तो उड़ ही जाएगा, तो मॉड से तो ये आ जाएगा ए माइनस बी थर्टीन, तो प्रूफ हो गया। तो ये सिमेट्रिक भी आ रहा है, रिफ्लेक्सिव भी आ रहा है। अब मेन प्रॉब्लम है ट्रांजिटिव वाले केस में, है ना। तो ये मेन प्रॉब्लम है अपने पास किसमें, ट्रांजिटिव वाले केस में। तो जैसे कि ट्रांजिटिव के लिए क्या है, हमने क्या बताया था ट्रांजिटिव के लिए, तो उसमें क्या आना चाहिए कि ए कॉमा बी का पेयर है, तो हाँ भाई ए कॉमा बी का पेयर है, और उसके बाद बी कॉमा सी का पेयर है, हाँ भाई बी कॉमा सी का पेयर। अगर ये दोनों पेयर आ रहे हैं तो अगर ये वाला पेयर आ रहा है, ये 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 वाला, तो फिर सही है, नहीं आ रहा तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ए कॉमा बी है, बी कॉमा सी है, ए कॉमा सी का अगर पेयर आ रहा है बहुत बढ़िया, समझ रहे हो? तो ए कॉमा बी मतलब क्या आ गया, जैसे मान लो कोई एग्जाम्पल के थ्रू देख लेते हैं इसको सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये, है ना। तो जैसे मान लो यहाँ पे एग्जाम्पल उठाए वन कॉमा फोर उठा लिया, ठीक है, और यहाँ पे एक एग्जाम्पल उठाए तो यहाँ पे आ गया फोर, वन कॉमा फोर यहाँ पे रख के देखो, देखो सेटिस्फाई कर रहा है, है ना। और फोर कॉमा यहाँ पे सिक्सटीन उठा लिया, ऐसे करके उठा लिया, वन कॉमा फोर उठा लिया और फोर कॉमा सिक्सटीन उठा लिया। अब इसमें रख के देखो क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है, देखो वन कॉमा सिक्सटीन इसको सेटिस्फाई कर रहा है, बस ये चेक करना है। इसमें जो है वन कॉमा सिक्सटीन सेटिस्फाई कर रहा है तो नहीं करेगा, एक साइड फिफ्टीन आ जाएगा, एक साइड थर्टीन आ जाएगा, तो ये नॉट ट्रू आ जाएगा। मतलब रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, बट नॉट ए ट्रांजिटिव, तो इक्विवेलेंस नहीं है, ये ये वाला इक्विवेलेंस नहीं है। अब दूसरा वाला चेक कर लेते हैं, mod of A minus B not equal to thirteen, ये लिखा हुआ था, mod of A minus B not equal to thirteen, ये ये थर्टीन के बराबर नहीं आना चाहिए। सबसे पहली कहानी क्या होगी, रिफ्लेक्सिव की होगी। रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव हमेशा की तरह सबसे आसान बी की जगह ए डाल देना है, तो ए और ए डाल दो यहाँ पे, तो कितना आ जाएगा, A minus A less than equal to thirteen, तो zero not equal to thirteen, तो हाँ ये होता है, कहाँ होता है, बराबर नहीं होता ना, तो रिफ्लेक्सिव हमें दिख गया।
अब बारी आ जाती है सिमेट्रिक की। तो सिमेट्रिक के केस में क्या करोगे, बस बी को ए से इंटरचेंज करोगे। सिमेट्रिक के लिए क्या होगा, बी को ए से इंटरचेंज करो, तो B minus A less than equal to thirteen, not equal to thirteen, तो माइनस कॉमन ले लो यहाँ पे तो सेम आ जाएगा, A minus B not equal to thirteen, तो हाँ ये आ गया। तो भाई साहब सिमेट्रिक भी आ गया, रिफ्लेक्सिव भी आ गया। फिर वही कहानी आ जाती है ट्रांजिटिव वाली। ट्रांजिटिव के लिए कोई एग्जाम्पल सोच लेंगे, अगर आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं। तो ट्रांजिटिव वाले जो मेन मामला फंसता है ना, मामला तो जो मामला फंसता है वो ट्रांजिटिव वाले में फंसता है, बाकी किसी में नहीं फंसता। और ट्रांजिटिव में क्या करोगे, A comma B, A minus B not equal to thirteen आ जाएगा, B minus C not equal to thirteen. अगर ये दोनों चीजें हैं तो अगर ये वाली चीज आ गई तो क्या बोलोगे, हाँ भाई नहीं आया, खेला खत्म, है ना। तो A minus B not equal to thirteen, तो कोई भी नंबर सोच लो यहाँ पे, कोई भी नंबर सोच ली यहाँ पे, जैसे मान लो वन कॉमा टू सोच लिए यहाँ पे, तो हाँ देखो ये नहीं आ जाएगा। फिर यहाँ पे जैसे मान लो टू कॉमा फोर्टीन सोच लिए, तो हाँ भाई नहीं आएगा। बट अगर वन कॉमा टू इसको सेटिस्फाई कर रहा है, टू कॉमा इसको फोर्टी सेटिस्फाई कर रहा है, बट अगर तुम वन कॉमा फोर्टीन यहाँ पे रखोगे तो सेटिस्फाई कर जाएगा, कर जाएगा कि नहीं, क्योंकि thirteen not equal to thirteen ऐसा होता है, नहीं होता ना, तो ये सेटिस्फाई नहीं करेगा। तो ट्रांजिटिव फिर से गड़बड़ा गया, मेनली ट्रांजिटिव गड़बड़ा जाता है, बट ऐसा नहीं कि हमेशा, कभी कभी सही भी होते हैं। तो रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक सही है, ट्रांजिटिव नहीं है, रिफ्लेक्सिव एंड सिमेट्रिक नहीं है, ट्रांजिटिव नहीं है। तो ना ही ना ही ना ही आर वन है, ना ही आर टू है, समझ रहे हो। तो इस टाइप के प्रॉब्लम जो आया ना अभी इस बार के jee मेंस के 2023 के या 22 के, देखिए जेई एडवांस में देखने से रहा, मेंस में तो मेन है, तो अगर भी आ रहे हैं तो बेहतरीन तरीके से इसको बेस्ट तरीके से जो जो बता सकते रहो सारी चीज़ें बता दी। मेक श्योर इसको बहुत बढ़िया तरीके से ट्राई जरूर करना। अब जो है ये तुम्हारा होमवर्क नंबर वन है, ये ऐसे लिखते जाएंगे होमवर्क नंबर वन, तुम कमेंट करते जाना होमवर्क नंबर वन, इसका answer ये है, ये हम चेक कर लेंगे कि तुमने सही किया था कि नहीं किया था, जिसका भी सही होगा तो उसका पिन हो जाएगा, सारे अगर होमवर्क कर देगा तो। ये आ गया अपना होमवर्क नंबर वन। सब कुछ क्लियर शॉर्ट चल रहा है तो तुम्हें बता चुके हैं कि सीके के साथ पचास तो स्टार बना देना है, यहाँ सर क्लियर चल रहा है, यहाँ तक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है ना। सीके के साथ स्टार है, सीके मतलब हो गया कि बिल्कुल क्लियर शॉर्ट है, कोई भी दिक्कत नहीं है किसी भी प्रकार का, क्लियर। आई थिंक हमने ना अभी तक क्या पढ़ा है, मैं फिर से वाइंड अप कर देता हूँ। हमने सिर्फ और सिर्फ अभी पहला टॉपिक पढ़ा है, पांच टॉपिक अपन को पढ़ने थे, उसमें से एक टॉपिक पढ़ा है जो कि मैंने बताया कि Relation वाला, कि Relation क्या होता है, कि Relation की डेफिनेशन क्या होती है, डोमेन रेंज क्या होता है, उसके टाइप्स बताए कि टाइप्स क्या होते हैं, जैसे मान लो कि यूनिवर्सल कैसे कहते हैं, या सिमेट्रिक कैसे कहते हैं, या ट्रांजिटिव कैसे कहते हैं, या रिफ्लेक्सिव कैसे कहते हैं। ये सारा मामला तुम्हारा फिट है, फिट है कि नहीं, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव, है ना। उसके बाद अपने पास आ जाता है कि domain and the range of the function. तो इसके टाइप के जो भी हैं, जो भी Relation वाला पार्ट है, Relation खास करके, तो उसमें क्या करना है, ncert पहले बनाना, ncert के जो ट्वेल्थ में है तो ट्वेल्थ वाली पूरी पूरी ncert बना लेना। अगर तुमने इलेवेंथ का नहीं किया तो, तो एक बार थोड़ा सा समय लेके ncert उससे भी कर लिया। उससे क्या होगा कि तुम्हारे पास जो डोमेन एंड रेंज वाले क्वेश्चन थे या ऑर्डर्ड पेयर वाले, वो सब क्लियर हो जाएंगे।
है ना। खास करके ये वाले जो टाइप्स वाले वो सब कर लिए, और jee मेंस के खास करके जितने भी प्रीवियस ईयर question आया वो बस इसी फॉर्म में आया। जैसे ए कॉमा बी वाले जो पेयर question कराए ना लास्ट में, ये सारे टाइप के question तुम्हें मिलेंगे। बस रिफ्लेक्सिव के लिए क्या करना, बी की जगह ए डाल देना। सिमेट्रिक के लिए ए कॉमा बी का पेयर है तो बी कॉमा ए का पेयर आ जाएगा। ट्रांजिटिव के लिए क्या करना अपने को, ट्रांजिटिव के लिए तो ट्रांजिटिव के लिए क्या होगा कि ए कॉमा बी का पेयर है, बी कॉमा सी का पेयर है, तो ए कॉमा सी का पेयर आ जाएगा। तो ये सारी चीजों को बिल्कुल ध्यान रखना ही है, ठीक है। अब नेक्स्ट जो अपन पढ़ेंगे, नेक्स्ट टॉपिक जो पढ़ेंगे अपन, domain and range of the function, ये करेक्ट। तो हम लोगों ने ना कि Relation के सारे टॉपिक्स जो थे, सारा जितना पार्ट था वो सारा कुछ कंप्लीट कर लिया ना। जितने भी Types Of Relation थे, उसके क्वेश्चंस कैसे बनते हैं jee मेंस के या जो तुम्हारे ncert के थे, एडवांस के जो भी क्वेश्चंस होंगे वो हर टाइप के अपन ने कवर कर लिया। अब बारी मेन आ जाती है functions की, क्योंकि मेन मजेदार जो है अपने पास वो है Function, है ना। तो Function में अपन देखेंगे, मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया था कि क्या क्या टॉपिक्स होगा। टॉपिक नंबर वन था अपना जो कि Relation, जो कि अपन ने इसको एंड कर लिया है ना। तो इसको अपन ने एंड कर लिया, इसको तुम एक काम करना, सारी प्रैक्टिस कर लेना। प्रैक्टिस का भी तुम्हें बता दिया कहाँ से तुम प्रैक्टिस कर जाते हो। अब आ जाती है टॉपिक नंबर टू, जो कि आ जाता है domain and range of the function, है ना। तो टॉपिक नंबर टू आ जाएगा डोमेन एंड रेंज। इसी में मेन मुद्दा है, समझ रहे हो, यही वाला पार्ट है जो कि थोड़ा सा डिफरेंट है और काफी कुछ सीखने लायक है। Domain and range of the different types of the function. ये तो डोमेन एंड रेंज समझने के लिए पहले अपन को समझना पड़ेगा कि Function क्या हो जाता है। पहले अपन Function तो समझ ले, फिर ना अपन डोमेन एंड रेंज पे जाएंगे। हमने Relation देखा था कि Relation जो होता है वो हमेशा होता है subset of A cross B है। Function जो आ जाता है ना, Function एक छोटा पार्ट है, Relation एक बहुत बड़ा पार्ट है, Function एक सबसेट है Relation का, तो Function एक छोटा पार्ट है ये। तो Function के लिए कुछ कुछ नियम कानून है ये। तो दो नियम कानून होते हैं जो कि मेजर नियम कानून है ये। पहला कानून क्या बोलता है कि mapping a function from x to y, इसको f को f से डिनोट करते हैं, x to y is said to be the function if each element of the x, देखो यहां पे लिखा हुआ है each element of the x has its has its image in the set y। तो इमेज की ना सेट की इमेज जरूर आनी चाहिए, x से हमेशा इमेज जानी चाहिए। बट मैंने Relation में ऐसा कुछ भी नहीं कहा था कि उसमें से इमेज आना बहुत मैंडेटरी है ये, मतलब डोमेन वाले साइड में कोई खाली नहीं होना चाहिए, सब में से एक एक इमेज जरूर निकलनी चाहिए, है ना। And it is possible that the few element in the set Y are present which are not the image of any of the element in the set B. Set Y में खाली हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, जो कि कोडोमेन वाले साइड में वहां खाली हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट सेट ए वाले में जो कि डोमेन वाला पार्ट है उसमें से हर एक में एक एक इमेज जरूर आनी चाहिए। अब बारी आती है ये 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 हो गया ये। अब भी मैं तुम्हें एग्जाम्पल के साथ भी बताऊंगा। सेकंड वाला, every element in the set X, every element in the set X should have one and only one. तो एक एक इमेज आनी चाहिए, सिर्फ एक एक इमेज, सिर्फ एक ही इमेज आनी चाहिए। That means it is impossible to have a more than one image. तो more than one image possible नहीं है for the specific element in the set X. Function can't be the multi value, तो मल्टी वैल्यू नहीं हो सकता।
इसको एक और तरीका होता है Function को चेक करने का, वर्टिकल लाइन टेस्ट कहते हैं, है ना, vertical line test. Vertical line test क्या होता है, if a curve cut more than once, तो अगर कर्व जो है मोर देन वंस कट कर रहा है वर्टिकली तो हमारे पास क्या आ जाएगा, उसे हम कहते हैं वर्टिकल लाइन टेस्ट, है ना। वाई एक्सिस के पैरेलल अगर हम लाइन ड्रॉ करें, अगर वो दो पार्ट में कट कर लिया दो से ज्यादा बार, तो उसे हम कहते हैं Function नहीं कहते हैं ये, है ना। अब जैसे मान लो जो है कि क्या क्या कहा, मैं फिर से जो है एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या क्या चीजें कही, उसके बाद आएंगे अपन डोमेन रेंज रेंज वाले पार्ट में कि कैसे अपन को डोमेन एंड रेंज निकालना है। तो मैंने जो कहा अभी कहानी में, तो मैं मैं शरीयत में पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या क्या कहा। मैंने क्या कहा कि भाई जब भी Function अपन को निकालना है तो पहली बात तो सभी में से एक एक यूनिक इमेज आनी चाहिए। ये हमने पहले कहा कि यूनिक इमेज आनी चाहिए, सभी पार्ट में से क्या आनी चाहिए, यूनिक इमेज निकलनी चाहिए, यूनिक, है ना। यूनिक के साथ तुम्हारे पास जो होनी चाहिए एक एक इमेज आनी चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल सेट ए के अंदर एलिमेंट लिए वन टू थ्री फोर, हमने ऐसे एग्जाम्पल लिया वन टू थ्री फोर, और यहाँ पे एग्जाम्पल ले लिया ए बी सी डी और ई, ऐसे करके एग्जाम्पल ले लिया। वन के साथ मैंने बना लिया ए का, है ना। तो यहां से मैंने कहा कि एक एक इमेज जरूर आनी चाहिए, तो वन के साथ मैंने बना दिया ए का, टू के साथ भी मैंने बना दिया ए का, थ्री के साथ मैंने बना दिया बी, और फोर के साथ हमने बना दिया सी। अब तुम देख रहे हो कि सब में से एक एक इमेज निकली। देखो ना यहां से एक एक तीर निकला, देखो वन के साथ भी एक तीर, टू के साथ भी एक तीर, थ्री के साथ भी एक तीर, फोर के साथ भी एक तीर। अगर एक तीर निकल रहा है तब तो सही है, अगर दो तीर निकल जाते तो खत्म हो जाता। तो यहां पे क्या कहेगा, अगर मैं डोमेन रेंज की बात करूं, जैसे मान लो इसमें से डोमेन क्या होगा, रेंज क्या होगा, तो अगर कोई पूछे इसमें डोमेन क्या आ जाएगा, domain, domain of the function, domain मतलब होता है ए वाला साइड, ये वाला साइड, तो डोमेन मतलब आएगा हमेशा ए वाला साइड, मतलब यहाँ पे आ जाएगा वन टू थ्री के बराबर। और रेंज मतलब सेम जो इमेज बनती थी, तो इमेज क्या बन रही है, एबीसी बन रही है। तो यहाँ पे अगर कोई पूछे रेंज क्या आ रही है, एक षड्यंत्र वाली रेंज, तो रेंज जो आ जाएगी इस केस में आ जाएगी एबीसी के बराबर। अगर कोई पूछे कोडोमेन क्या है यहाँ पे, कोडोमेन, तो अगर कोई पूछे कोडोमेन क्या है, तो कोडोमेन मतलब जितनी भी वैल्यूज है सेट बी की वो सारी कहलाएंगे, मतलब क्या आ जाएगा A B C D E के बराबर, ए बी सी डी ई कहलाएगा कोडोमेन वाला। तो डोमेन हमने तुम्हें बता दिया, रेंज हमने तुम्हें बता दिया, कोडोमेन वाला। अब मैं Function के कुछ एग्जाम्पल बता देता हूँ जो नहीं पॉसिबल है। जैसे मान लो ऐसे लिखा हुआ है वन टू थ्री लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है ए बी सी लिखा हुआ है, ए बी सी, ठीक है। तो अगर तुम वन के साथ जैसे मान लो ए बना दिए, है ना, वन के साथ ए बन गया अपना, टू के साथ बी बन गया, तो क्या ये Function कहलाएगा? तो ये Function नहीं कहलाएगा, क्योंकि एक अगर बच गया तो फिर अपना Function नहीं कहलाएगा। इसमें सारे के सारे तीर चलने चाहिए, एक भी अगर तीर उड़ गया तो फिर नहीं कहलाएगा। जैसे मान लो वन टू थ्री लिखा है, यहाँ पे आ गया ए बी सी, तो मैं वो एग्जाम्पल बता दे रहा हूँ जिसमें कि हो ही नहीं सकता है, पॉसिबल ही नहीं है कि वो Function बन जाए। तो वन के साथ ए बना दिए, वन के साथ बी बना दिए, टू के साथ सी और थ्री के साथ बी। तो तुम देख रहे हो कि वन के साथ दो तीर बन गए, बन गए ना। तो अगर दो तीर बन गए तब भी ये Function नहीं कहलाएगा।
ये Function कहलाएगा, बट ये दोनों Function नहीं कहलाएंगे, क्योंकि वन के साथ ए जा रहा है, टू के साथ भी, थ्री यहाँ पे मिसिंग है, मिसिंग है यहाँ पे देखो थ्री मिसिंग है, और यहाँ पे क्या है वन के साथ मल्टी वैल्यूड Function आ गया, तो वो अपना पार्ट नहीं कहलाएगा। एक और तरीका होता है, कोई भी अगर रेंडमली कोई भी, वैसे मान लो कोई भी ग्राफ बना हुआ है, ऐसे करके ग्राफ बना हुआ है, है ना, जैसे मान लो पैराबोला का ग्राफ बना हुआ है, तो जब भी पैराबोला ग्राफ बना हुआ है तो मैंने क्या कहा, अगर ये x x six sorry y axis के पैरेलल अगर तुमने ड्रॉ किया लाइन, जिसे अपन कहेंगे वर्टिकल लाइन टेस्ट, तो अगर दो पॉइंट पे कट किया Function को, दो पॉइंट पे, तो दो पॉइंट पे अगर Function को कट किया तो वो क्या कहलाएगा, not a Function कहलाएगा। मतलब x के करस्पॉन्डिंग दो वैल्यूज आ रही हैं, इसका मतलब यही हुआ ना कि x की इनपुट डाल रहे हैं तो दो वैल्यूज आ रही हैं, तो ये हमारा क्या कहलाएगा, वर्टिकल लाइन टेस्ट, तो ये हमारा not a Function. तो ये एग्जाम्पल आ जाएगा not a Function का। ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप का प्रॉब्लम बता देते हैं कैसा तुम्हारा बन सकता है। तो तुम्हें Function क्लियर है कि नहीं? Function के लिए पहली चीज क्या बताई कि एक ही हमारा इनपुट जाना चाहिए, है ना, एक साइड है एक ही इनपुट चलना चाहिए। दूसरा, हर एक इनपुट आना मैंडेटरी है, अगर एक भी इनपुट नहीं आया तो फिर वो पूरा का पूरा मजाक सा बन गया, फिर वो Function नहीं कहलाएगा। समझ रहे हमारी बातों को क्लियर हो रहा है? ठीक है, अब आ जाता है अपना कि इसमें से देखना है कि which of the following relation is a function, कौन सा Relation जो Function कहलाएगा। तो जैसे कि हमारे पास सर्किल है, फिर अपने पास क्या है कि पैराबोला वाला है, फिर y square equal to four x है, x square equal to four a y. X square equal to four a y का तुम्हें ग्राफ पता होगा, इसका कुछ इस तरीके से ग्राफ आता है, x square equal to four a y का, है ना। अगर इसमें से तुम ग्राफ को अगर ड्रॉ करोगे वाई एक्सिस के पैरेलल, मतलब वाई एक्सिस के पैरेलल जब तुम लाइंस ड्रॉ करोगे तो सिंगल सिंगल पॉइंट पे कट करेगा, करेगा कि नहीं, सिंगल सिंगल पॉइंट पे, तो x square equal to four a y आ जाएगा। बाकी सबके केस में नहीं आएगा। जैसे y square equal to four x में बनाओगे इसका कुछ इस तरीके से करवाता है, तो ये दो पॉइंट पे कट कर रहा है, हो गया ना, मजाक हो गया। फिर अगर कर्व सर्किल है, ये तो सर्किल है, तो ये सर्किल आ जाएगा, और दूसरा वाला क्या आ जाएगा, इलिप्स। तो सर्किल और इलिप्स के केस में भी क्या हो जाएगा, वो दो पॉइंट पे कट कर जाएंगे। कैसे दो पॉइंट पे, जैसे मान लेते देखो ना, यहाँ पे सर्किल अपन ने बना लिया, यहाँ पे सर्किल बन गया। अब जब सर्किल बना लिया अपन ने तो क्या करेंगे, दो दो इसको लाइन काट के देखो, लाइन यहाँ पे लाइन काट के देखो, कोई भी जैसे लाइन ड्रॉ करोगे उसमें लाइन, तो ये दो पार्ट में अपनी कट होगी। देखो ये दो पॉइंट पे कट हो रही कि नहीं, अगर पैरेलल टू हमने वाई एक्सिस ड्रॉ किया तो दो पॉइंट पे यहाँ पे कट कर रहा है, कर रहा है, कट कर गया तो खत्म हो गया, है ना। दो पॉइंट या तीन पॉइंट पे अपना कट कर गया तो सर्किल उड़ गया। इलिप्स के केस में भी सेम ही बनता है अपना, तो उसमें भी क्या आ जाएगा, दो पॉइंट पे। अगर दो पॉइंट पे कट कर दिया वर्टिकल लाइन टेस्ट, दो पॉइंट पे कोई भी कर्व, ऐसा नहीं मैं सर्किल पैराबोला की बात कर रहा हूँ, किसी भी टाइप का अगर बना हुआ है कर्व, अगर हमें चेक करना है क्या ये Function है कि नहीं, तो इससे हमें पता चल जाएगा। Relation हो सकता है ये, मैंने कहा ना Relation में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो Relation हो सकता है। अगर मैं Function की बात करूं तो हाँ ये Function नहीं हो सकता है, तो ये Function नहीं हो सकता, हाँ Relation जरूर हो सकता है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने तुम्हें बता दिया, अब आता है इसमें डिफरेंट Types Of Function. तो मैंने तुम्हें बता दिया कि किसको अपन डोमेन कहते हैं, किसको अपन रेंज कहते हैं, किसको अपन कोडोमेन कहते हैं।
अब इसमें मेन आ जाते हैं टाइप्स ऑफ द Function, ये है ना, डोमेन, रेंज और उसके बारे में तो तुम्हें क्लियर होना चाहिए कि किस तरीके से निकालना। ट्रिग्नोमेट्री, इसमें ना बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ functions तुम्हें मिलेंगे, जैसे कि Trigonometric Function मिलेगा, Rational Function मिलेगा, Polynomial Function मिलेगा, है ना, Signum Function मिलेगा, और जीआईएफ Function हो गए, Modulus Function हो गए। हर एक की इसमें डोमेन कैसे निकालनी है, रेंज कैसे निकालनी है। अब आ जाता है Trigonometric Function. तो Trigonometric Function में तुम्हें पता होगा छह टाइप के Trigonometric Function होते हैं, छह, है ना, छह टाइप के Trigonometric Function होते हैं। तो मैं एक एक करके बता देता हूँ। एक आता है y is equal to sine x, है ना, एक साइन एक्स करके आता है। Second y is equal to आ जाता है कॉस एक्स आ जाता है। थर्ड, थर्ड आ जाता है y is equal to आ जाता है टेन एक्स आ जाता है, है ना। छह टाइप के आते हैं अपने पास। फोर्थ आ जाता है y is equal to cot x हो गया, है ना। फिफ्थ आ जाता है y is equal to secant x, तो ये y is equal to secant x आ जाता है। सिक्स टाइप का आ जाता है y is equal to cosec x। हमारे पास छह टाइप के Function आ जाते हैं, छह टाइप के। तो छह टाइप के अपने पास Function होते हैं। हर एक की अगर डोमेन और रेंज की बात करूं, क्योंकि मेन मुद्दा आ जाता है डोमेन और रेंज, है ना। डोमेन मतलब होती है एक्स की वैल्यूज, है ना, तो डोमेन आ जाती है एक्स की वैल्यूज। रेंज क्या हो जाती है, रेंज, रेंज हो जाती है वाई की वैल्यूज। तो वाई की वैल्यूज जो भी हो जाती है वो डोमेन हो जाती है, और सॉरी रेंज हो जाती है, और जो एक्स की वैल्यूज होती है वो डोमेन होती है। जैसे यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे कहलाएंगे अपना डोमेन, तो ये पार्ट अपना कहलाएगा डोमेन वाला पार्ट। डोमेन मतलब क्या कहलाएगा अपना, एक्स की वैल्यूज। तो डोमेन मतलब क्या कहलाएंगी, एक्स की वैल्यूज। तो डोमेन कहलाएगा एक्स की वैल्यूज। अगर मैं रेंज की बात करूं तो रेंज क्या कहलाएगा, रेंज कहलाएगा मेरा वाई के वैल्यूज, है ना। तो यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ सभी की डोमेन और रेंज क्या आती है अपने पास। तो y is equal to sine x की बात करूं कि साइन एक्स की डोमेन और रेंज क्या आ जाती है, तो साइन एक्स की अगर मैं बात करूं कि डोमेन क्या आ जाती है, डोमेन मतलब होती है एक्स की वैल्यूज। तो इनपुट साइड में तुम कुछ भी जा सकते हो। तो जो डोमेन आ जाता है इस केस में वो क्या आ जाता है, रियल नंबर, रियल नंबर। तो डोमेन आ जाता है रियल नंबर, एक्स मतलब सारी वैल्यूज आएंगे इनपुट। साइन एक्स के केस में हर एक वैल्यू आएगी। बट अगर रेंज की बात करूं तो ये रेंज यहाँ पे आ जाती है वो माइनस वन टू वन, मतलब साइन एक्स की वैल्यू जो आएगी वो हमेशा माइनस वन टू वन ही आएगी, इसके अलावा नहीं आ सकती है। तो अगर मैं साइन एक्स की बात करूं कि कहां से कहां तक आ सकती है, तो तुम बोलोगे भैया कि साइन एक्स की जो वैल्यू आएगी सर वो माइनस वन टू वन आएगी। मैं दूसरे की बात कर रहा हूँ, इसकी बात करेंगे, दूसरे Function की बात करते हैं, दूसरे टाइप की। तो दूसरे टाइप की अगर बात करते हैं कॉस एक्स की, कॉस एक्स की, कॉस एक्स की भी सेम तरीके से होती है। तो कॉस एक्स की बात करें तो इसकी भी रियल नंबर होती है आर, और अगर मैं इसकी बात करूँ रेंज की तो रेंज भी आ जाती है same minus one to one. तो same minus one to one होगी, जैसे साइन एक्स है बिल्कुल वैसे ही कॉस एक्स भी है। तो कॉस एक्स की भी जो रेंज आ जाएगी वो भी आ जाएगी माइनस वन। फिर अगर हम बात करें टेन एक्स की, तो टेन एक्स के केस में यहाँ पे आ जाता है क्योंकि एक्स की वैल्यूज जैसे यहाँ पे देखो पाई बाई टू वगैरह नहीं उठा सकते, जैसे टेन पाई बाई टू हो गया, tan three pi by two हो गया, वो अनडिफाइन हो जाता है। जैसे टेन ऑफ नाइन्टी डिग्री tan of three two seventy degree, ये सब अनडिफाइंड हो जाएंगे। तो यहाँ पे बोलोगे r minus two n plus one pi by two, और यहाँ पे एन क्या है, एन कहलाएगा जेड ही है, तो एन बिलोंग्स टू यहाँ पे जेड आ जाएगा, है ना। तो पाई बाई टू क्यों, क्योंकि पाई बाई टू इंटरवल में जो भी तुम यहाँ पे रखोगे तो ये वैल्यू क्या आ जाएंगी, ये वैल्यू आ जाएगी अपने पास अनडिफाइंड टाइप की। बट अगर हम इसकी बात करें रेंज की, तो रेंज यहाँ पे आ जाती है रियल नंबर, सारी वैल्यूज कवर करता है y is equal to tan x, तो माइनस इन्फिनिटी से लेके इन्फिनिटी तक सारी वैल्यूज को अपने कवर करता है। फिर आ जाती है कॉट एक्स, तो कॉट एक्स के केस में जो आ जाता है वो आ जाता है आर माइनस एन पाई, तो आर माइनस एन पाई आ जाता है। यही अगर हम इसकी बात करें कि रेंज क्या आ जाती है, तो अगर मैं रेंज की बात करूं तो रेंज आ जाती है यहाँ पे रियल नंबर, जो tan x वाली आती है बिल्कुल सेम वैसे ही रियल नंबर ही है, तो ये हमने लिख दिया है यहाँ पे डोमेन एंड रेंज ही है। फिर आ जाता है सीकेंट एक्स। सीकेंट एक्स के केस में देखोगे यहाँ पे जैसे कॉस एक्स कहाँ कहाँ जहां जहां पे जीरो होगा वहां पे वहां पे अनडिफाइंड होगा, तो जो tan x वाली डोमेन होती है बिल्कुल सेम। तुम अगर r minus two n minus one pi by two लिखते हो तब भी सही है, two n plus one pi by two लिखते हो तब भी सही है, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि सारा जेड वैसे भी कवर करेगा उसको, है ना। बट यहाँ पे अगर मैं रेंज की बात करूँ तो हाँ रेंज थोड़ी डिफरेंट हो जाती है, वो हो जाती है माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से लेके इन्फिनिटी तक, है ना। या फिर तुम अगर लिखते हो r minus minus one to one तब भी सही है, अगर तुम लिखते हो माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन वन से इन्फिनिटी तो बिल्कुल सही है, तो ये भी सही है, ये वाला पार्ट भी सही है, है ना। तो ये भी आपने लिख दिया। फिर आ जाता है अपना कॉसेक एक्स। तो कॉसेक एक्स के केस में जैसे मान लो कॉट एक्स चल रहा था बिल्कुल वैसे ही, तो ये आ जाएगा आर माइनस एन पाई आ गया। फिर अगर मैं बात करूं यहाँ पे जो है तुम्हारी रेंज की, तो सेम माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन यूनियन आ जाएगा वन से लेके इन्फिनिटी तक, देख लो सारा। तो ये हो गया अपना Trigonometric Function के सारी domain and range, sine x, cos x, tan x, cot x, secant x and cosec x, ये है ना। तो ये काफी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको बहुत ध्यान से देख लीजिए, है ना। बट अगर इसमें जैसे मान लो चेंज हो गया Function, जैसे मान लो टू साइन एक्स आ गया, या फिर अपने पास आ गया थ्री साइन एक्स आ गया, या फिर आ गया अपने पास थ्री कॉस एक्स आ गया, उन सब की डोमेन रेंज कैसे निकालोगे तो वो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, है ना। जैसे मान लेते हैं हमारे पास कुछ एग्जाम्पल है। पहला एग्जाम्पल है जैसे मान लो y is equal to लिखा हुआ है टू साइन एक्स लिखा हुआ है, है ना। सेकेंड एग्जाम्पल लिखा हुआ है अपने पास y is equal to लिखा हुआ है three sine x plus minus four लिखा हुआ है, या प्लस फोर लिखा हुआ है अपने पास, प्लस फोर। फिर अपने पास थर्ड एग्जाम्पल है यहाँ पे ये लिखा हुआ है y is equal to cos two x minus one करके लिखा हुआ है, है ना। उसके बाद अपने पास लिखा हुआ है ये हो गया, ये वाले जो मॉड वाले हैं वो अपन कवर करेंगे, जैसे मॉड साइन एक्स का क्या आएगा या मॉड कॉस एक्स का क्या आएगा, वो मॉड जब बता देंगे तब कवर हो जाएगा। टू साइन एक्स लिखा हुआ है, थ्री साइन एक्स लिखा हुआ है, cos two x minus one हो गया, या फिर अपने पास आ गया फोर्थ नंबर, आई थिंक ये सारे कवर हो गए, है ना। अब इसमें मान लो जैसे मान लो वाई वाला आ गया टू साइन एक्स प्लस यहाँ पे आ गया थ्री कॉस एक्स, इसकी वैल्यू कैसे कवर करेंगे, है ना। अब उसके बाद नेक्स्ट जो हो गया अपने पास फिफ्थ वाला, यहाँ पे आ गया y is equal to आ गया three sine x plus four cos x और माइनस फाइव, इसकी वैल्यू कैसे कवर होगी, है ना। इसमें हमें को बताना है कि जो है रेंज क्या आएगा। डोमेन वाले पार्ट में सभी में रियल नंबर आएगा, तो रेंज वाला मेन मामला चेक करना है, finding the range of all. तो मैं एक एक करके तो मैं बता देता हूँ कैसे अपन रेंज निकालेंगे हर एक के लिए। Number one, number two, number three, number four and number five. तुम अपने एंड से भी ट्राई कर सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ ना, तुम अपना भी निकाल लो। हाँ सर डन कर दिए, लिख देना सी के डन, है ना, सी के स्टार डन, यस। हाँ तो यहाँ पे आ जाएगा टू साइन एक्स का अगर अपने को निकालना है तो मेरे को साइन एक्स की वैल्यू पता है माइनस वन टू वन, बस उसको क्या करेंगे टू से मल्टीप्लाई और मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों जगह, है ना, क्योंकि टू साइन एक्स बस लिखा हुआ है तो क्या आ जाएगा माइनस टू से लेके टू तक। जो माइनस वन टू वन आता टू से मल्टीप्लाई कर दो। अब इसमें क्या करोगे प्लस फोर भी ऐड करोगे, जैसे माइनस थ्री से लेके थ्री तक तो आता ही, अगर मैं थ्री साइन एक्स की बात करूं तो अगर थ्री साइन एक्स होता तो ये माइनस थ्री से लेके थ्री तक आता, बट यहाँ पे प्लस फोर भी करना होगा, तो क्या करोगे दोनों side plus four plus four add कर दो दोनों में, तो माइनस थ्री प्लस फोर हो गया और यहाँ पे क्या आ गया थ्री प्लस फोर आ गया, तो इसका मतलब कितना आ जाएगा वन से लेके सेवन तक आ जाएगा। तो ये वैल्यू आ जाएगी वन से लेके सेवन तक आ जाएगी। क्लियर क्लियर क्लियर, एक बार देखते जाओ सारी चीजें। फिर आ जाता है कॉस टू एक्स। देखिए यहाँ पे इसको एंगल में कोई फर्क नहीं आएगा, जैसे यहाँ पे कॉस थ्री एक्स लिख दो, कॉस एक लाख लिख दो, कॉस एक्स बाई टू लिख दो, कुछ भी लिख दो, तो ये वैल्यू जो आ जाएगी, ये वैल्यू कॉस टू एक्स की वैल्यू, ये तो माइनस वन टू वन ही आएगी, है ना। एंगल में कोई फर्क नहीं आ जाता, अगर तुम यहाँ मल्टीप्लाई कर दोगे तो इसमें फर्क आ जाता है। अब इसमें क्या करो, लास्ट में सिर्फ क्या करो माइनस वन ऐड कर दो, तो माइनस वन दोनों में ऐड कर लो, तो ऐड कर लो तो कितना आ जाएगा माइनस वन माइनस वन कितना आ जाएगा minus two, one minus one कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा, तो ये माइनस टू से जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्लियर है। अब आ गया two sine x plus three cos x आ गया, तो कभी भी अगर मान लो ये वाला आ गया function y is equal to आ गया a sine x plus b cos x, अगर ये वाला आ गया तो इसमें क्या आ जाता है, इसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या आती है, जब भी a sine x plus b cos x आ गया तो इसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू आती है, वो आती है माइनस साइन के साथ under root of a square plus b square से लेके under root of a square plus b square, that's it, है ना। तो इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू लिख दी है यहाँ पे। तो इसी तरीके से अब ये वाला तुम ट्राई कर लेना, मैं तुम्हें नेक्स्ट वाला बता देता हूँ। इसमें क्या हो जाएगा three sine x plus four cos x आ गया, तो मैक्सिमम वैल्यू निकालोगे तो फाइव आ जाएगी, जैसे under root of nine plus sixteen ऐसे करके लिखोगे, देखो इसमें आ जाएगा माइनस साइन के साथ नाइन प्लस सिक्सटीन, यहाँ पे लिखोगे नाइन प्लस सिक्सटीन के बराबर, नाइन प्लस सिक्सटीन कितना होता है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का रूट निकालोगे तो फाइव के बराबर, मतलब ये कितना आ जाएगा माइनस फाइव से लेके फाइव तक आ जाएगा। बट ये माइनस फाइव भी लगाना होगा, मतलब ये भी लगाना होगा ना माइनस फाइव भी, तो लगा दो, कितना आ जाएगा माइनस टेन से लेके जीरो तक। तो अगर कोई पूछे कि इसकी रेंज क्या आ जाएगी, वो आ जाएगी माइनस टेन से लेके जीरो तक। क्लियर है। Two sine x plus three cos x को तुम ट्राई करोगे, है ना, ये तुम्हारा एक होमवर्क की तरह है, तो इनको ट्राई कर लिया सारी चीजें। अब इस टाइप का एक, एक क्वेश्चन देख लेते हैं ऑब्जेक्टिव पैटर्न का, ताकि अपने को थोड़ी सी और अच्छी क्लैरिटी मिल जाएगी क्या लिखे अपन। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है the range of the function.
Range of this function बोला था y is equal to लिखा था रूट टू टाइम्स में sine x minus cos x upon क्या लिखा हुआ है रूट ऑफ सेवन, इस तरीके से लिखा हुआ है। इसमें बोला है find the range of this function. तो यहाँ पे तुम देखो sine x minus cos x लिखा हुआ है, तो सबसे पहले क्या करोगे, sine x minus cos x की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू निकालोगे। तो इसकी मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू क्या आ जाएगी, under root of one square plus minus one का स्क्वायर, है ना, ऐसे करके यहाँ पे भी माइनस साइन के साथ यहाँ पे आ जाएगा under root of one square minus one का स्क्वायर। तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, one square plus one square मतलब रूट टू आ जाएगा, यहाँ पे माइनस रूट टू, मतलब यहाँ पे आ जाएगा माइनस रूट टू आ जाएगा sine x minus cos x, और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी रूट टू के बराबर। तो क्या करोगे, एक बार रूट टू यहाँ पे चपका दो, एक बार माइनस रूट टू चपका दो। जब यहाँ पे रूट टू रखोगे तो कितना आ जाएगा, रूट टू रखेंगे तो ये कितना आ जाएगा, लॉग के अंदर रूट सेवन, रूट टू और रूट टू मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, टू प्लस फाइव आ जाएगा। तो ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू आ गई। फिर यहाँ पे माइनस रूट टू रखोगे तो रख के देख लो, यहाँ पे आ जाएगा रूट ऑफ सेवन आ जाएगा माइनस टू प्लस फाइव के बराबर। तो ये इसकी मिनिमम वैल्यू आ जाएगी, इसकी मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा ये वैल्यू सेवन आ जाएगी, आ जाएगी ना, तो ये वैल्यू आ जाएगी सेवन, ये वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री के बराबर, देख लो, है ना। तो यहाँ पे आ रहा है लॉग ऑफ थ्री बटे रूट सेवन, ये आ रहा है लॉग ऑफ थ्री बटे रूट सेवन, यहाँ पे आ रहा है log of seven by root seven. तो लॉग की प्रॉपर्टी के कारण, क्योंकि ये इसका स्क्वायर लिखा हुआ है तो टू आ जाएगा ना, लॉग ऑफ ए का स्क्वायर लिखा तो टू लॉग ए के बराबर, तो यहाँ पे टू आ जाएगा, तो आंसर तो डी आ जाएगा अपना। और इसको क्या लिखोगे, लॉग की प्रॉपर्टी के कारण यहाँ पे लगा लोगे थ्री और यहाँ पे आ जाएगा सेवन, वन बाई टू आ जाएगा, और ये वैल्यू आ गई टू के बराबर। फिर यहाँ पे वन बाई टू को कॉमन लोगे और आंसर तुम्हारा बिल्कुल बेहतरीन लेवल में टू टू वाला आ जाएगा, मतलब ये डी वाला ऑप्शन आ जाएगा, one upon one upon two आ जाएगा, log of three by seven, और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी टू। फाइनली तुम्हें मिलेगा बेहतरीन लेवल का आंसर क्या आ जाएगा, two log of three by seven to the two के बराबर, एक बेहतरीन लेवल का आंसर, क्योंकि वो डी तुम्हें दिख रहा होगा, है ना। I think clear होना चाहिए, बहुत ही आसान है। A sine x plus b cos x तुम्हें बता दिए, जो कि आता है माइनस साइन के साथ under root of a square plus b square से लेके under root of a square plus b, है ना। इसमें मॉड वाले सवाल भी आते हैं, वो अपन देखेंगे अभी, अभी यहीं पे ही अपन, है ना। तो ये हमने तुम्हें क्या बताया Trigonometric Function के बारे में। इसी तरीके से आता है अपने पास Polynomial Function. पॉलिनोमियल मतलब जैसे लीनियर Function हो गया, क्वाड्रेटिक Function हो गया, है ना, बाई क्वाड्रेटिक functions हो गए, जितने भी टाइप के हो गए Polynomial Function. तो ये हमारी एक Polynomial Function होती है, ए एन एक्स की पावर एन, फिर a n minus one x की पावर एन माइनस वन, है ना। तो यहाँ पे अपन को क्या निकालना होगा, डोमेन एंड रेंज। तो एन अगर ऑड है, यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर एन ऑड है तो polynomial of the odd degree of the range will always be a r. जैसे मान लो कि ऑड मतलब हो गया, जैसे मान लो लीनियर Function हो गया या क्यूबिक Function हो गया, तो उसकी रेंज जो आएगी वो हमेशा आर आएगी। और अगर एन इवन है तो उसकी रेंज हमेशा नेवर आर, मतलब क्वाड्रेटिक की रेंज अपने पास आर नहीं आती है, है ना। बाई क्वाड्रेटिक की भी रेंज नहीं आएगी क्योंकि उसके रूट आ जाते हैं उस वजह से। अभी देखेंगे अपन ये, तो ये एक मेंशन कर सकते हो, ये काफी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
ऑड मतलब ऑड मतलब हो गया तुम्हारे पास, जैसे एन यहाँ पे ऑड लिखा है मतलब क्या कहलाएगा, लीनियर Function हो गया या तो क्यूबिक Function हो गया। यहाँ पे क्या आ जाएगा, क्वाड्रेटिक Function आ गया या बाई क्वाड्रेटिक Function आ गया, तो वो क्या कहलाएंगे, इवन डिग्री वाले पॉलिनोमियल कहलाएंगे, तो इवन डिग्री वाला कहलाएगा। अब देखते हैं इसको किस तरीके से तुम कह रहे हो। जैसे मान लेते हैं अपने पास आ गया लीनियर Function, तो सबसे पहले अपन देख लेते हैं लीनियर या तो कांस्टेंट Function सबसे छोटा Function होता है, तो सबसे पहले देख लेते हैं कांस्टेंट Function. कांस्टेंट Function ऐसे आ गया कांस्टेंट Function. तो कांस्टेंट Function आ जाता है कांस्टेंट Function, तो कांस्टेंट मतलब क्या हो जाता है, जैसे मान लो y is equal to five आ गया, ये कांस्टेंट Function है, f x is equal to five है। तो इस केस में अगर तुम डोमेन बोलोगे तो सारी वैल्यूज है, सारी वैल्यूज। तो मैं डोमेन रेंज भी यहाँ पे तुम्हें बता देता हूँ। कोई अगर पूछे इसमें डोमेन क्या है, डोमेन मतलब सारी वैल्यूज, डोमेन मतलब कितनी आ जाएगी, रियल वैल्यूज, है ना। अगर इसमें से कोई रेंज पूछे तो रेंज में आउटकम में क्या आ रहा है, बस फाइव आ रहा है। तो रेंज वाले केस में अगर कोई पूछे तो क्या आ जाएगा, रेंज वाले केस में आ जाएगा सिर्फ और सिर्फ फाइव, और कुछ भी नहीं आएगा। ये कांस्टेंट Function के बारे में है। अब अगर मान लेते हैं, जैसे मान लो कांस्टेंट तो ठीक है, कांस्टेंट तो बहुत ही आसान हो जाता है। लीनियर Function की बात करें, लीनियर, तो लीनियर Function की बात करें अगर लीनियर की, तो लीनियर Function कैसा दिखेगा, लीनियर Function की, तो लीनियर Function के केस में जैसे मान लो y is equal to आ गया ए एक्स प्लस बी, तो ए एक्स प्लस बी के केस में मैंने बताया लीनियर Function अगर आ गया, अगर इसकी अपने को रेंज निकालनी है तो रियल नंबर, और डोमेन भी हमेशा रियल नंबर। तो डोमेन अगर पूछे, रेंज अगर कोई पूछे कि डोमेन क्या आ जाएगी, रियल नंबर, और रेंज क्या आ जाएगी, रियल नंबर। तो डोमेन भी रियल नंबर और रेंज भी रियल नंबर, ठीक है। बट अगर मान लेते हैं, जैसे मान लो लीनियर में ही थोड़ा चेंज करके आ गया, मतलब Rational Function टाइप का आ गया। Rational Function मतलब जो डिवाइड वाले टाइप के आ गया। जैसे मान लो क्वेश्चन इस तरीके से आ गया, y is equal to लिखा हुआ है two x plus one upon x plus three, इस टाइप का आ गया। फिर तुमसे बोला इसकी डोमेन और रेंज बताओ, डोमेन और रेंज। तो ऐसे टाइप में क्या करोगे, जब भी डिवाइड में लिखा है, डिवाइड में लिखा है, और अगर तुम्हें इसमें से डोमेन निकालना है, क्या निकालना है, डोमेन। डोमेन में क्या होता है, इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, न्यूमरेटर वाले को प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर हम इसमें बात करें पॉलिनोमियल में, वैसे डोमेन कैसे निकाली जाती है जब भी डिवाइड में, तो पहले क्या करते हैं, ऊपर वाले की डोमेन निकाली जाती है, फिर नीचे वाले की डोमेन निकाली जाती है, और इनका क्या किया जाता है, इंटरसेक्शन लिया जाता है, डोमेन ऑफ इंटरसेक्शन एक्स। और उसके बाद हो गया जो जी एक्स है, this should not be equal to zero के बराबर। तो हमेशा क्या होती है, जब भी तुम्हें डोमेन निकालनी है, अगर ये डिवाइड में लिखे हुए हैं तो ऊपर वाले का Function का डोमेन निकालोगे, नीचे वाले Function का डोमेन निकालोगे, और नीचे वाला function should not be equal to zero. जैसे मान लो इसमें डोमेन निकालनी है तो हमें पता है इसकी डोमेन क्या आ जाएगी, रियल नंबर, इसकी डोमेन क्या आ जाएगी, रियल नंबर, दोनों की डोमेन रियल नंबर आएगी, बस नीचे वाला should not be equal to zero, मतलब x plus three should not be equal to zero. तो x की वैल्यू सिर्फ माइनस थ्री नहीं आ सकती है, बाकी सब वैल्यूज आ सकती है। इसकी वैल्यू माइनस थ्री नहीं आएगी, बाकी सब वैल्यूज आ जाएंगी। बट अगर रेंज में देखें तो क्या करोगे, जैसे y as a function of x लिखा है तो क्या करोगे, x as a function of g of y लेके आओगे। तो इसको क्या करोगे, हमेशा लीनियर बाय लीनियर आ गया, क्रॉस मल्टीप्लाई।
लीनियर बाई लीनियर आ गया, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ऐसे आ जाएगा y into x plus three is equal to आ जाएगा टू एक्स प्लस वन आ जाएगा। अब इसको क्या करो, एक बार मल्टीप्लाई कर लो, कर लो एक बार मल्टीप्लाई। जैसे ही इसको मल्टीप्लाई करोगे देखो क्या आ गया, x into y plus three into y is equal to आ जाएगा टू एक्स प्लस वन आ गया। X वालों को साथ में ले आओ, y वालों को साथ में ले जाओ, है ना। X वालों को साथ में ले आ जाओगे तो y इंटू यहाँ पे आ जाएगा, x इंटू यहाँ पे आ जाएगा, x इंटू यहाँ पे आ जाएगा y minus two is equal to आ जाएगा वन माइनस थ्री वाई, तो x की वैल्यू आ जाएगी one minus three y upon y minus two. तो यहाँ पे तुम देखोगे y की वैल्यू अपन क्या नहीं उठा सकते हैं, टू नहीं उठा सकते हैं। तो y की वैल्यू यहाँ पे क्या नहीं उठा सकते अपन, टू नहीं उठा सकते। तो y की वैल्यू जो आ जाएगी अपने पास वो टू नहीं उठा सकते। देख लो नीचे वाले पार्ट में सपोर्ट नहीं करेगा ना, y की वैल्यू टू पे अनडिफाइन हो जाएगा। तो हमेशा क्या होगा, जब भी मान लो लीनियर बाई लीनियर आ गया या क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई, ये सबसे बेस्ट कानून होता है। बाकी तुम देख ही रहोगे जो लीनियर आ गया तो उसके हमेशा क्या आ जाएगा, लीनियर के केस में हमेशा अगर सिर्फ लीनियर लिखा तब तो उसकी डोमेन क्या आ जाएगी, रियल नंबर, रेंज आ जाएगी, ये आ जाएगी रियल नंबर, ठीक है। अब आ जाता है क्वाड्रेटिक वाला पार्ट। तो क्वाड्रेटिक वाले पार्ट में डोमेन और रेंज कैसे निकालोगे, जो क्वाड्रेटिक वाला, जैसे कि मान लो Rational Function जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये Rational Function है। Rational Function वो Function होते हैं जो कि g x by h x के फॉर्म में है। बस इसकी डोमेन निकालनी है तो क्या आ जाएगा, पहले वाले की डोमेन और नीचे वाले की डोमेन, और this should not be equal to zero, ये है ना। अब जैसे मान लो सर यहाँ पे, जैसे मान लो आप क्वाड्रेटिक की बात कर रहे थे, क्वाड्रेटिक वाली, क्वाड्रेटिक वाली, तो क्वाड्रेटिक के केस में कैसे करेंगे, क्वाड्रेटिक के केस में, क्वाड्रेटिक के केस में ना ग्राफ से थोड़ा सा अपन को देखना पड़ जाता है। वहां पे अपने पास ना छह टाइप के ग्राफ्स हो जाते हैं क्वाड्रेटिक वाले केस में, छह टाइप के पास ग्राफ आ जाते हैं, वो ए पे डिपेंड कर जाता है और डी पे डिपेंड कर जाता है। जैसे मान लो आ गया y is equal to a x square plus b x plus c, है ना, तो ये ए और डी पे डिपेंड करता है, है ना। वरना फिर क्या है, परफेक्ट स्क्वायर बना के भी तुम कर सकते हो, उस पर डिपेंड करता है डोमेन और रेंज। जैसे मान लो ए ग्रेटर देन जीरो, मैं एक साइड के तुम्हें बता देता हूँ, जैसे मान लो ए ग्रेटर देन जीरो आ गया और डी ग्रेटर देन जीरो आ गया, डी मतलब होता है डिस्क्रिमिनेट, है ना, तो इसकी मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू अपन को ट्रैक करना होता है, ये अपन का ग्राफ होता है ये, है ना। A greater than zero, D greater than zero का ये ग्राफ आता है अपने पास। तो अगर इसमें से डोमेन और रेंज निकाल लोगे तो डोमेन तो इसकी हमेशा, डोमेन नहीं चेक करना है, कोई भी Polynomial Function उसकी डोमेन जो आएगी वो हमेशा रियल नंबर ही आएगी, तो उसको तो चेक ही नहीं करना है। सिर्फ बारी आ जाती है रेंज की। तो रेंज मतलब ये वाला जो मिनिमम पॉइंट होता है, जो कि सबसे मिनिमम पॉइंट, ये आता है minus b by two a comma minus d by four a, that's it. तो अगर तुम्हें रेंज निकालना है तो इसकी मिनिमम वैल्यू क्या आ रही है, minus d by four a से लेके इन्फिनिटी तक। अगर ए पॉजिटिव है और अपने पास डी पॉजिटिव है तो कितना आ जाएगा, minus d by four a से लेके इन्फिनिटी तक। यहाँ पे डी क्या है, डिस्क्रिमिनेट, ए क्या है, वो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हो गया।
है ना। वरना इसका एक तरीका होता है कि परफेक्ट स्क्वायर बना करो, वो भी एक थोड़ा सा तरीका बेस्ट होता है। जैसे मान लो ये क्वेश्चन आ गया तुम्हारे पास, x square minus of three x plus two करके लिखा हुआ है, इसकी क्या निकालनी है तुम्हें, डोमेन और रेंज निकालनी है। तो डोमेन तो तुम्हारे पास होगी हमेशा। अब मैं बोल रहा हूँ कि सबसे ईजी तरीका होगा परफेक्ट स्क्वायर। परफेक्ट स्क्वायर मतलब इन दोनों को क्लब करके लिखना है। क्लब करके कैसे लिखोगे, ऐसे करके लिखोगे, इन दोनों का परफेक्ट स्क्वायर, इसका आधा, एक्स के कोफिशिएंट का आधा, x minus three by two का होल का square minus nine by four plus two के बराबर, है ना। तो ये सबसे बेस्ट तरीका होता है, मतलब ग्राफ से भी ठीक है बट इससे भी तुम्हारा बेस्ट तरीका होता है। तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आ जाएगी, x minus three by two का square minus of one by four. तो अगर कोई पूछे इसकी मिनिमम वैल्यू क्या आ जाएगी, मिनिमम वैल्यू, तो मिनिमम वैल्यू कब आएगी, जब ये वैल्यू जीरो बन जाएगी, ये सबसे मिनिमम होगा। एक्स स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू क्या आ जाती है, जीरो। तो अगर हम देखें इसकी रेंज क्या आ रही है, तो सबसे मिनिमम वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस वन बाई फोर। अगर कोई पूछे मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ रही है, वो आ रही है इन्फिनिटी। तो अगर y की वैल्यू पूछे मिनिमम मैक्सिमम कितनी आ रही है, वो आ रही है माइनस वन बाई फोर से लेके इन्फिनिटी तक। ये क्या हो गया, क्वाड्रेटिक की रेंज हो गई। डोमेन तो हमने बताई थी, डोमेन तो तुम्हें चेक ही नहीं करना, कोई भी सवाल में किसी भी टाइप का सवाल आना है उसमें तुम्हें ए और डी को चेक ही नहीं करना है, ये सबसे बेस्ट तरीका होता है ये, वरना हर एक केस में तुम्हें ग्राफ बना के चेक करना पड़ेगा और ग्राफ बनाने में थोड़ा समय लगेगा, है ना। तो Rational Function में इसी तरीके से जाना है। अब इसमें ना वो वाले टाइप के सवाल फिर से आ जाते हैं, जैसे इसमें रेंज निकालना है, क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक हो गई, ये हमारा पी वाई क्यू है, ये हमारा क्या है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, है ना। तो जैसे लीनियर बाई लीनियर के केस में तुम्हें बताया था क्रॉस मल्टीप्लाई, है ना, वैसे यहाँ पे भी तुम्हें क्या करना होगा, सिर्फ और सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। लीनियर बाई लीनियर आ गया, क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक आ गया, इनका एक ही सिस्टम है, सिर्फ और सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लाई। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, इसको ऐसे लिखोगे, जैसे एफ एक्स को वाई लिख लिए तो कितना आ जाएगा, x square plus x plus one, यहाँ पे कितना आ जाएगा, x square plus x plus two के बराबर। अब क्या करोगे, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट निकालो, एक्स का कोफिशिएंट निकालो और सॉल्व कर लो। एक्स स्क्वायर का यहाँ पे कोफिशिएंट आ जाएगा वाई माइनस वन आ जाएगा, फिर एक्स का कोफिशिएंट निकालोगे तो वाई माइनस वन आ जाएगा, फिर कांस्टेंट का कोफिशिएंट तो आ जाएगा वाई माइनस टू। अब इसके बाद तुम क्या करोगे, इसका डिस्क्रिमिनेट को greater than equal to zero कर दोगे, बस डिस्क्रिमिनेट को greater than equal to zero, तो b square minus four a c, b square minus four a c greater than zero, तो वाई माइनस वन यहाँ से कॉमन आ जाएगा, बेहतरीन तरीके से देखो, फिर ये आ जाएगा y minus one minus four times of ये आ जाएगा y minus two greater than equal to zero, है ना। अब इसके बाद तुम्हारे पास क्या होगा, एक चीज ध्यान रखनी है कि y की वैल्यू, जैसे यहाँ पे ना a जो आना चाहिए यहाँ पे वन नहीं हो सकता, y की वैल्यू वन नहीं आ सकती है, क्योंकि अगर y की वैल्यू वन आ गई तो दिक्कत हो जाएगी ना, a की वैल्यू जीरो हो जाएगी ना, a की वैल्यू जीरो हो गई तो क्वाड्रेटिक ही नहीं होगा, तो y की वैल्यू वन नहीं उठा सकते अपन। बाकी इसको सॉल्व कर लो, देखो यहाँ पे कितना आ रहा है, y माइनस वन आ रहा है और ये कितना आ जाएगा minus three y plus seven के बराबर, तो ये minus three y plus seven less than equal to greater than equal to zero, minus three को यहाँ से कॉमन ले लो, कितना आ गया y माइनस वन और y minus seven by three less than equal to zero. Wavy curve से सॉल्व करोगे तो आ जाएगा वन और seven by three plus minus और प्लस, तो निगेटिव वाला साइन यहाँ पे उठाओगे, क्यों? क्योंकि वेवी कर्व के कारण, क्योंकि लेस देन साइन आ रहा है, तो y बिलोंग्स टू आ जाएगा, y बिलोंग्स टू वन से लेके सेवन बाई थ्री तक। बट यहाँ पे वन इंक्लूड नहीं करोगे, क्यों नहीं करोगे? क्योंकि यहाँ पे y not equal to one है, तो बस यहाँ पे क्या करो, ओपन ब्रैकेट लगा दो, बाकी सेवन बाई थ्री पे क्लोज ब्रैकेट। तो इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। वरना इसका एक और तरीका है, इसको ऐसे करके भी कई बार लिख सकते हैं। जैसे मान लो इस क्वेश्चन में तो हो जाएगा ऐसे करके one plus one upon x square plus one, ऐसे भी लिख सकते हो। फिर x square plus one plus one की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू निकाल ली है, उससे भी ये सवाल बन जाता है। अदरवाइज ये तो हमेशा है, मतलब जैसे मान लो एक्स इस क्वेश्चन बन जा रहा है, हर क्वेश्चन में ऐसे नहीं ना तोड़ पाओगे, इस क्वेश्चन में तो तोड़ ले रहे हो वन प्लस करके। अब बार मान लो कोफिशिएंट जैसे टू एक्स स्क्वायर प्लस करके लिखा हुआ है, फिर नहीं तोड़ पाओगे ना उस केस में ये। अगर ये टूट जा रहा है तो ठीक है, नहीं टूट रहा है तो ये तरीका तो हमेशा वैलिड है, quadratic by quadratic cross multiply. अब मैं तुम्हें एक होमवर्क दे देता हूँ, होमवर्क नंबर टू, ये तुम अपने एंड से सॉल्व करना, ये पीवाईक्यू है, बिल्कुल इसी तरीके से, सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। इसका कमेंट कर देना। होमवर्क नंबर वन में तुम्हें बताया था कौन सा करना है Relation का, होमवर्क नंबर टू भी तुम्हारे पास आ गया है, बिल्कुल सेम क्रॉस मल्टीप्लाई। देखो क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक है, देखो jee मेंस में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में आया था, सिर्फ क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक है ये, ठीक है। फिर आ जाता है इसको, इसकी रेंज अपन को निकालनी थी, एक्स की वैल्यू पॉजिटिव है, है ना, तो जैसे एक्स क्यूब यहाँ पे लिखा है वन प्लस एक्स प्लस एक्स का क्यूब लिखा हुआ है, फिर यहाँ पे क्या लिखा हुआ है वन प्लस एक्स की पावर फोर लिखा हुआ है। तो क्या करो, एक्स क्यूब को बस यहाँ पे डिवाइड कर दो, एक्स क्यूब को यहाँ पे डिवाइड करो। देख लो एक बार क्वेश्चन को पढ़ लो, one plus x plus x square, फिर क्या लिखा हुआ है वन प्लस एक्स की पावर फोर। एफ एक्स को ऐसे तोड़ लो, देखो ऐसे करके मैं बोल रहा हूँ, one plus x plus x square को एक्स के साथ डिवाइड कर लो और इसके साथ क्या करो वन प्लस एक्स की पावर फोर को एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर लो, है ना, एक एक करके अलग अलग डिवाइड कर दिए। अब क्या करो, एक्स से डिवाइड कर लो इसको और एक्स स्क्वायर से इसको डिवाइड कर लो। जब इसको डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, one by x plus x plus one आ गया, यहाँ पे कितना आ गया x square plus one by x square आ गया। और एक चीज तुम्हें पता होगी, क्या पता होगी, ए एम ग्रेटर देन हमेशा जी एम आता है, है ना, आता है ना, A M is always greater than equal to G M, provided सारे नंबर अगर पॉजिटिव है तो। हम लोग ऐसे लगा सकते हैं हमेशा, A plus B by two arithmetic mean is always greater than equal to geometric mean, अगर ए और बी की वैल्यू पॉजिटिव है तो, अगर पॉजिटिव है तब लगा सकते हैं। तो इन्होंने पहले से दिया हुआ है कि एक्स की वैल्यू पॉजिटिव है, ये देखो यहाँ पे एक्स की वैल्यू पॉजिटिव है, तो ये कैसे क्लिक करेगा, ए एम जी एम लगाना है क्योंकि यहाँ पे उल्टे लिखे हैं। कैसे देखो, ये एक्स और वन बाई एक्स उल्टे लिखे हैं, एक्स स्क्वायर और वन बाई एक्स स्क्वायर उल्टे लिखे हुए हैं, इसीलिए तो x plus one by x में अगर ए एम जी एम लगाएंगे, यहाँ पे देखो अगर x plus one by x में यहाँ पे ए एम जी एम लगाओगे, देखो कैसे आ जाएगा, x plus one by x by two is greater than equal to आ जाएगा x into one by x आ जाएगा ना, यहाँ पे कितना आ जाएगा ग्रेटर देन वन आ जाएगा, टू को यहाँ ले जाओ, देखो बढ़िया तरीके से आ जाएगा, x plus one by x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमेशा greater than equal to two. ये आ गई इक्वेशन नंबर टू।
इसी तरीके से क्या कर सकते हो, x square plus one by x square की वैल्यू भी लगा सकते हो। X square plus one by x square को लगाओगे तो वो भी greater than equal to two आ जाएगा ए एम जी एम से। अब टू यहाँ पे भी रख दो मिनिमम वैल्यू, टू इसकी भी रख दो, तो मिनिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसकी मिनिमम वैल्यू थ्री आ जाएगी, इसकी मिनिमम वैल्यू टू आ जाएगी और मल्टीप्लाई करने के बाद सिक्स आ जाएगी। सिक्स मिनिमम वैल्यू आएगी तो फाइनली आंसर जो आ जाएगा वो सिक्स से लेके इन्फिनिटी आ जाएगा। ये तो मिनिमम वैल्यू आई ना, मैक्स तो इन्फिनिटी आएगा ना। टू कैसे भाई, इसकी मिनिमम वैल्यू देखो ना यहाँ पे greater than equal to two है, greater than equal to two है, प्लस वन बाई एक्स की मिनिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी two, x square plus one by x square की मिनिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी टू, और टू इंटू थ्री कितना आ जाएगा सिक्स के बराबर। क्लियर। तो हर एक टाइप का, इसलिए हम सवाल को है जो मिस ना हो, हर एक टाइप के सवाल करा दे रहे हैं ताकि तुम्हें कोई दिक्कत ही नहीं हो। कोई भी सवाल तुम देखो कच्चे से बिल्कुल ये लो आंसर ये है ना। तो हमने तुम्हें बताया कि भाई Trigonometric Functions में क्या होगा, Polynomial Function में क्या होगा। जो मेजर देखो हम लोग एक ऐसा वीडियो जिससे मिल जाए जिसमें सब कुछ कवर अप हो जाएगी हर एक चीज़। अब ये देखो अगर हम पढ़ते हैं जैसे मान लो functions, तुम्हें पता होगा कि भाई बहुत ज़्यादा लेक्चर लगते हैं, अठारह अठारह बीस बीस लेक्चर लग जाते हैं दो दो घंटे के, उसको समराइज करके चार पाँच घंटे बनाना तो एक टास्क तो है ही है, है ना। तो वो जो मैक्सिमम तुम्हें इनपुट मिल जाए वो पाँच घंटे के अंदर, जो चार घंटे के अंदर एक बेहतरीन इनपुट मिल जाए, वो अपन ट्राई कर रहे हैं, वो बेस्ट करना चाह रहे हैं, है ना। ये आ गया Logarithmic Function. Logarithmic Function क्या हो जाता है? Logarithmic Function सबसे पहले लॉग को डिफाइन कैसे करते हैं, log of x to the base a, है ना। X की वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए, a की वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए, a should not be equal to one है, है ना। तो इस तरीके से लॉग डिफाइन होता है। X की वैल्यू पॉजिटिव, a की value positive and a should not be equal to one है, ठीक है। अब इसकी जो है डोमेन और रेंज निकालनी है। डोमेन और रेंज पहले अपन देख लेते हैं डोमेन। डोमेन का तो यही तरीका होगा, x greater than zero, a greater than zero, a should not be equal to one है। ये लॉगरिथमिक Function के डोमेन निकालने का तरीका होगा। जैसे मान लो तुम्हें question दिखाते हैं तो मैं थोड़ा सा और क्लैरिटी बनेगी। जैसे मान लो ये question लिखा हुआ है, find the domain of this function, find the domain of this function. तो डोमेन के लिए क्या करोगे, जो आर्ग्यूमेंट वाला पार्ट है उसको ग्रेटर देन जीरो, जो बेस वाला पार्ट है this should be greater than zero, और जो बेस वाला पार्ट है should not be equal to one. मतलब कहने का क्या मतलब है, जो ऊपर जो लिखा हुआ है, ऊपर जो लिखा हुआ है, ऊपर ऊपर प्राणी, ऊपर जो प्राणी लिखा हुआ है वो क्या आ जाएगा, x square minus eleven x plus twenty four greater than zero, है ना। ये हो गया सबसे पहला काम। दूसरा काम नीचे बेस वाला, बेस वाला क्या आ जाएगा, x minus four greater than zero. तीसरा काम x minus four should not be equal to one. ये तीन चीजें लगानी है। जब भी तुम्हें लॉग का जैसे मान लो निकालनी है डोमेन, तो ये तीन चीजें हमेशा लगेंगी ताकि तुम्हारा डोमेन आ जाए। अब क्या करोगे, x square minus eleven x plus twenty four है, इसको फैक्टराइज कर लोगे। फैक्टराइज करने के बाद क्या आ जाएगा, ये x minus three x minus eight greater than zero आ जाएगा ना। दूसरा वाला क्या आ जाएगा, x ग्रेटर देन फोर आ जाएगा, आ जाएगा ना। तीसरा वाला क्या आ जाएगा, x should not be equal to five. इन तीनों का क्या करोगे, इंटरसेक्शन निकालोगे एक जबरदस्त तरीके से। कैसे करोगे, नंबर लाइन बनाओगे एक बेहतरीन वाली। तो एक नंबर लाइन बना लिए। जो पहला वाला क्वांटिटी है वो क्या कहना चाह रहा है, पहला वाला क्वांटिटी वो बोल रहा है माइनस, मतलब यहाँ पे थ्री आ जाएगा, यहाँ पे एट आ जाएगा। तो कौन सा क्वांटिटी उठेगा, थ्री से माइनस इन्फिनिटी से लेकर थ्री तक यूनियन एट से इन्फिनिटी वेवी कर्व से। ये क्या बोल रहा है ये इंसान, ये बोल रहा है मैं एक्स की वैल्यू फोर से बड़ी उठाऊंगा, बट तीसरा इंसान क्या बोल रहा है, फाइव से फाइव नहीं उठाऊंगा। तो इसमें से मेजर कॉमन क्या वैल्यू मिल रही है हमें, कॉमन वैल्यू तीनों में क्या मिल रही है, ये वैल्यू मिल रही है। तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ से, एक्स बिलोंग्स टू वो क्या आ जाएगा एट से लेके इन्फिनिटी तक। तो ये हमारा लिए बेस्ट ऑप्शन आ जाएगा कि एक्स बिलोंग्स टू एट से लेके इन्फिनिटी। जब भी तुम्हें डोमेन निकालनी है, इसकी रेंज कैसे निकालनी है, अभी कुछ सवाल आएंगे रेंज के कैसे निकालना हो। डोमेन निकालनी है लॉग के केस में हमेशा क्या आ जाएगा, this should be greater than zero, मतलब आर्ग्यूमेंट वाला पार्ट ग्रेटर देन जीरो, नीचे बेस वाला part should be greater than zero and base should not be equal to one. तो base should not be equal to one एक बेहतरीन तरीके से सॉल्व हो चुका है। देखो तो लॉग वाले पार्ट को हमेशा तुम्हें इसी तरीके से संभालना होगा लॉग वाले पार्ट में। अब देख लेते हैं कुछ पीवाईक्यू जो कि jee 2021 में आया। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है लॉग भी लिखा हुआ है और हमारे पास क्वाड्रेटिक भी लिखी है। देखो x square plus three x plus, तो लॉग वाले केस में मैंने क्या बताया, जिस भी जैसे मान लो डोमेन निकालनी है, दो Function पड़े हैं, तो क्या करोगे, ऊपर वाला शुड बी की डोमेन निकालनी है, इसकी डोमेन निकालनी है, और this should not be equal to zero. Quadratic की हमें डोमेन पता है वो रियल नंबर आती है, है ना, तो इसकी value should not be equal to zero. तो x square plus three x plus two should not be equal to zero. यहाँ सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, x plus one x plus two should not be equal to zero. तो एक्स की वैल्यू अपन जो है माइनस वन और माइनस टू नहीं उठा सकते, ये तो नहीं उठा सकते। अब बारी आ जाती है लॉग के अंदर वाला, तो लॉग के अंदर कैसे डिफाइंड होगा, देखिए यहाँ पे तो टू लिखा है तो उसको डिफाइन करने की जरूरत ही नहीं है, बस x प्लस थ्री की वैल्यू क्या आनी चाहिए, ग्रेटर देन जीरो आनी चाहिए, है ना। तो x की वैल्यू क्या आ गई, ग्रेटर देन थ्री आ गई, माइनस थ्री। तो x बिलोंग्स टू क्या आ जाएगा, माइनस थ्री से इन्फिनिटी। बस इसमें क्या करना है, माइनस वन और माइनस टू को उड़ाना होगा। ये देखो माइनस वन और माइनस टू को उड़ाना होगा क्योंकि उसी का पार्ट आ जाएगा ना ये, क्योंकि हमें इंटरसेक्शन लेना होगा इसका और इसका, देख रहे हो। तो jee के पीवाईक्यूज भी बहुत आसान होते हैं। इसमें किए कैसे, ऊपर वाले का डोमेन निकालें, डोमेन ऑफ एफ, नीचे वाले का डोमेन निकालें, डोमेन ऑफ जी, और क्या करेंगे, g x should not be equal to zero, बस ये लगाना है। ये तीन चीजें लगा के ये प्रक्रिया अपनी खत्म, ये है ना, समझ रहे हो। तो प्रक्रिया अपनी खत्म, बस डोमेन ऑफ एफ निकालनी है, डोमेन ऑफ जी निकालनी है, and g x should not be equal to zero. फटाफट ये तो फटाफट करने के बाद सीधे सीधे आंसर आ रहा है, है ना। इस टाइप के सवाल आते हैं। देखो पीवाईएस ईयर question ही कर रहे हैं ये, है ना। अब जाते हैं इसके, इसमें ना सर इसमें कैसे रेंज वाले सवाल बनेंगे। जैसे लॉगरिथम में हमने देखा कि यार डोमेन तो सर निकाल लेंगे, ऊपर वाला should be greater than zero, नीचे वाला should be greater than zero, this should not be equal to one. अब अगर सर अपन को संभालना है रेंज वाला मामला, रेंज वाले पार्ट में ना नीचे वाला पार्ट या ऊपर वाला पार्ट उसको देना पड़ेगा, एक नंबर देना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे फाइव लिखा है ना बेस में, तो उसको देना पड़ेगा, तभी अपन मिनिमम मैक्सिमम को ट्रैक कर पाएंगे। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है लॉग के अंदर लिखा हुआ है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है लॉग के अंदर लिखा हुआ है twenty five minus x square to the base five. अब हमें क्या करना पड़ेगा, सिर्फ मिनिमम मैक्सिमम को ट्रैक करना पड़ेगा, करना पड़ेगा ना सिर्फ मिनिमम मैक्सिमम। तो अगर इसकी मिनिमम वैल्यू निकालेंगे, मिनिमम वैल्यू, तो मिनिमम वैल्यू कब आ सकती है, जब ये पूरा जीरो हो जाए।
मैक्स वैल्यू कब आ सकती है? जब ये जीरो आ जाए, एक्स स्क्वायर जीरो बन जाए। तो अगर मैक्स वैल्यू की बात करूँ तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव बाई फाइव आ जाए, इससे जो ज़्यादा हो नहीं सकता। जैसे बाकी जैसे वन रखोगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। तो सबसे मैक्सिमम क्या आ सकता है, ट्वेंटी फाइव। और ये मिनिमम की बात करूँ तो क्या आ जाएगा, लॉग जीरो बाई फाइव आ जाएगा। देखो लॉग जीरो तो डिफाइन नहीं होता, तो इसलिए क्या आ जाएगा, माइनस इन्फिनिटी की तरफ इस साइड जाएगा ना, इधर जाता तो इन्फिनिटी जाता, मैक्सिमम निकालते हैं, मिनिमम निकालना है तो माइनस इन्फिनिटी की तरफ, तो माइनस इन्फिनिटी और ये वैल्यू कितनी आ गई, two. Log twenty five to the base five कितना आता है, फाइव। तो यहाँ पे आना चाहिए आंसर माइनस इन्फिनिटी से लेके टू तक, है ना। ये हमारा फाइनल वाला आंसर आ जाएगा, समझ रहे हो, ठीक है। मिनिमम मैक्सिमम निकालना है, मिनिमम मैक्सिमम ये देख सकते हो, ये करेक्ट। एक बार सारी चीज़ों को ध्यान से देखते हैं क्या कर रहे हैं अपन, ये मिनिमम और मैक्सिमम, ये मिनिमम और मैक्सिमम, ठीक है। तो एक बार देख लो सारी चीज़ों को। तो मिनिमम वैल्यू जो आ जाएगी अपने पास वो आ जाएगी तुम्हारा माइनस इन्फिनिटी, और मैक्स वैल्यू जो आ जाएगी वो अपने पास क्या आ जाएगी, टू के बराबर आ जाएगी। लॉग फाइव नीचे बेस में और ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स का स्क्वायर, ठीक है। अगर इसमें मान लो तुम्हारा आया, जैसे मान लो इस टाइप के क्वेश्चन आए तो अब आ जाता है Exponential Function. ये हो गया डोमेन, एक एक करके हम इसलिए डोमेन रेंज में तुम्हें बताते जा रहे हैं क्या क्या करना होगा सब में। अब आ जाता है Exponential Function. Exponential Function मतलब ए की पावर एक्स वाले जो आ जाते हैं, ए की पावर एक्स, जैसे थ्री की पावर एक्स हो गया, थ्री की पावर एक्स हो गया, थ्री की पावर माइनस एक्स हो गया, है ना, है ना, इस तरीके से आ गया। वन बाई टू की पावर एक्स हो गया, हंड्रेड की पावर एक्स हो गया, ई की पावर एक्स हो गया, ये सारे के सारे Function एक्सपोनेंशियल कहलाएंगे अपने। ये जितने भी लिखे हैं सबके एक्सपोनेंशियल ही है, ठीक है। अब जो है इसकी वही डोमेन और रेंज निकालनी होगी, डोमेन और रेंज। अगर तुम इसका ग्राफ भी देखना चाहो तो इस तरीके से इसका ग्राफ आता है एक्सपोनेंशियल का, हमारा कुछ इस तरीके से ग्राफ आता है, है ना। अगर ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो ए की वैल्यू अगर ग्रेटर देन वन है तो ये ग्राफ आएगा। अगर ए की वैल्यू लेस देन वन है, मतलब जीरो से लेके वन तक के बीच में, जीरो से वन, तो इसका ये डिक्रीजिंग टाइप का ग्राफ आता है। तो ये जीरो से लेके वन तक में ये ग्राफ आता है, और ए की वैल्यू ग्रेटर देन में वन में ये आता है। मतलब टू की पावर एक्स का ग्राफ ये आएगा, थ्री की पावर एक्स का ग्राफ ये आएगा, है ना। ये टू की पावर एक्स, थ्री की पावर एक्स वाले जो आते हैं ना, टू की पावर एक्स, थ्री की पावर एक्स, ये वाले ग्राफ किसके आएंगे? जैसे मान लो वन बाई टू की पावर एक्स आ गया, है ना, ये ग्राफ आ गया, या फिर आ गया वन बाई थ्री की पावर एक्स आ गया, ये सब ग्राफ आ गए। ये सब ग्राफ किसके हो जाते हैं अपने? ये अपने हो गए जीरो से लेके वन वाले। तो अगर इसी केस में अगर तुम्हें जैसे मान लो डोमेन बोले तो डोमेन तो सारी वैल्यूज आ जाती है। तो डोमेन अगर एक ही पावर एक्स के पूछे डोमेन तो सारी वैल्यूज ऑल रियल नंबर, है ना। रेंज वाले केस में बस आ जाएगा मिनिमम वैल्यू जीरो आ जाएगी, क्योंकि कर्व में सिर्फ देखो नीचे तो ग्राफ है ही नहीं, ऊपर में ही ग्राफ है। तो अगर रेंज में अगर कोई पूछे रेंज क्या आ जाएगा तो मिनिमम वैल्यू आ जाएगी जीरो, अगर कोई मैक्सिमम वैल्यू पूछे तो इन्फिनिटी आ जाएगी बस।
है ना। क्योंकि देखो y की तरफ इसका ग्राफ नहीं है, जो भी ग्राफ है y के ऊपर की तरफ है, नीचे की तरफ कोई ग्राफ नहीं दिख रहा होगा। तो अगर कोई पूछे डोमेन क्या आ जाएगा तो वो आ जाएगा रियल नंबर, रेंज क्या आ जाएगा वो जीरो से लेकर इन्फिनिटी आ जाएगी, करेक्ट। तो ये हो गया Exponential Function के बारे में, Exponential Function. अब इसी में ना एक्सपोनेंशियल इनइक्वलिटी भी आती है, इसी में कुछ कुछ छोटा सा पार्ट है इनइक्वलिटी, एक्सपोनेंशियल, एक एक चीज देखो कुछ भी छोड़ नहीं रहा अपन, कोशिश कर रहे हैं सब कुछ तुम्हारा निपटा दे, कहीं से भी कोई कुछ छूटे ही नहीं है, है ना। तो Exponential Function में इनइक्वलिटी क्या आ जाती है, जैसे मान लेते हैं ऐसे लिखा हुआ है ए की power x greater than a की पावर वाई, अगर ए ग्रेटर देन वन है, अगर अगर ए ग्रेटर देन वन है तो सीधे तुम्हें क्या लगाना होगा, सीधे अगर ये दिख गया तो तुरंत क्या लगाना है, x is greater than equal to y, बस, है ना। अगर ऐसा दिख जाता है, अगर लेस देन में होगा कुछ नहीं करना, जैसे मान लो ए की power x less than a की पावर वाई, अगर ए ग्रेटर देन वन है तो क्या करना है, सीधे वाई ग्रेटर देन एक्स, बस ये। अगर मान लो जीरो से लेके वन के बीच में, थर्ड ए की power x is greater than a की पावर वाई, अगर ए की वैल्यू जीरो से लेके वन के बीच में है तो क्या करोगे, इनइक्वलिटी को बस रिवर्स कर दोगे, यहाँ पे इनइक्वलिटी रिवर्स हो जाएगी, यहाँ पे इनइक्वलिटी सेम ही चलेगी। चौथा पॉइंट आ जाता है, अगर ए की पावर एक्स जो है वो लेस देन ए की पावर वाई है और अगर ये जीरो से लेके वन तक है तो ये कितना आ जाएगा, एक्स ग्रेटर देन वाई आ जाएगा, बस। तो जब भी जीरो से लेके वन तक है तो इनइक्वलिटी अपनी रिवर्स हो जाएगी, वरना वो सेम ही चलेगी, तो और कुछ भी नहीं किया ये, है ना। तो काफी एक आसान इनइक्वलिटी है, ऐसा कुछ भी नहीं तामझाम है, बहुत ही आसान है ये, है ना। ए की power x is greater than a की पावर वाई लिखा हुआ है, तो ए ग्रेटर देन वन है तो x greater than equal to y आ जाएगा। अगर मान लो ए ग्रेटर देन वन है तो क्या आ जाएगा, इनइक्वलिटी जस्ट रिवर्स आ जाएगी, और जीरो से लेके वन तक है तब तो तुम्हें दिख ही रहा होगा, है ना। तो इनइक्वलिटी बस रिवर्स आ जाएगी अगर अगर जीरो से लेके वन के बीच में है। अब कैसे इसके सवाल आएंगे एक बार मैं दिखा देता हूँ, ये वाले टाइप के इसके सवाल आते हैं इनइक्वलिटी बेस्ड, है ना। तो जैसे यहाँ पे दिख रहा है देखो फोर की पावर एक्स, फिर लिखा हुआ है टू की power two x minus two minus thirteen करके लिखा, तो ये इनइक्वलिटी टाइप का क्वेश्चन हो गया। तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है फोर की पावर एक्स तो ठीक है, ये टू स्क्वायर लिखा है तो उसको फोर की पावर में लिख लो, है ना। ये फोर की पावर में आ गया एक्स माइनस टू आ गया माइनस थर्टीन, ये कितना आ गया फोर की पावर में x minus one greater than equal to zero. अब एक्सपोनेंशियल की कुछ प्रॉपर्टी लगाएंगे ना, जैसे होता है ना ए की पावर एक्स माइनस वाई होता है तो ए की पावर एक्स अपॉन ए की पावर वाई, तो वो एक्सपोनेंशियल की प्रॉपर्टी लगाएंगे। तो एक्सपोनेंशियल की प्रॉपर्टी लगा लिए ऐसे करके, फोर की पावर एक्स अपॉन फोर की power square minus thirteen minus four की power x upon four greater than equal to zero. अब ये फोर की पावर एक्स वालों को एक साथ क्लब कर लेंगे और थर्टीन को अलग कर लेंगे, कर लो थर्टीन को अलग, तो ये आ जाएगा फोर की power x one plus one by four का square minus one by four is greater than equal to thirteen. यहाँ पे फोर स्क्वायर तुम्हारा एलसीएम में आ जा रहा है, तो सॉल्व करने के बाद कितना आ जाएगा, four square plus one minus four upon four का स्क्वायर, यहाँ पे आ जाएगा थर्टीन, तो ये कितना आ जाएगा सेवनटीन माइनस फोर थर्टीन आ रहा है, तो ये पार्ट और ये पार्ट तुम्हारा कैंसिल हो जाएगा, है ना। अब जो फोर का स्क्वायर है उसको वहां भेज दो, देखो कैसे सॉल्व हो गया, ये आ गया फोर की power x is greater than equal to four की पावर टू, बस खत्म।
जब भी आ गया देखो ए की power x is greater than equal to a की पावर वाई, अगर ये दिख गया तो तुम्हें क्या करना है, देखो ये दोनों दिख रहे हैं सेम सेम, ए ए दिख रहे हैं, तो क्या करना है, चबूतरों को निकालना। आ जाओ चबूतरों, आ जाओ, ऊपर वाले चबूतरे आ जाएंगे, ऊपर चबूतरे आते ही कितने आ जाएगा, x is greater than equal to two आ जाएगा, आ जाएगा आंसर। देखो x is greater than equal to two आ गया, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू से लेके इन्फिनिटी तक, तो ये आंसर आ जाएगा। देख सकते हो कितना आसान है ना, आसान आसान है, है ना, चीजें आसान है, बस तुम्हें पता है। तो ए की power x is greater than equal y, अगर मान लो ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तब तो सेम, अगर यहीं पे अगर वन बाई फोर आ जाता तो इनइक्वलिटी को बस रिवर्स कर देना था बस। तो इनइक्वलिटी वाले पोर्शन में मैंने तुम्हें बता दिया, बाकी कुछ प्रॉब्लम्स के थ्रू भी देखेंगे आगे अपन ये। अब आ जाता है इसमें Modulus Function. Modulus Function मतलब हो गया मॉड वाला Absolute Value Function, है ना। तो मॉड वाला मतलब जैसे y is equal to mod x आ गया, y is equal to mod x आ गया, y is equal to mod x, f x is equal to mod x एक Function दिया हुआ है। इसकी क्या निकालनी है, डोमेन और रेंज निकालनी है। क्या निकालनी है, डोमेन और रेंज। तो सबसे पहले क्या करोगे, वी शेप का इसका ग्राफ बनाओगे। क्या बोले, वी शेप का। तो हमेशा क्या हो जाता है, इसका एक वी शेप का ग्राफ आता है, ये वी शेप, ये इसका वी शेप का ग्राफ होता है y is equal to mod x का, ठीक है, y is equal to mod x का वी शेप का, क्योंकि मॉड एक्स जो हो जाता है हमेशा दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। मॉड एक्स जो हो जाता है एक तो एब्सोल्यूट वैल्यू देता है, तो ये हमेशा ना दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है। कैसे दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, ये हमेशा एक्स निकलता है, ये हमेशा एक्स निकलता है अगर एक्स की वैल्यू पॉजिटिव है तो, और ये हमेशा माइनस एक्स निकलता है अगर एक्स की वैल्यू निगेटिव है तो। तो ये हमेशा दो ही पार्ट में निकलता है। मॉड एक्स हमेशा कैसे निकलता है, x when x is positive minus x when x is negative, ये इसी तरीके से निकलता है मॉड एक्स। तो y is equal to mod x जो आ जाएगा x when x is positive minus x when x is negative. अब आ जाती है डोमेन और रेंज। जैसे कि तुम यहाँ पे देख पा रहे हो कि डोमेन में कोई दिक्कत ही नहीं है, डोमेन में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर कोई पूछे डोमेन क्या है तो ऑल रियल नंबर, एक्स की कोई भी वैल्यू डालो दिक्कत नहीं है। रेंज वाला पार्ट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से देखो निगेटिव में तो कोई आंसर है ही नहीं, तो रेंज वाला पार्ट जो आ जाएगा इस केस में आ जाएगा, वो आ जाएगा जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, है ना। पॉजिटिव वैल्यू से आएंगे और कुछ आएगा नहीं अपने पास, जीरो भी आएगा, जैसे x is equal to zero रखोगे तो जीरो आ जाएगा, है ना। तो मॉड एक्स को ध्यान रखना हमेशा क्या जाता है, x when x is positive minus x when x is negative है, है ना। इस तरीके से मॉड निकाला जाता है। अब मॉडुलस में भी आ जाती है इनइक्वलिटीज, मॉडुलस में इनइक्वलिटीज। तो मॉडुलस में इनइक्वलिटीज में तुम्हें कुछ तामझाम नहीं करना है। कैसे तामझाम, जैसे मान लेते हैं अपने पास, जैसे मान लो आ गया question कैसे आ गया, mod x greater than equal to three आ गया, है ना, इस तरीके से आ गया mod x greater than equal to three, है ना, ये एक प्रॉब्लम है। तो जब भी जैसे मान लो मॉड मॉड दिख गया तो तुम बस क्या करोगे, स्क्वायर कर दोगे, कुछ नहीं करना। यहाँ पे क्या करना है, स्क्वायर कर देना। मॉड मॉड दिख गया, स्क्वायरिंग तभी होगी जब दोनों साइड पॉजिटिव है, तो हमेशा क्या करो करो स्क्वायर कर दिया करो, वरना इसके और भी तरीके हैं जैसे एक्स को केसेस को डिफाइन करके, बट I will suggest कि सबसे आसान तरीका होता है दोनों साइड स्क्वायर कर देना, कुछ भी नहीं, देखो दिमाग लगाना ही नहीं है। मॉड एक्स का square is greater than equal to three का स्क्वायर, और मॉड एक्स का स्क्वायर कितना होता है, x square greater than equal to three का स्क्वायर। थ्री स्क्वायर को इधर ले आना और सॉल्व कर लेना, देखो कितना आसान हो जाता है।
X square minus three square is greater than equal to zero. फिर यहाँ पे बस फैक्टराइज कर दिया, एक्स माइनस थ्री और x plus three greater than equal to zero. यहाँ से आ जाएगा एक्स बिलोंग्स टू आ जाएगा माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस थ्री तक, यूनियन थ्री से लेके इन्फिनिटी तक, करेक्ट। ये एक पार्ट हो गया अपना आंसर ये, है ना। वरना फिर इसी टाइप के कोई भी प्रॉब्लम बन गया, कोई भी इनइक्वलिटी आ गई किसी भी टाइप की, जैसे मान लो ऐसे आ गया, ऐसे करके आ गया, mod of x minus five is greater than equal to लिखा, ऐसे करके लिखा, सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर करना। हाँ ध्यान रखना ओपन मत कर देना उसको, जैसे स्क्वायर करने के बाद ओपन मत करना। जैसे इसको स्क्वायर किए तो एक्स माइनस फाइव का स्क्वायर है is greater than equal to three का स्क्वायर। अब इसको ओपन मत करना, थ्री स्क्वायर को यहाँ भेजना, फिर फैक्टराइज करना, फिर सॉल्व करना, है ना। तो मॉड वाले पेड़ में हमेशा क्या करना, अगर पॉजिटिव पॉजिटिव आ गया तो स्क्वायर, और बाकी के केस में तो वैसे भी आंसर आ जाएगा। जैसे मान लो mod x greater than equal to लिखा है माइनस फाइव, तो इसको स्क्वायर मत कर देना क्योंकि ये तो हमेशा ट्रू आएगा ना। तो यहाँ पे तो एक्स बिलोंग्स टू सीधे बोलोगे रियल नंबर, क्योंकि एक साइड पॉजिटिव है एक साइड नेगेटिव है, तो एक्स के कोई भी वैल्यू पे ट्रू आएगा ये। ऐसा नहीं इसको भी स्क्वायर कर दिया, स्क्वायरिंग तभी होगा, स्क्वायरिंग तभी होगा, ध्यान रखना, स्क्वायरिंग तभी होगा जब दोनों पॉजिटिव होते हैं, तभी हम स्क्वायर कर सकते हैं, वरना स्क्वायर नहीं कर सकते। बस यहाँ पे A square minus B square का पैटर्न लगाओगे कितना आ जाएगा, x minus five plus three आ गया, फिर आ जाएगा x minus five minus three आ जाएगा, बस खत्म। एक आ जाएगा एक्स माइनस टू, फिर आ जाएगा एक्स माइनस एट के बराबर, है ना, x minus two x minus eight greater than equal to zero, फिर यहाँ से सॉल्व कर लिए, ठीक है। तो जब भी मैं मॉड की इनइक्वलिटी आ गई, लेस देन वाली ग्रेटर देन वाली, सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर कर दिए, square is the best way. Otherwise फिर केसेस बनते हैं, जैसे मैंने बताया ना मॉड एक्स को तोड़ना है, x is positive x is negative, उससे कई सारे केसेस बन जाते हैं, सॉल्व थोड़ा सा थोड़ा सा लंबा पड़ जाता है, बट अगर इससे सॉल्व कर दे तो काफ़ी एक आसान हो जाता है। एक अपन प्रॉब्लम देख लेते हैं, आजकल काफ़ी मतलब ये ट्रेंडिंग में सवाल चल रहा है, तो काफ़ी एक इंपॉर्टेंट है ये, है ना। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, सवाल को तुम्हें भी ट्राई करना है ना, सवालों को ट्राई जरूर करना है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है find the range of greatest integer के अंदर लिखा हुआ है मॉड साइन एक्स प्लस यहाँ पे लिखा हुआ है मॉड कॉस एक्स की रेंज क्या आएगी, ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर mod of sine x plus mod of cos x की रेंज क्या रहेगी। तो mod sine x plus mod cos x की रेंज आती है पहले तो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए हम वो सवाल उठा रहे हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये करने के लिए, तो हम लोग जैसे मान लो इसी के करते रहे सौ दो सौ सवाल के, उतना टाइम फ्रेम भी नहीं है ना अपने पास, जितने टाइम फ्रेम में अपन जो बेस्ट कर पाए, जो बढ़िया सवाल हो वही वाला पिकअप कर लिया अपन ने। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, greatest integer of mod sine x plus mod cos x लिखा हुआ है। तो अगर जैसे मान लो इसकी अपन को क्या निकालनी है, रेंज निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, mod sine x plus mod cos x की जब भी तुम्हें रेंज निकालनी है तो क्या किया करो, स्क्वायर कर दिया करो। जब भी mod sine x plus mod cos x की रेंज निकालनी है तो स्क्वायर कर लिया, स्क्वायर करते ही क्या आ जाएगा, देखना यहाँ पे आ जाएगा sine square x plus cos square x plus two times के साथ mod sine x into mod cos x आ जाएगा, ठीक है। और sine square x plus cos square x तुम्हें पता होगा ये वन आता है, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन प्लस यहाँ पे आ जाएगा mod of sine two x आ जाएगा, है ना, स्क्वायर किए, क्योंकि यहाँ पे two sine x cos x लिखा हुआ है तो वो क्या होता है, साइन टू थीटा होता है। अब अगर इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू देखें तो एक आ जाएगी मिनिमम वैल्यू वन, मतलब स्क्वायर भी तो है ना, तो यहाँ पे मिनिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी वन, मॉड लिखा हुआ है, और मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ जाएगी टू के बराबर। मॉड साइन एक्स की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ सकती है, वन। मिनिमम वैल्यू कैसे आ सकती है? जीरो, माइनस हो जाएगा नहीं, तो मैक्सिमम वैल्यू आ सकती है वन, टोटल इसकी वन आ जाएगी, मिनिमम वैल्यू वन। मतलब अगर वन से लेके यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये mod sine x plus mod cos x की बात करूँ तो mod sine x plus mod cos x के स्क्वायर की अगर मैं मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू की बात करूँ तो वन से लेके टू तक। तो अगर हम लोग इसकी जो है, क्योंकि हमें तो mod sine x plus mod cos x चाहिए, तो दोनों साइड क्या कि अंडर रूट लगा दिए, अंडर रूट लगा दिए, क्योंकि मिनिमम माइनस में तो आ नहीं सकता। तो mod sine x plus mod cos x की मिनिमम मैक्सिमम को याद रखना कि mod sine x plus mod cos x कहीं पे भी दिख गया तो मिनिमम मैक्सिमम क्या आ जाएगा, वन से लेके रूट टू तक। ये बहुत काम का है, सबसे इंपॉर्टेंट है, तो इसको स्टार बना के लिखे बिल्कुल ये, है ना। कोई पूछे कि mod sine x plus mod cos x की मिनिमम मैक्सिमम क्या आ जाएगी, तो वन से लेके रूट टू तक आती है हमेशा रेंज। अब अगर इसमें जैसे मान लो ग्रेटेस्ट इंटीजर में डालेंगे, ग्रेटेस्ट इंटीजर मतलब इंटीजर वैल्यू, तो वन से लेके वन पॉइंट फोर वन तक जो भी इंटीजर आएगा तो ये क्या निकल के आएगा, वन की तरह निकल के आएगा। ग्रेटेस्ट इंटीजर है ना, जैसे ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 1.5 क्या आता है, तो ये वन ही आता है। ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 1.3 क्या आता है, वन आता है। ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ 1.1 क्या आता है, वन आता है। तो किसी में भी अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर डालोगे तो वन ही आ जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, वन ही। ये बस ध्यान देने वाली बात है कि mod sine x plus mod cos x की मिनिमम वैल्यू क्या आती है, तो वन आ जाती है। कई लोगों को लगता है वन आता है टू आता है, ऐसे नहीं होता ये, है ना। तो मिनिमम वैल्यू आती है वन और मैक्सिमम वैल्यू कितनी आती है, ये आती है, ठीक है। अब आ गया नेक्स्ट ये, है ना, ये आ गया नेक्स्ट ये। तो अब जैसे मान लेते हैं इसमें जैसे लिखा हुआ है कि जो है Signum Function लिखा हुआ है, y is equal to signum of x, है ना। सिग्नम ऑफ एक्स जो हो जाता है, सिग्नम ऑफ एक्स, ये हमारा जो Function आ जाता है x ग्रेटर देन जीरो पे वन आता है, x लेस देन जीरो पे माइनस वन आता है, और ये माइनस वन आ जाता है जब x लेस देन जीरो है। तो इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से आ जाता है, मतलब एक लाइन टाइप की आ जाती है ना, लाइन टाइप का। तो एक ग्राफ इसका इस तरीके से आ जाता है, x की की वैल्यू वन होगी और y की वैल्यू माइनस वन होगी, इस तरीके से ग्राफ आ जाता है। बाकी यहाँ पे तुम लगाओगे गोले, यहाँ पे क्या लगाओगे गोले, तो क्योंकि y is equal to zero पे जीरो आ जाता है, तो इसको गोले को यहाँ पे भर दिए ये, है ना, तो ये इसका ग्राफ आएगा, है ना। यहाँ पे वन है और यहाँ पे माइनस वन है, यहाँ पे माइनस वन है, यहाँ पे वन है। तो अगर जब x की वैल्यू पॉजिटिव होगी तो वन आएगा, x is equal to zero से साइन जीरो जीरो क्या, साइन जीरो क्या आता है, जीरो के बराबर, minus one x less than zero. कई बार इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट किया जाता है, mod x by x when x is not equal to zero और x is equal to zero पे जीरो आ जाता है। तो कई बार इसको इस तरीके से भी रिप्रेजेंट किया जाता है। जीरो की वैल्यू आएगी जब x is equal to zero, तो सिग्नम ऑफ जीरो क्या आ जाता है, जीरो आ जाता है। सिग्नम ऑफ जीरो प्लस पूछोगे तो वन आ जाएगा, सिग्नम ऑफ जीरो माइनस पूछोगे तो माइनस वन आ जाएगा। तो अगर मैं इसमें डोमेन रेंज की बात करूं तो डोमेन क्या आ जाती है, ऑल रियल वैल्यूज। तो अगर कोई पूछे डोमेन क्या आ जाएगा, ऑल रियल वैल्यूज। अगर हम इसकी रेंज की बात करें कि रेंज ऑफ द Function क्या आ जाएगा, वो आ जाता है जीरो, वन और माइनस वन। मतलब करली ब्रैकेट में क्योंकि डिस्क्रीट सेट है तो बस ये तीन ही वैल्यूज आएंगी, मतलब जीरो आएगा, वन आएगा और माइनस वन आएगा।
जैसे सिग्नम ऑफ टू पूछा तो वन आ जाएगा, सिग्नम ऑफ जैसे माइनस फाइव पूछा तो माइनस वन आ जाएगा। तो कोई भी वैल्यू एक्स की वैल्यू अगर निगेटिव डालोगे यहाँ पे तो माइनस वन आ जाएगा, और कोई भी वैल्यू सिग्नम के अंदर अगर पॉजिटिव वैल्यू डालोगे तो वन आ जाएगा। ये तुम्हें ध्यान देना। और signum of zero is zero. तो इस तरीके से अपना सिग्नम एक्स अपना डिफाइन हो जाता है। सिग्नम एक्स जो है वो एक बार डिफाइन हो जाता है, ठीक है। इसमें जो है फिर वो जीआईएफ Function भी आ जाता है, जीआईएफ Function. तो एक बार जीआईएफ Function भी देख लेते हैं। जीआईएफ Function जो हो जाते हैं वो स्टेप अप Function भी कहते हैं, स्टेप अप Function. तो जीआईएफ Function जो हो जाता है, जीआईएफ Function वो ग्रेटेस्ट इंटीजर Function होता है। जैसे जीआईएफ ऑफ, जैसे मैंने बताया था अभी एग्जांपल में भी, जीआईएफ ऑफ लिखा हुआ है 2.5 लिखा हुआ है तो वो 2 के बराबर आएगा। अगर कोई पूछे जीआईएफ ऑफ 2.5 क्या आएगा तो वो 2 के बराबर आएगा। जीआईएफ ऑफ पूछे 2.99 क्या आ जाएगा तो वो भी 2 के बराबर आएगा, है ना। बट अगर कोई पूछे 3.01 क्या आ जाएगा तो जीआईएफ क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा, है ना। तो जैसे 2 और 3 के बीच में कोई भी वैल्यू आएगी तो वो 2 के बराबर आ जाएगी। ये एक एग्जाम्पल बताया। तो जीआईएफ ऑफ एक्स जो आता है वो दो तरीके से लाई करता है, है ना। एक्स हमेशा जो होगा जीआईएफ ऑफ एक्स और एक्स प्लस वन के बीच में लाई करता है। और GIF of x plus integer अगर लिखा हो तो इसको तोड़ सकते हो। जैसे मान लो ऐसे तोड़ना है, GIF of x plus two लिखा हुआ है, इसमें प्रॉपर्टी है कि greatest integer x plus two लिख सकते हो, प्रोवाइडेड यहाँ पे इंटीजर होना चाहिए तभी तोड़ सकते हो, वरना नहीं तोड़ सकते। और GIF of x plus GIF of minus x zero आता है when x belongs to I. I मतलब इंटीजर हो गया, जैसे यहाँ पे इंटीजर डाल के देख लो, टू प्लस माइनस टू तो कितना आ जाएगा, जीरो। बट अगर तुम इंटीजर नहीं डालोगे तो माइनस वन आ जाएगा। जैसे वन पॉइंट नाइन डाल के देखो तो greatest integer of one point nine plus greatest integer of minus one point nine कितना आ जाएगा, इससे वन आ जाएगा, इससे माइनस टू आ जाएगा तो माइनस वन आ जाएगा। तो greatest integer of x plus greatest integer of minus x आता है माइनस वन, प्रोवाइडेड एक्स की वैल्यू अगर आई नहीं है तो, अगर आई है तो जीरो आ जाएगा। तो ये थोड़ी ध्यान देने वाली बात है। इसमें जो आउटपुट आता है हमेशा क्या आ जाएगा, वो एक आउटपुट जो आएगा हमेशा एक इंटीजर आएगा। तो अगर मैं पूछूं इसमें डोमेन क्या आ जाएगी, तो डोमेन में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। डोमेन कोई पूछे ग्रेटेस्ट इंटीजर एक Function की डोमेन क्या आ जाएगी तो वो रियल नंबर आ जाएगी। बट अगर कोई पूछे रेंज क्या आएगी, रेंज रेंज आएंगी सिर्फ इंटीजर आएगा। तो अगर कोई पूछे रेंज क्या आ जाएगी, रेंज ऑफ द Function, वो जेड के बराबर आएगा। तो रेंज आ जाएगी हमेशा जेड। और अगर कोई पूछे डोमेन क्या आ जाएगी, वो क्या आ जाएगी, एक रियल नंबर आ जाएगी। ध्यान से आ रहा है? तो स्टेप अप Function में ऊपर Function जो आ जाएगा ग्रेटेस्ट इंटीजर Function, तो एक्स को हमेशा तोड़ सकते हैं greatest integer of x plus greatest integer of x plus one. Integer के केस में अगर ये कहीं पे लग रहा होगा तो तुम इसे लगा सकते हो, ठीक है। फिर आ जाता है अपने पास ग्रेटेस्ट इंटीजर Function में एक प्रॉपर्टी होती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, पीवाईक्यू भी इससे बनता है कि greatest integer of x plus greatest integer of one by n plus greatest integer of two by n plus greatest integer of n minus one by x, it always equal to greatest integer of n x. ये ध्यान रखना, वन से लेके एन तक हो रहा है, एन एन एन, और ये वन से लेके एन माइनस वन आ रहा है। तो greatest integer of x plus greatest integer of x plus one by n greatest integer of x by two, क्योंकि इससे पी वाई क्यू बनता है, है ना। तो ये देख के चमक जाना चाहिए, अच्छा अच्छा इसकी बात चल रही है। तो greatest integer of x by n, या तो फिर ये वाला भी एक प्रॉपर्टी होती है greatest integer of x by n, तो ये आ जाता है अपने पास।
ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स के बराबर, है ना। तो एक्स बाई एन, या तो ये वाला दिखेगा या तो ये वाला, ये वाला मेन कॉमन है कि greatest integer of x plus greatest integer of x plus one by n, greatest integer of x plus n minus one by n. जैसे मान लो ये सवाल तुम्हें दिख रहा है, है ना, दोनों सवाल तुम्हें दिखा देते हैं। जैसे मान लो ये तुम्हें दिख रहा है, तो जैसे मान लो यहाँ पे दिख रहा है, तो ये दिख रहा है, देखो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, ऐसे टाइप का सवाल है। देखो greatest integer of x plus greatest integer of x plus one by n, है ना, फिर ये आ गया। देखो ऐसे पी वाई क्यूज बनते हैं एक्चुअली, टू प्लस एन और ये आ गया greatest integer of x plus n minus one by n. अगर ऐसा सवाल दिखा तो सीधे लगाना है अपने को greatest integer of n x, है ना, तो ये सीधे तुम्हें लगाना है greatest integer of n x. तो बस इसको अब लगा दिए, है ना। जैसे यहाँ पे दिख रहा है वन बाई थाउजेंड दिख रहा है, टू बाई थाउजेंड दिख रहा है, nine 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 by thousand दिख रहा है, दिख रहा है। तो बस क्या करना है, एक्स और एन को पकड़ना है। एक्स क्या है फोर बाई फाइव, एन क्या है थाउजेंड, खत्म कर दिए। देखो खत्म कर दो इसको, तो ये four by five into thousand, इसको मल्टीप्लाई कर लो तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा तुम्हारा फोर इंटू टू हंड्रेड, तो ये एट हंड्रेड के बराबर। और G I F of eight hundred कितना आ जाएगा आठ सौ के बराबर। तो आठ सौ यहाँ पे खटाखट निपटा दिए, देख रहे हो। कुछ बढ़ गया तो फिर एडिशन करना पड़ेगा। जैसे मान लो यहाँ पे थाउजेंड तक नहीं गया या नाइन नाइन एट तक आया तो उसको फिर तुम्हें मैनेज करना पड़ेगा। ये ध्यान रखना n minus one by n तक आना चाहिए, ठीक है। ऐसे एक पी वाई क्यूज बनते हैं। तो मैं तुम्हें एक होमवर्क देता हूँ ताकि तुम भी नेक्स्ट टाइम जो भी है होमवर्क तुम अपने से अटेंड कर लेना और जो मेक श्योर जो है उसको जरूर कमेंट कर देना। तो ये आ गया होमवर्क नंबर थ्री, है ना। देख रहे हो उसी टाइप का लिखा हुआ यूनिट, मैं आंसर नहीं बता रहा हूँ तुम्हें। ये greatest integer x plus greatest integer of one by n plus greatest integer of two by n greatest integer of x plus n minus one by n, बस खत्म, है ना। तो ये आ जाएगा हमेशा greatest integer of n x के बराबर, वरना अलग अलग तुम पकड़ोगे तो थोड़ा समय लग सकता है। ये थोड़ा एक आसान तरीका, ये प्रॉपर्टी तुमने लगा ली और एक बेहतरीन तरीके से आंसर भी पा गई है, है ना। तो जो मोस्ट प्रोबेबल वाले आंसर क्वेश्चन है वो तो तुम्हें करा दे रहे हैं, बाकी नॉर्मली देखो इससे सवाल तो बहुत सारे बनते हैं, है ना। जो जो मोस्ट प्रोबेबल है, जो पी वाई क्यूज जिससे आते हैं वो वाले सवाल तुम्हारे होते जा रहे हैं, ठीक है। अब हो गया Fractional Part Function, यहाँ पे दिख रहा होगा देखो Fractional Part Function. तो Fractional Part Function किससे कहते हैं, जिससे आ गया y is equal to fractional part of x, है ना, y is equal to fractional part of x। और कोई भी नंबर है, कोई भी नंबर है, x कोई भी नंबर है, तो उसको हमेशा लिख सकते हैं greatest integer of x plus fractional part of x। तो कोई भी, अगर कोई भी नंबर है तो हम लोग इसको हमेशा तोड़ सकते हैं। कोई भी नंबर है, किसी भी टाइप का नंबर है, तो ये हमेशा टूट जाएगा integer of x plus fractional part of x के बराबर। तो जो Fractional Part of x जो दिख रहा है वो x minus greatest integer x बराबर। तो अगर इसकी कोई डोमेन पूछे तो क्या आती है, रियल नंबर। अगर कोई रेंज पूछे तो क्या आ जाती है, जीरो से लेके वन तक आती है। जीरो यहाँ पे इंक्लूड होती है और वन यहाँ पे ओपन होता ही है, है ना। तो यहाँ पे इसका ग्राफ जो, अगर तुम ग्राफ भी देखना चाहो इसका ग्राफ किस तरीके से आता है। और ग्रेटेस्ट इंटीजर Function आगे तुम देखोगे ये पीरियोडिक Function भी होता है। आगे देखेंगे पीरियोडिक Function कौन कौन से आते हैं, तो ये हमारा एक पीरियोडिक Function भी आता है। तो ये इस तरीके से इसका ग्राफ आता है, तो ये जीरो से लेके वन तक इसका ग्राफ होता है, है ना। तो ये ध्यान देने वाली बात है, ये देख लो, ये ये इसका ग्राफ आता है, ऐसे पूरा चलते जाता है ग्राफ ये, है ना। तो ये जीरो से लेके वन के बीच में आता है ये।
और fractional part of any integer is zero. कोई भी अगर जैसे मान लो वन निकालोगे, टू निकालोगे तो हमेशा जीरो आएगा। Fractional part of x plus n is fractional part of x. मतलब क्या होगा, जैसे मान लो fractional part of x plus one लिखा है तो ये आ जाएगा fractional part of x plus two, और ये हमेशा आएगा फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स के बराबर, ठीक है। ये एक बेहतरीन लेवल की प्रॉपर्टी। और fractional part of x plus fractional part of minus x is zero, वहां पे भी जीरो आता था, यहाँ पे आ जाता है वन अगर अदरवाइज। जैसे यहाँ पे वन पॉइंट टू रख के देखो, यहाँ पे आ गया fractional part of one point two, fractional part of minus one point, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी पॉइंट टू, ये वैल्यू कितने आ जाएगा पॉइंट एट के बराबर। फ्रैक्शनल पार्ट एक्स कभी निगेटिव नहीं आता, तो ये वन माइनस करके लगाया जाता है। जैसे माइनस वन पॉइंट टू में क्या करोगे, टू माइनस वन पॉइंट टू आ जाएगा, तो ये हमेशा निगेटिव नहीं आ सकता क्योंकि रेंज देखो इसकी जीरो से लेके वन तक आती है। अगर जैसे मान लो फ्रैक्शनल पार्ट में लिखा हुआ है माइनस ऑफ टू पॉइंट फोर निकालना है, ठीक है, इसका फ्रैक्शनल पार्ट निकालना है, तो ऐसे करके करोगे थ्री माइनस जो इसके नियरेस्ट इंटीजर है बड़ा वाला, थ्री माइनस टू पॉइंट फोर कितना आ जाएगा पॉइंट सिक्स के बराबर। माइनस पॉइंट फोर नहीं बोलोगे, कई बार गलती कर दोगे, तो ये कितना आएगा पॉइंट सिक्स के बराबर आएगा। और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ लिखा हुआ है, जैसे मान लो माइनस फाइव पॉइंट एट लिखा है, है ना, जैसे सोचना फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ लिखा हुआ है माइनस फाइव पॉइंट एट लिखा हुआ है, तो नियरेस्ट वाला इंटीजर सोचना कितना आ जाएगा सिक्स माइनस फाइव पॉइंट एट, तो ये कितना आ जाएगा पॉइंट टू के बराबर, ठीक है। क्लियर है? कोई भी चीज़ों में कहीं भी कंफ्यूजन हो तो वो लिख सकते हो। एक एक चीज़ मैं कोशिश कर रहा हूँ जितना भी तुमसे हो पाए, मैक्सिमम हो पाए, वो हर एक पार्ट तुम्हारा कवर हो जाए, कोई भी छूटना नहीं चाहिए, कोई भी चीज़ें, मैक्सिमम पार्ट, है ना, ताकि सवाल ववाल जो भी है जैसे मान लो तुम करो तो तुम्हें बिल्कुल समझ में आ जाए चीज़ें, ठीक है। फिर आता है तुम्हारे पास डोमेन ऑफ लिखा हुआ है यहाँ पे, इसकी डोमेन निकालनी है। देखो इसकी डोमेन निकालनी है, y इज इक्वल टू लिखा हुआ है one upon fractional part of x, ऐसे करके लिखा हुआ है। इसकी क्या निकालनी है, डोमेन निकालनी है। डोमेन निकालने के लिए क्या करोगे, अगर अंडर रूट के अंदर लिखा हुआ है हमेशा तो उसको greater than equal to zero करोगे। कुछ भी अगर under root of f x है, अगर इसकी डोमेन निकालनी है तो क्या करोगे, f x should be greater than equal to zero. But ये नीचे में है तो क्या करोगे, बस फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स जो आना चाहिए वो पॉजिटिव आना चाहिए। अब पॉजिटिव आना चाहिए तो इंटीजर में तो ट्रू हो ही नहीं सकता, बाकी सब में ट्रू आ जाएगा, तो इसलिए एक्स बिलोंग्स टू क्या आ जाएगा आर माइनस एस। क्योंकि इंटीजर यहाँ पे रखोगे, जैसे मान लो वन रखोगे टू रखोगे तो ये सेटिस्फाई नहीं करेगा ना, हमेशा इंटीजर वैल्यू पे जीरो दे जाएगा। बाकी कोई रखोगे जैसे 1.9 रखोगे सेटिस्फाई करेगा, 1.2 रखोगे सेटिस्फाई करेगा, इंटीजर के अलावा बोल रहा हूं मैं ये, है ना। जैसे ये लिखा हुआ है find the range of y is equal to लिखा हुआ है fractional part of x upon fractional part of x plus one, ठीक है। हमें फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स के बारे में पता है कि जीरो से लेके वन तक लाई करता है, है ना। तो जब भी रेंज निकालनी है, जैसे ये लीनियर बाई लीनियर टाइप का दिख रहा है, तो क्या करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई। इसका कानूनी यही है, कोई भी आ जाए तो इसका कानूनी यही है क्रॉस मल्टीप्लाई। जैसे मान लो क्रॉस मल्टीप्लाई किए तो कितना आ गया, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स की तरह। अब क्या करो, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स वालों को अलग कर लो, वाई वालों को अलग कर लो, है ना। तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स वाला अलग, तो ये कितना आ जाएगा, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स आ जाएगा one minus y is equal to y. तो अगर फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स कोई पूछे क्या आ गया, वो आ जाएगा y upon one minus y.
हमें पता है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स जो आ जाता है वो जीरो से लेके वन के बीच में लाई करता है, हमें पता है ना। तो हमें पता है फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स जो आ जाता है वो जीरो से लेके वन तक लाई करता है, तो इसको जीरो से लेके वन तक लाई करा दो, जीरो पे इंक्लूड और वन पे एक्सक्लूड। तो ये जीरो से लेके वन तक में इसको सॉल्व करना होगा, बस इस इनइक्वलिटी को सॉल्व करना है, इस इनइक्वलिटी को सॉल्व करना होगा। तो क्या करोगे, इसका इंटरसेक्शन निकाल रहे होगे, देख लो जीरो से लेके वन तक में ये लाई करेगा हमेशा, इस चीज़ को सॉल्व करना होगा। कैसे सॉल्व करोगे, पहले इसको पॉजिटिव वाले को सॉल्व करोगे, y upon one minus y greater than zero. अब यहाँ से निगेटिव कॉमन लोगे, यहाँ पे निगेटिव कॉमन, ताकि ये वैल्यू आ जाएगी y upon y minus one less than equal to zero. ये तो इसको सॉल्व कर लिए, एक जीरो आएगा एक वन आएगा, प्लस माइनस और प्लस, तो यहाँ से आंसर आ जाएगा जीरो से लेके वन तक, ये आंसर आएगा। फिर इस साइड वाले को सॉल्व करोगे तो वन को इधर ले आना पहले, फिर सॉल्व करना, तो y upon one minus y minus one less than zero, इसको सॉल्व करोगे तो आ जाएगा two y minus one, two y minus one upon one minus y less than zero. Negative वहां से कॉमन लिए तो कैसे आ जाएगा, y minus half upon y minus one greater than zero. यहाँ से सॉल्व किए तो एक आएगा वन बाई टू, एक आएगा वन, प्लस माइनस और प्लस, प्लस वाला आंसर उठाओगे तो ये आ जाएगा माइनस इन्फिनिटी से लेके हाफ तक यूनियन वन से इन्फिनिटी, मतलब एक आंसर आ रहा है हाफ से लेके वन तक, तो एक आंसर ये बन रहा है, है ना, और एक आंसर आ रहा है मेरा जीरो से लेके वन तक, तो एक आंसर आ रहा है मेरा जीरो से लेके वन तक, तो कॉमन आंसर क्या मिल रहा है, ये आ रहा है जीरो से लेके हाफ तक, तो जो आंसर आएगा वो आएगा जीरो से लेके हाफ तक, जीरो पे इंक्लूड चलेगा तो आंसर आ जाएगा ये जीरो से। अब यहाँ पे जैसे जीरो रख के भी देखो तो zero upon zero plus one आ रहा है, कई लोग यहाँ पे ऐसे किए होंगे जीरो रख देते हैं तो zero upon zero plus one आ गया, कई लोग वन रख देंगे तो वन बाई टू आ जाएगा, सर आंसर तो आ गया, इतना क्या मेहनत कर रहे हैं, नहीं। कई लोग ऐसे रखेंगे फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स की वैल्यू मिनिमम वैल्यू वन होती है, ऐसे नहीं रख सकते ना अपन, fractional part of x plus one रखा होता तब तो तुम रख लेते, डिवाइड में ना तो डिवाइड में ऐसे नहीं रखते अपन, ये हो सकता है लॉजिकली वो आंसर मैच कर जा रहा है बट ये गलत है ये, है ना तरीका, कि कई लोग जीरो रख दिए जीरो आ जाएगा सर, वन रख दो वन बाई टू आ जाएगा, फिर इतनी मेहनत क्यों है, है ना, इतनी मेहनत होती तो फिर क्या नहीं <laughs> सारी चीज़ें फिर आसान से मिल जाती है अपने को, नहीं नियम कानून सारी जेई ऐसी अपन ईजिली निकाल लेते हैं, है ना। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, fractional part of x plus r upon thousand लिखा हुआ है। आर की वैल्यू जो है वन से लेके थाउजेंड तक लिखी हुई है, वन से लेके थाउजेंड। मैं तुम्हें हर टाइप के क्वेश्चंस करा देना ताकि तुम्हें दिक्कत ही नहीं आए कभी भी तुम सॉल्व करो, जैसे पी वाई क्यू सॉल्व करो या मॉड्यूल या फिर तुम्हारा जैसे ncert सॉल्व करो, तो ऐसे कुल ऐसे हवा में चले, हर टाइप की कोशिश करें ताकि तुम्हारा वाइंड अप हो जाए। ये तुम्हें पता होगा वन शॉट लेक्चर ना, वहाँ पे ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स भी लिखा है, यहाँ पे ये वैल्यू लिखी है, तो पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसमें क्या करोगे, पहले वन डालोगे, डालोगे ना, तो यहाँ पे आ जाएगा fractional part of x plus one आ गया, फिर एक्स प्लस टू आ गया, है ना, आ गया ना। उसके बाद कितना आ गया, fractional part of x plus thousand आ गया, डिवाइड में क्या आ गया, थाउजेंड आ गया। और तुम्हें मैंने बताया एक एक जो है प्रॉपर्टी बताई कि fractional part of x is equal to fractional part of x plus one is equal to fractional part of x plus two, ये सब बराबर आते हैं। तो सभी को क्या करो, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स के बराबर कर दो, है ना। ये भी आ गया फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, ये भी आ गया फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, सब बराबर आ गया। ये भी आ गया fractional part of x upon thousand आ गया।
अब ये कितने बार आ गया, ये हजार बार आ गया कि नहीं? वन से लेके हजार बार लिखा है तो ये हजार बार आ गया कि नहीं? हजार बार आ गया। तो इसको क्या करोगे, थाउजेंड एक्स, अब ये वैल्यू कितनी आ गई, thousand times fractional part of x by thousand आ गया। तो क्या करोगे, थाउजेंड थाउजेंड यहाँ पे कैंसिल हो गया, हो गया ना, तो कितना आ गया, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स आ गया। मतलब इतनी बड़ी चीज, ये बेहतरीन लेवल वाली चीज, fractional part of x plus r वाली चीज जो आ गई। बस पहले वन डाले, टू डाले, थ्री डाले, फोर डाले, सब वैल्यू डाले थाउजेंड तक, सबको क्लब करके, क्योंकि सब ये values fractional part of x के बराबर है। प्रॉपर्टी कारण fractional part of x plus i जो आ जाएगा वो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स के कारण आएगा, तो इसलिए सबको बराबर कर दिए। तो ये फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स आ गया। अब क्या करना है, इसको जीआईएफ के साथ जोड़ना है बस। तो GIF of x plus fractional part of x is equal to कितना आ जाएगा, एक्स के बराबर, खत्म। तो GIF of x plus fractional part of x अगर तुम मिला दोगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स के बराबर आ जाएगी। तो आंसर क्या आ जाएगा, एक्स ये है ना। कोई पूछे आंसर क्या आ जाएगा इसका, एक्स के बराबर आ जाएगा। क्लियर है, हर चीजें क्लियर होनी चाहिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये सब सवाल तुम खुद से भी ट्राई करके देखना, जैसे मैंने तो एक रिकॉर्डेड है तो मैं समय भी नहीं दे पा रहा हूँ कि एक मिनट का सॉल्व करो, तो थोड़ा सा वो तेजी चलता है रिकॉर्डेड हमेशा ना, तो इसलिए तुम्हें जो है पहले ट्राई कर लेना, फिर इसके बाद तुम्हें जो है वो सॉल्व करना है, ठीक है। अब इसके बाद जो है यहाँ पे हमने तुम्हें जो है डोमेन रेंज हर टाइप की बता दी, जैसे मान लो डोमेन रेंज क्या होती है, इस तरीके से सॉल्व करते हैं, है ना। जैसे मान लो क्वाड्रेटिक आ गया तो कैसे सॉल्व करोगे, क्वाड्रेटिक में हमेशा परफेक्ट स्क्वायर मेथड लगाओगे। लीनियर आ गया तो लीनियर के लिए तो हमेशा जैसे कोई भी लीनियर Function आ गया तो उसकी डोमेन रेंज सेम होगी। अगर वन अपॉन लीनियर आया या लीनियर अपॉन लीनियर आया तो इनके लिए क्या करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, वो सबसे बेस्ट तरीका होता है। क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक आए तो इसके लिए भी क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, है ना। जीआईएफ Function के लिए तुम्हें बता दिए, है ना, जीआईएफ Function के लिए डोमेन क्या आती है, रेंज क्या आती है। मॉड वाले Function की डोमेन रेंज बता दी कि mod sine x plus mod cos x को भी question कराया तुम्हें। और जो है मॉड एक्स का भी सिर्फ मॉड एक्स अगर दिया हुआ है तो तुम इसकी डोमेन रेंज किस तरीके से निकालोगे। दूसरा फिर आ जाता है सिग्नम एक्स, कि सिग्नम एक्स की डोमेन रेंज क्या जाती है, कि डोमेन क्या होगी अगर सिग्नम एक्स हमें दिया हुआ है तो उसकी डोमेन क्या आएगी या रेंज क्या आएगी। फिर उसके बाद Fractional Part Function भी तुम्हें बता दिया। All types of trigo function की डोमेन रेंज क्या आएगी, अगर a sine x plus b cos x आ गया तो उसकी डोमेन और रेंज कैसे अपन निकालेंगे। तो हर एक टाइप की वेराइटी अपनी कवर होते जा रही है। अब इसी में मान लो इसी में आइडेंटिकल Function आता है, इसे अपन आइडेंटिकल Function कहेंगे। कौन से Function को अपन आइडेंटिकल Function कहते हैं, आइडेंटिकल Function. जैसे इसमें सवाल आ गया आइडेंटिकल Function का, तो आइडेंटिकल Function वो Function आ जाता है इक्वल है आइडेंटिकल Function, उसे कहते हैं जिसमें कि डोमेन भी सेम आ जाए Function की। तो सबसे पहले आइडेंटिकल और इक्वल Function किसे कहते हैं, जिसमें डोमेन भी Function की सेम आ जाए, है ना, रेंज भी Function की सेम आ जाए और f x is equal to g x के बराबर आ जाए। मतलब क्या कहे, जिसमें Function का डोमेन भी सेम आ जाए, रेंज भी सेम आ जाए और जिसके डोमेन भी कॉमन डोमेन हो, जिसके कॉमन डोमेन होगी, डोमेन भी सेम हो, रेंज भी सेम हो और डोमेन भी सेम आना चाहिए, मतलब वैल्यू बराबर आनी चाहिए उसमें।
है ना, उसे अपन कहते हैं इक्वल या तो आइडेंटिकल Function. जैसे कि ये केस लिखा हुआ है, हमें ये चेक करना है कि ये Function सेम है कि नहीं है। तो यहाँ पे तुम देखोगे इसकी अगर डोमेन निकालोगे, डोमेन, तो डोमेन क्या आ जाएगा, x square greater than zero. तो यहाँ पे तो एक्स की कोई भी वैल्यू उठा लेगा, सिर्फ जीरो नहीं उठाएगा, तो एक्स बिलोंग्स टू आ जाएगा आर माइनस जीरो आ गया, है ना। बट यहाँ पे अगर तुम डोमेन निकालोगे तो क्या आ गया, एक्स ग्रेटर देन जीरो आ गया। तो यहाँ पे डोमेन क्या आ जाएगा, एक्स बिलोंग्स टू कितना आ रहा है, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक। तो इसके तो डोमेन मैच ही नहीं की ना, domain of function should be equal to domain of this, तो ये मैच ही नहीं किया। तो एक चीज तो अपनी मैच करनी चाहिए ना डोमेन, या तो फिर रिस्ट्रिक्टेड, जैसे मान लो जीरो से लेके इन्फिनिटी तक बोलोगे तब तो वो सही आ जाएगा, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, सिर्फ जीरो से लेके इन्फिनिटी तक ये ट्रू आ पाएगा, निगेटिव में ट्रू नहीं आ पाएगा। तो कब ये ट्रू होगा, सिर्फ ये पॉजिटिव वाले में ट्रू होगा। पूरा अगर बोले तो नहीं, पूरा अगर बोले तो नहीं, क्योंकि यहाँ पे आ रहा है x belongs to R minus zero, यहाँ पे आ रहा है जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, तो ये बराबर नहीं है ये Function, ठीक है। L N of x square जो आता है वो टू एल एन एक्स के बराबर नहीं है। ये L N of x square जो है हमारे लिए जो है वो टू एल एन एक्स के बराबर नहीं है ये, है ना, क्योंकि इसकी डोमेन और रेंज, पहले डोमेन ही सही नहीं है तो अब क्या करेंगे अपन ये। तो सबसे पहला काम क्या होगा, कभी भी अगर मान लो चेक करना है कि आइडेंटिकल Function है कि नहीं, तो तुम्हें पहले डोमेन चेक करना पड़ेगा और फिर रेंज चेक करना पड़ेगा और उसके बाद तुम्हें उसके बराबर है कि नहीं। ये एक तरीका होगा अपने पास आइडेंटिकल Functions को चेक करना। मैं एक बार तुम्हें वाइंड अप कर देता हूँ क्या क्या हमने तुम्हें बोला इस वाले टॉपिक के लिए। तो इस वाले टॉपिक के लिए मैं एक बार तुम्हें वाइंड अप कर देता हूँ, सिर्फ ये वाला टॉपिक के लिए। अभी टॉपिक्स अभी लेफ्ट है अपने पास, है ना, कि वन वन क्या होता है, वन वन इंटू क्या होता है, Onto Function कैसे कहते हैं, या फिर अपना जो है पीरियोडिक Function कैसे कहेंगे, है ना। बहुत सारी चीज़ें अभी भी लेफ्ट है अपने पास। अभी सिर्फ Function में हमने देखा कि डोमेन और रेंज कैसे निकाली हर एक Function की। जैसे मान लो कोई भी लीनियर Function आ गया तो उसकी रेंज कैसे निकालेंगे, क्वाड्रेटिक Function आ गया तो एक ही बेस्ट तरीका है उसका कि क्या करना है तुम्हें, परफेक्ट स्क्वायर बनाना है। वरना ग्राफिकली देखेंगे तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, फिर छः छः ग्राफ बनाओ, a positive d greater than zero, a positive d equal to zero, तो एक एक करके छह टाइप के वैरायटी थोड़ी सी डिफिकल्ट पड़ जाती है। फिर उसके बाद तुम्हें मैंने बताया कि जीआईएफ Function की तुम कैसे निकाल सकते हो या मॉडुलस Function की कैसे निकाल सकते हो। Signum Function में क्या होगा, Signum Function कैसा दिखता है, mod x by x is equal to zero पे जो है अपने पास मॉड एक्स बाई एक्स आएगा, x is equal to zero पे जीरो आ जाएगा। तो उसकी डोमेन बताई, रेंज बताई, फिर जितने भी टाइप के और बचे, है ना, एल एन एक्स भी हो गया, एक्सपोनेंशियल भी हो गया, एक्सपोनेंशियल की इनइक्वलिटी कैसे आएगी, वो सब कुछ कवर हो चुकी है। नेक्स्ट में जो अपन डिस्कस करेंगे one one, onto, many one, जो क्लासिफिकेशंस ऑफ Functions आएंगे वो, और उसके बाद जो आएगा तुम्हारे पास जो ग्राफ्स वगैरह हो गया, सारी चीज़ें कवर होंगी, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक में अपन फिर देखते हैं। तो हम लोगों ने ना हम लोगों ने क्या क्या डिस्कस कर लिया, हम लोगों ने दो टॉपिक पे डिस्कशन कर लिया, जो कि relation topic one, topic two domain and the range of the different types of the function. जितने भी Types Of Function थे उसके हमने डोमेन रेंज देख ली। अब आ जाता है टाइप थ्री, जिसमें क्लासिफिकेशन ऑफ द Function आता है। क्लासीफाई मतलब जैसे मान लो वन वन Function क्या होगा, मैनी वन Function क्या होगा, इन टू Function क्या होगा, है ना, और जैसे मान लो Bijective Function कैसे कहते हैं, है ना। तो डिफरेंट Types Of Function अपन क्लासिफिकेशन ऑफ Functions और देखेंगे। Let's start with the part. सबसे पहले अपन देखेंगे कि क्लासिफिकेशन ऑफ Function में। तो क्लासिफिकेशन ऑफ Function में हम लोग क्या क्या सीखने वाले हैं, हम सीखेंगे कि वन वन क्या होता है, मैनी वन क्या होता है, इनटू क्या होती है, है ना, और ऑन टू क्या होता है। ये सारे टाइप के Function अपन सीखने वाले हैं, है ना। रेडी हो? धमाकेदार बिल्कुल। सबसे पहला आ जाता है वन वन Function. अब जो वन वन Function आ जाता है उसे अपन क्या कहते हैं, बाइजेक्टिव, सॉरी इंजेक्टिव Function. तो वन वन Function का एक दूसरा नाम है, सिनोनियम नाम है, उसे हम कहते हैं इंजेक्टिव Function. तो कहीं पे भी वन वन दिखता है तो उसे अपन क्या कहेंगे, injective, injective function. A function A to B, a function A to B is is said to be the one one function or the injective mapping if different element of the A have the different image in the B के बराबर, है ना। तो वन वन के लिए क्या होनी चाहिए, अलग अलग इमेज होनी चाहिए। इसका मतलब ये हो गया कि एक और कंडीशन होती है कि अगर x1 is f of x1 equal to x x2 के बराबर है तो x1 is equal to x2 के बराबर आएगा, और एल्स वाइसा वर्सा भी x1 not equal to x2 है तो f of x1 should not be equal to f of x2, है ना। तो f of x1 equal to f of x2 है तो फिर हमारे पास x1 equal to x2 के बराबर। इसका क्या मतलब अपन देखेंगे, और x1 not equal to x2 के बराबर है तो f of x1 is not equal to f of x2 के बराबर। रिमार्क्स में क्या लिखा हुआ है, any function, any function which is entirely increasing. तो अगर कोई भी Function अगर इंटायरली स्ट्रिक्टली इंक्रीज कर रहा है या स्ट्रिक्टली डिक्रीज कर रहा है, वो सारे Function जो डोमेन में आएंगे स्ट्रिक्टली वो क्या आ जाएंगे हमारे पास, वन वन आ जाएंगे। इफ एनी लाइन, जैसे मान लो इफ एनी लाइन, इसको हॉरिजॉन्टल टेस्ट भी कहते हैं, if any line parallel to the x axis, तो parallel to the x axis अगर ग्राफ को एटमोस्ट वन पॉइंट पे, अगर वन पॉइंट से ज्यादा को कट कर रहा है तो हमारा क्या कहलाएगा, वो एक वन वन Function कहलाएगा। जैसे मॉड एक्स हो गया, तो अगर हम उसको parallel to x axis draw करेंगे तो दो पॉइंट पे कट करेगा, है ना। तो कोई भी अगर कोई भी ऐसा Function होगा जो दो पॉइंट पे कट कर जाएगा तो वो वन वन नहीं कहलाएगा, सिंगल पॉइंट पे कट करना चाहिए। अब ये सारे का देखते हैं अपन जो है क्या चीजें बताई, क्या क्या चीजें हैं। जैसे मान लेते हैं अपने पास चेक करना है कि Function वन वन है कि नहीं है। सबसे पहली प्रक्रिया क्या होगी, पहले मैं तुम्हें एरो डायग्राम के थ्रू समझा देता हूँ। एरो डायग्राम, तो एरो डायग्राम के थ्रू हम लोग एक एलिमेंट ए ले लेते हैं, इसमें बी ले लेते हैं, दो एलिमेंट ले लिए, दो सेट ले लिए ए और बी, उसके अंदर तीन तीन एलिमेंट डाल देते हैं, चार चार जैसे भी चलना चाहो, तीन चार जो मन में आए। जैसे मान लो यहाँ पे वन टू थ्री डाल दिए, यहाँ पे डाल दिए ए बी सी डी है, है ना। तो यहाँ से वन से इमेज तो जानी चाहिए, है ना, सिर्फ Function बनाने के लिए सब में से एक एक इमेज तो जानी चाहिए, बट जो इमेज जो बने वो भी एक यूनिक बने। यहाँ पे ये कंडीशन है, ये जैसे वन के साथ यहाँ पे ए आ गया, टू के साथ बी आ गया, थ्री के साथ सी आ गया, तो ये हमारा क्या कहलाएगा, वन वन कहलाएगा। अगर यही चीज, यही चीज मैं ऐसे बना दूं, जैसे मान लेते हैं इसको यहाँ पे ऐसे मैंने प्लॉट कर दिया, है ना, वन टू थ्री बना दिया, यहाँ पे मैंने बना दिया ए बी और सी के बराबर, तो वन के साथ ए बना दिए, टू के साथ बी, थ्री के साथ बी, तो ये वन वन नहीं कहलाएगा, this is not one one, तो ये वन वन नहीं है ये, है ना, नॉट वन वन, ऊपर वाला जो है वो वन वन नहीं है, है ना। तो ये एक कंडीशन है अपनी। और वन वन को चेक करने के लिए क्या है, एफ ऑफ एक्स वन अगर एफ ऑफ एक्स टू के बराबर आ रहा है तो X one equal to x two के बराबर आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो कोई वो Function इंजेक्टिव नहीं कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो एफ एक्स लिखा हुआ है तुम्हारे पास फाइव एक्स प्लस फोर ऐसे करके लिखा हुआ है, है ना। जैसे स्कूल में किस टाइप किया जाता है, फाइव एक्स प्लस फोर लिखा हुआ है। अब इसको चेक करना है क्या ये वन वन है कि नहीं, वन वन है कि नहीं। तो सबसे पहला काम क्या होगा तुम्हारा, पहला काम होगा स्कूल के लिए, सबसे पहले क्या करोगे, f of x one equal to f of x two लगाओगे। अगर यहां से x one equal to x two आ गया, अगर आ गया तो क्या करोगे, हाँ इंजेक्टिव है, अगर नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं। तो एफ ऑफ एक्स वन कैसे निकालोगे, एक्स की जगह एक्स वन डाल दो बस। यहाँ पे कितना आ जाएगा, five x plus four is equal to आ जाएगा five x two plus four के बराबर। फोर और फोर कैंसिल हो गया, फाइव से डिवाइड कर लो तो x one equal to x two के बराबर। अगर ये चीज आ गई तो सही है, अगर नहीं आई तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा वन वन Function कहलाएगा। और कोई भी लीनियर Function तुम देखोगे वो वन वन Function ही आएगा। कोई भी, जैसे मान लो फाइव एक्स प्लस फोर लिखा है तो ये लीनियर Function है तो वन वन ही आएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो मैं तुम्हें ड्रॉ करके दिखा देता हूँ, एक लाइन है, एक लाइन है यहाँ पे। अगर तुम देखोगे एक्स एक्सिस के पैरेलल, अगर मैं एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन खींचता हूँ, एक्स एक्सिस के पैरेलल, देखो ये सिंगल पॉइंट पे कट कर रही है। एक्स एक्सिस के पैरेलल जो भी लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ सिंगल पॉइंट पे कट कर रही है तो वन वन आएगा। अगर वन पॉइंट से ज्यादा कट कर रही है तो फिर ये वन वन नहीं आएगा, है ना, मतलब वो फिर वो दूसरा कैटेगरी में चले जाएगा, वो मैनी वन कहलाता ही है, है ना। तो वन वन के लिए पहले क्या होगा कि स्ट्रिक्टली इंक्रीज करना चाहिए। जैसे Exponential Function हो गया, Exponential Function, तो Exponential Function हमेशा जो होता है वो इंटायरली इंक्रीज करता है इन डेयर डोमेन। ई की पावर एक्स का ग्राफ, तो मैं ग्राफ्स बताए थे ई की पावर एक्स का, तो वो हमेशा इंक्रीज करेगा। अगर ये हमेशा इंटायरली इंक्रीज करेगा तो क्या कहलाएगा, वन वन कहलाएगा, ठीक है। तो कोई भी अगर Function जो इंटायरली इंक्रीज कर रहा है, हमेशा इंक्रीज कर रहा है या इंटायरली डिक्रीज कर रहा है, जैसे ई की पावर माइनस एक्स वाला ग्राफ था, अगर वो इंटायरली डिक्रीज कर रहा है तो फिर वो कहलाएगा अपना ये। जैसे जे I F function या Fractional Part Function, वो इंटायरली इंक्रीज या डिक्रीज नहीं कर पाते अपने, तो उन्हें अपन नहीं कह पाएंगे, ठीक है। वन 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 के लिए प्रॉपर इंक्रीज करना चाहिए, है ना। तो एफ डैश एक्स की वैल्यू जो आनी चाहिए वो ग्रेटर देन जीरो आनी चाहिए। तो ये भी तुम कह सकते हो जो एफ डैश एक्स है यहाँ पे हम ये कह पाएंगे, अगर एफ डैश एक्स की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आ रही है या हमेशा लेस देन जीरो आ रही है, एफ डैश एक्स की वैल्यू अगर ग्रेटर देन जीरो या लेस देन जीरो है, उस केस में हम जरूर कह पाएंगे हाँ ये है, नहीं आ रहा तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो जो चीज वन वन नहीं होगी फिर वो किस में बन जाएगी, मैनी वन बन जाएगी। मतलब जो चीज वन वन नहीं है तो उसे अपन क्या कहेंगे, मैनी वन Function कहेंगे, है ना। जो वन वन नहीं होगा वो क्या कहलाएगा, मैनी वन। उसका दूसरा नाम क्या होगा सर, उसको अपन कहते हैं मैनी वन Function. तो मैनी वन Function के लिए बस said to be the many one if it has a two or more images, मतलब एक एलिमेंट के साथ जैसे इमेजेस जो बने वो दो के साथ भी बन सकती है, तो उसे अपन क्या कहेंगे, मैनी वन कहेंगे। तो कोई भी Function होगा या तो वो वन वन होगा या तो मैनी वन होगा, है ना। तो जो वन वन नहीं है तो मैनी वन है, जो वन वन मैनी वन नहीं है तो वन वन कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा, बस यही कंडीशन रहेगी, अगर f of x one equal to f of x two के बराबर है तो x one not equal to x two आ जाएगा बस, है ना। तो यहाँ पे any continuous function which has a local maxima, आगे अपन देखेंगे एओडी में जिसके पास भी एक लोकल मैक्सिमा आ जाएगा, मतलब टर्निंग पॉइंट आ जाएगा जहां पे मूव करेगा, टर्निंग आ जाती है, लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमम, है ना। तो लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमम आ गया तो अपने पास मैनी वन Function आएगा। ऑल इवन Function, जितने भी इवन Function आते हैं वो हमेशा मैनी वन आते हैं।
जितने भी इवन टाइप के Function होते हैं, इवन Function देखिए कौन सा Function होता है, जैसे f x is equal to f of minus x. Even function वो होते हैं जो कि f x is equal to f of minus x, है ना। तो जब भी f x is equal to f of minus x आ गया उसे अपन इवन Function कहते हैं। तो जितने भी इवन Function आते हैं वो सारे क्या कहलाएंगे, मैनी वन Function कहलाएंगे, मैनी वन, है ना। तो एग्जाम्पल्स भी देखते हैं किस तरीके से बोलना चाह रहा हूं मैं। तो मैंने क्या बताया कि भाई मैनी वन Function क्या कहलाएगा, many one, many one function वो Function कहलाएगा जो कि वन वन नहीं होगा। एग्जाम्पल में जैसे बताया कि इवन Function वो सारे के सारे क्या कहलाएंगे अपने ये। और जैसे मान लेते हैं फॉर तुम्हें चेक करना है y is equal to लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस फोर लिखा हुआ है, ठीक है। तुम्हें ये चेक करना है कि ये मैनी वन है कि वन वन है। तो सबसे पहला काम क्या होगा, f of x one equal to f of x two लगाओगे। अगर x one equal to x two आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो फिर वो मैनी वन की कैटेगरी में चले जाएगा, है ना। तो इसमें f of x one equal to f of x two लगाओगे, x one square plus four आ गया, x two square plus four आ गया, यहाँ से फोर फोर कैंसिल हो गया तो कितना आ गया, x one square minus x two square is equal to zero. यहाँ से सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, x one minus x two और x one plus x two is equal to zero. तो एक्स वन की यहाँ से दो वैल्यूज आ गई, एक ही वैल्यू आनी चाहिए थी, दो वैल्यूज आ गई। अगर यहाँ से दो वैल्यूज आ गई तो फिर ये वन वन नहीं आएगा, ये एक Function आ जाएगा जो कि एक मैनी वन Function है, है ना। और वैसे भी ये Function तुम देखोगे तो ये क्या है, इवन Function भी है। तो अगर इवन Function है कोई भी तो तुम्हें चेक ही नहीं करना, वो एक मैनी वन Function आएगा। और अगर मैनी वन को तुम्हें चेक करना है तो क्या आ जाएगा, जैसे मान लो y equal to x square का तुम्हें ग्राफ दिखाते हैं, ये y equal to x square का ग्राफ है। तो अगर तुम एक्स एक्सिस से तुम जैसे लाइन खींचोगे, एक्स एक्सिस पे लाइन खींच रहे हैं तो दो पॉइंट पे कट कर रहा है, देखो दो पॉइंट पे, तो अगर दो पॉइंट पे कट कर रहा है एक्स एक्सिस के पैरेलल तो फिर क्या आ जाएगा अपना, ये एक मैनी वन Function आएगा। एक ही बार कट किया तो ठीक है, अगर दो पॉइंट से ज्यादा एक्स एक्सिस से, तो हॉरिजॉन्टल लेवल टेस्ट कहते हैं। जो वर्टिकल लेवल टेस्ट थी वो किसके लिए थी, Function को चेक करने के लिए। तो जो हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट होता है इसे अपन कहते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट। तो अगर जो हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट हो जाए हॉरिजॉन्टल वाला, तो हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट जो कहलाएगा अपना वो इसके लिए हो जाता है। किसके लिए, वो चेक करते हैं अपन कि ये Function मैनी वन है कि वन वन है ये, है ना। अगर एफ डैश एक्स की वैल्यू प्रॉपर पॉजिटिव आ रही है या प्रॉपर लेस देन जीरो आ रहा है तब तो वो वन वन आ जाएगा, है ना। और अगर किसी का local maxima local minima exist कर गया तब फिर क्या आ जाएगा अपना, लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा, मतलब क्योंकि टर्निंग आ जाती है, जहां पे भी लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा आ जाता है तो वहां पे टर्निंग आ जाती है। जैसे ये बना हुआ है, यहाँ पे मैक्सिमा और यहाँ पे क्या आ जाएगा, मिनिमा आ जाएगा। तो जहां पे भी जैसे टर्निंग आ गई तो फिर ये दो पॉइंट वैसे लाइन खींचेंगे तो आ जाएगा ना। तो कहीं पे भी अगर एक भी मैक्सिमा मिनिमा आ गया तो फिर गया वो, है ना, तुरंत तुरंत वो क्या बन जाएगा, मैनी वन बन जाएगा। जैसे हम देखेंगे local maxima local minima AOD वाले टाइम पे, तो उसमें और बेहतरीन लेवल में तुम्हें सिखाया जाएगा। अब आ जाता है Onto Function.
Onto Function. तो Onto Function किसे कहते हैं? Onto Function. तो Onto Function वो Function होता है जिसमें कि रेंज इक्वल टू कोडोमेन। तो किसी भी केस में अगर रेंज इक्वल टू कोडोमेन आ गई, रेंज इक्वल टू कोडोमेन, तो किसी भी Function में अगर रेंज इक्वल टू कोडोमेन आ गया तो उस Function को कहेंगे, क्या कहेंगे? Onto Function कहेंगे। किसी भी केस में वन वन फेज में क्या क्या कि f of x one equal to f of x two, x one equal to x two बराबर, सिंगल इमेज अपनी निकलनी चाहिए। यहाँ पे क्या है, कोडोमेन इक्वल टू रेंज के बराबर। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लेते हैं तो मैं सेट एक बनाते हैं, यहाँ पे वन टू थ्री बना दिए, यहाँ पे बना दिए ए बी सी के बराबर, ठीक है। और मैंने क्या हुआ, Function एक डिफाइन किया कि वन के साथ जो पेयर बनेगा वो ए का, टू के साथ जो पेयर बनेगा बी का, और थ्री के साथ सी का। तो अगर मैं जैसे मान लो यहाँ पे जानना चाहूँ कि कोडोमेन क्या है, तो कोडोमेन यहाँ पे तुम्हें दिख रही होगी, कोडोमेन जो आ जाती है यहाँ पे क्या दिख रही है, वो ए बी सी के बराबर, क्योंकि जो भी एलिमेंट सेट बी में आएंगे वो हमारे ए बी सी आएंगे। और अगर मैं रेंज की बात करूं तो रेंज क्या आ जाएगा, ए बी सी आ जाएगा ना। जितने भी एलिमेंट जो इमेज के साथ कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं वो रेंज कहलाएंगे। तो कोडोमेन इक्वल टू रेंज दिख रही है, तो ये प्रॉपर एग्जाम्पल क्या कहलाएगा, Onto Function का। अगर नहीं आया, अगर codomain equal to not equal to range आ गया, अगर नहीं आया तो आ गया तो सही है, अगर कोडोमेन क्योंकि सबसे बड़ा है, अगर codomain not equal to range आया सर, नहीं आया फिर फिर हम तब क्या कहेंगे, तब उसको उस केस को कहा जाता है इनटू Function. तो अगर codomain not equal to range आया, उस केस को अपन कहेंगे इनटू Function, इनटू नाम याद रखना, इनटू Function. और Onto Function को दूसरा नाम भी होता है सर्जेक्टिव Function, सर्जेक्टिव, सर्जेक्टिव उसे कहेंगे वन वन को इंजेक्टिव, इंजेक्टिव इसको क्या कहेंगे, Onto Function को सर्जेक्टिव। और जो ऑन वन वन नहीं होगा वो मैनी वन कहलाएगा, जो ऑन टू नहीं होगा वो इन टू कहलाएगा। ऑन टू इन टू के साथ दोस्ती है, वन वन और मैनी वन के साथ दोस्ती है। इसमें क्या करना है तुम्हें, codomain equal to range check करना है। उसमें क्या करना है, f of x one equal to f of x two, मतलब सिंगल एक अपनी इमेज आनी चाहिए हर एक के साथ, है ना, जो प्री इमेज जो बन रही है इमेज वो, है ना। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं कि कैसे कैसे इसमें सवाल बनते हैं, क्या क्या होता है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है f x is equal to लिखा हुआ है sine x minus root three cos x plus one is a onto function, find the interval of S, है ना। और ये 2004 में आया था jee में। F of R to S, तो जब भी ऐसा question दिखा तो इसको अपन क्या कहते हैं, इस साइड वाले बंदे को, इसको हमेशा कहा जाता है डोमेन वाला साइड, तो ये अपनी डोमेन होती है, ठीक है। और जो इस साइड में लिखा होता है राइट साइड में, उसे अपन कहते हैं कोडोमेन। तो जो पहला पार्ट लिखा होता है वो हमेशा डोमेन होता है, और जो इस साइड में लिखा होता है वो क्या कहते हैं, हमेशा कोडोमेन। कोडोमेन तुम्हें हमेशा इसको देनी पड़ती है, है ना। बट यहाँ पे कोडोमेन जो है वो एस के बराबर है, क्योंकि Onto Function यहाँ पे गिवन है, देखो Onto Function है ना, तो अगर Onto Function है कोई भी चीज तो वो क्या हो जाएगी, कोडोमेन इक्वल टू रेंज होगी। तो रेंज बस निकाल रहे हो इस Function की, तो मैंने इसकी Function की रेंज निकालनी सिखाई है। A sine x plus B cos x की मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू बताए थे, तो बस वही लगाना होगा, under root of A square plus B square करके बताए थे ना, इसलिए हमने कहा ना देखो ध्यान रखते रहो सारी चीजें, ये under root of A square plus B square ये बताए थे minimum maximum value, minimum maximum value निकाल लो।
A sine x plus B cos x की, यहाँ पे भी under root of one square plus under root of minus three का स्क्वायर, ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन प्लस फोर कितना होता है टू, तो मतलब ये माइनस टू से लेके टू तक आएगा, बट प्लस वन भी जोड़ देना तो माइनस टू प्लस वन, यहाँ पे कितना आ जाएगा टू प्लस वन के बराबर, मतलब माइनस वन से लेके थ्री तक आ जाएगी। तो ये वैल्यू आ जाएगी माइनस वन से लेके थ्री तक, A sine x plus B cos x. तो ओवरऑल आंसर आ जाएगा माइनस वन से लेके थ्री तक, A will be the best option. A sine x plus B cos x की जो मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू आएगी, मिनिमम वैल्यू आ जाएगी माइनस साइन के साथ under root of A square plus B square, maximum value कितनी आ जाएगी under root of A square plus B square, ये है ना। ये चीजें मैंने बताई थी, काफी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है ना, ए साइन एक्स का भी बताया था, बी कॉस एक्स का भी। अब जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है देखो, ये क्या लिखा हुआ है, F x is equal to लिखा हुआ है x square upon one minus x का स्क्वायर इज ए सर्जेक्टिव, है ना। देखो jee मेंस में आया था 2019, इसी टाइप के आते हैं। देखो R minus one minus A, A लिखा हुआ है, तो यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है ये क्या दिख रहा है, ये ये कोडोमेन दिख रही है, कोडोमेन, कोडोमेन दिख रही है, तो कोडोमेन इक्वल टू क्या आना चाहिए, रेंज के बराबर, तभी तो वो कहलाएगा ना ऑन टू। तो बस तो इसको रेंज के बराबर इक्वेट कर दो, है ना। तो वाई से इक्वेट कर दो, क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक दिख रही है, क्रॉस मल्टीप्लाई बताए थे, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो y into one minus x square is equal to x square, तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई, y upon one plus y आ गया। अब एक्स स्क्वायर क्या होता है, हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव ही होता है भाई, ये वैल्यू तो हमेशा पॉजिटिव आएगी ना, तो इधर को भी पॉजिटिव होना पड़ेगा, y plus one by one upon y को पॉजिटिव, तो एक वैल्यू जीरो आ रही है, एक value minus one plus minus plus, तो यहाँ से तुम्हारा एक बेहतरीन लेवल का आंसर आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं, यहाँ से आंसर आ जाएगा। देखो माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस वन ओपन पे यूनियन जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, ये हमारा आंसर है। बट इसमें आंसर जो लिखा है वो आर माइनस करके लिखा हुआ है, क्योंकि माइनस वन यहाँ पे इंक्लूड नहीं करना है, तो इंक्लूड नहीं करना है तो इसको उड़ा दो ये, है ना। ये आ जाएगा आर माइनस माइनस वन से लेके जीरो तक, माइनस वन चाहिए नहीं ना मेरे को, इसलिए यहाँ पे क्लोज लगा हुआ है, तो आर माइनस माइनस वन से जीरो तक, माइनस वन नहीं चाहिए क्योंकि नीचे पड़ा है, देखो नीचे पड़ा ना, इसको इंक्लूड नहीं करना होगा ना, जीरो को तो इंक्लूड करना है, है ना। तो जो बेस्ट ऑप्शन आ जाएगा वो ए वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो इस टाइप के अगर तुम्हें question मिले तो हमेशा ध्यान रखना, ए अगर छोड़ दिया तो कोडोमेन इक्वल टू रेंज निकालना होगा, क्लियर है। बाकी मैंने इन टू Function बताई दिया, इन टू Function वो Function कहलाएगा जब codomain not equal to range आया, जब नहीं आया तो उसे अपन क्या कहेंगे, इन टू Function कहेंगे। अगर आ गया तो सही है, अगर कोडोमेन इक्वल टू रेंज आ गया तब तो ठीक है, अगर नहीं आया तो अपन क्या कहेंगे, उस Function को इन टू Function कहा जाएगा, इन टू। ये चीज ध्यान रखना कि इसको अपन क्या कहेंगे, into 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 Function कहेंगे, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान रखना, तो जो मैं बताते जा रहा हूँ। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक Function तुम्हें गिवन है, f x is equal to given है x upon one plus x, है ना। फिर पूछ रहा है ये पी वाई क्यू भी है और ये लिखा हुआ है डोम जीरो से इन्फिनिटी, जीरो से इन्फिनिटी, है ना। तो यहाँ पे तुम्हें डोमेन देखो गिवन है, ये ये क्या है, कोडोमेन है, कोडोमेन है, डोमेन तुम्हें गिवन है। तो सबसे पहले क्या करो, इसकी रेंज निकाल लो, रेंज।
डोमेन जो है वो जीरो से लेके वन तक इन्फिनिटी है, तो क्या है, लीनियर बाई लीनियर है, है ना। Y is equal to है यहाँ पे x upon one plus x, ऐसे करके गिवन है ये, x upon one plus x ऐसे करके गिवन है ये, linear by linear quantity given है, लीनियर बाई लीनियर, है ना। और कोडोमेन क्या गिवन है, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक ही है। तो अगर जैसे मान लेते हैं तुम जीरो डालोगे डोमेन में, जैसे मान लो चेक करना है तो x की वैल्यू जीरो डालोगे तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, है ना, आ जाएगी नहीं। और अगर x की वैल्यू तुम डालोगे फाइव तो क्या आ जाएगी, y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव अपॉन सिक्स आ जाएगी, आ जाएगी नहीं। और अगर x की वैल्यू जैसे मान लो तुमने डाली नाइन, नाइन, ये कितनी आ जाएगी, y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, नाइन अपॉन टेन आएगी। क्या ये वैल्यू कभी वन बन पाएगी, सोचो कभी, क्या ये वैल्यू कभी वन बन पाएगी? जैसे मान लो तुमने एक लाख डाला, x की वैल्यू एक लाख डाली तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक लाख डिवाइडेड बाई एक लाख प्लस वन आ जाएगी। तो हमेशा ना वैल्यू ज़्यादा ही आ रही है, आ रही कि नहीं? तो ये हमेशा फ्रैक्शन में ही आएगी वैल्यू। तो अगर इसकी वैल्यू कोई पूछे कि मिनिमम वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी, क्योंकि डोमेन रेस्ट्रिक्टेड है ना, तो इसलिए हमें मिनिमम वैल्यू पे चेक करना पड़ेगा। मान लो रेस्ट्रिक्टेड नहीं होता तो फिर तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो रेस्ट्रिक्टेड है तो पहली वैल्यू डाल के देखता हूँ, तो मैं देख पा रहा हूँ कि इसकी जो डोमेन आ रही है, मतलब रेंज जो आ रही है वो जीरो से लेके वन तक आ रही है, जीरो से लेके वन तक। तो codomain equal to not equal to range आया पहला तो, है ना, ये तो हमें पता चल गया कोडोमेन, सॉरी वो जो अपना जैसे मान लो codomain is not equal to range, क्योंकि यहाँ पे जीरो से इन्फिनिटी दिख रही है, यहाँ पे जीरो से वन दिख रहा है, तो ऑन टू तो नहीं है ये Function, इन टू Function है। कैसे पता चला इन टू? इसलिए पता चला क्योंकि इसकी जो रेंज आ रही है वो जीरो से वन ही आ रही है, वन कभी बन ही नहीं पाएगा, वन पे ओपन जाएगा ये। अब अगर मैं बात करूं इसकी वन वन की, इसके वन वन वाले पार्ट की है, वन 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 में तुम देखो जैसे जैसे जो जो वैल्यू डाल रहा हूं तो ये हमारी कम होते जा रही है, मतलब बढ़ते हुए जा रही है। एक्स की वैल्यू जीरो डाल रहे हैं तो वाई की वैल्यू जीरो आ रही है, एक्स की वैल्यू वन डाल रहे हैं तो वाई की वैल्यू कितनी आ रही है, वन अपॉइंट टू आ रही है, आ रही कि नहीं? एक्स की वैल्यू वन डाल रहे हैं तो वाई की वैल्यू वन अपॉइंट टू आ रही है, एक्स की वैल्यू फाइव डाल रहे हैं तो फाइव अपॉइंट सिक्स आ रही है। तो जैसे जैसे मैं बढ़ा रहा हूँ, जैसे एक्स की वैल्यू यहाँ पे बढ़ा रहा हूँ, एक्स की वैल्यू जीरो रखे तो कुछ जीरो आ गया, वाई की वैल्यू वन रखे तो वन बाई टू आया। फिर उसके बाद जैसे जैसे बढ़ाओगे, एक्स की वैल्यू नाइन रखोगे तो नाइन बाई टेन आ जाएगा, नाइन्टी नाइन रखोगे तो और आएगा, बट ये वन तक ही आएगा आंसर, मतलब यहाँ तक ही आंसर आएगा। तो इसका ऐसे करके ऐसे करके जाएगा, ये वन पे नहीं टच होगा ये, ठीक है। तो ये जीरो डालोगे तो जीरो आएगा, जीरो पॉइंट एट डालोगे तो ये आएगा, तो कभी भी मैच नहीं करेगा। जीरो पॉइंट फाइव डालोगे तो जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, है ना, मतलब zero point five, zero point five डालोगे तो zero point five upon one plus zero point five, x की वैल्यू वन पॉइंट फाइव डालोगे तो one point five upon one plus one upon five. तो हर एक में तुम देखो डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू आ रही है और बढ़ते हुए वैल्यू आएगी, बढ़ते हुए, तो एक इंक्रीजिंग टाइप की वैल्यू आएगी हमेशा। वैल्यूज डाल के चेक कर लो हमेशा, है ना, वैल्यूज डाल के, उससे भी तुम्हें पता चले। वरना एक तरीका है इसका कि f of x one equal to f of x two, otherwise फिर इसको डिफ्रेंशिएट करके भी कर सकते हो।
डिफरेंशिएशन। तो इसका डिफरेंशिएशन कर लो, कितना आ जाएगा इसका, you by we rule लगाओ, one upon one plus x minus x upon one plus x का होल का स्क्वायर। जब तुम देखोगे तो यहाँ पे एफ डैश एक्स की वैल्यू आ जाएगी, एफ डैश एक्स की वैल्यू आ रही है one upon one plus x का होल का स्क्वायर, और ये वैल्यू हमेशा पॉजिटिव ही आएगी। तो एफ डैश एक्स क्या आ रहा है, पॉजिटिव ही आ रहा है तुम्हारा। कोई भी वैल्यू एक्स की वैल्यू जो भी रखोगे तो यहाँ पे पॉजिटिव ही आएगी। पॉजिटिव आ रही तो इंक्रीजिंग आ रही है, तो वन वन तो आ रहा है बट नॉट है ऑन टू, तो वन वन आ रहा है बट नॉट है ऑन टू। ऑन टू इसलिए नहीं क्योंकि codomain not equal to range के बराबर आ रहा है, क्योंकि जो रेंज आ रही है वो जीरो से लेके वन तक आ रही है, करेक्ट। तो तुम किसी भी प्रकार में सॉल्व कर सकते हो। तुम चाहते हो f of x one equal to f of x two लगाएं, ठीक है, अगर x one equal to x two आ ही जाएगा उसमें, है ना। वरना डिफरेंशिएशन तरीका यू बाई वी रूल लगाए तो पहले वाले का ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन, फिर one minus one plus x minus, फिर एक्स वाले का खाली, और उसके बाद वन प्लस का डिफरेंशिएशन वन होता है अपॉन वन प्लस एक्स का स्क्वायर, तो one upon one plus x square आ रहा है। वरना वैल्यू से भी हमें पता चल रहा है कि क्या हो रहा है इसके साथ। अगर इंक्रीजिंग ऑर्डर में आ रहा है तब तो सही है, नहीं आ रहा तो फिर गड़बड़ है, है ना। तो बाइजेक्टिव Function आ जाता है इसी में। जैसे वन वन Function तुम्हें पता है कि वन वन Function क्या होगा, एक हमारा इंजेक्टिव Function होगा, फिर उसके बाद तुम्हें पता है मैनी वन Function, उसके बाद बताया कि Onto - Function क्या कहलाएगा जिसमें कि कोडोमेन इक्वल टू रेंज आना चाहिए। अब बाइजेक्टिव Function वो Function कहलाएंगे जो कि वन वन भी होना चाहिए और Onto - Function भी आना चाहिए। तो ऐसे Function होने चाहिए जो कि वन वन और ऑन टू हो, उसको क्या कहते हैं, बाइजेक्टिव Function कहते हैं, है ना। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो ऐसे लिखा हुआ है ए बी सी यहाँ पे लिखा हुआ है, या वन टू थ्री यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे ए बी सी बना हुआ है, है ना। एरो डायग्राम के थ्रू दिखाना चाहेंगे ए बी सी, यहाँ से वन के साथ ए गया, टू के साथ थ्री, सी और थ्री के साथ बी। तो ये वाला अगर Function देखोगे तो ये प्रॉपरली क्या है तुम्हारा, क्योंकि देखो रेंज इक्वल टू कोडोमेन है, है देखो रेंज इक्वल टू कोडोमेन है, और वन वन तो तुम्हें दिख ही रहा होगा, तो रेंज इक्वल टू कोडोमेन भी है और वन वन भी है तुम्हारे पास। तो ये Function जो आ जाएगा एक बाइजेक्टिव Function का एग्जाम्पल लिखा हुआ है, तो ये क्या आ जाएगा, बाइजेक्टिव Function है ये। बाइजेक्टिव Function के लिए इंजेक्टिव प्लस सर्जेक्टिव का होना बहुत जरूरी है। तो जो भी Function इंजेक्टिव प्लस सर्जेक्टिव आ रहा होगा उससे अपन क्या कहेंगे, एक बाइजेक्टिव Function कहा जाएगा। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, बाइजेक्टिव Function कहलाएगा, ठीक है। अब इसमें ना कुछ पीएनसी का भी यूज होता है, पीएनसी का बेसिक एक पीएनसी का भी यूज होता है मैपिंग के लिए। जैसे ये तो समझ में आ गया कि वन वन Function किसे कहा जाता है। जो भी function f of x one equal to f of x two के बराबर आएगा उसे अपन कहेंगे x one equal to x two, तो उसमें अपन कहेंगे वन वन Function. अगर f of x one is equal to f of x two आया तो x one not equal to x two के बराबर आएगा तो वो अपना फिर मैनी वन में चले जाएगा। और कोडोमेन इक्वल टू रेंज आया तो ऑन टू कहलाएगा, codomain not equal to range आया तो वो अपना इन टू में चले जाएगा। अब यूज ऑफ पीएनसी है ना, इसमें पीएनसी का काफी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, use of PNC in the mapping function. Use of PNC का काफी सारे सवाल आ जाते हैं इसमें। तो अब हमें देखना है कि मतलब एक साइड में अगर आर है, जैसे equivalent to number of ways in which n distinct object can be distributed among the r person, n distinct object among the r person, तो हमें निकालना है total number of function, total number of one one function, total number of many one function, ये सारे देखने हैं अपने को किस तरीके से निकालना है, ठीक है।
तो हमारे पास यहाँ पे एन है, इस साइड में अपने पास एन एलिमेंट है, इस साइड में एन एलिमेंट है और इस साइड में आर एलिमेंट है, आर एलिमेंट है, ये ध्यान रखना। इस साइड में एन एलिमेंट है, इस साइड में आर एलिमेंट है, ठीक है। तो मैं एक एक करके तुम्हें बताते जा रहा हूँ। तो जैसे मान लो पहले करके, जैसे मान लो यहाँ पे एक्स वन नाम कर दे रहा हूँ, यहाँ पे एक्स वन एक्स टू से लेके एक्स एन तक, यहाँ पे लिख रहा हूँ वाई वन वाई टू से लेके वाई आर तक। तो पहले वाले के पास कितने ऑप्शन है Function में, पहले देखना है टोटल नंबर ऑफ Function कितने आएंगे। एक्स वन के पास कितने ऑप्शन है आर, एक्स टू के पास कितने ऑप्शन है आर, मतलब क्लब करने के लिए, एक्स थ्री के पास कितने ऑप्शन है आर। तो पहले वाले के पास ऑप्शन कितने आर, फिर आर, फिर आर, फिर आर, तो यहाँ पे कितना लिखा हुआ आर की पावर एन, है ना। तो टोटल नंबर ऑफ Function अगर मैं बात करूँ तो कितना आ जाएगा आर की पावर एन, है ना। पहले वाले के पास देखो Function देखो, एक्स वन के पास कितने ऑप्शन है आर एलिमेंट, एक्स टू के पास कितने, तो आर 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 आ जाएगा। अब इसके बाद देखना है total number of one one function, one one कितने बनेंगे, वन वन। तो अगर इसमें ना दो कैटेगरी, तीन कैटेगरी में डिवाइड हो जाएगा। अगर जैसे मान लेते हैं आर की वैल्यू लेस देन एन आ गई, आर की वैल्यू अगर लेस देन एन आ गया तब तो ये बन ही नहीं पाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे एलिमेंट कम आ गए तो फिर उसको मैपिंग एक के साथ फिर क्लब करनी पड़ जाएगी। जैसे मान लो मैं सोच रहा हूँ, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है वन टू थ्री फोर लिखा हुआ है, यहाँ पे मैं ए बी सी कर दूँ तो देखो वन के साथ ए गया, टू के साथ भी ए गया, थ्री के साथ बी गया, फोर के साथ सी गया। देखो एक को तो फिर क्लबिंग करनी पड़ जाएगी दूसरे के साथ, तो फिर वो वन वन बन ही नहीं पाएगा। इसलिए अगर एन की वैल्यू ग्रेटर देन आर है तब तो ये जीरो आ जाएगा। अगर एन की वैल्यू आर से बड़ी है, मतलब आर की वैल्यू एन से बड़ी है, तो फिर एक को उठा लो। कैसे उठा लो, एन सी आर, आर में से एन को उठा लिए और उसको फिर अरेंज कर लिए, बस खत्म ये, है ना। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे मान लो इस साइड में जैसे मान लो तीन एलिमेंट है, इस साइड में पांच एलिमेंट है, तो पांच में से तीन को उठा लो, पांच में से, तो पांच में से तीन को उठा लिए, five C three into three factorial, उस दोनों को अरेंज कर लिए बस, है ना। पांच में से तीन को उठा लिए, ज्यादा है ना अपने पास सीटें, मतलब अपने पास समझो कि मतलब लोग जो है अपने पास सीटें जो हैं पांच हैं, लोग ज्यादा हैं, लोग ज्यादा हैं, आठ लोग हैं अपने पास, बैठाना है आठ लोगों को तीन पांच सीटें में, तो पहले अपन को तो सबसे सीट सबको तो बैठा नहीं सकते हैं, तो आठ में से पांच लोगों को उठाएंगे फिर उनको बैठाएंगे ना। सोचो पांच सीटें लगी हैं ऐसे, पांच सीटें तो हमारे पास लगी पड़ी हैं, आठ लोग हैं उनको बैठाना है, सीटों में बैठाना है, तो क्या करोगे, पहले आठ में से पांच लोगों को ले और फिर बैठा देना, तो eight C five into five factorial. और मैनी वन निकालना है तो क्या करोगे, टोटल माइनस वन वन, तो ये मैनी वन में टोटल माइनस वन वन किया गया बस, आर की power n minus R C n into n factorial into R की पावर एन के बराबर, है ना। तो ये R C n into n factorial आ गया, देख लो, ठीक है। तो ये टोटल माइनस वन वन निकालना है बस। मैनी वन के लिए क्या करोगे, टोटल माइनस वन वन, तो वन वन निकालना है बस, टोटल माइनस करके इससे वन वन निकाल देना है, ठीक है। इसी तरीके से देख लेते हैं ऑन टू और इन टू का मामला।
ऑन टू और इन टू के लिए, ठीक है, ऑन टू और इन टू। तो हमने तुम्हें बता दिया कि जो है वन वन कैसे निकालना है। वन वन निकालने के लिए अगर आर की वैल्यू लेस देन एन आ गई तब तो वो आएगा नहीं, आर की वैल्यू ग्रेटर देन एन आई तो बस सिलेक्ट कर लेना R C N into N factorial, चाहे इक्वल टू हो चाहे ना हो, है ना। अब यहाँ पे ना एक बढ़िया बेहतरीन फॉर्मूला आ जाता है, है ना, ये वाला जो है total number onto function के लिए, या तो इसको ग्रुपिंग मेथड से किया जाता है या तो एक बढ़िया वाला फॉर्मूला, है ना, बढ़िया वाला फॉर्मूला। तो अब each gets a one ball, है ना। अब इसमें जैसे मान लो आर की वैल्यू अगर ग्रेटर देन एन आई फिर तो हम ऑन टू बना ही नहीं सकते हैं। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे, मान लेते हैं, सोचो यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए, जैसे मान लो यहाँ पे लिखा लिए ए बी सी लगा दिए, ठीक है, यहाँ पे हमने ले लिया वन टू थ्री फोर। कैसे बनाओगे ऑन टू? ए के साथ वन, बी के साथ टू, सी के साथ थ्री, तो ऑन टू बनेगा ही नहीं। अगर तुमने यहाँ ज़्यादा कर दिया तो यहाँ पे बना ही नहीं पाओगे। तो आर ग्रेटर देन एन है तब तो जीरो चले जाएगा, अगर r is equal to N है तब तो वो बाइजेक्टिव टाइप का हो जाएगा। अगर r is equal to N है तो यहाँ पे जैसे मान लो थ्री फोर हटा दूँ तो ये बाइजेक्टिव टाइप का सीन बन जाएगा, तो आर फैक्टोरियल आ जाएगा, मतलब R C N into R factorial. But अगर वो नहीं आया तब तो ये बेहतरीन वाला फॉर्मूला। तो इस फॉर्मूले को ध्यान रखें, देख लो आर की power n minus R C one into R minus one की power n, R C two into R minus two की power n, minus R C three into R minus three की पावर एन। वरना इसका तरीका होता है ग्रुपिंग वाला, ग्रुपिंग वाला थोड़ा सा लंबा पड़ जाता है, इसमें डायरेक्ट लगाने में बहुत ही आसान पड़ता है। ये आर की वैल्यू डालनी है, एन की वैल्यू डालनी है, मैं सवाल करके भी दिखाऊंगा। इनटू निकालना है तो क्या करोगे, टोटल माइनस ऑन टू, है ना। तो अगर तुम्हें इनटू निकालना है तो क्या करोगे, टोटल माइनस ऑन टू, तो टोटल माइनस ऑन टू निकालने में इन टू आ जाएगा बस। ये फॉर्मूला अपने पास लिखा हुआ है। Total number of constant function जो आ जाते हैं वो आर के बराबर आ जाएंगे बस। Total number of constant function, क्योंकि आउटपुट बस आर ही आएगा अपने पास, कोई भी एक्स की वैल्यू डालेंगे तो वो आ जाएगा, जैसे f of one, f of two, जो भी वैल्यू डालोगे तो हमेशा आर के बराबर आ जाएगा। तो ये अपने हो गए कौन से, वन वन हो गया, टोटल नंबर ऑफ Function हो गया, total number of into function हो गया, total number of many one function हो गया। Total number of many one function मैंने क्या किया, जो वन वन और मैनी वन के लिए, तो वन वन के लिए क्या आनी चाहिए condition, f of x one equal to f of x two, और कोई भी बचना चाहिए। अगर आर की वैल्यू ग्रेटर देन एन आ गया तब तो ठीक है आ जाएगा, आर की वैल्यू लेस देन आई आई तो नहीं आएगा। इसमें अगर आर की वैल्यू ग्रेटर देन एन आ गई तो फिर यहाँ पे ऑन टू Function जीरो हो जाएगा। R is equal to N में तो सीधे वो बाइजेक्टिव टाइप का ही बन जाएगा वो। तो आर इक्वल टू एन वाला फॉर्मूला लगा दिया, R C N into N factorial, तो आर फैक्टोरियल के बराबर ही आ जाएगा, तो एन फैक्टोरियल में तुम बोल सकते हो। और बड़ा वाला फॉर्मूला याद रखना, अगर आर की वैल्यू ग्रेटर देन एन आई तो फिर सीधे क्या करोगे, बड़ा वाला फॉर्मूला, आर की power n minus R C one into R minus one की power n, R C two into R minus two की पावर एन, है ना। जैसे कि मान लो ये क्वेश्चन दिख रहा है पी वाई क्यू, jee में आ चुका है, ये सारे पी वाई क्यू ही हैं। तो देखो यहाँ पे आर की वैल्यू देखो, ऑन टू का ही क्वेश्चन आता है मेनली, है ना, ऑन टू का ही। तो यहाँ पे जैसे मान लो तुम्हें दिख रहा होगा एन की वैल्यू दिख रही होगी फोर, है ना, ई टू एफ है, आर की वैल्यू दिख रही है टू, देख लो यहाँ पे, तो आर की वैल्यू तुम्हें दिख रही है ई टू एफ है, तो आर की वैल्यू दिख रही है ये। तो अगर ज़्यादा आ जाता तो अपन बना ही नहीं पाते, अगर आर की वैल्यू ज़्यादा आ जाती तो हम बना ही नहीं पाते, आर की वैल्यू कम है तो सीधे फॉर्मूला लगाना है, कौन सा, ये वाला, आर की power n minus R C one into R minus one की power n and so on, ये वाला फॉर्मूला। तो ये लगा लो, इसमें आ जाएगा टू की power four minus two C one into two minus one की पावर फोर, जब जीरो आ जाए तो बंद कर देना, plus two C two into two minus two की पावर फोर, जैसे ही जीरो बन गया तो खत्म कर देना, यहाँ पे जीरो बन गया आप खत्म कर दो बस ये। तो ये टू की पावर फोर कितना होता है, sixteen minus two C one into one plus zero, तो सिक्सटीन माइनस टू आ गया जो कि आ जाएगा फोर्टीन के बराबर। ये हमारा बेस्ट वाला आंसर क्या आ जाएगा, फोर्टीन, ये है ना। तो Onto - Function के लिए सीधे डायरेक्ट मेथड है, आर की वैल्यू थ्री दिखे, एन की वैल्यू फाइव दिखे, तो ये एक jee एडवांस की प्रॉब्लम भी आई हो तुम देखना, डायरेक्ट वो ऑन टू और ये बनाना था, वरना फिर मैपिंग के लिए, वरना तुम ये वाली प्रॉब्लम तो वैसे सोची भी जा सकती है। मान लो अगर अपन ड्रॉ करके भी देखते हैं तो वन टू थ्री फोर है, यहाँ पे वन टू है ये, तो पहले वाले के पास जैसे मान लो हमने टोटल माइनस करके सोचना है, पहले वाले के पास कितने ऑप्शन है, दो ऑप्शन है, दूसरे वाले के पास कितने ऑप्शन है, दो ऑप्शन है, तीसरे वाले के पास भी दो ऑप्शन है। अब एक ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, मतलब टू की पावर फोर तो टोटल है अपने पास Function, अब इसमें से वो वाले Function माइनस करने होंगे जो इन टू वाले हैं, तो एक ऐसा भी बन जाएगा ना, जैसे मान लो सबको तुमने वन वन के साथ क्लब कर दिया, एक ये बन जाएगा, या फिर ऐसा कर दिया कि दोनों को एक को टू टू के साथ क्लब कर दिया, तो ये भी हो गया टू की पावर फोर माइनस टू, मतलब एक ऐसा Function आ गया जिसमें कि one two three four one के साथ क्लब हो जाए, या one two three four two के साथ क्लब हो गए सारे, तो टू बच जाएगा, तो फिर codomain equal to not equal to range आएगा। तो ये भी एक तरीका है ना, अदरवाइज ये फॉर्मूला तो ही हमेशा है ना, वरना मैपिंग वाला जो हमने तुम्हें बताया वो भी एक तरीका है, मतलब जैसे ग्रुपिंग वाला, उससे भी तुम सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गया, हमने बताया वन वन के बारे में, मैनी वन के बारे में, इन टू के बारे में, ऑन टू के बारे में। फिर आ जाते हैं अपने पास composite functions. Composite composite function मतलब जैसे एफ ऑफ जी एक्स तुम्हें निकालना है, f of g of f x, मतलब फॉग निकालना है, गॉफ निकालना है, फॉफ निकालना है, जितने भी, जैसे मान लो फॉग वगैरह हो गया, फॉग निकालना है, है ना, या गॉफ निकालना है, या एफ ओ एफ निकालना है, या जी ओ जी निकालना है, एफ ओ एफ हो गया या जी ओ जी हो गए, ये जितने भी टाइप के तुम्हें दिख रहे हैं ये कंपोजिट Function होते हैं। अंदर Function के अंदर Function है तो कंपोजिट Function. देख लो एफ अगर जी है, दो एक Function दिए हुए हैं अपने पास, तो डिफाइंड है h x is equal to g of f x, है ना, जी ऑफ एफ एक्स पढ़ते हैं इसको, गॉफ भी पढ़ा जाता है इसको, एज गॉफ। तो ये Function के अंदर Function कहलाते हैं, है ना। अब इसमें जो है डोमेन कैसे निकालते हैं, तो domain of g of f x, ध्यान रखना, domain of g of f x जो आएगी वो सबसेट ऑफ डोमेन से आएगी, है ना। तो जो डोमेन ऑफ एफ एक्स होती है वो क्या हो जाती है, जी एफ एक्स की, वो डोमेन कैसे उठाते हैं अपन, एफ एक्स की सबसेट से उठाते हैं। और जो रेंज ऑफ एफ एक्स होती है, range of f x is the subset of range of y. तो जी ऑफ एफ एक्स में ध्यान रखना, जी ऑफ एफ एक्स में इसमें से डोमेन उठाई जाती है अंदर वाले में से, इसमें से डोमेन उठाते हैं, बाहर वाले से रेंज उठाते हैं, ये है ना।
तो डोमेन जो आ जाएगी एक्स के बराबर, f of x two is not equal to y two के बराबर। जी ऑफ एफ एक्स अगर वन वन है, ये ध्यान रखने वाली बात है कि अगर g of f x one one है तो f x must be necessarily भी है वन वन के बराबर, जी एक्स नहीं भी है तो तब भी चलेगा। जैसे मान लो इसका प्रूफ भी दिखा देता हूँ कैसे है। जैसे मान लो g of f x one one है तो क्या आ जाएगा, g of f of x one equal to g of f of x two, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, f of x one is equal to f of x two. अगर f of x one equal to f of x two है तो x one equal to x two के बराबर। देख रहे हो एफ एक्स पे डिपेंडेंट है, जी एक्स पे नहीं डिपेंडेंट है, क्योंकि हमने बताया था ना कि f of x one equal to f of x two है, तो वन वन के लिए क्या होगा, x one equal to x two के बराबर आएगा। ठीक है, तो ये अपने सोचने का अंदाज होगा कैसे बना। यहाँ पे देख सकते हो अगर g of f x one two है तो जी एक्स को वन वन ऑन टू बनना पड़ेगा ना, बाहर वाले को, एफ एक्स से मतलब नहीं है। वन वन के केस में एफ एक्स से मतलब है और जी एफ एक्स भी अगर ऑन टू है तो बाहर वाले से मतलब है ऑन टू से, है ना। तो ये दो चीज़ें की प्रक्रिया हमेशा ध्यान रखनी है। ठीक है, बाकी मैंने तुम्हें बता दिया जी एफ एक्स में डोमेन क्या उठाओगे, रेंज क्या उठा रहे होगे, ये है ना, ये चीज़ें हो गई है। अब जैसे मान लो एक एग्जांपल देख लेते हैं जिसमें फॉग और गॉफ को डिफाइन करते हुए देखना अपने को। जैसे मान लो एफ एक्स अपन को गिवन है under root of x plus three, g x अपन को गिवन है वन प्लस एक्स का स्क्वायर लिखा हुआ है। तो सबसे पहले क्या करते हैं अपन गॉफ निकालते हैं। अब इसमें गॉफ कैसे निकालोगे, गॉफ गॉफ कैसे निकालोगे वो निकालना सिखा देते हैं। जैसे गॉफ निकालना है तो गॉफ के लिए क्या करोगे, बस जी के जगह एफ डाल देना, तो under root of x plus three निकालना है। तो जी एक्स अपन को गिवन है तो g of under root of x plus three निकालना है तो कैसे आ जाएगा, one plus under root of x plus three का स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, one plus x plus three आ गया, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स प्लस फोर आ जाएगी। ठीक है, अब इसी तरीके से अगर मान लो फॉग निकालना है, फॉग, तो फॉग क्या आ जाएगा, f of one plus x square आ जाएगा। तो एफ एक्स है अपने पास under root x plus three, तो बस एक्स की जगह क्या करो, एक्स स्क्वायर प्लस वन रख दो, तो x square plus one plus three के बराबर तो ये कितना आ जाएगा, under root of x square plus four आ गया। तो देखो ये फॉग भी आ गया, ये गॉफ भी आ गया, है ना। अब हमें क्या करना है, फॉर गॉफ निकालना है ये। Since range of f x is subset of domain of g, है ना, तो ये बताई थी तुम्हें। अगर तुम्हें जैसे मान लो गॉफ के लिए निकालना है तो एफ एक्स की हमेशा क्या आएगी, डोमेन आएगी, जी एक्स की हमेशा रेंज आएगी, है ना। तो यहाँ पे क्या अपने पास आ रहा है, रेंज ऑफ गॉफ जो आ जाएगा वन से इन्फिनिटी आ जाएगा, क्योंकि इसकी जो डोमेन आएगी, इसकी डोमेन एक्स प्लस थ्री की डोमेन कितनी आ जाएगी, इसकी डोमेन, इसकी डोमेन आएगी माइनस थ्री से लेके इन्फिनिटी तक। कैसे, x plus three should be greater than equal to zero, है ना। तो यहाँ से कितनी आ जाएगी, इसकी डोमेन कितनी आ जाएगी, माइनस थ्री से इन्फिनिटी। इसकी डोमेन तुम्हें देख के लगेगा रियल नंबर आएगी, नहीं एक्स प्लस फोर दिख रहा है ना, तो तुम्हें लग रहा होगा ये रियल नंबर आएगा, जबकि रियल नंबर ही आएगा, ये माइनस थ्री से इन्फिनिटी आएगा। अब इसमें क्या करो, माइनस थ्री से इन्फिनिटी यहाँ पे पुट करो, इसमें, इसमें, इसमें पुट करो, इसमें, तो माइनस थ्री डालोगे तो कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, फिर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, गॉफ क्या आ जाएगा, वन से इन्फिनिटी आ जाएगा। और अगर तुम इसकी रेंज देखोगे इस वाले में, जी एफ एक्स की रेंज, क्योंकि जी एफ एक्स में जी एक्स की रेंज आएगी, तो जी एक्स की रेंज कितनी आ जाएगी, वन से इन्फिनिटी, क्योंकि एक्स स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। तो अगर जी एक्स की कोई रेंज पूछे रेंज, तो जी एक्स की रेंज क्या है, वन से इन्फिनिटी है। और डोमेन क्या है इसकी, डोमेन क्या है, माइनस थ्री से इन्फिनिटी, क्योंकि इसकी डोमेन काम आएगी और इसकी रेंज काम आएगी। देखो जी एफ एक्स लिखा है तो एफ एक्स की डोमेन काम आएगी और रेंज किसकी आएगी, जी एक्स की आएगी। तो रेंज इसलिए मैंने जी एक्स की निकाल के रखी हुई है, वो क्या आ रही है, वन से इन्फिनिटी, ये भी वन से इन्फिनिटी, तो ट्रू आ गया। तो ये हाँ ये पॉसिबल है अपने पास। फिर आता है फॉग वाले पेट, फॉग वाले, तो फॉग वाले में क्या आ रहा है, under root of x square plus four आ रहा है अपने पास। तो सबसे पहले क्या होगा कि अपने पास जो है जी एक्स की क्या उठाएगा, डोमेन, जी एक्स की डोमेन। तो जी एक्स की डोमेन क्या है, ऑल रियल नंबर। तो जी एक्स की डोमेन है रियल नंबर, ठीक है। तो जी एक्स की डोमेन आएगी रियल नंबर, ठीक है। Since range is of g is a subset of domain of f, और यहाँ पे तो एक्स स्क्वायर प्लस फोर है, तो यहाँ पे भी एक्स की वैल्यू सब उठाएगा, तो कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें, है ना। फिर आता है domain of f of g is real number is equal to D, तो ये तो लिखा हुआ है, ये तो अपन ने बता दिया। अब रेंज किसकी उठाएगा, एफ एक्स की। इसकी रेंज क्या आएगी एफ एक्स की, तो रेंज ऑफ एफ एक्स जो है, अगर मैं रेंज ऑफ एफ एक्स की बात करूं, रेंज ऑफ एफ एक्स की, तो ये अंडर रूट के अंदर है, तो इसकी मिनिमम वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। तो अंडर रूट के अंदर मिनिमम है तो जीरो से लेके इन्फिनिटी तक आएगा, ये रेंज ऑफ एफ एक्स है। अब range of f of g x की बात करें तो इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी आएगी, एक्स स्क्वायर प्लस फोर की मिनिमम वैल्यू, एक्स की वैल्यू मिनिमम होती है जीरो। तो इसकी अगर मिनिमम वैल्यू की बात करूं, अगर मैं इसकी रेंज निकालने की बात करूं, इसकी रेंज, अगर मैं इसकी रेंज की बात करूं तो कितना आ जाएगा, ये ये आ जाएगा टू से लेके इन्फिनिटी तक। और ये जो है इसके अंडर में है, मतलब जीरो से इन्फिनिटी है और यहाँ पे टू से इन्फिनिटी है, तो ये अपना ट्रू आ जा रहा है। तो इसकी डोमेन भी लिखी है, रेंज भी लिखी है। हमेशा ध्यान रखना, जैसे जी ऑफ एफ एक्स है, जी ऑफ एफ एक्स, तो एफ एक्स की अपन को डोमेन निकालनी है, चेक करना उसका सबसेट में है कि नहीं, और रेंज किसके निकालनी है, जी एक्स वाले पार्ट की। फिर सेम यहाँ पे भी फॉग में भी जी एक्स की हमें डोमेन निकालनी है और एफ एक्स की हमेशा रेंज निकालनी होगी। इनपुट हमेशा जी एक्स वाला होगा, इनपुट हमेशा जैसे एफ एक्स वाला यहाँ पे होगा और जी एक्स वाला होगा, इससे ज्यादा हम इनपुट कर नहीं सकते हैं। अगर जैसे जी ऑफ एक्स निकालते हैं, जैसे मान लो यहाँ पर रियल नंबर आ गया, तो हम रियल नंबर नहीं उठा सकते हैं, है ही नहीं ना, मार्केट में अवेलेबल ही एफ एक्स की वैल्यूज जो है वो माइनस थ्री से इन्फिनिटी है, तो हम ज़्यादा डाल नहीं सकते हैं। तो एफ एक्स में डोमेन में डाले माइनस थ्री से इन्फिनिटी, तो रेंज निकल के आएगा वन से इन्फिनिटी, और वन से इन्फिनिटी ट्रू भी आ गया। फिर इसमें भी यहाँ पे रियल नंबर डाले और यहाँ पे भी तुम्हारा ये टू से इन्फिनिटी आ रहा है। तो इस तरीके से तुम्हें ध्यान रखना है ना, जी ऑफ एक्स बाहर अंदर वाले का क्या आ जाएगा डोमेन, बाहर वाले का क्या आएगा रेंज बस, है ना। तो ये हमारा कंपोजिट Function का आएगा। अब इसमें एक पीवाईक्यू देख लेते हैं, जैसे मान लो रीसेंट का कोई पीवाईक्यू आ चुका है, ये हमारे पास पीवाईक्यू है ये, है ना। जी एक्स गिवन है और यहाँ पे तुम्हें क्या गिवन है, जी ऑफ एफ एक्स निकालना है, तुम्हें फाइव बाई फोर निकालना है। क्या निकालना है, g of five by four. तो फाइव बाई फोर निकालना है, तो देखो जी एक्स पता है, जी ऑफ एक्स पता है, तो हम क्या करेंगे, एक्स की जगह यहाँ पे एफ एक्स डालते हैं, तभी तो जी एफ एक्स आएगा ना। तो यहाँ पे एक्स की जगह एफ एक्स डाल दो, तो जी एफ एक्स कितना आ जाएगा, एफ एक्स का होल का स्क्वायर, ठीक है, फिर कितना आ जाएगा plus f x minus one, तभी तो जी एफ एक्स आ पाएगा ना। अब क्या निकालना है, फाइव बाई फोर निकालना है, तो क्या करो दोनों जगह फाइव बाई फोर डाल दो। यहाँ पे कितना आ जाएगा, g of f of five by four is equal to कितना आ जाएगा, f of five by four का square minus sorry plus f of five by four minus one के बराबर। तो यहाँ पे फाइव बाई फोर डाल दो तो ये कितना आ जाएगा, four into twenty five by sixteen minus ten into five by four plus five के बराबर। तो इसको काट लो, तो यहाँ पे कट गया तो फोर आ गया। Twenty five minus fifty by four मतलब minus twenty five by four plus five, तो ये कितना आ जाएगा माइनस फाइव बाई फोर। तो यहाँ पे आ रहा है माइनस फाइव बाई फोर आ रहा है लेफ्ट साइड में। ये कितना आ रहा है f of five by four का square plus f of five by four minus one. अब क्या करो, फाइव बाई फोर को भी उधर ले जाओ तो ये प्लस वन बाई फोर बन जाएगा। मतलब ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा। देखो f of five by four plus f of five by four plus यहाँ पे आ जाएगा one by four is equal to zero. अब अगर तुम ध्यान से देखने की कोशिश करोगे तो तुम्हें ये परफेक्ट स्क्वायर सा नजर आएगा, complete square, a square plus b square plus two a b. तो एक कंप्लीट स्क्वायर सा तुम्हें नजर आएगा कि भैया ये f of five by four plus one by two का स्क्वायर, ये मतलब ये इस तरीके से तुम्हें स्क्वायर टाइप का नजर आएगा। ओपन कर लेके देख लो, a square plus b square. तो यहाँ से f of five by four की कोई वैल्यू पूछे क्या आ चुकी है, plus one by two is equal to zero. तो फाइनल आउटकम में आ जाएगा f of five by four की value minus one by two, correct. तो सबसे पहले जैसे मेरे को f of five by four निकालना था तो हमने क्या किया, जैसे जी एक्स अपन को गिवन था, जी एफ एक्स निकालना था, तो मैंने एक्स की जगह एफ एक्स डाला, क्योंकि अपन को गिवन है ना जी एफ एक्स, इसीलिए मेरे को ट्रायल क्या किया, मैंने एफ एक्स डाल दिया। डाल के देखा तो यार ये एफ एक्स का होल का स्क्वायर के क्वाड्रेटिक बन जा रही है, उस क्वाड्रेटिक को परफेक्ट स्क्वायर बनाया तो एफ एक्स प्लस हाफ का स्क्वायर बन गया, और सीधे नॉर्मली तुम देखोगे बहुत ही तरीके से ये सॉल्वेबल बन गया, है ना। ये सब functions को ध्यान रखना है, जैसे मान लो मैनी वन क्या होता है, वन वन क्या होता है, ऑन टू क्या होता है, और कंपोजिट Function किसे कहते हैं। कंपोजिट Function वो Function कहलाएगा जो कि फॉग है या तो गॉफ की एंट्री हो जाती है। फिर इसी तरीके से कहलाते हैं implicit function and explicit function. अब जो भी Function जिसको हम एक्सप्रेस कर पाए y in terms of x, उसको अपन कहेंगे y has been express in terms of x, उसको अपन कहेंगे एक्सप्लिसिट Function. जो भी Function y को एक्सप्रेस कर पाए in the form of f x, तो ये आ जाएगा एक्सप्लिसिट Function. जिसको हम एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे तो उसको अपन कहेंगे इम्प्लिसिट Function, बस, है ना। जिसमें दो चार Function अगर लिखे हुए हैं अपने पास, जैसे मान लो ये लिखा हुआ है y is a function of x, यहाँ पे लिखा हुआ है y is equal to one minus x, y is equal to sine x लिखा हुआ है, है ना। तो इसको तुम एक्सप्रेस कर पा रहे हो, y is equal to x cube plus four लिखा हुआ है, तो ये भी तुम एक्सप्रेस कर पा रहे हो। जिनको नहीं एक्सप्रेस कर पा रहे हो, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है x plus y is equal to sine y, तो इसको एक्सप्रेस नहीं कर पाओगे। Y is equal to x cube plus four x का स्क्वायर प्लस फाइव एक्स, ये अपने पास ही आ गया। तो दो तीन टाइप के Function आ गए, इसको y as f x नहीं कर पाओगे ना। जैसे तुम सोच रहे होगे कि यार ये y को उधर ले जाए, कुछ नहीं होगा। देखो सॉल्व ऐसे लिख पाओगे sine y minus y is equal to x, तो y is a function of x नहीं कर पाए ना अपन। जैसे यहाँ पे y is a function of x लिख पा रहे हैं, यहाँ पे भी y is a function of x, जिसमें अपन y is a function of x नहीं लिख पाएंगे उसको अपन कहते हैं इम्प्लिसिट Function. इम्प्लिसिट functions के मेनली डिफरेंशिएशन होते हैं।
जब तुम देखोगे आगे हम लोग मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन देखेंगे, उसमें डिफरेंशिएशन आता है तो वहाँ पे मेनली काम आता है इम्प्लिसिट Function का। तो इम्प्लिसिट Function वो Function होता है जिसको कि हम y as a function of x नहीं लिख पाएंगे। Y as a function of x, तो कई सारे एग्जाम्पल बता दिए, y is equal to sin x और ये भी y is equal to x plus y equal to sin y, तो इसको अपन क्या कहेंगे, इम्प्लिसिट वाला कहेंगे। क्लियर है? इसको बस पहचानना होगा कौन सा एक्सप्लिसिट Function है, कौन सा इम्प्लिसिट Function है। इसी टाइप के इसमें क्वेश्चंस बन रहे होंगे। फिर आ जाता है बाउंडेड Function. बाउंडेड मतलब नाम से क्लियर है, बाउंड्री होनी चाहिए, है ना। Is said to be bounded, it can be express in the form of, जिनको हम एफ एक्स की वैल्यू को एक्सप्रेस कर पाए ए से लेके बी तक, फिर ए और बी जो है एक फाइनाइट वैल्यू है, है ना। ए और बी एक फाइनाइट वैल्यू आएगी। जैसे मान लो साइन एक्स है, साइन एक्स की वैल्यू तुम्हें पता है एक बाउंडेड Function कहलाएगा। कैसे? साइन एक्स को अपन जो रेंज है वो माइनस वन टू वन होती है, है ना। और फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स की तुम्हें रेंज भी पता है जीरो से लेके वन तक आती है, तो तुम इसको भी एक्सप्रेस कर पाओगे। Signum Function को भी तुम्हें पता है कि माइनस वन से लेके वन तक होता है, पहले मिनिमम वैल्यू माइनस वन हो सकती है, मैक्सिमम वैल्यू वन तक हो सकती है, बस। ई की पावर एक्स की वैल्यू तुम्हें नहीं कर सकते हो क्योंकि वो जीरो से इन्फिनिटी है, है ना, तो वो बाउंडेड नहीं कहलाएगा। ई की पावर एक्स हो गया, लॉग एक्स हो गया, उसको अपन नहीं रेस्ट्रिक्ट कर पाएंगे। जिसको अपन रेस्ट्रिक्शन मतलब जैसे मान लो जिसकी मिनिमम मैक्सिमम अपन जिसको फाइनाइट कर पाए, तो मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू जिसकी फाइनाइट है उसको अपन बाउंड कर पाएंगे, बंद कर पाएंगे। बाउंड मतलब बंद कर पाए, बाउंड्री अपन कर रहे हैं। तो घर एक बाउंड्री है ना, अब इस घर को तोड़ दे तो अनबाउंडेड हो जाएगा पूरा, है ना। तो वैसे ही है, तो जिसको बाउंड्री अपन पैक कर पाए उसको अपन बाउंडेड Function कहते हैं। तो ये सब अपन बाउंडेड Function कहते हैं। साइन एक्स की वैल्यू क्या है, माइनस वन टू वन आ रही है। फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स हमें पता है जीरो से लेकर वन तक आता है, और उसके बाद ई की पावर एक्स को तो अपन कर ही नहीं पाएंगे। सिग्नम एक्स की वैल्यू अपन कर पाएंगे, मिनिमम मैक्सिमम पता है, जिसका मिनिमम मैक्सिमम पता है तो उसको अपन कर पाएंगे, और वो भी फाइनाइट होना चाहिए तब तो अपन कर पाएंगे, अगर नहीं होगा तो फिर उस केस में अपन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। फिर इसी केस में अपने पास ये हो गया बाउंडेड Function के बाद आ जाता है even and the odd function. नाम से याद रखना किसको किसको क्या कहते हैं, है ना। कई सारी चीजें हैं तो तुम इसको रिकैप करते जाना, लिखते जाना आराम आराम से, है ना। टेक योर टाइम, क्योंकि एक वन शॉट है तो आराम आराम से तुम्हें लिखना है ये। टेक योर टाइम। जैसे चार घंटे की रिकॉर्डिंग है, ये समझ लो अगर इसको लाइव में करते हैं तो इसका मतलब समझ लो डेढ़ गुना मान लेते हैं, मान लेते हैं जो भी रिकॉर्डेड सेशन है जितना भी टोटल है उसको समझ लो, उसको two x one point five x ही मान लो ये, क्योंकि लाइव में डिस्कशन होते हैं, question पूछते हैं तो काफ़ी सारा लंबा पड़ जाता है, कभी कभी टू एक्स भी हो जाता है वो समझ लो टाइम, है ना। क्योंकि ये रिकॉर्डेड है तो तुम समझ ही रहे होगे चीज़ें जो है बिल्कुल संपूर्ण रूप से बेहतरीन तरीके से तुम्हें मिल रही होंगे ना, तभी तो अपना सीके हो पाएगा, वरना सीके हो ही नहीं पाएगा ये, है ना। चलिए देखते हैं एफ एक्स जो है डिफाइन है अपने पास। तो सबसे पहले एक आसान तरीके से मैं बताना चाहूंगा कि किसको अपन इवन Function कहेंगे, किसको अपन ऑड Function कहेंगे। जो function f x is equal to minus of f of minus x आ गया, जो भी function f x is equal to minus of f of minus x आ गया उसे अपन कहेंगे ऑड Function. और जो भी Function, जो भी Function इवन Function किसे कहेंगे, जो भी Function जो आ गया f x is equal to f of minus x आ गया, अगर f x is equal to f of minus x आ गया उस Function को अपन क्या कहेंगे, इवन Function कहेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो यहाँ पे लिखा हुआ है कॉस एक्स।
एक इवन Function है, जी एक्स एक इवन Function है, यहाँ पे साइन एक्स एक ऑड Function है, जी एक्स एक ऑड Function है। कैसे, जैसे मान लो चेक करना है, f x is equal to यहाँ पे लिखा हुआ है मॉड ऑफ एक्स लिखा हुआ है, तो एफ ऑफ माइनस एक्स निकाल के देखो कितना आ जाएगा, मॉड ऑफ माइनस एक्स, तो ये किसके बराबर आता है, मॉड एक्स की तरह। तो f of minus x, f of minus x जो है वो एफ एक्स के बराबर दिख रहा है। अगर f of minus x f x के बराबर आ गया, अगर आ गया तो उसे अपन क्या कहेंगे, एक इवन Function कहेंगे। क्या कहेंगे, अगर एफ ऑफ माइनस एक्स जो आ गया वो एफ एक्स के बराबर आ गया, अगर आ गया तो उसे अपन क्या कहेंगे, इवन Function कहेंगे। अगर f of minus x f of minus f x के बराबर आ गया, जैसे f x is equal to लिखा हुआ है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है f x is equal to लिखा हुआ है एक्स प्लस वन लिखा हुआ है, या एक्स बस लिखा हुआ है, एक्स लिखा हुआ है अपने पास एक्स, तो f x is equal to x लिखा हुआ है, तो एफ ऑफ माइनस एक्स कितना आ जाएगा, माइनस एक्स, तो किसके बराबर आ गया, एफ ऑफ माइनस एक्स किसके बराबर आ गया, माइनस एफ एक्स के बराबर। तो ये क्या कहलाएगा, एक ऑड Function कहलाएगा, ठीक है। एफ ऑफ माइनस एक्स जो आ जाएगा माइनस एफ एक्स के बराबर आ गया, एफ ऑफ माइनस एक्स जो आ गया एफ एक्स के बराबर, तो ये हमारा इवन Function कहलाएगा। तो इस चीज को नोट डाउन कर सकते हो इस पार्ट को, ये करेक्ट। अगर मान लो कोई सर कांस्टेंट Function है तो वो क्या आएगा, कांस्टेंट Function हमारे इवन Function में आ जाएंगे, है ना। तो और इवन Function के केस में ही कांस्टेंट Function आएंगे। कांस्टेंट Function जैसे f x is equal to three है या फोर है या फाइव है, जितने भी कांस्टेंट Function हो जाते हैं वो अपने इवन की कैटेगरी में लाएंगे। F x is equal to three, four, five, six, minus one, तो ये सारे के सारे किस में आ जाएंगे, इवन वाली कैटेगरी में आ जाएंगे। अब हमें देखो ढूंढना है, तुम भी ढूंढो किसमें इवन है किसमें ऑड है, सब में ढूंढो कौन सा इवन कहलाएगा, कौन सा ऑड कहलाएगा, कौन सा नाइदर कहलाएगा। तुम भी ढूंढो मेरे साथ, मैं भी ढूंढ रहा हूं, तुम भी ढूंढो कि कौन सा इवन कहलाएगा सर, कौन सा ऑड कहलाएगा और कौन सा नाइदर इवन, कौन सा नाइदर ऑड है, है ना। तो अब देखो पहले वाले को देखो चेक करो, f x is equal to x square into sine x है, पहला वाला x square into sine x है, तो क्या करोगे, एफ ऑफ माइनस एक्स निकालोगे, निकालो इसमें f of minus x, f of minus x निकालो बेहतरीन तरीके से, कितना आ गया, minus of x square into sine of minus x, और माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर तुम्हें पता होगा वो एक्स स्क्वायर के बराबर ही आता है, आता है ना। तो माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर किसके बराबर आता है, एक्स स्क्वायर के बराबर। साइन ऑफ माइनस एक्स कितना आएगा, माइनस साइन एक्स। देखो सेम निगेटिव आ गया कि नहीं, ये आ गया minus of x square into sine x आ गया, तो एफ ऑफ माइनस एक्स किसके बराबर आ गया, ये तो माइनस एफ एक्स के बराबर आ गया। ओहो देखो तो निगेटिव टाइम्स में आ गया, तो ये क्या कहलाएगा, ऑड वाला कहलाएगा। तो ये आएगा ऑड Function, पहला वाला ऑड Function. फिर आता है दूसरा वाला, दूसरे में क्या करो, पहले वाला चेक कर लिए, दूसरे में एक्स की जगह क्या डालो, माइनस एक्स डालो, डालो वहां पे, एफ ऑफ माइनस एक्स कितना आ जाएगा, निगेटिव डालो उसमें कितना आ जाएगा, अंडर रूट के अंदर आ जाएगा one minus x plus x का स्क्वायर, फिर वहां पे निगेटिव डालो, अंडर रूट ऑफ आ जाएगा one plus x plus x का स्क्वायर। अब जब तुम कॉमन लोगे यहाँ से माइनस, जैसे माइनस लेके कॉमन निकालोगे तो सेम मिल जाएगा तुम्हें, है ना। तो माइनस जब कॉमन लोगे तो इस तरीके से आ जाएगा, under root of one plus x का square minus of under root of one minus x plus x का स्क्वायर, मतलब ये आ जाएगा माइनस एफ एक्स, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, एक ऑड Function आ जाएगा। तो ये भी एक ऑड Function आ गया। फिर अगर मैं तीसरा देखता हूँ, तीसरा।
तीसरा, तीसरा लॉग वाला, तो लॉग वाले में क्या करो, माइनस एक्स लगाओ, है ना। एफ ऑफ माइनस एक्स में एक्स की जगह माइनस एक्स पुट करो, तो कितना आ जाएगा, लॉग के अंदर आ जाएगा one plus x upon one minus x आ जाएगा, एक्स की जगह माइनस एक्स। अब क्या कर सकते हैं, इसको उल्टा लटका सकते हैं, उल्टा मतलब ऐसे करके लिख सकते हो ना, देखो ऐसे करके one minus x upon one plus x की पावर माइनस वन, तो ये माइनस वन को नीचे ले आना, देखो यही बन जाएगा सेम, माइनस साइन के साथ लॉग की प्रॉपर्टी के कारण आ रही है one minus x upon one plus x. तो देख रहे होगे एफ ऑफ माइनस एक्स जो आ गया वो क्या आ गया, माइनस एफ एक्स के बराबर आ गया, आ गया ना। तो ये भी हमारा क्या कहलाएगा, ऑड। देखो सारे ही ऑड हो जा रहे हैं यार, ये तो ऑड ऑड हो जा रहा है जीवन इनका, ऑड ऑड हो गया सर, ये भी ऑड हो गया, ये भी ऑड हो गया, ये भी ऑड हो गया। अब लास्ट वाला दिख रहा होगा, उसमें क्या करोगे, एफ एक्स, एफ एक्स की जगह एफ ऑफ माइनस एक्स, तो लास्ट वाला है वो थोड़ा सा मैं कहूँगा कि बेटर है काफ़ी, मतलब काफ़ी सोचने वाला पार्ट है वो, काफ़ी एक बेटर वाला पार्ट है ये, है ना। तो देखते हैं अपन इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे। एफ ऑफ माइनस एक्स जो आ रहा है वो माइनस ऑफ एफ एक्स, तो क्या कर सकते हैं अपन, ये एफ एक्स जो लिखा हुआ है अपने पास log of x plus under root of one plus x का स्क्वायर, एफ एक्स जो आ चुका है वो आ चुका है log of x plus under root of one plus x का स्क्वायर। तो क्या करोगे, एक्स की जगह माइनस एक्स डालोगे, डाल दो, तो एक्स की जगह यहाँ पे माइनस एक्स पुट कर दिया, कितना आ जाएगा, f of minus x is equal to यहाँ पे आ जाएगा लॉग के अंदर आ चुका है minus of x plus under root of one plus x का स्क्वायर, कितना आ जाएगा, log a plus log b आ जाएगा, इसको जोड़ दो, f x plus f of minus x जो आ जाएगा वो आ जाएगा log a plus log b कितना होता है, log of a into b हो जाता है, तो कितना आ जाएगा under root of one plus x का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर। इसको आगे देखो प्रोसीड करो, f x plus f of minus x कितना आ जाएगा, वो लॉग वन बन जाएगा। देखो ये एक बहुत ही परफेक्ट एग्जाम्पल है इसका ये, तो x square x square cancel हो गया, तो लॉग वन जीरो आ गया। अब देखो यहाँ से क्या आ रहा है, एफ एक्स जो आ गया वो minus of f of minus x आ गया। तो कई बार तुम्हें ऐसे भी प्रोसीड करना पड़ सकता है, देख लो कभी ऐड करना पड़ सकता है, कभी सब्ट्रैक्ट करना पड़ सकता है, तो हर चीज के लिए रेडी रहेगी, है ना। तो f x is equal to आ गया minus of f of minus x, तो हम इस Function को क्या कहेंगे, इस Function को फिर से कहा जाएगा ऑड Function. तो ये भी एक ऑड Function की कैटेगरी में आ चुका है, ठीक है, है ना ये। अब देखो ये काफी एक बढ़िया सवाल है, काफी एक बढ़िया सवाल है, इसको तुम एक काम करना, ट्राई करना, तो अपन होमवर्क नंबर फोर में ले लेना है, काफी एक बढ़िया सवाल है, इसको तुम ट्राई करना है इसको, ये है ना, है ना, ऑड इवन का बढ़िया से मिलाया हुआ। देखो साइन एक्स एक ऑड Function होता है, देखो मैं हिंट दे देता हूँ कैसे करोगे। साइन एक्स एक ऑड Function होता है, होता है ना। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर प्लस ए, इस Function को क्या करना है, ऑड बनाना है, तो इसको भी ऑड बनाना पड़ेगा। ए की वैल्यू तुम्हें गिवन है, मतलब एफ की वैल्यू गिवन है कहाँ से कहाँ तक, माइनस टेन से टेन, मतलब तुम्हें डोमेन यहाँ पे गिवन है, ये ये डोमेन है, तो डोमेन जो है वो माइनस टेन से लेके टेन तक है। को डोमेन तुम्हें गिवन है रियल नंबर। अब सोचना ए की वैल्यू क्या पॉसिबल है, ये।
ए की वैल्यू क्या पॉसिबल है कि ये ऑड Function बन जाए। कोशिश ये करना कि तुम्हें हिंट दे देता हूँ, इसको उड़ाना होगा। देखो कैसे उड़ा सकते हो, ट्राई करना, जिसका भी सही होगा डेफिनेटली उसको पिन किया जाएगा, ठीक है। अब आता है पीरियोडिक Function, पीरियोडिक है ना, तो ये हो गया पीरियोड, ऑड इवन बता दिए, कई सारे तुम्हें एग्जाम्पल भी बताए। अगर f x is equal to f of minus x आए तो उसे अपन कहेंगे इवन Function. अच्छा एक चीज और बताना चाहूंगा, जितने भी ऑड Function होते हैं वहां पे, वहां पे एक और चीज तुम्हें बता देते हैं, जितने भी ऑड Function आते हैं, ऑड Function, तो ऑड Function हमेशा जो भी आते हैं वो सिमेट्रिकल होते हैं। किसके अबाउट? अबाउट ओरिजिन। तो ऑड Function जो आते हैं वो सिमेट्रिकल अबाउट द ओरिजिन होते हैं। तो मैं यहीं पे लिख देता हूँ। तो जितने भी ऑड Function आते हैं, ऑड Function, कहीं पे भी तुमने देखा ऑड Function, तो ऑड Function जो भी है, ग्राफ जो आते हैं, ग्राफ से अगर हमें देखना है तो ग्राफ से वो सिमेट्री आती है इनकी, ग्राफ से सिमेट्री जो आती है अबाउट द ओरिजिन से आती है, है ना। तो जो भी सिमेट्रिकल अबाउट द ओरिजिन आ जाते हैं वो ऑड Function आ जाते हैं। जैसे y is equal to x हो गया, y equal to x cube हो गया, ये सारे के सारे function symmetry about the origin है ये। जैसे y is equal to x को ही देखो ना, जैसे y is equal to x है, इसकी सिमेट्री है अबाउट द ओरिजिन, तो ये y is equal to x symmetry है, सभी Function में आएगी, है ना, साइन एक्स में भी आएगी। इवन Function जो होते हैं, इवन Function, ये जो सिमेट्री होती है इनकी सिमेट्री अबाउट वाई एक्सिस, तो अबाउट सिमेट्री किसमें होती है, वाई एक्सिस या फिर x is equal to zero. तो जितने भी वाई एक्सिस होते हैं सिमेट्री या x is equal to zero, वो हमेशा इवन Function कहलाते हैं। जैसे y equal to x square हो गया या y is equal to mod x हो गया, ये सारे के सारे Function जो हो जाते हैं वो सिमेट्री अबाउट द ओरिजिन हो गया या symmetry about the y axis. तो सिमेट्री अबाउट वाई एक्सिस दिख रही है, इसका मतलब क्या कहलाएगा, वो एक इवन Function कहलाएगा, है ना। अब आ जाता है पीरियोडिक Function. पीरियोडिक Function वो हो जाता है जिसपे कि f x is equal to f of x plus t आ जाए, और टी जो आ जाती है वो लीस्ट वैल्यू कहलाती है, लीस्ट वैल्यू। टी यहाँ पे क्या कहलाएगी, सबसे लीस्ट वैल्यू जिसमें कि पीरियड आएगा उसका ये, है ना। जैसे कि कुछ Function होते हैं जिसका कि फिक्स्ड है, जैसे मान लो साइन एक्स हो गया, जैसे यहाँ पे लिखा है sine x and cos x जो आ जाते हैं पीरियोडिक होते हैं with a period of two pi. Tan x जो आ जाता है उसका पीरियड होता है पाई के बराबर, है ना, ये फिक्स्ड है, है ना। F of pi plus x रख के देखो, f of two pi plus भी होगा, हमें लीस्ट वैल्यू बतानी है, t is the least value. तो कुछ स्टैंडर्ड पीरियड है जो कि तुम्हें ध्यान रखने चाहिए, जैसे साइन एक्स हो गया, कॉस एक्स हो गया, है ना, फिर सीकेंट एक्स हो गया, उसके बाद कॉसेक एक्स हो गया, ये सारों के सारों जो पीरियोडिक है इनके वो टू पाई के बराबर है। अगर मैं टेन एक्स की बात करूं और कॉट एक्स की बात करूं तो ये पीरियड है इनका पाई के बराबर, तो टेन एक्स और कॉट एक्स का जो पीरियड आता है वो पाई के बराबर आता है। यहाँ पे ना जीआईएफ Function हो गए, फ्रैक्शनल पार्ट Function हो गए, इनमें जो पीरियोडिक होता है वो फ्रैक्शनल पार्ट एक्स होता है, तो फ्रैक्शनल पार्ट हो जाए पीरियड जो होता है वो वन आता है। ये सबके पीरियड मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, ये सारों के पीरियड। टेन एक्स और कॉट एक्स का पीरियड आता है पाई, फ्रैक्शनल पार्ट एक्स का पीरियड आएगा वन के बराबर।
है ना। और बाकी जैसे मान लो मॉड वगैरह आ गए सारे मॉड में, मॉड ऑफ कोई भी ट्रिगो Function, कोई भी ट्रिगो Function, तो मॉड के अंदर अगर छः के छः ट्रिगो Function लिखे हुए हैं तो वो हमेशा आएगा पाई के बराबर, है ना। जैसे मॉड टाइन साइन एक्स आ गया, मॉड कॉट एक्स आ गया, मॉड टेन एक्स आ गया, जितने भी पीरियोडिक Function है वो पाई के बराबर आएंगे। टेन एक्स कॉट एक्स भी तुम्हें बता दिया। अब इसमें जैसे मान लो कि मान लो कि Function तो अब सेम तो आएंगे नहीं, कुछ चेंज वेंज करके आएंगे। जैसे मान लो ये आ गया कि sine x by two cos x by three लिखा हुआ है। अब इसका क्या करना है, अपन को पीरियड निकालना है। तो जब भी जैसे पीरियड निकाला जाता है सबसे पहले क्या किया जाता है पता है, प्रक्रिया तुम्हें बता देते हैं। हमेशा एलसीएम निकालना होता है, एलसीएम, एलसीएम। तो ये एलसीएम निकालना होगा इसका और इसका, इसके पीरियड्स का। हमेशा क्या करोगे, एलसीएम मेथड यूज करोगे for finding, for finding period. तो एलसीएम मेथड का यूज किया जाता है फॉर फाइंडिंग पीरियड। तो पीरियड निकालने के लिए हमेशा क्या करोगे, एलसीएम मेथड का यूज करोगे। किसका, एलसीएम वाले मेथड का। अब एलसीएम के लिए क्या करना होगा, पहले तो तुम्हें सबके पीरियड निकालने होंगे, है ना। तो पहले वाले का पीरियड कैसे निकालोगे, तुम्हें स्टैंडर्ड पीरियड पता होना चाहिए। स्टैंडर्ड पीरियड, जैसे साइन एक्स का स्टैंडर्ड पीरियड तुम्हें पता है टू पाई होता है ना। स्टैंडर्ड पीरियड कितना होता है, टू पाई के बराबर स्टैंडर्ड पीरियड साइन एक्स का भी बताया था ना। और जो भी एक्स का कोफिशिएंट है उसको डिवाइड कर दिए, बस, और कुछ नहीं करना। स्टैंडर्ड है, कांस्टेंट से डिवाइड कर दिए, वो स्टैंडर्ड आ जाएगा, है ना। उसका पीरियड आ जाएगा फोर पाई के बराबर। तो अगर कोई पूछे साइन एक्स बाई टू का पीरियड कितना आएगा, तो वो फोर पाई के बराबर। अगर कोई पूछे कॉस एक्स बाई थ्री का पीरियड कितना आएगा, टू पाई, का कोफिशिएंट कितना है वन बाई थ्री, बस खत्म। तो वन बाई थ्री आ गया तो ये कितना आ जाएगा सिक्स पाई के बराबर। और फोर पाई और सिक्स पाई का क्या करोगे, एलसीएम लोगे, तो एलसीएम लोगे तो कितना आ जाएगा ट्वेल्व पाई के बराबर। तो ये हमारा answer आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा answer आ जाएगा ट्वेल्व पाई है, ठीक है। क्लियर आ रहा है, है ना। अब जैसे मान लो सेकंड वाला है जिसमें fractional part of x plus sine x लिखा हुआ है, तो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का पीरियड कितना आता है, वन के बराबर आता है ना। और साइन एक्स का जो पीरियड आता है वो टू पाई के बराबर आता है। और तुम्हें याद होगा कि रैशनल और इररेशनल का हम एलसीएम नहीं निकाल सकते। कोई चीज रैशनल है, जैसे वन रैशनल नंबर है, टू पाई एक इरेशनल नंबर है, तो इनका अगर कोई पीरियड पूछे तो पीरियड क्या आ जाएगा, नॉट डिफाइंड। कोई पीरियड पूछे वो आ जाएगा नॉट डिफाइंड। ऐसा कोई, ऐसा कोई नहीं है कि question अगर लिखा है तो उसका पीरियड आएगा ही, ऐसा भी हो सकता है कि पीरियड नहीं भी आया। मतलब कोई question लिखा है कि इसका पीरियड आएगा क्या, ऐसा कोई जरूरी नहीं है ये, है ना। जैसे मान लो साइन एक्स बाई टू का जैसे मैंने पीरियड बताया तो पहले बताया फंडामेंटल पीरियड और एक्स का कोफिशिएंट जो होगा उसको बस डिवाइड कर दिया, जो फंडामेंटल पीरियड होगा उसको एक्स के कोफिशिएंट से डिवाइड कर दिया। बाहर पे लिखा है तो कोई दिक्कत नहीं, अंदर पे लिखा है तो उसमें क्या आ जाएगा, उसमें चीजें आ जाएंगी। हाँ, मैं कांस्टेंट Function के बारे में कहना चाहूंगा, अगर कोई भी Function कांस्टेंट Function है, कांस्टेंट Function, तो कांस्टेंट Function हमेशा पीरियोडिक होता है। बट इसका अगर कोई पूछे पीरियड क्या होता है तो पीरियड नॉट डिफाइन आता है, है ना। कोई पूछे कांस्टेंट Function आ जाता है, कांस्टेंट Function, क्या ये पीरियोडिक Function होता है? कांस्टेंट Function, तो कांस्टेंट Function जो होता है वो पीरियड होता है, है ना, पीरियोडिक होता है। ये पीरियड डिफाइन नहीं है इसका, बट ये पीरियोडिक जरूर होता है। तो कांस्टेंट Function is periodic, है ना। अब इसमें से क्या करना होगा, इसमें हमें निकालना होगा कि इसका पीरियड है कि नहीं। तो साइन एक्स का हमें पीरियड पता है टू पाई, टेन एक्स का हमें पीरियड पता है पाई।
सिग्नम का यार सर Signum Function तो नॉन पीरियोडिक होते हैं ना, ये कहाँ से आ गया? बट अगर तुम इसमें ध्यान से देखोगे, देखो इसको सिग्नम के अंदर देखो कैसे लिखा हुआ है, ये ये लिखा हुआ है x minus three का स्क्वायर प्लस वन टाइप का लिखा हुआ है। ध्यान से देखो, ये लिखा हुआ है x minus three का स्क्वायर प्लस वन। तो सिग्नम के अंदर हमेशा पॉजिटिव वैल्यू आएगी, आएगी कि नहीं? तो सिग्नम के अंदर अगर पॉजिटिव वैल्यू आएगी तो हमेशा जो आउटकम आएगा वन आएगा। इसका इसका जो आउटकम आना वाला है वो हमेशा वन ही आएगा, मतलब इससे ज्यादा भी नहीं आएगा कम नहीं आएगा, क्योंकि सिग्नम ऑफ जीरो प्लस जो आता है आंसर, कभी भी अगर सिग्नम ऑफ जीरो प्लस आ गया तो इसका आंसर हमेशा वन ही आएगा, तो ये हमेशा जीरो प्लस आएगा। देखो इसकी मिनिमम वैल्यू वन ही आएगी, इससे कम नहीं आ सकता, ये वन से ज्यादा ही आएगा, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, तो वन आ जाएगा। मतलब इसकी वैल्यू जो है कांस्टेंट वन के बराबर है। और कांस्टेंट Function पीरियडिक है बट पीरियड नहीं पता, तो बस तुम टू पाई और पाई का पीरियड निकाल लोगे, और टू पाई और पाई का पीरियड निकालोगे तो कितना आ जाएगा, टू पाई आ जाएगा। एलसीएम निकालो ना, टू पाई और पाई का एलसीएम निकाल लेंगे तो क्या आ जाएगा, पाई आ जाएगा, है ना। तो ये चीजें थी हैं, बस एलसीएम तुम्हें मेथड आना चाहिए, तो उससे हमारा किसी भी Function का तो पीरियड बना सकते हो, है ना। इसमें एक डिफरेंट टाइप का भी सवाल आता है, वो भी तुम्हें बता देते हैं। जैसे मान लो कभी कभी ऐसे इक्वेशन टाइप का दे देगा, फिर तुम्हें बोलेगा कि इसका फंडामेंटल पीरियड बताओ। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, एक बार पढ़ लो इसमें, F R to R satisfies the property in which लिखा हुआ है कि period may not be the fundamental period, f of x plus one plus f of x plus three is equal to लिखा हुआ है तुम्हारे पास is is equal to two के बराबर है। फिर बोल रहा है कि फंडामेंटल पीरियड बताओ। तो इनमें ना तुम्हें क्या करना होगा, कुछ सब्स्टिट्यूशन डालना होगा हमेशा। कभी x प्लस टू डालना पड़ सकता है, कभी टू एक्स डालना पड़ सकता है, कभी एक्स बाई टू डालना पड़ सकता है, डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशन, है ना। अब जैसे मान लो इस सवाल के लिए, तो इस सवाल के लिए देखो कैसे करोगे। जैसे मान लो ऐसे लिखा हुआ है, हमें कुछ ऐसा करना है कि f of x plus f of x जो आ जाए वो f of x plus t के बराबर आ जाए। तो हमें कुछ ऐसा करना है कि एफ ऑफ एक्स जो आ जाए वो f of x plus t के बराबर आ जाए। तो कैसे करोगे, देखो ये वाली चीज यहाँ पे बनानी होगी। देखो यहाँ पे x प्लस वन है, यहाँ पे x प्लस थ्री है, तो कुछ ऐसा कुछ करना पड़ेगा x प्लस वन के साथ ताकि ये x प्लस थ्री बन जाए। कटिंग करने के बाद ये उड़ जाए। तो हम बस क्या करेंगे, यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे। कैसे सब्सटीट्यूशन करेंगे, x की जगह x प्लस टू डाल दो तो कितना आ जाएगा, देखो ये x प्लस थ्री आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा x प्लस फाइव आ जाएगा इज इक्वल टू टू के बराबर। देख लो, बस मैंने क्या किया, x की जगह x की जगह x प्लस टू सब्सटीट्यूट किया। ऐसा कुछ सब्सटीट्यूशन किया ताकि ये चीज यहाँ पे बन जाए। हमेशा कुछ ना कुछ तुम्हें सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा जब भी ऐसी इक्वेशन है। फिर क्या करो, दोनों को माइनस कर दो। जैसे ही माइनस करोगे तो तुम्हें ऐसा बन जाएगा, देखो f of x plus one is equal to आ जाएगा f of x plus five आ जाएगा। अब इसके बाद तुम क्या करो, क्योंकि तुम्हें बनाना है f x is equal to f x plus t, है ना, तो x प्लस वन की जगह क्या करो, एक कैपिटल एक्स डाल दो कुछ।
कैपिटल एक्स, है ना, ताकि वो एफ एक्स प्लस टी बन जाए। तो देखो यहाँ पे आ जाएगा f of capital X is equal to आ जाएगा f of capital X plus four के बराबर, क्योंकि यहाँ पे कम हो जाएगा ना, जैसे मान लो इसको एक्स लिया तो ये एक्स प्लस फोर हो जाएगा, अगर इसको एक्स प्लस वन लिया तो एक्स प्लस फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पे तुम्हें पीरियोडिसिटी दिख रही होगी, देखो पीरियड दिख रहा होगा तुम्हें, f x is equal to f x plus T आ गया, तो यहाँ पे जो पीरियड आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो इसका अगर कोई पूछे फंडामेंटल पीरियड कितना है तो वो फोर के बराबर है, ठीक है। तो ऐसे टाइप की अगर इक्वेशन आई तो तुम्हें बस सब्स्टिट्यूशन डाल के ही स्टार्ट करना होगा, और कोई इसका तरीका नहीं है। कभी कभी यहाँ पे एफ एक्स प्लस थ्री लिखा होगा तो हमेशा देख लेना सब्स्टिट्यूशन डालना होगा, कभी एक्स प्लस टू डालना पड़ सकता है, कभी एक्स प्लस थ्री डालना पड़ सकता है, कभी एक्स प्लस फोर डालना पड़ सकता है, डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशन कि क्वेश्चन के ऊपर रहेगा, अपने ऊपर नहीं है, जो सवाल रहेगा उसके प्रकार में अपन को देखना होगा ये, ठीक है। अब इसमें जो लेफ्ट है अपना वो है इनवर्स ऑफ द Function. मतलब मैंने अभी तक जो बताया, देखो वन वन हो गया, मैनी वन हो गया, बहुत बड़ा हो रहा है ना, तो इसलिए ब्रेक ब्रेक ले लेके तुम पढ़ना है ना, इकट्ठे पढ़ेंगे तो हो सकता है चीजें भी इधर उधर हो जाए। सवाल बनाए उसके पहले कोशिश किए, पहले प्रैक्टिस की उस वाले प्रॉब्लम को। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है इनवर्स ऑफ द Function, जैसे अभी तो तुमने देख लिया क्लासिफिकेशन ऑफ Function, सारे टाइप के functions तुमने देख लिए क्लासीफाई। वन वन क्या होता है, मैनी वन क्या होता है, इंप्लिसिट Function किसे कहते हैं, एक्सप्लिसिट Function किसे कहते हैं, ऑड Function किसे कहते हैं, इवन Function किसे कहते हैं, पीरियोडिक Function किसे कहते हैं, उसका अगर पीरियड निकालना तो कैसे निकालेंगे अपन, फंडामेंटल पीरियड है ना। और मान लो इक्वेशन टाइप का दिया हो तो कैसे दिया हुआ, तो हर टाइप के मैंने सवाल भी कराने की कोशिश की है। हो रहा है कि नहीं, सीके हो रहा है कि नहीं भैया? बहुत देर से जो है अपन ने सीके की बात नहीं की, सीके होना चाहिए चीज़ें, और वो सीके बन रहा है तो ये दिल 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 दिल, बहुत सारे दिल बन जाने कि यार सर हाँ चीज़ें बन रही हैं, चीज़ें समझ में आ रही हैं, अगर आ रही हैं तो सीके हो जाए। सीके मतलब होगा चमक रहा है अपने पास, ये चीज़ें जो कर रहे हैं अपन वो चमक रहा है चीज़ें ये, है ना। तो इनवर्स Function के लिए सबसे प्रायोरिटी कंडीशन होती है, अगर इनवर्स Function चाहिए तो पहली कंडीशन होगी it should be the bijective function. ये अगर बाइजेक्टिव होगा तभी उसका इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, वरना वो इनवर्स ही इसका एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, है ना। तो एफ ऑफ, अ, जो है इनवर्स एग्जिस्ट कराने के लिए सबसे प्रायोरिटी कंडीशन क्या होगी हमारे पास, वन वन और ऑन टू होना चाहिए तभी होगा। और इनवर्स का जैसे मान लो डोमेन और रेंज क्या हो जाता है, वो पलट जाता है। वहां पे मैंने बताया था इनवर्स ऑफ द Relation में वहां पे सिर्फ पलट जाता है, वहां पे तुम्हें कुछ चेक वेक नहीं करना है। यहाँ पे कंडीशन है कि बाइजेक्टिव होना चाहिए, मतलब किसी का भी इनवर्स है मतलब वो वन वन और ऑन टू होना जरूरी है ये, है ना। जैसे मान लेते हैं एफ के अंदर जो है यहाँ पे लिखा हुआ है वन टू थ्री लिखा हुआ है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है ए बी सी लिखा हुआ है, ठीक है। एफ के अंदर एफ, एफ के अंदर वन टू थ्री लिखा है, ए बी सी लिखा हुआ है। फिर वन के साथ मैंने जैसे मान लो क्लबिंग कर ली तो वन के साथ क्लबिंग हो गई ए की, टू के साथ सी की और थ्री के साथ बी की है, है ना। तो एफ लिखा हुआ है, तो इसकी अगर मान लो एफ के साथ लिखे तो क्या क्या लिखा हुआ है, One comma A, two comma C और थ्री कॉमा बी, है ना। तो अगर मैं इसकी डोमेन की बात करूँ तो क्या है, वन टू थ्री है, है ना। इसकी अगर मैं डोमेन पूछे कोई डोमेन क्या है इसकी, तो अगर तुम इसमें डोमेन कोई बताएगा तो क्या आ जाएगा, वन टू थ्री आ जाएगा। और अगर कोई रेंज पूछे तो क्या आ जाएगा, रेंज वो क्या आ जाएगा, ए बी सी आ जाएगा। अगर मेरे को इसका इनवर्स एग्जिस्ट कराना है तो पहले क्या आ जाएगा, क्या ये वन वन है, तुम बोलोगे हाँ वन वन है, सबका अंग अलग अलग निकल रहा है। क्या ये Onto - Function है, हाँ ये कोडोमेन इक्वल टू रेंज भी आ रहा है, तो ये बाइजेक्टिव Function तो है, है ना, ये बाइजेक्टिव Function है। तो बाइजेक्टिव Function भी आ गया, वन वन Onto भी आ गया, तो मैं इसका इनवर्स निकाल सकता हूँ, हाँ इसका इनवर्स निकाल सकता हूँ। इनवर्स के लिए क्या करोगे, बस उल्टा कर दोगे। उल्टा मतलब जैसे मान लो ए के साथ वन बन रहा था, बी के साथ टू बन रहा था, तो इसको यहाँ पे ए बी से पहले लिख लो, यहाँ पे ए बी सी यहाँ पे लिख लो, यहाँ पे वन टू थ्री बन रहा। तो डोमेन और रेंज क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है, हो रहा है कि नहीं। देखो यहाँ पे जो डोमेन थी वो रेंज चेंज हो गई, यहाँ पे वन टू थ्री था, यहाँ पे ए बी सी आ गया। तो ए के साथ क्या क्लबिंग करोगे, ए के साथ जो क्लबिंग करोगे वो आ जाएगा वन का, है ना, और बी के साथ जो क्लबिंग होगी वो थ्री के साथ, और सी के साथ वो टू के साथ। ये देखो ये क्लबिंग हो गई, है ना, तो ये एफ इनवर्स आ गया। तो डोमेन और रेंज ध्यान रखना कि वो चेंज हो जाता है। और हमारे पास एक और कंपोजिट Function में भी यहाँ पे Relation आता है कि जो एफ ऑफ एफ एक्स जो आ जाता है, F of F inverse x जो आ जाता है वो एक्स के बराबर आता है, है ना, इनवर्स अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो, और एफ इनवर्स एफ एक्स जो आता है वो एक्स के बराबर आता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि जो एफ ऑफ जो फॉग आता है वो एक्स के बराबर आता है, मतलब आइडेंटिटी Function आता है, और एफ इनवर्स एफ एक्स भी जो आता है वो एक्स के बराबर आता है। मतलब जो फॉग हो गया और जो गॉफ हो गया वो हमारे पास क्या जाता है, एक्स के बराबर ही आ जाता है। डाल के पुट के चेक भी कर सकते हो, है ना। तो मैंने क्या बताया इनवर्स Function के बारे में। इनवर्स Function के लिए पहली क्राइटेरिया होगी तुम्हें चेक करना है कि बाइजेक्टिव है कि नहीं, तभी तुम उसका इनवर्स निकाल सकते हो, वरना उसका इनवर्स नहीं निकाल सकते। दूसरी चीज क्या होगी कि तुम्हारे पास जो डोमेन और रेंज होगी वो बस पलट जाती है, अगर इन्वर्टेबल हो गया तो, नहीं हुआ तो फिर कोई दिक्कत नहीं। और ये F of F inverse x जो आता है वो एक्स के बराबर आता है, एफ इनवर्स एफ एक्स जो आ जाता है वो एक्स के बराबर आ जाता है। मैं तुम्हें एक question करके दिखा देता हूँ, तुम भी बनाना पी वाई क्यूज, ठीक है। हमेशा इसके इनवर्स के कई सारे सवाल आते रहते हैं, तो मेक श्योर जो पी वाई क्यूज है वो जरूर ट्राई कर लिए। देखो यहाँ पे जैसे मान लो डोमेन गिवन है तो मैं वन से इन्फिनिटी गिवन है, रेंज गिवन है वन से इन्फिनिटी। अब तुम्हें क्या निकालना है, एफ इनवर्स एक्स निकालना है, एफ इनवर्स एक्स। तो एफ इनवर्स एक्स कैसे आ जाएगा, डोमेन और रेंज तुम्हारा चेंज हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो वन से इन्फिनिटी से लेके वन से इन्फिनिटी तक ही है, है ना। टू की पावर में लिखा हुआ है x into x minus one लिखा हुआ है। तो सबसे पहला काम क्या होगा, जब भी तुम्हें एफ इनवर्स एक्स निकालना है, या तो कई बार क्या होता है इसको एक्स की जगह वाई डाला जाता है, वो भी एक तरीका होता है, एक्स की जगह वाई डाल दो, है ना। जैसे यहाँ पे जैसे y, y is equal to लिखा हुआ है, टू की पावर में एक्स स्क्वायर माइनस एक्स लिखा हुआ है। तो एक तरीका होता है इनवर्स निकालने का, एक और तरीका होता है कि एक्स और वाई को इंटरचेंज कर लो, क्योंकि जो भी इन्वर्टेबल Function होते हैं जो भी इनवर्स वाले Function होते हैं, इनवर्स वाले Function वो हमेशा symmetrical about the line y is equal to x। तो इनके अबाउट जो सिमेट्री होती है y is equal to x के अबाउट इसकी सिमेट्री होती है हमेशा, है ना। तो जो भी इन्वर्टेबल Functions होंगे वो इन्वर्टेबल Function जो होते हैं वो हमेशा सिमेट्री किसके आती है, y is equal to x के अबाउट, है ना, हमेशा। जैसे मान लेते हैं मैंने तुम्हें जो है ऑड Function के बारे में बताया था कि सिमेट्री जो होगी वो हमेशा ओरिजिन के अबाउट होगी, या इवन Function के बारे में बताए थे वो सिमेट्री आएगी वाई एक्सिस, इसमें जो सिमेट्री आती है y is equal to x के अबाउट। अब इसको जैसे सॉल्व करना है तो क्या करोगे, इसको बस लॉग लगा लोगे विद अ बेस टू, तो सॉरी लॉग लगा लो विद अ बेस टू, यहाँ पे आ जाएगा log of x to the base two, यहाँ पे आ जाएगा log of two to the power y square minus y upon two, फिर ये टू को नीचे उतार दिए तो सीधे बस ये बन जाएगा y square minus y is equal to आ जाएगा log of x to the base two. बस अब यहाँ पे क्या करोगे, क्वाड्रेटिक सी बनाओगे बेहतरीन सी, तो बढ़िया सी क्वाड्रेटिक बन जाएगी, y square minus y minus one log of x to the base two is equal to zero. तो y की एक श्री वाला मेथड लगाओगे, one plus minus under root of b square minus four a c upon two a के बराबर। वन माइनस वाला answer नहीं ले सकते हो क्योंकि वन से इन्फिनिटी है ना, डोमेन भी और जो रेंज है वो भी वन से इन्फिनिटी है, तो जो answer आएगा वो माइनस वाला नहीं आएगा, प्लस वाला answer आएगा। तो ये एक प्लस वाला answer आ जाएगा, one plus under root of one plus four four log of x to the base two upon two upon two के बराबर। वन माइनस वाला answer क्यों नहीं आएगा, क्योंकि जो डोमेन रेंज है वो चेंज हो जाएगी। ये अभी इनवर्स आ रहा है तो ये डोमेन है, ये रेंज है, ये है ना। क्यों रेंज है, क्योंकि रेंज इक्वल टू कोडोमेन आएगा, तभी तो इनवर्स होगा, वरना इनवर्स ही एग्जिस्ट नहीं करेगा, है ना। वैसे अगर तुम्हें इनवर्स चेक भी करना है तो क्या करोगे, तुम्हें जो है कि वन वन ऑन टू है कि नहीं, तो सबसे पहला काम क्या होगा तुम्हारे पास, f of x one equal to f of x two, या तो फिर इसको डिफ्रेंशिएट करके, वो भी एक तरीका है तुम्हारे पास। और कोडोमेन इक्वल टू रेंज, तो इसकी रेंज निकालनी पड़ेगी two upon x square minus x वाले का, है ना। तो यहाँ पे वैल्यूज डाल के भी तुम चेक कर सकते हो, जैसे वन डाले तो क्या आ रहा है, है ना, फिर उसके बाद जैसे मान लो कि टू डाले तो क्या आ रहा है, उससे भी तुम्हें पता चल जाएगा कि इसकी मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू क्या आ रही है, ठीक है। तो ये आ जाएगा वन प्लस करके आ गया वैल्यूज, है ना, और तुम्हारे पास ये answer तुम्हें एक बेहतरीन सा मिल चुका है, है ना, माइनस वाला answer नहीं आएगा, आपकी पावर में तो आएगा नहीं। तो ये एक तरीका हो गया। अदरवाइज क्या होता है, f of f inverse x, उससे भी तरीका होता है, एक्स और वाई को इंटरचेंज कर लो तो उससे भी हमेशा एक answer हमें मिलती जाता है, हमेशा जो होंगे वो सिमेट्रिकल होंगे। अब ये जो है होमवर्क नंबर फाइव रख लेते हैं, है ना, कई सारे तुम्हें होमवर्क मिल रहे हैं, बस ये चेक करना है कि इसमें इनवर्स आएगा, अगर आएगा तो क्या आएगा, है ना, ये चेक करना है कि इनवर्स आएगा तो क्या आएगा, है ना। जैसे मान लो यहाँ पे लिखा हुआ है under root of x minus one by three, one by three root of x minus one, f inverse does not exist, तो थोड़ा चेतावनी का सिग्नल दे रहा है, ये चेतावनी का सिग्नल है ये, है ना। अगर है तो ये under root of x minus one by three, या तो ये आएगा, या तो ये आएगा, या तो ये आएगा, या तो ये आएगा, इन चारों में से कोई एक ट्रू आ रहा होगा, है ना। अब देख लेना एफ ऑफ are to आ रहा है, ये भी ध्यान रखना, are to आ रहा है और लिखा हुआ है three x square plus one ये, ठीक है। तो इन सभी क्वेश्चंस को तुम्हें क्या करना है, ट्राई करना है। मेक श्योर जो भी वन वन बताए, मैनी वन बताए, ये सब कहाँ से कर रहे हो, पहले ncert लगाना।
ncert में तुम्हें लीनियर Function होगा, क्यूबिक Function होगा, क्वाड्रेटिक वाले Function थे, सब बताए थे, है ना। और बाई क्वाड्रेटिक भी होगा, y is equal to x की पावर फोर पूछेगा कि इंजेक्टिव है कि नहीं, बाइजेक्टिव है कि नहीं, ऐसी टाइप की प्रॉब्लम मिलेंगी। फिर उसके बाद जैसे मान लो पीरियोडिक Function हो गया, और जो भी तुम सॉल्व कर रहे हो उस बुक से तुम सॉल्व कर सकते हो पीरियोडिक Function के क्वेश्चंस और ऑड Function के क्वेश्चंस। तीन चार Function है तो हम कैसे निकालेंगे। एक जैसे मान लो तुम ट्राई कर सकते हो पीरियोडिक Function के लिए कि mod sine x plus mod cos x का पीरियड क्या आता है, काफ़ी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो। जैसे mod sine x plus mod cos x का पीरियड क्या आता है, ये भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Mod sine x plus mod cos x, range मैंने बताई थी वन से लेकर रूट टू तक आती है। Mod sine x plus mod cos x का जब तुम पीरियड निकालोगे तो पाई बाई टू आएगा। तो ये ना एलसीएम मेथड थोड़ा फेल भी हो जाता है एक दो जगह, जैसे इसमें कोई क्वेश्चन हो जाएगा mod tan x plus mod cot x निकालोगे तो वहां भी फेल हो जाएगा, तो कुछ एक आधी जगह बस फेल हो जाता है, है ना। बाकी मैंने बताया जैसे मान लो साइन टू एक्स का निकालना है, साइन थ्री एक्स का निकालना है, तो total time t divided by जो एक्स का फंडामेंटल पीरियड है और डिवाइडेड बाई एक्स का जो कोफिशिएंट वहां पे लिखा है, t upon mod of a, याद रखना। जैसे मान लो जो भी Function है, जैसे साइन ऑफ ए एक्स है या कॉस ऑफ ए एक्स है, तो क्या करोगे उसको fundamental period divided by mod of a, तो fundamental period divided by mod of a, है ना। तो ये हो गए ऑड ऑड Function के बारे में बताई दिए कि f x is equal to f minus of f of minus x आना चाहिए। इवन Function के लिए f x is equal to f of minus x, और जो भी Function होंगे वो सिमेट्री होंगे, वो भी एक तरीका है चेक करने का तुम्हारा इवन ऑड। और इनवर्स Function के लिए केस में मैंने बताया कि इनवर्स Function तभी आएगा जब ध्यान रखना बाइजेक्टिव होगा, वरना फिर इनवर्स उसका एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। निकालना भी है तो क्या करोगे, कोई भी Function वो सिमेट्रिकल होता है x is equal to y के अबाउट, तो बस क्या करना y की जगह एक्स को इंटरचेंज कर देना, वरना fog is equal to x के बराबर f of f inverse x is equal to x, या फिर f inverse of f x is equal to x के बराबर। ये एक तरीका हो गया। तो मैंने तुम्हें बता दिया इनवर्स वाला। इंप्लिसिट functions कैसे अपन को देखना है बस पता करना होता है, क्योंकि उसका मेनली डिफरेंशिएशन आएगा। जैसे x plus y is equal to sine y, वो एग्जाम्पल बताए, तो जिसको हम एक्स पर पाए तो ठीक है। बाउंडेड Function बता दिए, what is bounded function. इनके क्या करना ना, बस क्वेश्चन तरीके से बना लेना, तो काफी दिमाग में बैठ जाएगा। और पीएनसी वाली जो प्रॉब्लम्स है वो वाली तो मैंने बताई दी, आर की पावर एन वाले क्वेश्चन दिए, ठीक है। तो मेक श्योर कि इनको पहले करो, इनको अच्छे से करो। तो ये टॉपिक जो है एक एक टॉपिक वाइज जो है प्रॉपर तरीके से जो है सवाल बनाया उसके, जैसे Exponential Function के, फिर तुम्हारा लॉगरिथम Function के, एक एक इसलिए टॉपिक बता दिया गया डोमेन रेंज कैसे निकालते हैं। तो करोगे, मेहनत करोगे तो डेफिनेटली सक्सेस होगा। फिर अब आगे देखते हैं नेक्स्ट वाले टॉपिक्स में। टिल डेट हेलो एवरीवन, तो हम लोग ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि Relation क्या होता है इस टॉपिक वन में। तो टॉपिक वन में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था कि Relation क्या होते हैं, Types Of Relation क्या होते हैं, different types of relation, reflexive, symmetric, transitive. Topic two में हमने डिस्कस किया कि different types of the functions क्या हो जाते हैं, कैसे अपन डोमेन निकालते हैं, कैसे अपन रेंज निकालते हैं, Polynomial Function की कैसे हम डोमेन रेंज निकालेंगे, हर एक टाइप में अपन डिस्कस किए। मान लो Rational Function आ गया जो कि p x by q x के फॉर्म में है, तो उसकी डोमेन कैसे निकालेंगे या उसकी रेंज कैसे निकालेंगे। फिर दूसरा कैटेगरी आ जाता है अपना क्लासिफिकेशन ऑफ Function, जो कि अपना मैपिंग Function आ जाता है, जैसे वन वन हो गया, मैनी वन हो गया, इन टू हो गया, Onto हो गया।
ये सारे टाइप के functions का मैंने बताया था कि क्या मतलब होता है इसका, पीएनसी रिलेटेड प्रॉब्लम कैसे बनती है हमारे पास, है ना। और उसके साथ ही साथ मैंने डिस्कस किया था कि इवन Function कैसे कहते हैं, ऑड Function कैसे कहते हैं, पीरियोडिक Function कैसे कहते हैं, इनवर्स Function कैसे कहा जाता है। तो क्लासिफिकेशन ऑफ Function हमने कर ली है। अब आ जाता है इसी में टॉपिक फोर जो आ जाता है अपना, वो फंक्शनल इक्वेशन का आ जाता है। हमने तीन टॉपिक कवर कर लिए, अब आ जाता है चौथा टॉपिक जो आ जाता है अपना फंक्शनल इक्वेशन का आ जाता है। फंक्शनल इक्वेशन, सर ये फंक्शनल इक्वेशन क्या आती है? फंक्शनल इक्वेशन देखते हैं अपन, समझते हैं बारीकी से, एक एक चीज को समझेंगे। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक अपना ये। फंक्शनल इक्वेशन में क्या होगा कि हमेशा तुम्हारे पास एक इक्वेशन सी दिखेगी, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है functional equation is an equation. तो पहली बात तो ये इक्वेशन है, नाम से क्लियर है, इट इज एन इक्वेशन। तो इक्वेशन होती है where the unknown is an function. तो अननोन जो रहेगा वो एक Function होगा। On solving such a equation we obtain a one or more function as solution if x and y are independent variable. जैसे कि फॉर एग्जांपल तुम्हें दिखा होगा डिफरेंट टाइप्स के तुम्हें फंक्शनल इक्वेशन दिख रही होगी। जैसे यहाँ पे दिख रहा है तुम्हें f of x plus y is f of x into y is equal to लिखा हुआ है f x plus f y के बराबर, या फिर लिखा हुआ है f of x into y is equal to लिखा हुआ है तुम्हारे पास f x into f y के बराबर। अगर ऐसी फंक्शनल इक्वेशन तुम्हें दिख जाती है ऐसी टाइप की, अगर कभी भी तुम्हें दिख गया f of x into y is equal to, अगर हमें दिख रहा है, कभी भी अगर दिख रही है तुम्हें कि f of x plus f of y, अगर कभी भी ऐसा तुम्हें दिख गया, ऐसा षड्यंत्र कभी भी तुम्हें दिख गया इस टाइप का, तो सीधे बोलना है कि जो एफ एक्स हमें आएगा, जो सर यहाँ पे एफ एक्स आएगा वो क्या आ जाएगा अपने पास k into L N of x, तो यहाँ पे आ जाएगा k into L N of x ये। तो लॉगरिथम Function इसको सेटिस्फाई करेगा। तुम यहाँ पे रख के भी चेक भी कर सकते हो। जैसे तुम्हें पता होगा कि L N of x into y जो आता है, L N of x into y वो क्या आता है, एल एन ऑफ एक्स आता है प्लस एल एन ऑफ वाई, यही आता है ना कि L N of x plus y कोई पूछे क्या आता है, वो आता है L N of x plus L N of y. देख लो L N of x into y, जब भी प्रोडक्ट होता है तो वहां पे प्लस आ जाता है। लॉग में प्रॉपर्टी होती है ना, log of a into b आ जाता है log a plus log b. यही अगर यहाँ पे जैसे मान लो डिवाइड में लिखे हुए हैं तब वो माइनस में आ जाता है ना। जैसे मान लो यहाँ पे आ जाता है L N of x by y आ जाए, डिवाइड में आ जाए, अगर डिवाइड में आ जाता है तो फिर क्या आ जाता है L N of x minus L N of y, उस केस में ये आ जाता है। तो अगर मान लो f of x by y is equal to f x minus f y दिया हुआ है, तब भी अपन क्या करेंगे, के एल एन एक्स लेंगे, है ना। तो इसी में यहीं पे मैं लिख देता हूं, अगर मान लेते लिखा हुआ है f of x by y is equal to लिखा हुआ है f x minus f y के बराबर, तभी अपन क्या लेंगे, के एल एन एक्स के बराबर लेंगे, है ना, तभी अपन के एल एन एक्स लेंगे। एक्स की वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए तभी अपना डोमेन वगैरह डिफाइन होगा। और अगर मान लेते हैं सर अगर f of x into y is equal to आ रहा है f x into f y, उस केस में अपन लेंगे एक्स की पावर एन।
यहाँ पर f of x into y is equal to अगर दिख रहा है f x into f y, तो क्या आ जाएगा, एक्स की पावर एन आ जाएगा। अगर तुम्हें दिख जाता है ये f of x into y is equal to ये, अगर ये प्लस में लिखे हुए हैं, जैसे मान लो f of x is equal to f of x plus f of y into y y, तो Exponential Function आ जाता है, क्योंकि उसमें लॉग में प्रॉपर्टी नहीं लग पाएगी ना, l n of x plus y into l n of x into l n y नहीं होता। बट अगर तुम्हें एक्सपोनेंशियल के बारे में पता होगा कि ए की पावर एक्स प्लस वाई जो होता है वो आता है ए की पावर एक्स इंटू ए की पावर वाई, ये आता है ना, इसीलिए यहाँ पे मल्टीप्लाई में लिखा हुआ है। अगर प्लस से हमें मल्टीप्लाई में सोचना है तो एक्सपोनेंशियल में ही सोचना पड़ेगा। डॉट से अगर मल्टीप्लाई में सोचना है मतलब रिवर्स हो जाएगा, जैसे यहाँ पे डॉट से अपन ने क्या सोचा, डॉट में लिखा था तो प्लस आया। अगर यहाँ पे f of x into y या f x plus f y में जाना है तो लॉग की प्रॉपर्टी लगेगी। इसी तरीके से रटना नहीं है, जैसे f of x into y is equal to f x plus f y है तो लॉग में लगेगा। एक्सपोनेंशियल कब लगेगा अपने पास, जब f of x plus y लिखा हुआ है तभी अपना टूटता है f x into f y के बराबर, करेक्ट। अब यहाँ पे आ जाता है ये वाला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये लास्ट वाला जो तुम्हें दिख रहा है यहाँ पे f of x plus y is equal to अगर दिखता है f of x plus f of y, तब तुम्हें पास क्या आ जाएगा, f x is equal to c x के बराबर। तो ये सबसे ज्यादा लेवल का इंपॉर्टेंट है ना। अगर कभी भी दिख जाता है f of x plus y is equal to आएगा f x plus f y, तो एफ एक्स क्या आ जाएगा, के एक्स के बराबर, या एफ एक्स आ जाएगा सी एक्स के बराबर, है ना। रख के सारे चेक कर सकते हो कि सेटिस्फाई कर रहे हैं कि नहीं। तो यहाँ पे जैसे एफ एक्स निकालना है तो सी एक्स आ जाएगा, एफ वाई निकालना है तो सी इंटू वाई आ जाएगा, f of x plus y निकालना है तो क्या आ जाएगा, c of x plus y. ये सारी चीजें सेटिस्फाई करेंगे। अब इससे रिलेटेड प्रॉब्लम कैसे बनेंगे उस पार्ट में भी देखेंगे। पहले इन्हें तुम नोट डाउन वगैरह साथ में कुछ कर सकते हो। तो हमने क्या किया, या तो लॉगरिथम Function वाला मिलेगा, या तो तुम्हें Exponential Function के बारे में सोचना है, है ना। अगर ये स्टैंडर्ड टाइप के आ गया, कुछ डिफरेंट टाइप के आ गए, तब अपन सोचेंगे। वैसे नॉर्मली तुम देखोगे इसी वाले पार्ट में ही आता है ना, f of x into y, या तो फिर ये, या तो फिर वो इनवर्स की कैटेगरी में आ जाता है। जैसे मान लो sine inverse x plus sine inverse y, कभी कभी बड़े बड़े दिखे हुए हैं, मान लो f of x plus f of y करके लिखा हुआ है, फिर साइन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला लिखा हुआ है, या टैन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला लिखा हुआ है, या कॉस इनवर्स एक्स, ऐसा भी सोचने का अंदाज हो सकता है ना। तो डिफरेंट क्वेश्चंस में डिफरेंट डीलिंग होगी। जो नॉर्मली आते हैं वो यहाँ पे हमने चार पांच टाइप के लिख दिए हैं, जो लॉग वाले आते हैं या एक्सपोनेंशियल टाइप के आते हैं ये, है ना। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ये वाला पार्ट, ये पार्ट जो हो जाता है ना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कभी भी तुम्हें दिख गया f x into f of one by x, अगर कभी भी तुम्हें दिख गया f x into f of one by x is multiplied by f x plus f of one by x, उस केस में हमेशा जो Function आएगा एक Polynomial Function होगा। ध्यान रखना, हमेशा एक Polynomial Function आएगा जो कि एफ एक्स जो आ जाएगा वो आ जाएगा हमेशा प्लस माइनस ऑफ एक्स की पावर एन प्लस वन, है ना। यहाँ पे एन जो आएगा एक पॉजिटिव इंटीजर आएगा। ये तुम कब लगाओगे, जब भी तुम्हें दिखेगा f x into f of one by x, जब भी तुम्हें दिखेगा F x into f of one by x, अगर ये मल्टीप्लाई में लिखा हुआ है इज इक्वल टू अगर तुम्हें दिखता है f x plus f of one by x. अगर तुम्हारे पास कभी भी दिख गया कि f x into f of one by x की वैल्यू अगर f x plus f of one by x के बराबर आ रहा है तो एफ एक्स क्या लेंगे हमेशा प्लस माइनस ऑफ एक्स की पावर एन प्लस वन के बराबर, वेयर एन क्या होगा यहाँ पे एक पॉजिटिव इंटीजर होगा और ये Polynomial Function को सेटिस्फाई कर रहा होगा। तो इस चीज को जरूर नोट डाउन कर लिए, है ना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे मेन सवाल बन जाते हैं। तो मैं देखता हूं सवाल कैसे बनेंगे, मेनली अपने ट्विस्ट जो आएगा वो question की तरफ आएगा, है ना। अब जैसे मान लेते हैं ये एक पीवाईक्यू है, ये ये प्रीवियस ईयर question है jee एडवांस का, है ना, काफी इंपॉर्टेंट है ये पीवाईक्यू jee एडवांस है ये पीवाईक्यू। अब इसको कैसे अपन अटेंड करेंगे, काफी एक आसान है, तुम भी कर सकते हो, डोंट वरी, बहुत आसान होते हैं ये। क्या लिखा हुआ है, f x is equal to लिखा हुआ है फोर की पावर एक्स अपॉन फोर की पावर एक्स प्लस टू लिखा हुआ है, लिखा हुआ है फोर की पावर एक्स अपॉन फोर की पावर एक्स प्लस टू। फिर पूछ रहा है value f of one by forty, f of two by forty, f of thirty nine by forty, फिर एफ ऑफ वन बाई टू के बराबर minus f of one by two. तो जैसे जैसे यहां पे अगर तुम ध्यान से देखो ऐसे क्वेश्चंस के लिए अप्रोच क्या होगा तुम्हारे पास, सबसे पहला काम क्या होगा, जैसे यहाँ पे तुम देखो यहाँ पे लिखा हुआ है वन बाई फोर्टी लिखा हुआ है, लिखा हुआ है। लास्ट वाली वैल्यू देखो, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है थर्टी नाइन बाई फोर्टी लिखा हुआ है, लिखा हुआ है। हमेशा क्या होगा, फर्स्ट और लास्ट को एक बार ट्रैक करना क्या लिखा हुआ है, हमेशा क्या होगा फर्स्ट और लास्ट को चेक करना। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है वन अपॉइंट फोर्टी लिखा है, यहाँ पे थर्टी नाइन अपॉइंट फोर्टी लिखा हुआ है। दोनों का जब तुम सम निकालोगे one by forty plus thirty nine by forty का अगर तुम यहाँ पे सम निकालोगे, सम निकाल के देखो one by forty plus thirty nine by forty, जब तुम इनका सम निकालोगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी बाई फोर्टी आ जाएगा। तो ये वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। कभी हो सकता है टू आ जाए, कभी हो सकता है थ्री आ जाए, डिपेंड करेगा question की वैरायटी पे ये। जैसे कि तुम्हें दिख रहा है कि f x is equal to given है फोर की पावर एक्स अपॉन फोर की पावर एक्स प्लस टू लिखा हुआ है, ये question तुम्हें दिख रहा होगा। यहाँ पे वन लिखा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, वन माइनस एक्स निकाल लेंगे। अगर मान लो यहाँ पे सम करते तो टू आ जाता, तो टू माइनस एक्स निकालेंगे। क्यों? क्योंकि अगर मैं इसको वन बाई एक्स लेता हूं तो ये वन माइनस एक्स से लिखा हुआ है। अगर मैं टू बाई फोर्टी लेता हूं तो थर्टी एट बाई फोर्टी आ जाएगा। तो हमेशा ये वन माइनस एक्स के यूनिट में चल रहा है। तो इसीलिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एफ एक्स अगर गिवन है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे f of one minus x निकालूंगा। कैसे हमें पता चला वन माइनस एक्स, क्योंकि इनका सम मैं कर रहा हूं फर्स्ट और लास्ट का, तो मेरे पास वन आ रहा है। अगर फर्स्ट और लास्ट का सम करता और टू आता तो f of two minus x निकालता। अगर इनका सम करता थ्री आता तो क्या निकालते, थ्री माइनस एक्स। तो यहाँ पे कितना आ रहा है, f x plus f of one minus x आएगा। तो यहाँ पे आप सॉल्व करते तो फोर अपॉन क्या लिख लो, four upon one minus x आ गया। फिर ये कितना आ रहा है, four upon one minus x plus two के बराबर आ रहा है। इसके बाद तुम क्या करोगे, फोर की पावर एक्स से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दो ऊपर में। जब मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे फोर की पावर एक्स से ऊपर नीचे तो कितना आ जाएगा, फोर अपॉन ये आ जाएगा फोर प्लस टू इंटू फोर की पावर एक्स आ जाएगा।
अब यहां से टू कॉमन ले लो तो कितना आ जाएगा, जब टू कॉमन लोगे तो कितना आ जाएगा, टू डिवाइडेड बाई आ जाएगा ये फोर की पावर एक्स प्लस टू के बराबर। ये आ जाएगी इक्वेशन नंबर टू, ये आ जाएगी इक्वेशन नंबर वन। दोनों को एक बार जोड़ दो, है ना, कभी हो सकता है वन आ जाए, कभी हो सकता है टू आ जाए, डिपेंड करेगा सवाल की कैटेगरी में, है ना। तो यहाँ पे सॉल्व कर लो, देखो प्लस करोगे तो कितना आ जाएगा, f x plus f of one minus x, जब दोनों को जोड़ोगे तो आ जाएगा वन। बस दोनों को जोड़ दो, है ना, दोनों को जोड़ दो क्योंकि एलसीएम दोनों में सेम आने वाला है। यहाँ पे भी फोर फोर की पावर एक्स प्लस टू लिखा है, यहाँ पे भी फोर की पावर एक्स प्लस टू लिखा है। ऊपर में देखोगे तो फोर की पावर एक्स प्लस टू आ जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा तो वन आ जाएगा। तो that means हमें यह पता चल गया कि f x plus f of one minus x की वैल्यू वन आने वाली है। इसका मतलब ये होगा कि वन बाई फोर्टी और थर्टी नाइन बाई फोर्टी को जोड़ेंगे, जैसे यहाँ पे वन बाई फोर्टी को डालेंगे तो वन आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं। एफ ऑफ वन बाई, जैसे एक्स की वैल्यू वन बाई फोर्टी डालेंगे तो क्या आ जाएगा, f of one by forty plus thirty nine by forty की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन के बराबर आ जाएगी। इसी तरीके से देखोगे टू बाई थर्टी एट मतलब two by forty plus thirty eight by forty, वो भी वन आ जाएगा। ऐसे दो दो के पेयर मिला के वन आते जाएंगे। तो चालीस से कितने पेयर बनेंगे, बीस पेयर बनेंगे, बीस ही पेयर बनेगा ना, बट बीच में एक पेयर नहीं बन पाएगा। जैसे वन और थर्टी, टोटल है थर्टी नाइन, तो हमारे पास वैसे कितने बने रहे, चालीस को डिवाइड करेंगे, गुणा करेंगे, डिवाइड करेंगे टू से, तो कितना आता है, बीस पेयर आने चाहिए थे, बट यहाँ पे थर्टी नाइन तक लिखा हुआ है, तो एक बीच में बंदा बेचारा खाली बैठा है। टोटल इसमें पेयर बनेंगे बीस नहीं बन पाएंगे, कितने बनेंगे, उन्नीस बनेंगे। क्यों? क्योंकि भाई थर्टी नाइन तक लिखा हुआ है ना, जैसे मान लो फोर्टी बाई फोर्टी लिखा होता तो अपने पास, तब हमारे पास बीस पेयर बनते, बट यहाँ पे थर्टी नाइन तक दिया हुआ है, तो ऑड नंबर का फिगर है, इसलिए ना एक बीच में बच रहा होगा। कौन सा, ट्वेंटी बाई फोर्टी वाला, उसके साथ पेयर नहीं होगा, क्योंकि ट्वेंटी बाई फोर्टी का कोई पेयर नहीं है। वन और थर्टी नाइन का पेयर है, टू और थर्टी एट का पेयर है, थ्री और थर्टी सेवन का पेयर है, फोर और थर्टी सिक्स का पेयर है, सबका पेयर है, बट यहाँ पे ट्वेंटी बाई फोर्टी का पेयर नहीं है। तो थर्टी नाइन फोर्टी के साथ कितने पेयर बने, उन्नीस पेयर बने। तो ये आ जाएगा उन्नीस plus f of twenty by forty, मतलब एफ ऑफ हाफ आ गया, माइनस एफ ऑफ हाफ आ गया, तो ये और ये कैंसिल होने के बाद आंसर कितना आ जाएगा, नाइनटीन के बराबर। तो अगर कोई पूछे इसका फाइनल आंसर क्या है, तो वो क्या बोलोगे, नाइनटीन के बराबर इसका आंसर है, करेक्ट। तो हमेशा क्या होगा कि हमेशा क्या करना है, सबसे पहले देखना है क्वेश्चन क्या है, वन बाई फोर्टी लिखा है, अच्छा अच्छा, लास्ट वाला क्या लिखा है, वो दोनों का सम मिला के कभी वन आ जाएगा कभी टू आ जाएगा, क्वेश्चन से हमें पता चलेगा। अगर मान लो बोलता है कि वन आ गया ठीक है, टू आया तो टू माइनस एक्स निकाल देना यहाँ पे, हमेशा कुछ ना कुछ यहाँ पे बन जाएगा, या वन बन जाएगा या टू बन जाएगा। बन गया तो बस ऐड करके यहाँ पे रख देना, और बस उसके बाद फाइनली तुम क्लब कर करके, मान लो चालीस है सौ है, तो उस हिसाब से क्लब कर करके और आंसर तुम्हारे पास आ जाएगा। ये पीवाईक्यू jee एडवांस का था। इसी तरीके से एक पीवाईक्यू है, मतलब एक पीवाईक्यू और भी आए हुए हैं jee में, वो भी तुम अपने एंड से ट्राई कर लेना, ऐसा jee में इसमें भी सवाल आएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं ये वाले टाइप का सवाल, ये जो कि मैंने तुम्हें बताया था कि अगर f x into f o one by x कभी दिख गया, मैंने बताया था ना कभी भी अगर f x into f o one by x दिख गया और f x plus f of one by x के बराबर है, और ये हमेशा एक Polynomial Function आता है। जब भी अगर ऐसा यूनिट दिख गया, ऐसा कभी भी अगर इस टाइप का कभी भी तुम्हें दिख गया इस टाइप का, तो क्या करोगे, एफ एक्स जो लिखोगे, ये एफ एक्स जो एफ एक्स आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, प्लस माइनस ऑफ एक्स की पावर एन प्लस वन के बराबर। जब भी दिख गया कि भाई f x into f of one by x is equal to आ गया f x plus f of one by, सीधे ये लगाना है। अब तुम्हें हमेशा एक डेटा दिया होगा ताकि तुम एन की वैल्यू निकाल पाओ, और एन हमेशा क्या आएगा, एक पॉजिटिव इंटीजर टाइप का आएगा। जैसे कि यहाँ पे तुम्हें गिवन है एफ ऑफ थ्री की वैल्यू ट्वेंटी एट है, गिवन है ना, तो क्या करोगे, एफ ऑफ थ्री की वैल्यू निकालोगे तो कितनी आएगी, प्लस माइनस थ्री की पावर एन प्लस वन के बराबर। अब यहाँ पे क्या करोगे, ट्वेंटी एट यहाँ पे पुट करोगे। जब यहाँ पे ट्वेंटी एट पुट करोगे तो प्लस माइनस थ्री की पावर एन की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी ट्वेंटी सेवन आ जाएगी ना। तो ये ट्वेंटी सेवन नाइन माइनस से तो आ ही नहीं सकता है, माइनस से कैसे आएगा, इस साइड पॉजिटिव है तो पॉजिटिव से ही आंसर आएगा, तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री आ जाएगी, मिल गया। और पॉजिटिव वाला आंसर आएगा, या तो देखो आंसर एक ही आ सकता है, Function एक ही पॉसिबल है, दो Function थोड़ी नहीं आएंगे। या तो प्लस वाला उठाओगे या तो माइनस वाला उठाओगे, वो डिपेंड करेगा उसकी वैल्यू पे। अगर एफ ऑफ थ्री की वैल्यू कुछ निगेटिव होती है अभी तो निगेटिव वाला उठाते हैं, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव वाला उठाएंगे। तो अगर एफ एक्स कोई पूछे यहाँ पे एफ एक्स क्या है, कोई पूछे एफ एक्स क्या आने वाला है, तो तुम बोलोगे भाई एफ एक्स जो आने वाला है वो है एक्स क्यूब प्लस वन है। अब तुमसे चाहे एफ ऑफ टू पूछ ले, तुमसे चाहे पूछ ले एफ ऑफ फाइव पूछ ले, तुमसे चाहे पूछ ले एफ ऑफ एक लाख पूछ ले, सब कुछ तुम निकाल सकते हो। वैसे तो क्वेश्चन में तुमसे पूछे एफ ऑफ फोर पूछा है, तो क्या करोगे, एक्स की वैल्यू यहाँ पे फोर डाल दोगे, बस खत्म। तो एफ ऑफ फोर डालने के बाद कितना आ जाएगा, फोर क्यूब प्लस वन आ गया, तो सिक्सटी फोर प्लस वन कितने बराबर आता है, सिक्सटी फाइव के बराबर, और ये तुम्हारा आंसर आ गया। क्लियर है? तो तुम्हें समझ में आ रहा है क्या कर रहे हैं अपन। ऐसा यूनिट दिखा इस तरीके से लगाओगे। देखो फंक्शनल इक्वेशन में तो थोड़ा मिसलिनियस टाइप की कैटेगरी में आ जाते हैं, तो तुम्हें पता होना चाहिए कि इस कैटेगरी के लिए ये करना है, इस कैटेगरी के लिए हमें ये करना होगा, इस कैटेगरी के लिए ये लगना है, ठीक है। अब देखते हैं ये सवाल हो गया है ना। अब jee मेंस में दो हज़ार बाईस, ये सबकी रिकॉर्डिंग तुम्हें मिलेगी प्रॉपर, आराम से देखियो ये, है ना, क्योंकि रिकॉर्डेड फॉर्म में तो आराम से देखियो, बिल्कुल तेजी से भगाता नहीं, भगाने पे बड़ी दिक्कत हो जाएगी। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, दिखा तुम्हें फंक्शनल इक्वेशन दिखी, f of x plus y is equal to आ गया f x into f y के बराबर। jee मेंस में ट्वेंटी ट्वेंटी टू में आया था। यहाँ पे लिखा हुआ है summation of x is equal to one, फिर ये क्या लिखा हुआ है, f x is equal to two के बराबर। फिर उसके बाद लिखा हुआ है n is the set of all natural number लिखा हुआ है। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, f of four upon f of two की वैल्यू बतानी है, f of four divided by f of two. सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पे वन टू थ्री फोर सब डाल देते हैं, डाल दो। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, एफ ऑफ वन आ जाएगा प्लस एफ ऑफ टू आ जाएगा एंड सो ऑन टिल ये इन्फिनिटी तक आ जाएगा, इज इक्वल टू टू के बराबर। F of one plus f of two plus so on till infinity तक ये, है ना। अब इसके बाद तुम क्या कर सकते हो, क्या मैं एफ ऑफ टू यहाँ पे निकाल सकता हूँ? हाँ निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर x की वैल्यू वन रखते हैं और y की वैल्यू वन रखते हैं तो क्या आ जाएगा, एफ ऑफ टू आएगा कि नहीं, आएगा कि नहीं? तो अगर x की वैल्यू वन रखोगे y की वैल्यू वन रखोगे तो कितना आ जाएगा, एफ ऑफ टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, f of one into f of one, तो कितना आ जाएगा, एफ ऑफ वन का स्क्वायर आ जाएगा। अच्छा अच्छा, तो ये आ जाएगा एफ ऑफ वन का स्क्वायर।
और अगर मेरे को एफ ऑफ थ्री निकालना है तो कितना आ जाएगा, वन और टू डाल दो एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू वन डाल दो, वाई की वैल्यू टू डाल दो, तो कितना आ जाएगा, f of one into f of two आ जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा, एफ ऑफ वन का क्यूब आ जाएगा। अच्छा अच्छा, ये आ जाएगा एफ ऑफ वन का क्यूब आ जाएगा। देख रहे हो, एफ ऑफ फोर निकालना है तो अब तुम्हें पैटर्न पता चल रहा होगा, टू आ रहा है तो वन का स्क्वायर आ रहा है, थ्री आ रहा है तो क्यूब आ रहा है, फोर में क्या आ जाएगा, फोर। तो यहाँ पे सबको रख दो, जैसे ही तुम रखोगे इस वाले क्वेश्चन में तो कितना आ जाएगा, एफ ऑफ वन आ गया प्लस एफ ऑफ वन का स्क्वायर आ गया, उसके बाद सो ऑन टिल इंफिनिटी तक इज इक्वल टू टू के बराबर। यहाँ पे तुम्हें एक बेहतरीन लेवल में जीपी दिख रही है, जीपी जीपी यहाँ पे दिख रही होगी बेहतरीन लेवल में जीपी। जीपी क्या होती है, A upon one minus R. तो यहाँ पे लगा लो A upon one minus R, A upon one minus R is equal to two के बराबर। अब इसके बाद क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करके एफ ऑफ वन की वैल्यू निकाल लो। अगर तुमने एफ ऑफ वन निकाल लिया तो एफ ऑफ टू तो आराम से आ जाएगा और एफ ऑफ थ्री भी आ जाएगा आराम से। तो एफ ऑफ वन क्या आ जाएगा, यहाँ से सॉल्व करने के बाद एफ ऑफ वन की वैल्यू आएगी two minus two into f of one. यहाँ से एफ ऑफ वन की वैल्यू निकालोगे तो कितनी आ जाएगी, टू बाई थ्री के बराबर। अब अगर तुम्हें एफ ऑफ टू चाहिए या एफ ऑफ फोर चाहिए तो क्या करोगे, एफ ऑफ टू तुम्हें पता है कितना, एफ ऑफ वन का स्क्वायर आता है, एफ ऑफ फोर कितना आएगा, एफ ऑफ वन की पावर फोर। दोनों को यहाँ पे रख दो, जैसे यहाँ पे दोनों को रख दो, एफ ऑफ फोर की वैल्यू और एफ ऑफ टू की, तो ये कितना आ जाएगा, एफ ऑफ वन की पावर फोर आ जाएगा, आ जाएगा ना। और ये कितना आ जाएगा, एफ ऑफ वन का स्क्वायर आ जाएगा। तो बचेगा कितना, डिवाइड करने के बाद बचेगा कितना, डिवाइड करने के बाद बचेगा एफ ऑफ वन का स्क्वायर बचेगा। एफ ऑफ वन कितना है, two by three, two by three का स्क्वायर आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा आंसर, फोर बाई नाइन, है ना। आसान है, मतलब इसमें ऐसा नहीं, अगर तुम चाहो तो जैसे मान लो रख भी सकते हो, Exponential Function इसको सेटिस्फाई करेगा, ए की पावर के एक्स के बराबर, तो वहां से के की वैल्यू भी तुम निकाल सकते हो। बट अपना इजीली जब एफ एक्स से भी आ जा रहा है तो इसके तरीके वहां से भी तुम सॉल्व कर सकते हो, यहां से भी सॉल्व कर सकते हो, कोई दिक्कत का विषय है ही नहीं अपने पास, है ना। बस मेन है कि अपने पास सवाल बन जाना चाहिए, करेक्ट। तो एक बार इसको पैटर्न को देख लो, कभी भी ऐसे आए तो किस तरीके से अटेंड करोगे। मान लो अपन फंक्शनल इक्वेशन ध्यान ही नहीं है सर क्या आएगा, तो इस तरीके से भी प्रॉब्लम बन जाती है। ऐसा जरूरी नहीं कि उसी में उसी से ही बनेगा, तुम वैल्यूज को रख के वन टू थ्री फोर लगा के भी तुम ये सवाल को अटेंड कर सकते हो ये, ठीक है। अब ये सवाल तुम्हारे लिए छोड़ देते हैं, एक क्वेश्चन तुम भी करना, है ना। इसमें एफ ऑफ सेवन की वैल्यू निकालनी थी, तो ये तुम्हारा होमवर्क रहेगा, इस प्रॉब्लम को तुम अटेंड करना, ठीक है। तो ये तुम्हारा होमवर्क सा रहेगा, ठीक है। नंबरिंग तुम देख लेना, तो ये होमवर्क तुम्हारा रहेगा ये, तो तुम ये अपने एंड से तुम इसको एक बार सॉल्व कर लेना डेफिनेटली। अब जैसे मान लेते हैं सर ये तो चलो समझ में आ गया किस तरीके से जाना है फंक्शनल इक्वेशन की कैटेगरी में। तो अगर मान लेते हैं जैसे हमने पास आ गया एक बढ़िया सी एक एक इक्वेशन आ गई, है ना। अब हमसे पूछ रहा है एफ ऑफ टू निकालो, इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे अटेंड करेंगे। तो f x plus f of one minus x, वो तो तुम्हें समझ में आ गए होंगे क्या करना है ये। कभी f x plus f of one minus x आएगा, कभी f x into f of one by x is equal to आ गया f x plus minus x की पावर एन वाले आ गए। ऐसे टाइप के सवाल को कैसे अटेंड करेंगे। कभी इसमें पूछ लेता है डोमेन बताओ, है ना, कभी इसमें पूछेगा रेंज बताओ। तो ऐसे क्वेश्चंस को अटेंड करने के लिए, क्योंकि देखोगे इस टाइप के क्वेश्चन जेईई मेंस 2023 में भी ट्रैक हुए हैं, ये वाले टाइप के सवाल जो देखोगे JEE मेंस 2023 में भी ट्रैकिंग हुई है ये। तो ये क्या गिवन है, f x is equal to given है x cube plus x square into f dash one, फिर क्या लिखा हुआ है x times of f double dash two, फिर इसके बाद क्या लिखा हुआ है f times of triple dash three. अब सबसे पहला काम क्या होगा, सब में क्या करना है, जो भी यहाँ पे एफ डैश वन दिख रहा है, एफ डैश टू दिख रहा है या f dash double dash three दिख रहा है, इनको क्या करोगे, ए बी सी लिख दोगे। क्या लिखोगे, ए बी सी। और जैसे इसको क्या करो, ए लिख दो, इसको क्या करो, बी लिख दो, इसको क्या करो, सी लिख दो। ऐसे टाइप के सवाल के लिए हमेशा यही फिक्स पैटर्न होगा, एक को ए लिख देना, एक को बी लिख देना, एक को सी लिख देना, ऐसे टाइप के सवाल। तो ए को क्या बोलोगे, ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, एफ डैश वन के बराबर, ऐसे लिख देना यहाँ पे। फिर बी की वैल्यू क्या करोगे, बी की वैल्यू लिख देना एफ डबल डैश टू, आराम से देखो एफ डबल डैश टू लिख देना। फिर यहाँ पे सी की वैल्यू क्या करोगे, एफ ट्रिपल डैश थ्री आ जाएगा। क्लियर। तो ए बी सी यहाँ पे हमने रख दिया। अब इसके बाद तुम क्या करोगे, इसमें यहाँ पे रख दोगे, रख दो। तो एफ एक्स मेरे पास क्या आ गया, एफ एक्स क्या आ गया मेरे पास, एक्स क्यूब प्लस यहाँ पे कितना आ गया, ए एक्स का स्क्वायर आ गया, उसके बाद कितना आ जाएगा, बी एक्स प्लस सी के बराबर। देख लो सबसे पहले क्या किया हमने, एबीसी रख दिया, जो भी रखी थी, किसी को भी एबीसी तो मान सकते हो, उससे थोड़ी सी प्रॉब्लम थोड़ी सी इजी हो जाएगी अपने। अब बस हमारा टारगेट है एबीसी को निकालना, तो हमें क्या करना होगा, इसको डिफरेंशिएट करना होगा। ये एफ डबल डैश वन मतलब दो बार differentiation, f triple dash three मतलब तीन बार डिफरेंशिएशन, एफ डैश वन मतलब एक ही बार डिफरेंशिएशन। तो यहां से क्या करोगे, एफ डैश एक्स निकालोगे, निकालो एफ डैश एक्स, तो डिफरेंशिएट करेंगे तो एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन कितना आएगा, थ्री एक्स का स्क्वायर आएगा। ए एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना आएगा, टू ए एक्स आएगा। और बी एक्स का डिफरेंशिएशन कितना आएगा, बी के बराबर आएगा। इसके बाद फिर से हम फर्दर डिफरेंशिएशन करेंगे, करेंगे कि नहीं, फिर से हम फर्दर डिफरेंशिएशन करेंगे तो एफ डबल डैश एक्स कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा six x plus two a के बराबर। एक बार और डिफरेंशिएट करेंगे एफ ट्रिपल डैश एक्स, तो जब हम एफ ट्रिपल डैश एक्स निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स के बराबर। बहुत सही, ये सारे डिफरेंशिएशन हो चुके हैं। अब बस अपने को वैल्यूज निकालनी है एबीसी। देखो कितने आराम से तुम्हारे पास सी वैल्यू आ जाएगी। सी कैसे आ जाएगा, बस यहाँ पे तुम क्या करो, जैसे एफ ट्रिपल डैश थ्री तुम्हें गिवन है सी के बराबर, तो तुम क्या करोगे यहाँ पे थ्री डाल दोगे। जैसे ही थ्री डालोगे तो कितना आ जाएगा, एफ ट्रिपल डैश थ्री की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्स आ जाएगी। इसका मतलब सी की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स के बराबर। देखो तो सी की यहां से वैल्यू आ चुकी है सिक्स। अब हमें क्या करना है, एबीसी निकालना है, तो हमें वही वैल्यू डालनी है। जैसे यहाँ पे टू लिखा है तो टू डालना, वन लिखा है तो वन डालना। तो अगर एफ डबल डैश टू की वैल्यू जैसे हमें पता है कि यहाँ पे टू पता है कि बी के बराबर है, तो यहाँ पे टू पुट कर दो। जैसे ही टू पुट करोगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे ट्वेल्व प्लस टू ए के बराबर आ जाएगा। यहाँ पे टू पुट कर दो और एफ डबल डैश टू कितना है, बी के बराबर, तो ये कितना आ जाएगा, बी इज इक्वल टू आ जाएगा ट्वेल्व प्लस टू ए के बराबर। इसके बाद तुम क्या करोगे, यहाँ पे वन पुट करोगे ताकि ए आ जाए, तो ए इज इक्वल टू आ जाएगा एफ डैश वन, उस साइड में वन पुट करो, तो वन पुट करोगे तो कितना आ जाएगा, three plus two a plus b के बराबर। तो क्या हो जाएगा, दो इक्वेशन ही बन गई, ये इक्वेशन नंबर वन बन गई, ये इक्वेशन नंबर टू बन गई। यहां से क्या होगा, ए और बी की वैल्यू आ जाएगी, simultaneously linear equation and two variable solve करना होगा। तो सी की वैल्यू देख रहे हो, थोड़ा सा तामझाम है बट डेफिनेटली वैल्यू आ जाती है। तो ए इज इक्वल टू आ जाएगा, यहां से सॉल्व करोगे तो ए प्लस बी की वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री, एक से।
इस वाली इक्वेशन सॉल्व करो तो ए प्लस बी की वैल्यू माइनस थ्री आएगी। दूसरी वाली इक्वेशन से सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, b माइनस टू ए, तो b minus two a is equal to आ जाएगा तुम्हारे पास ट्वेल्व के बराबर। तो b minus two a is equal to twelve के बराबर। अब दोनों को क्या करो, सब्ट्रैक्शन में कर दो। तो सब्ट्रैक्शन करोगे तो कितना आ जाएगा, three a is equal to आ जाएगा माइनस फिफ्टीन, तो यहां से ए की वैल्यू आ जाएगी माइनस फाइव के बराबर। अगर ए की वैल्यू माइनस फाइव आ गई तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू के बराबर। तो देख सकते हो ए की वैल्यू भी आ चुकी है, बी की वैल्यू भी आ चुकी है और सी की वैल्यू भी आ चुकी है। एबीसी की वैल्यू आने के बाद क्या करेंगे, बस यहाँ पे पुट कर देंगे। हमेशा वही वैल्यू डालना जो तुमने एबीसी लिया है, ऐसे कोई भी वैल्यू रैंडमली मत डाल देना। जैसे मान लो मैंने थ्री था तो यहाँ पे थ्री पुट किया था, टू था तो टू पुट किया था, वन था तो वन पुट किया था, है ना। तो एफ डैश वन निकालना है तो हम लोग यहीं पे पुट करेंगे, एफ डबल डैश टू निकालना है तो बी पुट करेंगे, एफ डबल डैश थ्री निकालना है तो सी निकालेंगे। तो जब एबीसी आ गया उसके बाद तो बहुत आसान है। अब जैसे मान लो एफ ऑफ टू पूछता है या एफ ऑफ थ्री पूछता है या एफ ऑफ फोर पूछता है या डोमेन पूछता है, जो भी पूछता है तुमसे, तो तुम आराम से निकाल सकते हो। ऐसे टाइप के क्वेश्चन अभी jee मेंस में 2023 में भी आए थे। मैं एक बार निकाल के दिखा देता हूँ फाइनल वैल्यू क्या है अपने पास। तो जो एफ एक्स आ रहा है अपने पास वो क्या है अपने पास, एक्स का क्यूब, यहाँ पे लिखा था एक्स का क्यूब प्लस यहाँ पे आ जाएगा ए एक्स का स्क्वायर आएगा, है ना। उसके बाद कितना आएगा, बी एक्स प्लस सी के बराबर। तो सी की वैल्यू अपन ने निकाली थी सिक्स, जो भी वैल्यूज है वहां पे बस सब पुट कर देना। यहाँ पे आ जाएगा x cube minus of five x का स्क्वायर, ए की वैल्यू थी अपने पास माइनस फाइव और बी की वैल्यू अपने पास टू और सी की वैल्यू है सिक्स के बराबर, है ना। ए की वैल्यू माइनस फाइव, बी की value is two and C की वैल्यू सिक्स, यस, है ना। बस वो कैलकुलेशन मिस्टेक ना, इसलिए वापस मैं देख रहा था। तो यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स प्लस सिक्स। अब तुमसे चाहे एफ ऑफ वन पूछता है, एफ ऑफ टू पूछता है, ईजिली तुम निकाल सकते हो, क्योंकि यहाँ पे पूछा रहा है एफ ऑफ टू, तो एक्स की वैल्यू क्या करोगे तुम, यहाँ पे टू पुट करोगे। जैसे ही टू पुट करोगे तो कितना आ जाएगा, two cube minus five times of two का square plus two into two plus six के बराबर। तो ये कितना आ गया, eight minus five into four twenty आ चुका है, प्लस फोर प्लस सिक्स के बराबर, मतलब एट माइनस टेन आ गया which is equal to minus two के बराबर। That's it. अब तुमसे चाहे एफ ऑफ टू पूछता है, मैंने कहा ना एफ ऑफ टू पूछता है, एफ ऑफ वन पूछता है, एफ ऑफ थ्री। मेन टास्क था एफ ट्रिपल डैश वाला निकालना और एफ डबल डैश वाला निकालना और एफ ट्रिपल डैश वाला, है ना। अगर इस टाइप का सवाल दिखा तो, क्योंकि jee मेंस में 2023 में ये कैटेगरी आती है। तो मैंने कहा ना कि हमेशा जो होगा कि ऐसा नहीं कि फंक्शनल इक्वेशन हम लिखेंगे जैसे f x is equal to a की पावर एक्स लिखेंगे या एल एन एक्स लिखेंगे तभी सॉल्व होगा। वो वैल्यूज डाल के भी देखो, इसके पहले वाला सवाल हमने बता दिया। मेनली क्वेश्चन देखो इसमें कौन से आते हैं, जो f x plus f of minus x वाले बताए ना तुम्हें, उस टाइप के पैटर्न के तुम देखोगे jee मेंस में अभी रिसेंटली दो तीन सवाल ऐसे आए हैं, तो उनको आज जाके बना लेना वो वाले सवाल, जितने भी सवाल आए हैं खास करके अभी जो रिसेंटली जो ट्रेंडिंग वाले दो तीन साल के सवाल है, उनको ट्रेंडिंग वाले सवाल को सबको निपटा लेना। मैंने एक बता दिया तो मैं इसी पैटर्न पे चलना है, पहले अपन को पकड़ना है, उन दोनों का सम करके करना है। टू आ रहा है, हाँ ऐड कर लो, हमेशा क्या हो जाएगा वो क्लब हो जाएंगे, है ना। एक टाइप का पैटर्न ये हो गया।
अगर f x into f of one by x वाला आया, कभी हो सकता है आ जाए, अभी इस टाइप का आया नहीं है बट आ सकता है ना, तो अगर आया तो Polynomial Function क्या होगी, f x is equal to plus minus x की पावर एन प्लस वन। ये कैटेगरी थोड़ी सी डिफरेंट हो जाती है, बट देखो कि टेस्ट वगैरह में हमेशा इस टाइप के question आते रहते हैं। बाकी अगर ये वाली कैटेगरी आई तो ये भी वाली कैटेगरी बता दी, अगर jee मेंस में इस टाइप का कैटेगरी आया है ना, तो इन्हीं तीन चार पैटर्न में तुम्हारे पास फंक्शनल इक्वेशन के सवाल आते हैं। अब क्या करना, तो इन सबको क्या करना, तो बढ़िया से जितने भी ये ये कैटेगरी बताई खास करके फंक्शनल इक्वेशन वाली, इन सभी को जो है कंप्लीट कर लेना है ना। फंक्शनल इक्वेशन के ये तुम्हें मिलेंगे कभी कभी f x plus f y is equal to f x plus f y देखेगा, कभी f x plus f y is equal to f x into f y देखेगा। इनमें घबराने की जरूरत नहीं है, बस तुम्हें बनाते जाना है, मेहनत करते जाना है, ठीक है। इसके बाद अपने पास ग्राफ ट्रांसफॉर्मेशन है, वो भी चैप्टर पढ़ेंगे धमाकेदार, है ना। हेलो एवरीवन, तो हम लोग ना ऑलरेडी डिस्कस कर लिए कि Relation क्या होता है, उसमें Types Of Relation हमने डिस्कस कर लिया था, डोमेन रेंज टाइप ऑफ जो अपने जो है कितने टाइप से Function होते हैं, कैसे अपन रेंज निकालते हैं, क्लासिफिकेशन अपना हो गया, फंक्शनल इक्वेशन के बारे में बता दिया कि डिफरेंट टाइप्स की जो इक्वेशंस होती है उसको कैसे डील किया जाता है। जैसे इस सवाल के लिए इस तरीके से जाओगे, जैसे मैंने बताया था कि f x into f of one by x is equal to f x plus f of one by x आया तो उसके लिए कैसे सॉल्व करोगे, या f of x plus y is equal to f x plus f y आ गया उसके लिए कैसे सॉल्व करोगे। हर एक के लिए मैंने फंक्शनल इक्वेशन दे दी है, बस जैसे question देखे तुरंत लगा दिए, बस खत्म, इसमें कुछ करना नहीं है। अब मेनली आ जाता है ना ग्राफ ट्रांसफॉर्मेशन, ये थोड़ा सा एक डिफरेंट टाइप का हो जाता है ग्राफ ट्रांसफॉर्मेशन। कि कोई भी ग्राफ है, मान लो उसको ट्रांसफॉर्म किया गया, जैसे हमें मान लो साइन एक्स का ग्राफ है, मेरे को sine two x plus three का ग्राफ बनाना है, या मेरे को साइन टू एक्स का ग्राफ बनाना है, या मेरे को टू साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, या मेरे को जैसे मान लो मॉड एक्स का ग्राफ है, मेरे को बनाना है mod of x plus one का ग्राफ कैसे आएगा, या मेरे को mod of x minus one का ग्राफ कैसे आएगा, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का ग्राफ है तो fractional part of x plus one का ग्राफ कैसे आएगा, fractional part of x plus one का ग्राफ कैसे आएगा। ये डिफरेंट टाइप्स के जो ग्राफ होते हैं ना, उन सारे ग्राफ्स को अपन देख रहे होंगे, खास करके शिफ्टिंग वाले। ट्रांसफॉर्मेशन से तुम्हें दिख रहा होगा शिफ्टिंग होती है, तो एक एक करके देखेंगे क्या क्या ट्रांसफॉर्मेशन होता है। बहुत ध्यान से देखियो, बहुत काम का पार्ट है ये, खास करके तुम आगे के चैप्टर्स में बहुत यूज होने वाला है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं f x is transformed, f x is transformed from f x plus minus a के बराबर। अगर एफ एक्स का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ f x plus minus a, तब हम क्या करेंगे? जैसे कि मान लो अगर y is equal to sine x दिया हुआ है, y is equal to sine x दिया हुआ है, और मेरे को ग्राफ बनाना है y is equal to two plus sine x का ग्राफ बनाना है, या फिर y is equal to अपने को बनाना है minus one plus sine x का ग्राफ बनाना है, तो ऐसे टाइप के ग्राफ को कैसे बनाएंगे? मतलब एक हमें ना स्टैंडर्ड ग्राफ आना चाहिए, जैसे साइन एक्स का ग्राफ आना चाहिए, मेरे को जी आई ऑफ एक्स का ग्राफ आना चाहिए, फ्रैक्शनल पार्ट एक्स का ग्राफ आना चाहिए, तभी अपन शिफ्टिंग वगैरह कर पाएंगे। बेसिक ग्राफ आना चाहिए तभी अपन शिफ्टिंग लगा पाएंगे ना। तो इसमें मेनली अपना ट्रांसफॉर्मेशन प्लस शिफ्टिंग कर रहे हैं। तो अगर एफ एक्स प्लस ए आया अगर एफ एक्स प्लस ए आया तो हमें क्या करना है, अपवर्ड शिफ्टिंग करनी है। क्या बोले, अगर एफ एक्स प्लस ए हो गया, y is equal to f x plus a आ गया, जैसे यहाँ पे टू प्लस साइन एक्स आ गया, तो क्या होगा, जैसा भी ग्राफ है उसमें अपवर्ड शिफ्टिंग आ जाएगी, ऊपर की तरफ ग्राफ चला जाएगा। अगर minus one plus sine x आया, minus one plus sine x, तो नीचे की तरफ डाउनवर्ड्स आ जाएगा। तो अगर इसका मतलब हो गया कि y is equal to आ गया f x plus a, f x plus a, तो ये क्या आ जाएगा, अपवर्ड्स, अपवर्ड्स, क्या बोले, अपवर्ड शिफ्टिंग होगी टूवर्ड्स ए, तो ये अपवर्ड शिफ्टिंग होगी। ये वाला क्या होगा, डाउनवर्ड शिफ्टिंग होगा। कौन सा, अगर एफ वर्स माइनस ए के बराबर आया तो ये डाउनवर्ड शिफ्टिंग हो जाएगी। तो एफ एक्स प्लस ए आया तो upwards, f x minus a आया तो डाउनवर्ड्स। इस तरीके से ध्यान रखोगे, प्लस आया तो ऊपर, माइनस आया तो ये। जैसे f y is equal to e की पावर एक्स का तुम्हें ग्राफ पता है, अगर मेरे को बनाना है ई की पावर एक्स प्लस टू, तो ऊपर की तरफ ग्राफ आ जाएगा। कैसे, ऊपर की तरफ। जैसे बाई चांस हमें ना स्टैंडर्ड ग्राफ पता होना चाहिए बच्चे, अगर हमें स्टैंडर्ड ही नहीं पता होगा फिर अपन इस सवाल को नहीं बना पाएंगे, मतलब इसको हम ट्रांसफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो अगर जैसे मान लेते हैं y is equal to graph बनाना है, हमें e की पावर x प्लस टू का ग्राफ बनाना है, तो हमें ना e की पावर x का ग्राफ हमें पता है कि e की पावर x का जो ग्राफ आता है वो कुछ इस तरीके से आता है। ये e की पावर x का ग्राफ है, है ना, एक्सपोनेंशियल ग्राफ है। एक्सपोनेंशियल ग्राफ हमेशा इंक्रीजिंग टाइप का आएगा अगर a की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो। ये a की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो क्या हो जाएगा, जैसे ये वाला पॉइंट अपन को निकालना है तो क्या करोगे, x की वैल्यू जीरो डालोगे तो कितना आ जाएगा, वन कॉमा जीरो आ जाएगा, है ना। तो ये क्या होगा, टू यूनिट से शिफ्ट हो जाएगा, सॉरी ये जीरो कॉमा वन आ जाएगा, क्योंकि x की वैल्यू जैसे y इक्वल टू ई की पावर x का ग्राफ है, ये ये किसका ग्राफ है, y is equal to e की पावर x का ग्राफ है। तो अगर x की वैल्यू जीरो रखोगे तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी, है ना। तो क्या होगा, यहाँ पे टू यूनिट से ये शिफ्ट हो जाएगा, टू यूनिट से ये टू यूनिट से यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि जब तुम x की वैल्यू जीरो रखोगे तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री आ जाएगी बस। तो यहाँ पे थोड़ी शिफ्टिंग लग जाएगी, तो ये अपवर्ड्स की तरफ ये शिफ्ट हो जाएगा, ये अपवर्ड्स की तरफ तुम्हारा शिफ्ट हो जाएगा, तो ये ग्राफ आ जाएगा। ये अगर ग्राफ बनाना है, अगर माइनस वाला होगा तो डाउनवर्ड्स की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। तो किसी का भी ग्राफ बनाना है, जैसे मान लो y is equal to mod x plus two का ग्राफ बनाना है, या y is equal to mod x minus two का ग्राफ बनाना है, है ना। जैसे मान लेते तुम्हें ये ग्राफ बनाना है, y is equal to लिखा हुआ है मॉड x प्लस फाइव का ग्राफ बनाना है, तो अगर प्लस फाइव लिखा है तो ये अपवर्ड्स की तरफ जाएगा। बट हाँ, स्टैंडर्ड कर्व आने चाहिए तुम्हें, स्टैंडर्ड मतलब जैसे मॉड एक्स का ग्राफ आना चाहिए तभी अपन बना पाएंगे, वरना अपन वो शिफ्टिंग ही नहीं कर पाएंगे। तो जैसे मान लो y is equal to mod x का ग्राफ पता होगा तो ये कुछ इस तरीके से अपने पास y is equal to mod x का ग्राफ आता है। और अगर अपने को जैसे मान लो बनाना है कि y is equal to mod x plus five का, तो ये अपवर्ड्स की तरफ शिफ्टिंग हो जाएगी, तो ये अपवर्ड्स फाइव यूनिट्स का शिफ्ट हो जाएगा, तो ये we type का शेप आ जाएगा जिसमें कि ये हमारा क्या होगा, ये फाइव यूनिट से मॉड एक्स की शिफ्टिंग हो गई, तो ये हमारा मॉड एक्स का फाइव यूनिट से शिफ्टिंग आ गया, तो ये फाइव यूनिट का शिफ्टिंग आ जाएगा। ये है y is equal to mod x का ग्राफ है, ये है y is equal to mod x plus five.
अगर मॉड एक्स माइनस फाइव का ग्राफ चाहिए होगा तो क्या हो जाएगा, डाउनवर्ड्स की तरफ शिफ्टिंग हो जाएगी, तो ये डाउनवर्ड्स की तरफ शिफ्टिंग हो जाएगा, तो ये इस तरीके से ग्राफ आ जाएगा, है ना। तो ये आ जाएगा y is equal to, मान ले मॉड एक्स माइनस फाइव का ग्राफ है तो ये फाइव यूनिट नीचे शिफ्ट हो जाएगा, ये फाइव यूनिट्स ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो प्लस से ध्यान रखना ऊपर जाता है, माइनस से ध्यान रखना ये आता है। अगर एफ एक्स प्लस ए करते हो, ध्यान रखना एफ एक्स प्लस ए, तो एफ एक्स प्लस ए होगा तो ऊपर, एफ एक्स माइनस ए होगा तो ये नीचे ही है, है ना। रेंज वगैरह भी बदलाव हो जाता है। जैसे मान लो y is equal to sine x है तो इसकी रेंज आती है minus one to one, y is equal to two plus sine x की रेंज निकालोगे तो वो कितनी आ जाएगी, वन से थ्री आ जाएगी। तो रेंज में तो बदलाव आएगा ही ना, अगर तुम ऊपर करोगे तो रेंज में बराबर आएगा, ये सभी के रेंज में बदलाव आएगा ऊपर में। ग्राफ को बस ये शिफ्ट किया गया ऐसे करके उठा के पटक दिया गया ऊपर या तो नीचे, या ऊपर या नीचे अपन को पटक देना है। तो अपवर्ड्स और डाउनवर्ड्स होगा कब, F x plus minus A होगा। ऐसी हर एक का यूनिट देखेंगे। आई थिंक ये वाला पार्ट तुम्हें क्लियर होना चाहिए। घर जाके ग्राफ बनाना आज, ई की पावर जैसे मान लो टू प्लस कॉस एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, minus two plus sine x का ग्राफ कैसे आएगा, सोचना इसके बारे में, विचार करना, डेफिनेटली तुम्हें काफी इंटरेस्टिंग लग रहा होगा। तो ये प्लस माइनस वाला अपन ने देख लिया। अब आता है next, f x is transform from f x plus minus a. जैसे f x is transform from, हमने ये देख लिया कि f x plus minus a, अब ट्रांसफॉर्म करना है। अगर f x is transform from f x minus a और एफ एक्स प्लस ए, अगर हमें ऐसे ट्रांसफॉर्म करना है, एफ एक्स को ट्रांसफॉर्म किया गया f of x minus a और अगर एफ एक्स को ट्रांसफॉर्म किया गया f x plus a, f x plus a. अगर एफ एक्स माइनस ए होगा, अगर एफ एक्स माइनस ए होगा तब इस केस में तुम्हारे पास क्या करना है, राइट साइड शिफ्ट करना है, है ना। यहाँ पे देख लो कर्व को y is equal to f x था, अगर हमने y is equal to f of x minus a shift करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, राइट साइड शिफ्ट करना है। किस साइड, राइट साइड शिफ्ट करना है। अगर एफ एक्स प्लस ए निकालना है तो ये कितना आ जाएगा, लेफ्ट साइड शिफ्ट करना है। किस साइड, लेफ्ट साइड। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल जैसे सोचना है अपने को, जैसे मान लो लिखा हुआ है mod of x minus five का ग्राफ बनाना है, मॉड एक्स का मेरे पास ग्राफ है, अगर mod of x minus five का ग्राफ बनाना है तो क्या हो जाएगा, ये ये शिफ्ट हो जाएगा। किस साइड में, फाइव यूनिट ये राइट शिफ्ट हो जाएगा। किस साइड में, राइट साइड में ये शिफ्ट हो जाएगा। Mod of x minus five लिखा है, अगर यहां पे लिखा हुआ mod of x plus one लिखा हो तो ये क्या आ जाएगा, लेफ्ट साइड में ये शिफ्ट हो जाएगा। किस साइड में, लेफ्ट साइड में, तो यहां पे लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। Mod of x plus one है तो वन यूनिट से पीछे खिसक जाएगा लेफ्ट में, mod of x minus five है तो ये राइट साइड में शिफ्ट होगा। तो mod of x plus a है, plus a, mod x plus a, mod x plus four है ऊपर, मॉड एक्स माइनस ए है नीचे।
मॉड ऑफ एक्स से mod of x minus a की तरफ गए राइट, मॉड ऑफ एक्स से mod of x plus a गए लेफ्ट। तो लेफ्ट राइट अप डाउन कब होना है ये लिख लेना, लेफ्ट राइट अप डाउन, है ना। अब आते हैं इसके सवाल कैसे बनाओगे। जैसे मान लो एक तो तुम्हें करके दिखाते हैं, तुम किसी का भी यहाँ पे ग्राफ बना सकते हो ना। जैसे मान लो ई की पावर एक्स माइनस टू का ग्राफ बनाना है, ई की पावर एक्स प्लस टू का ग्राफ बनाना है, ये सारे ग्राफ बन जाएंगे, है ना। जितने भी तुम्हारे ग्राफ होते हैं सब बन जाएंगे। तो जैसे मान लो अपन को बनाना है y is equal to mod of x minus five का, तो y equal to mod of x minus five का अपन को ग्राफ बनाना है, तो किस तरीके से आएगा, ये कुछ इस तरीके से आएगा, है ना। ये आ जाएगा, ये हो गया और इसके बाद ये हो गया, है ना। तो ये फाइव यूनिट से अपना शिफ्ट हो जाएगा, फाइव यूनिट्स। ये कौन सा ग्राफ है, ये किसका ग्राफ है, जैसे यहाँ पे अपना क्या आ जाएगा ग्राफ, फाइव कॉमा जीरो आ जाएगा, तो ये ग्राफ किसका आ जाएगा, y is equal to mod of x minus five. और अगर अपने को mod of x plus five का ग्राफ चाहिए तो वो कुछ इस तरीके से आ जाएगा, यहाँ से एक वी शेप का आ जाएगा। तो मान लो यहाँ पे माइनस टू कॉमा जीरो है, ये कितना आ जाएगा, mod of x plus two का ग्राफ है। ये mod of x plus two का ग्राफ है और ये क्या है, mod of x minus five. इसी तरीके से क्या करना, तुम घर पे बैठ के आराम से ट्राई करना। तो मैं लिख देता हूँ क्या क्या तुम ट्राई करना, क्या क्या तुम ट्राई कर सकते हो, कौन से यूनिट को ट्राई कर सकते हो। तो पहले तुम इसको ट्राई कर सकते हो, पहले इनको ट्राई कर लिया, पहले इसको ट्राई कर लिया, y is equal to लिखा हुआ है, जैसे मान लो e की पावर x प्लस फाइव का तुम्हें ग्राफ है, इसको ट्राई करके देखें, है ना। सेकंड, जैसे मान लो ये लिखा हुआ है y is equal to लिखा हुआ है, ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर x माइनस फाइव लिखा हुआ है, तो इनके ग्राफ को कैसे बनाओगे, ये सब इसी यूनिट से बनेंगे, ये सब जो बनेंगे ना जितने ही अभी हमने पढ़े उसी यूनिट से बनेंगे ये। थर्ड, ऐसे बना के देखोगे, सारे ग्राफ बना के देखना यहाँ पे, है ना। साइन के अंदर लिखा हुआ है x माइनस फाइव लिखा हुआ है, तो हम किस x माइनस पाई लिखा हुआ है तो कैसे अपन ग्राफ बनाएंगे। साइन के अंदर x माइनस पाई तो हमारे पास क्या होगा, तो ये पाई यूनिट से अपने पास शिफ्ट हो जाएगा, है ना, पाई यूनिट से। यहाँ पे क्या होगा, ये फाइव यूनिट से शिफ्ट हो जाएगा। ये क्या होगा, ये माइनस फाइव यूनिट से इस साइड में आ जाएगा, ये लेफ्ट साइड में जाएगा, ये राइट साइड में जाएगा, ये राइट साइड में जाएगा। तो इन तीनों के ग्राफ को तुम घर पे बैठ के बनाते रहना, कुछ भी तुम बना सकते हो जो तुम्हें अच्छा लगता है, बस शिफ्टिंग करके देख लेना। जितना मैक्सिमम शिफ्टिंग करोगे उतना तुम्हें ध्यान आते जाएगा, जितने ज्यादा तुम क्वेश्चन बनाते जाओगे बनाते जाओगे अपने आप तुम्हें ध्यान हो जाएगा। अच्छा राइट साइड में चलना है, अच्छा लेफ्ट साइड में चलना है, ऊपर जाना है, नीचे जाना है, चार ही काम करने हैं, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट। ये अभी और भी चीजें हैं, ऊपर नीचे तो नहीं, बहुत सारी चीजें, जैसे मान लो Modulus Function हो गया तब हम क्या करेंगे, तो f x is transform from f of a x. अगर एफ एक्स को ट्रांसफॉर्म किया गया एफ ऑफ ए एक्स तब क्या आ जाएगा, अगर ए की वैल्यू वन से ज्यादा है, जैसे मान लो साइन एक्स का मेरे पास ग्राफ है और मेरे को बनाना है साइन टू एक्स का ग्राफ, इसका अगर मेरे पास साइन एक्स का ग्राफ है, मेरे को बनाना है साइन टू एक्स का ग्राफ, अगर ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तब क्या हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा ग्राफ। श्रिंक, श्रिंक मतलब समझते हो, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, दब जाएगा, श्रिंक। और अगर एफ एक्स की वैल्यू जैसे लिखा हुआ है साइन एक्स बाई टू का ग्राफ बनाना है तब क्या हो जाएगा अपने पास, एक्सपांड, खुल जाएगा, खुल जाएगा, तब ये स्ट्रेस हो जाएगा और एक्सपांड हो जाएगा उस केस में, है ना। तो अगर मान लेते हैं अपने पास एफ ऑफ टू एक्स का बनाना है तो अपने पास क्या आ जाएगा, श्रिंक हो जाएगा। F of x by two का बनाना है तो क्या हो जाएगा, एक्सपांड हो जाएगा।
जैसे कि मान लो ये ग्राफिकली तुम्हें दिख रहा होगा, यहाँ पे ये फोटो में तुम्हें दिख रहा होगा, यहाँ पे जैसे तुम्हें दिख रहा होगा ये y is equal to f x का ग्राफ है। देखो ये y is equal to f x का ग्राफ है। अब अगर मान लो तुम्हें बनाना है y is equal to x by two का, देखो यहाँ पे खुल गया, ये ये खुल गया, ये मोटा हो गया, ये मोटा आदमी हो गया ये। अब ये क्या होगा, ये पतला आदमी हो गया, देखो यहाँ पे पतला आदमी, ये बेचारा दब गया, ये बेचारा फैल गया, देखो है ना, ये नॉर्मल इंसान है, ये नॉर्मल इंसान, ये है नॉर्मल, है ना, नॉर्मल, और ये है थोड़ा सा खुल गया ये, और ये क्या होगा, थोड़ा सा पतला सा हो गया ये, है ना। तो जो पतला हो गया, जो श्रिंक हो गया अपने पास, श्रिंक, तो श्रिंक हो गया तो क्या हो जाएगा अपने पास, ए की वैल्यू ज्यादा होगी, ग्रेटर देन वन होगी। और अगर कंप्रेस हो गया, जैसे मान लो बड़ा हो गया, एक्सपांड हो गया, एक्सपांड हो गया तो उस केस में क्या आ जाएगा, वो वैल्यू ए की वैल्यू कम आ रही होगी, वन से कम आ रही होगी, तो वन से कम है, जैसे एक्स बाई टू है, यहाँ पे टू एक्स है, समझ में आ रहा है। जैसे मान लो साइन एक्स से साइन टू एक्स में ग्राफ बनाओगे, इसमें अगर साइन एक्स से साइन टू एक्स में ग्राफ बनाओगे तो क्या चेंज आएगा, कंप्रेस हो जाएगा, कंप्रेस, इस केस में हो जाएगा कंप्रेस या श्रिंक कह सकते हो, तो कंप्रेस हो जाएगा इस ग्राफ में। और अगर साइन एक्स से साइन एक्स बाई टू में ग्राफ बनाओगे तो क्या हो जाएगा, एक्सपांड, तो ये आ जाएगा उस केस में एक्सपांड हो जाएगा, खुल जाएगा और ज्यादा हो जाएगा, बड़ा बन जाएगा उस केस में, करेक्ट। जैसे कि मान लो साइन एक्स का ग्राफ बना के दिखाते हैं, ये तो नॉर्मली तुम्हें समझ में आ गया कि कंप्रेस करते हैं, एक्सपांड करते हैं, अगर एफ एक्स से एफ ऑफ ए एक्स आ गया या एफ एक्स से आ जाएगा f of a x by two आ जाएगा, है ना। तो अब देखते हैं, जैसे मान लो कि अपने पास आ गया कि साइन एक्स के केस में एक बार एक एग्जाम्पल के थ्रू देखेंगे तो थोड़ा सा और क्लैरिटी बनेगी। जैसे मान लेते हैं एफ एक्स तुम्हें गिवन है साइन एक्स और तुम्हें बनाना है साइन एक्स बाई टू, या फिर जो हो गया अपने पास साइन एक्स बाई टू का कर्व बनाना है या साइन ऑफ टू एक्स का कर्व बनाना है, तब कैसे बनाओगे। जैसे कि मान लो ये ग्राफ है और ये ग्राफ है, ठीक है, तो यहाँ पे अपने को किसका बनाना है, sine sine x by two का, तो ये साइन एक्स का ग्राफ है, ये ये किसका ग्राफ है, साइन एक्स का। और अगर मेरे को बनाना है साइन टू एक्स का ग्राफ, साइन टू एक्स का, तो ये हो गया अपने पास y is equal to sine x का, ठीक है, ठीक है, साइन एक्स का ग्राफ है। अगर अपने को जैसे मान लो बनाना था तो साइन एक्स बाई टू का, तो एक्स बाई टू के केस में जो यहाँ पे है ना ये पूरा एक्सपांड हो जाता है, ये चीज ऐसे करके बन जाती है, यहाँ पे आता और फिर इस तरीके से जाता है ये, समझ रहे हो, तो ये एक्सपांड हो जाता, उस केस में यहाँ पे आ जाएगा साइन एक्स बाई टू का ग्राफ है। यही चीज अगर मान लो तुम्हें साइन एक्स टू एक्स का बनाते तब वो श्रिंक हो जाता है, श्रिंक होके ये जो चीज है वो ऐसे करके बन जाती, यहाँ पे बन जाता, ये श्रिंक हो गया तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये साइन ऑफ ये वैल्यू आ जाएगी टू एक्स के बराबर, तो ये साइन टू एक्स आ गया, क्योंकि जो वैल्यू जैसे पाई बाई टू पे आ रही थी वो यहाँ पे कितनी आ जाएगी, पाई बाई फोर पे आएगी, और यहाँ पे कितने आएगी, पाई में आएगी, तो इसलिए वहां पे दिक्कत है ये, है ना। तो ये श्रिंक होते हुए तुम्हें दिख रहा होगा, ये एक्सपांड होते हुए तुम्हें दिख रहा होगा, करेक्ट। इसी तरीके से तुम जैसे मान लो ई की पावर टू एक्स का ग्राफ बनाना है, या ई की पावर एक्स का तुम्हें ग्राफ बनाना है, या ई की पावर एक्स बाई टू का ग्राफ बनाना है, ये सारे तुम ग्राफ बना सकते हो। फ्रैक्शनल पार्ट टू एक्स का ग्राफ बनाना है, fractional part of x by two, इनको ट्राई करना है। जैसे मान लो y is equal to fractional part two x का कैसे हम ग्राफ बनाएंगे, फिर उसके बाद जैसे मान लो greatest integer x by three का कैसे ग्राफ बनेगा, है ना, ये सारे यूनिट का तुम्हें इसी तरीके से बनेगा। Greatest integer x by three कैसे आएगा, fractional part of two x कैसे आएगा, और उसके बाद जैसे मान लो हो गया ई की पावर टू एक्स कैसे बनेगा, ये सारे ग्राफ जितने भी मान लो एफ ऑफ एक्स को अगर एफ ऑफ ए एक्स से हमने ट्रांसफॉर्म किया तो क्या आ जाएगा, ए एक्स में अगर ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो कंप्रेस हो जाएगा, और अगर हम कम कर देंगे जीरो से ए तक की वैल्यूज रखेंगे, वन रखेंगे, तब हमारे पास क्या हो जाएगा, एक्सपांड हो जाएगा। तो एक्सपांड अपन ने कर दिया, ठीक है। तो ये आई थिंक एक्सपांशन और कंप्रेशन तुम्हें क्लियर होंगे। अब आता है जैसे मान लो एफ ऑफ एक्स को अगर हमने ट्रांसफॉर्म किया ए एफ एक्स के बराबर, जैसे साइन एक्स का अपने पास ग्राफ है, टू साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, या हमें थ्री साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, या हमें फोर साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, या फाइव साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, जितने भी ये जो एक्स जो ग्राफ बनाने हैं तुम्हें डिफरेंट वाले, साइन एक्स का अगर हमें ग्राफ पता है, या मान लो मॉड एक्स का ग्राफ पता है, टू मॉड एक्स का ग्राफ बनाना है, टू से अगर तुमने मल्टीप्लाई कर दिया, उस केस में क्या हो जाए, जब ए ग्रेटर देन जीरो आ जाएगा, ए ग्रेटर देन जीरो, तो अगर ए ग्रेटर देन जीरो आ गया, देखो अपवर्ड्स मूव कर गया, उसी दिशा में जो ग्राफ चल रहा था अपवर्ड्स मूव कर जाएगा, मतलब ये ऊपर की तरफ चले जाएगा। ये जैसे ये नॉर्मल ग्राफ है तो ये क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ खिसक जाएगा अगर ए ग्रेटर देन जीरो है। अगर ए लेस देन जीरो है, मतलब जीरो से लेके वन तक है, तो श्रिंक हो जाएगा, नीचे की तरफ भाग जाएगा। उसी ग्राफ में जैसे साइन एक्स का ग्राफ है, अगर तुम साइन टू एक्स का करोगे तो ऊपर चले जाएगा टू साइन एक्स का, अगर one by two sine x का करोगे तो नीचे चले जाएगा। मैं करके दिखाता हूँ। जैसे मान लो एफ एक्स को अगर एफ ऑफ टू एक्स से करोगे या एफ ऑफ ए एक्स से करोगे तो ये थोड़ा सा ऊपर की दिशा में चले जाएगा अगर ए ग्रेटर देन वन है। और अगर तुम्हारे पास एफ ऑफ ए एक्स की वैल्यू अगर ये जीरो से लेके वन तक के बीच में, तब ये नीचे की तरफ चले जाएगा। जैसे मैं तुम्हें करके दिखाता हूँ, साइन एक्स का अगर ग्राफ है तो मैं अगर मान लो टू साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, यहाँ पे हमने गलत लिख दिया, यहाँ पे आ जाएगा तुम्हारे पास F A F X, A F X तुम्हें करना है, यहाँ पे ए एफ एक्स लिखना होगा, ए टाइम्स एफ एक्स, और ये आ जाएगा ए टाइम्स एफ एक्स। ये तो अगर ए ग्रेटर देन वन है तो ऊपर की तरफ, ए लेस देन वन है, जीरो से वन है तो उसके तरफ ये। जैसे मान लो साइन एक्स का ग्राफ है तुम्हें बनाना है, टू साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, या sine of x by two का बनाना है, या one by three sine x का बनाना है। उस केस में क्या करोगे, अगर मान लेते हैं अपने पास जो आ गया, इसके लिए हमें मैंने ये कहा कि स्टैंडर्ड ग्राफ आने चाहिए। स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड मतलब अपने साइन एक्स का ग्राफ आना चाहिए तभी अपन आगे बढ़ पाएंगे, या कॉस एक्स का अपने पास ग्राफ आना चाहिए तभी अपन बना पाएंगे। जैसे कि अपने पास जैसे मान लेते हैं f x is equal to sine x की बात चल रही है, अगर साइन एक्स है, अगर मेरे से कोई पूछे कि टू साइन एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, टू साइन एक्स का ग्राफ, या फिर मेरे से कोई पूछे कि one by three sine x का ग्राफ कैसे आएगा, है ना, क्योंकि इसकी तुम्हें रेंज पता होगी, ये माइनस टू से टू आएगा, इसकी रेंज क्या आ जाएगी, माइनस वन बाई थ्री से लेके थ्री तक आ जाएगी, करेक्ट। तो यहाँ पे अपन ग्राफ बनाते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा ये, उसके बाद आ जाएगा ये, उसके बाद आ जाएगा अपने पास साइन एक्स का ग्राफ। तो साइन एक्स का ग्राफ कुछ इस तरीके से जाएगा, ये हमारा साइन एक्स का ग्राफ है, ये नॉर्मली साइन एक्स का ग्राफ है। और अगर तुम्हें जैसे मान लो टू साइन एक्स का ग्राफ बनाना है तो मैं ये कह रहा हूं कि ऊपर की तरफ भाग जाएगा टू टाइम्स, ये टू टाइम्स ऊपर की तरफ भाग जाएगा तो ऐसे भाग जाएगा, और ये कितना भाग जाएगा, ऐसे भाग जाएगा। ये किसका ग्राफ है, टू साइन एक्स का ग्राफ है। और यही चीज अगर तुम्हें मान लो बनाना है किसका, One by two sine x का बनाना है, तो one by two sine x का तो यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा। तो ये किसका आ रहा है, one by three sine x का, मतलब छोटा वाला पार्ट में। ये किसका आ रहा है, टू साइन एक्स का ग्राफ आ रहा है। तो टू साइन एक्स का ऊपर की तरफ जाएगा, one by three sine x जो है नीचे दब जाएगा, है ना। One by four sine x आ गया, one by five sine x आ गया। इसी तरीके से क्या करना, अब जो है क्लब करके क्वेश्चंस को बनाना। जैसे मान लो इसको ग्राफ को बनाना है, ट्राई करना। जैसे मान लो ऐसे बनाना है, two sine x minus one का क्या करेंगे, कैसे ग्राफ आएगा। तो माइनस वन के केस में मैंने बताया था f x plus minus a, upwards downwards वाला खेल है। तो पहले क्या करना है, टू साइन एक्स का ग्राफ बनाना। तो टू साइन एक्स का ग्राफ ये आ गया। माइनस वन के केस में क्या करोगे, अपवर्ड्स और डाउनवर्ड्स बताए थे। अगर प्लस प्लस में होगा तो ऊपर की तरफ चले जाएगा, माइनस होगा तो डाउनवर्ड्स हो जाएगा, बस। तो टू साइन एक्स का ग्राफ तो हमने बता ही दिया, माइनस वन अपने कर लेना, ठीक है। अब आ जाता है नेक्स्ट, मान लो ये आ गया, इसको ट्राई करना, टू इंटू ई की पावर एक्स प्लस थ्री आ गया। अब ये सारे टाइप के तुम ग्राफ बना सकते हो, है ना। Y is equal to आ गया अपने पास three times of cos x minus four आ गया, है ना, इस टाइप का आ गया। या फिर ऐसे आ गया y is equal to आ गया mine five times of sine of two x और उसके बाद आ जाएगा प्लस थ्री के बराबर, ऐसे टाइप के ग्राफ आ गए। कैसे तुम बनाओगे? साइन टू एक्स का हमने ग्राफ बताया कि एफ ऑफ ए एक्स है तो उसमें क्या हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा, फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो ऊपर की तरफ चला जाएगा, प्लस में क्या हो जाएगा, राइट साइड शिफ्ट हो जाएगा। कब राइट करना है कब लेफ्ट करना है, जैसे एफ एक्स की जगह f of x plus a आया तो इधर चल अपवर्ड्स की तरफ चले जाएगा, एफ एक्स माइनस ए आया तो डाउनवर्ड, एफ एक्स की जगह f of x minus a किए राइट की तरफ, एफ एक्स की जगह f of x minus a किए लेफ्ट की तरफ, एफ एक्स की जगह एफ ऑफ ए एक्स अगर आया, अगर ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन आई श्रिंक हो जाएगा, जीरो से लेके वन तक आया एक्सपांड हो जाएगा। जैसे साइन एक्स का ग्राफ बताया, साइन टू एक्स का ग्राफ बताए थे, साइन एक्स बाई टू का ग्राफ बनाए थे। और अगर मान लो ए एफ एक्स का आया, ए बाहर बैठा हुआ है ए एफ एक्स का, तो उसमें केस में जो बना हुआ है उसी में बस ऊपर की तरफ चले जाएगा और नीचे की तरफ, है ना, डिपेंड करेगा ए पे, ए ग्रेटर देन वन है ऊपर की तरफ, और एक अगर जीरो से लेकर वन तक है तो श्रिंक हो जाएगा, जैसे ये वाला केस तुम्हारा बना हुआ है। क्लियर है? तो इतना तक अभी हमने बताया ताकि तुम्हें क्लियर होते रहे, क्योंकि ये सब जुड़ते रहेंगे ये। अब नेक्स्ट आ जाता है, जैसे मान लो एफ एक्स की वैल्यू अगर ट्रांसफॉर्म हुई एफ ऑफ माइनस एक्स से, तो अगर एफ एक्स की वैल्यू अगर हमारी ट्रांसफॉर्म हो गई एफ ऑफ माइनस एक्स से, किससे? तो अगर एफ एक्स जो है मेरा ट्रांसफॉर्म हो गया एफ ऑफ माइनस एक्स से, तब उस केस में हम क्या करेंगे, एफ एक्स की वैल्यू हमें गिवन नहीं है, उसको हमें ट्रांसफॉर्म करना है, तो क्या करोगे, take the image of the curve y equal to f x in the y axis as a plane mirror. तो वाई एक्सिस के अबाउट बस इसकी क्या करनी है, इमेज ले लेनी है। तो जो चीज यहाँ पे है, मतलब जो चीज यहाँ पे है वाई एक्सिस मतलब ये हो गया, y axis as a plane मतलब ये वाला पार्ट हो गया, ये ये वाई एक्सिस हो गया। तो जो चीज यहाँ पे है वो इधर पहुंच जाएगी, जो चीज यहाँ पे है वो इधर पहुंच जाएगी। वाई एक्सिस को एज ए प्लेन मिरर मानते हुए अपन को बस कर देना है, या तो ग्राफ को 180 degree about the y axis rotate कर दिए, वाई एक्सिस के अबाउट इसको रोटेट कर दिए, मतलब इसको उठा के ऐसे 180 डिग्री घुमा दिए, तो 180 घुमाओगे तो बिल्कुल ऐसे ही तरीके से आ जाएगा, करेक्ट। जैसे मान लेते हैं, जैसे मान लो y is equal to e की पावर x है, है ना, ई की पावर एक्स है, और मेरे को ग्राफ बनाना है y is equal to e की पावर माइनस एक्स का, ई की पावर माइनस एक्स का। तो क्या करोगे, ग्राफ में इमेज ले लोगे। इमेज मतलब जो चीज यहाँ पे वो इधर पहुंच जाएगी, जो चीज इधर है वो यहाँ पहुंच जाएगी। किसके अबाउट, वाई एक्सिस के अबाउट। देखो करके दिखाते हैं, y is equal to e की पावर एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, है ना, या जो भी है, जैसे मान लो मॉड ऑफ माइनस एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, ये सारे के सारे ग्राफ बना सकते हो। Fractional part of minus x का ग्राफ कैसे कैसे आएगा, जैसे मान लो y is equal to e की पावर एक्स है, मेरे को ग्राफ किसका बनाना है, y is equal to e की पावर माइनस एक्स का, है ना। जैसे y is equal to e की पावर एक्स का हमें ग्राफ पता है, तो ये ग्राफ आता है, ये ये हमारा ग्राफ आता है, ये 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 ग्राफ आता है। और अगर मान लो y equal to e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बनाना है तो क्या होगा, ये वाली जो चीज है, ये ये वाली जो चीज है वो कहाँ पहुंच जाएगी, वो इस डायरेक्शन में पहुंच जाएगी, इस डायरेक्शन में, है ना। और जो ये वाली जो चीज है, ये वाली, वो कहाँ पहुंच जाएगी, इस डायरेक्शन में पहुंच जाएगी। पहुंच गए, हो गया आंसर। देखो ये किसका आ गया, y is equal to e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ है। ये किसका ग्राफ है, y is equal to e की पावर एक्स। तो अगर तुमने एफ एक्स को ट्रांसफॉर्म किया एफ ऑफ माइनस एक्स से, क्या आ जाएगा, सिमेट्री ले लेनी है बस, सिमेट्री। तो सिमेट्री ले लोगे तो सेम आ जाएगा। अब क्या होगा ना, जैसे मान लो कॉस एक्स है तो वो इवन Function होता है तो सेम ही आ जाएगा उस केस में, क्योंकि सिमेट्रिकल होता है ना अबाउट the edges. तो हमने तुम्हें बताया भी था कि जो भी इवन Function होते हैं, इवन Function, तो अगर इवन Function कोई है तो उस केस में क्या आ जाता है, f x is equal to f of minus x आता है। तो उस केस में सिमेट्री सेम ही आ जाएगी। तो ये जो भी इवन Function होते हैं ना, इवन Function, हमने बताया भी था इवन Function अगर कोई Function है तो वो हमेशा क्या होगा, f x is equal to f of minus x होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मॉड एक्स हो गया, है ना, एक्स स्क्वायर हो गया, उसके बाद जैसे मान लो कॉस एक्स हो गया, एक्स की पावर फोर हो गया और सीकेंट एक्स हो गया, ये सारे के सारे Function क्या है, इवन Function है। इवन Function जो होंगे वो सिमेट्रिकल होंगे about the line x is equal to zero या तो वाई एक्सिस, वो सारे सिमेट्रिकल मिलेंगे। वही चीज तो अपन कर रहे हैं। तो f x is transform from f of minus x, तो बस तुम्हें क्या करना होगा, पलट देना होगा, ऐसे करके 180 ऐसे घुमा दिए, 180 डिग्री घूम गई, तो 180 तुम्हारा डिग्री घूम जाएगा, 180 डिग्री। तो इसको घुमा दिया गया as a plane mirror, as a plane mirror. तो इसको प्लेन मिरर की तरह मानो, इसको इधर भेज दो, इसको इधर भेज दो। अगर मान लो इधर कुछ होता तो इधर पहुंच जाता है, करेक्ट। तो ये चीजें अपने हो चुकी है, f x is transform from f of minus x. ऐसे सारे टाइप के अपन देखेंगे। मान लेते हैं आगे अपने पास f x is transform from minus f x. हमने अभी क्या बताया, f x is transform from f of minus x. अब नेक्स्ट जो आ जाता है मेरे पास, अगर f x is transform from, अगर एफ एक्स जो है वो ट्रांसफॉर्म हो गया माइनस एफ एक्स, तो अगर एफ एक्स जो ट्रांसफॉर्म हो गया माइनस एफ एक्स, तब उस केस में क्या करना है, एक्स एक्सिस को एज ए प्लेन मिरर लेना है, एक्स एक्सिस को। उसमें क्या था अपने पास, वाई एक्सिस को एज ए प्लेन मिरर लेना है, है ना। जैसे मान लेते हैं y is equal to e की पावर एक्स है और मेरे को ग्राफ बनाना है y is equal to minus of e की पावर एक्स, माइनस माइनस बाहर बैठा है, पहले एक्स में बैठा था, बाहर बैठा हुआ है। अगर बाहर बैठा है तो हमें क्या करना है, x axis as a plane mirror बना के हमें सॉल्व करना है। तो ये y is equal to e की पावर एक्स का ग्राफ है, हम क्या करेंगे, इसको नीचे में ड्रॉ करेंगे बस, तो ये नीचे में ड्रॉ हो जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा बस। ये ये किसका ग्राफ आ जाएगा, Y is equal to minus sign के साथ e की पावर x ये बस नीचे की तरफ x axis as a plane mirror, तो जो चीज इधर पे है वो यहाँ पे आ जाएगी बस। तो जो चीज इधर थी वो इधर आ गई, तो ये y is equal to आ गया e की पावर x आ गया, करेक्ट। इस तरीके से अपन को सॉल्व करना है। तो ये तुम समझ रहे होगे, जैसे मान लो एफ एक्स की जगह f of x minus two का ग्राफ कैसे आएगा, एफ एक्स की जगह f of x plus one का ग्राफ कैसे आएगा, एफ एक्स की जगह f of x plus a के ग्राफ कैसे आएंगे, एफ ऑफ ए एक्स के ग्राफ आ गए, या ए एफ एक्स के ग्राफ आ गए, या एफ एक्स की जगह एफ ऑफ माइनस एक्स का ग्राफ कैसे आएगा। With in a time frame आएगा ये, एक बार में नहीं आएगा। एफ एक्स की जगह माइनस एफ एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, या एफ ऑफ माइनस एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, वो सारी चीजें अपन डिस्कस कर रहे हैं ताकि तुम ग्राफ में बनाओ तो तुम्हें कोई परेशानी हो ही नहीं। तो मैं हर एक टाइप का इसलिए पैटर्न तुम्हें बता दे रहा हूं ताकि दिक्कत ही नहीं हो बिल्कुल ही, है ना। और दिक्कत नहीं हो रही तो जरूर बता दे कि हाँ बिल्कुल सीके क्लियर चल रहा है, कोई भी मामले में कोई भी दिक्कत नहीं है, है ना। सीके बिल्कुल दिल बना दिए कि हाँ भाई सब कुछ क्लियर चल रहा है, सब कुछ अपने को समझ में आ रहा है। तो इससे हमें ये पता चलेगा कि हाँ तुम्हें समझ में आ रहा है, क्योंकि वैसे भी हम रिकॉर्डेड पढ़ रहे हैं, हमें पता तो चलेगा नहीं ना, तो वो दिल बनाने से पता चलेगा कि हाँ यार बिल्कुल क्लियर चल रहा है मामला, सब कुछ फिट है, कहीं से भी कोई दिक्कत वाली परेशानी नहीं है ये। तो हमने तुम्हें बता दिया कि f x is transform from f of minus x करोगे तो क्या होगा, अगर f x is transform from minus f x तब क्या होगा। अगर हमने एफ एक्स को ट्रांसफॉर्म कर दिया minus of f of minus x, अगर ये हमें ट्रांसफॉर्म करना है तो तुम कुछ भी कर सकते हो। पहले वाई एक्सिस के बोर्ड ले लो, फिर एक्स एक्सिस के बोर्ड ले लो, या पहले एक्स एक्सिस के बोर्ड ले लो या फिर वाई एक्सिस के बोर्ड ले लो, जो तुम्हें अच्छा लगता हो। मतलब तुम कोई भी ऑपरेशन अप्लाई कर सकते हो। पहले तुम जैसे, क्योंकि एफ एक्स की जगह f of minus x direct नहीं पहुंच सकते, तो पहले तुम या तो माइनस एफ एक्स निकाल लो, फिर minus of f of minus x निकालो, या पहले क्या हम करो एफ एक्स को पहले क्या करो एफ ऑफ माइनस एक्स निकालो, पहले एफ एक्स की जगह एफ ऑफ माइनस एक्स निकालो, उसके बाद तुम क्या करो minus of f of minus x निकालो। या फिर एक तरीका यह है कि पहले माइनस एफ एक्स निकालो, उसके बाद तुम क्या करो minus of f of minus x निकालो। तो ये दोनों चीजें सेम है, चाहे तुम इधर से जाओ तुम इधर से जाओ, दोनों से आंसर सेम आएगा, है ना। इमेज तो तुम्हें लेनी है, अगर एफ ऑफ माइनस एक्स जाओगे तो वाई एक्सिस, अगर माइनस एफ एक्स पे जाओगे तो एक्स एक्सिस के बॉडी में। मैं तुम्हें ग्राफ बना के दिखाता हूं, जैसे मान लो ग्राफ बनाना है माइनस ऑफ ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ, है ना। ये किसका ग्राफ आ जाएगा, माइनस ऑफ ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ आ गया, माइनस ऑफ ई की पावर माइनस एक्स। ये थोड़े से टिपिकल है, बट तुम बनाते रहोगे तो डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा। थोड़े से टिपिकल टाइप के, बट तुम बनाते रहोगे ना विद इन ए टाइम फ्रेम तुम्हें भी चीजें आ जाएंगी, है ना। तो जैसे मान लेते हैं अपने पास ग्राफ बनाना है, माइनस साइन के साथ ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बनाना है, है ना। ई की पावर माइनस एक्स का तो मैं बना सकता हूँ, है ना। अब यहाँ पे आ चुका है माइनस ऑफ ई की पावर माइनस एक्स, बताओ चलिए अंदर देखो कितनी सारी चीजें हो गई, बवाल मच रहा है यहाँ पे तो यार ये। तो पहले अपन क्या करते हैं, y is equal to e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बनाते हैं। पता होगा y is equal to e की पावर माइनस एक्स का क्या होगा, जैसे मान लो ये e की पावर x है, तो अगर मान लो e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बनाना है तो ये आएगा, ये हमारा ग्राफ गया और जो बचा हुआ है ये ग्राफ आएगा। इसके बाद तुम्हें क्या करना है, माइनस लेना है, तो माइनस वाले में क्या होगा, बस ये नीचे आ जाएगा चीज, क्या नीचे आ जाएगा, ये वाला चीज। पहले हमने e की पावर x का बनाया तो ये है y is equal to e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ।
माइनस में बनाना है तो क्या करोगे, नीचे लेके आ जाओगे, तो इसको नीचे ले आओ बस, ये नीचे चले जाएगा तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा, तो ये आ जाएगा माइनस साइन के साथ ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ, ठीक है। तो ये जो ऊपर वाली चीज थी वो क्या पहुंच जाएगी, नीचे की तरफ पहुंच जाएगी, तो ये माइनस ऑफ ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ है। तो इस तरीके से तुम किसी का भी यहाँ पे ग्राफ बना सकते हो। एक ग्राफ पता है तो डेफिनेटली हम लोग बाकी सारे ग्राफ बना सकते हैं। एक ग्राफ बस पता होना चाहिए, एक ग्राफ, एक ग्राफ पता है तो अपन क्या कर सकते हैं, किसी का भी ग्राफ बना सकते हैं। Y is equal to minus mod x का भी बना सकते हो, है ना। तो इस तरीके से क्या करना, दो तीन तुम्हें ग्राफ दे रहे तो इनको तुम ट्राई करना बनाने के लिए। जैसे मान लो y is equal to लिखा हुआ है two minus of mod of x minus five लिखा हुआ है, तो इसका ग्राफ कैसे आएगा, है ना। ये सारे ग्राफ को ट्राई करना, है ना। फिर इसके बाद लिखा हुआ है टू माइनस ऑफ साइन के अंदर मान लो लिखा हुआ है एक्स माइनस थ्री लिखा हुआ है, तो एक्स माइनस पाई लिखा हुआ है, तो इस टाइप के ग्राफ को कैसे बनाओगे, एक्स माइनस पाई। फिर नेक्स्ट तीसरा वाला, तो ये दो तीन चार ग्राफ को इनको सबको ट्राई करना, बनाओगे तभी तुम्हें कॉन्फिडेंस आएगा। ऐसे कॉन्फिडेंस नहीं आएगा जब तक तुम तीन चार बार बनाओगे नहीं ना, तब तक वो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। कॉन्फिडेंस लाने के लिए बहुत बार बनाना पड़ेगा, बहुत बार, तब जाके एक प्रक्रिया बनेगी, है ना। यहाँ पे आ जाएगा थ्री प्लस टू इंटू ई की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बनाना है, तो किस तरीके से बनेगा। नेक्स्ट फिफ्थ वाला, फोर्थ वाला, सॉरी फोर्थ वाला, तो फोर्थ यहाँ पे लिखा हुआ है, फोर्थ फोर्थ यहाँ पे लिखा है y is equal to लिखा हुआ है y is equal to minus five minus two into e की पावर माइनस टू एक्स का कैसे ग्राफ बनेगा, है ना। तो इन चारों को एक बार बना के देखना डेफिनेटली। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, जितने ज़्यादा ग्राफ्स के साथ खेलोगे ना, जितना ज़्यादा प्ले करोगे, उतना ज़्यादा तुम्हें कॉन्फिडेंस आएगा। अब यहाँ पे तो मैं बस बता सकता हूँ कि कैसे अपन को ट्रांसफॉर्म करना है। करने तो बहुत सारे सवाल तुम्हें, मेहनत तो तुम्हें करना है, तभी तो जंग लड़ेंगे ना। जंग लड़ने के लिए पहले तुम्हें पूरे सब हथियार, पूरे एक एक करके हथियारों को प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। भाई एफ एक्स का बस हमने थ्योरी कंसेप्ट समझ लिया, बस सवाल बनाने अपने को। ई की पावर माइनस का ग्राफ कैसे बनाऊंगा, ई की पावर टू एक्स का ग्राफ कैसे बनाऊंगा, ई की पावर एक्स प्लस थ्री का ग्राफ कैसे बनाऊंगा, ई की power minus x plus three का ग्राफ कैसे बनाऊंगा। कोई भी जो भी तुम्हारे मन में आ रहा हो सबको बनाओ, है ना। बहुत सारे सौ, कम से कम सौ दो सौ ग्राफ बनाओ, तब जाके प्रैक्टिस होगी। अच्छा, तब मैं बवाल मचा पाऊंगा, कोई भी टाइप का सवाल आ गया। अब नेक्स्ट आता है f x is transform from mod of f x. अगर एफ एक्स को अगर हमने ट्रांसफॉर्म किया मॉड ऑफ एफ एक्स, इसका मतलब हो गया जैसे मॉड साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, मॉड कॉस एक्स का ग्राफ बनाना है, है ना, मॉड टेन एक्स का ग्राफ बनाना है, तो क्या करोगे? मॉड वाली चीज तुम्हें पता होगी हमेशा पॉजिटिव आती है, तो बस तुम्हें क्या करना होगा, कोई भी जैसे मान लो निगेटिव वाली चीज है उसको क्या करना, ऊपर ले जाना बस। जैसे मान लो यहाँ पे जो भी निगेटिव वाली चीज है, अगर एक्स के जो मतलब जो निगेटिव वाई के जो नीचे में लिखा हुआ है, तो कि मॉड एक्स कभी भी पॉजिटिव आता है हमेशा, है ना, तो निगेटिव आ नहीं सकता। तो ये वाली चीजों को क्या करना, बस ऊपर की तरफ फेंक देना, तो ये ऊपर की तरफ चले जाएगा बस। मॉड वाला आदमी क्या करता है, हमेशा क्या करता है, उसको एक पॉजिटिव की तरफ ले जाता है, तो इसको तुम क्या करना, ऊपर की तरफ ले जाना, इसको भी तुम क्या करना, ऊपर की तरफ ले जाना बस, है ना। जैसे कि मान लो मैं ग्राफ बना के दिखाता हूँ मॉड साइन एक्स का, मॉड कॉस एक्स का, मॉड ऑफ ई की पावर एक्स का ग्राफ हो गया, तो उनके कैसे हम ग्राफ बनाएंगे। जैसे मान लो मॉड साइन एक्स का ग्राफ हो गया, और उसके बाद जैसे मान लो कि मॉड ऑफ ई की पावर एक्स का ग्राफ हो गया। जैसे मान लो अपन को बनाना है मॉड ऑफ ई की पावर एक्स का ग्राफ बनाना है, मॉड ऑफ ई की पावर एक्स, ई की पावर एक्स का ग्राफ पता है अपने को, मॉड ऑफ ई की पावर एक्स का ग्राफ बनाना है, तो ये ऊपर की दिशा में ही आएगा क्योंकि उसमें निगेटिव कुछ होता ही नहीं है, तो यही ग्राफ आएगा। तो अगर कोई पूछे मॉड ऑफ ई की पावर एक्स का ग्राफ तो यही आ जाएगा, उसमें कोई चेंज ही नहीं होगा। कुछ अगर नीचे कुछ होता है तो अपन करेंगे। जैसे कि मान लो साइन एक्स का ग्राफ है, तो मैं y is equal to sine x का ग्राफ पता होगा, तो साइन एक्स का तो साइनोसाइडल टाइप का ग्राफ आ जाएगा। देखो यहाँ पे ऐसे करके आ जाएगा, ये कुछ इस तरीके से अपने पास ग्राफ आता है, ये आता है, ये हमारे पास ग्राफ आता है। तो अगर तुम्हें जैसे मान लो मॉड साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, मॉड साइन एक्स का, इसी में अगर मान लो तुम्हें बनाना है मॉड साइन एक्स का ग्राफ, मॉड साइन एक्स, तो अगर मॉड साइन एक्स का बनाए थे तो क्या करोगे, जो भी निगेटिव वाली चीज है उसको क्या करोगे, ऊपर भेजोगे, चल चल ऊपर चले जा, ये भी, ये भी क्या करोगे, उसको ऊपर पहुंचा दोगे, ऊपर पहुंच जाओ। जो भी निगेटिव वाली चीजें हैं, निगेटिव वाली चीजों को बाहर उठा के ऊपर लटका देना, ये सब कुछ ऊपर पहुंच जाएंगे, सब कुछ नीचे कुछ दिखेगा ही नहीं, हमेशा ऊपर की तरफ दिखेगा, हमेशा पॉजिटिव आएगा, क्योंकि यहाँ पे निगेटिव आ ही नहीं सकती है वैल्यूज, तो निगेटिव आएगी नहीं, नीचे आंसर आएगा ही नहीं, हमेशा हमेशा पॉजिटिव ही आंसर आएगा। मॉड ऑफ ई की पावर एक्स देखो, अगर तुम बना रहे हो मतलब गड़बड़ कर रहे हो, है ना, तो मॉड साइन एक्स हो गया, मॉड कॉस एक्स हो गया, मॉड टेन एक्स हो गया, इन सभी को ट्राई करना कि मॉड कॉस एक्स का ग्राफ कैसे बनेगा, है ना, इनको ट्राई करना मॉड कॉस एक्स का ग्राफ को, या y equal to mod tan x का ग्राफ को कैसे बनाऊंगा, है ना, ये सारे ग्राफ्स को। ये जैसे मान लो आ गया सर मॉड ऑफ सिग्नम एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, मॉड के अंदर अगर सिग्नम एक्स आ गया तो क्या करेंगे, सिग्नम एक्स का मैंने ग्राफ बताया था, तो जो नीचे वाली लाइन होगी वो क्या होगी, ऊपर की तरफ बच जाएगी, तो एक स्ट्रेट लाइन सी आ जाएगी, एक स्ट्रेट लाइन टाइप की straight line y is equal to one type की लाइन आ जाएगी। सारे बनाए, y is equal to mod tan x banana, y is equal to mod cot x बनाना, क्लियर है। तो मॉड नाम की अगर कोई चीज दिखी नीचे में तो उसको क्या करोगे, हमेशा ऊपर की दिशा में बस ले जाओगे, और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। अब आता है जैसे मान लो कि f x is transform from f of mod x, मतलब पहला क्या था, मॉड एफ एक्स था, इस बार क्या है, एफ, एफ के अंदर में मॉड एक्स, एफ के अंदर में मॉड एक्स, देखो एफ के अंदर में मॉड एक्स, जैसे मान लो साइन मॉड एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, है ना, सोचने वाली बात है कि सर साइन मॉड एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, ई मॉड एक्स कैसे आएगा, ई की पावर में मॉड एक्स, कॉस के अंदर मॉड एक्स कैसे आएगा, ये सब ग्राफ कि अगर हमने एक्स की जगह मॉड एक्स को शिफ्ट किया तो क्या करेंगे अपन ये, है ना। तो सबसे पहले क्या करोगे, जितना भी ये वाला पार्ट है निगेटिव साइड का, मतलब एक्स के जो इधर साइड में निगेटिव वाला है उसको क्या करोगे, हटा दोगे, तो ये सब सारी चीजें हटा दोगे, ये निगलेक्ट कर दोगे। ये जैसे ये ग्राफ बना हुआ है तो क्या करोगे, इधर साइड में जितना भी होगा उसको निगलेक्ट मार दोगे, और जो यहां पे लिखा हुआ है उसको क्या करोगे, उसकी फोटो ले लोगे। देखो leave the graph lying side of the y axis at it is, तो जैसे भी लिखा हुआ है अपने पास, मैं यहाँ पे पहले पढ़ के दिखा देता हूँ क्या लिखा हुआ है, उसके बाद तुम्हें समझा देता हूँ। Leave the graph.
Leave the graph lying side right side of the y axis as it is. तो जो वाई एक्सिस के जो राइट साइड में जो लिखा हुआ है उसको हमने कुछ नहीं करना है, है ना, उसके कुछ भी नहीं करना है। Take the image of f x in the right of the y axis with y as a plane mirror, तो y axis as a plane mirror लेना है। Graph of the right, neglect the graph of y axis less than zero. तो और निग्लेक्ट करना है अपने को, क्या करना है, लेस देन जीरो वाले जितने भी ग्राफ है उसको निग्लेक्ट कर देना है। Take the image of the curve about the x axis. तो निगेटिव वाले जितने भी ग्राफ होंगे एक्स लेस देन जीरो वाले, उनको क्या करना है, निगलेक्ट कर देना है। इसको निगलेक्ट कर दिए, बाकी जो बचा उसका क्या करना है, मिरर इमेज निकाल लेना, इसके अबाउट मिरर इमेज। तो ये इसका ग्राफ आ जाएगा, इस तरीके से इसका ग्राफ आ जाता है। तो जो भी निगेटिव वाली चीजें हैं एक्स के अकॉर्डिंग उसको हटा देना, जो आ गया उसको क्या करना है, बस इमेज ले लेना अबाउट द वाई एक्सिस। मैं तुम्हें जैसे मान लो ग्राफ बना के दिखाता हूँ, ई की पावर मॉड एक्स का ग्राफ है ना, या साइन मॉड एक्स का तुम्हें ग्राफ बनाना है, या कॉस मॉड एक्स का ग्राफ बनाना है, तो कैसे अपन करेंगे, है ना। ई की पावर मॉड एक्स का ग्राफ बना के दिखाते हैं, y is equal to e की पावर मॉड एक्स। इसका सर ग्राफ बना के दिखाइए, ई की पावर मॉड एक्स का ग्राफ। पहले अपन को ई की पावर एक्स का ग्राफ आना चाहिए, बेसिक ग्राफ तो आना चाहिए, तभी अपन ई की पावर मॉड एक्स का ग्राफ बना पाएंगे। तो ये आ गया ई की पावर मॉड एक्स का ग्राफ। अब सबसे पहले क्या बोले हमने, जो भी निगेटिव चीज है एक्स वाले साइड में उसको इग्नोर करना है। चलिए चलिए इग्नोर हो जाए, तो ये सब इग्नोर हो जाएंगे, निगेटिव वाली चीजें जो है इग्नोर हो जाती हैं अपने पास। उसके बाद जो भी वैल्यू यहाँ पे आ रही है वो यहाँ भी आएगी, सेम मिरर इमेज ले लेनी है। तो इसको मिरर इमेज ले लो तो कुछ इस तरीके से ग्राफ आ जाए। ये इसका ग्राफ है, y is equal to e की पावर मॉड एक्स का, है ना। अब तुम मॉड ऑफ ई की पावर मॉड एक्स का भी ग्राफ बना सकते हो, यही आएगा, है ना। तो किसी का भी ग्राफ चाहो, जिसका भी तुम ग्राफ चाहो, जो भी तुम्हारे मन में आ रहा है, सबका अपन ग्राफ बना सकते हैं बिना सोचे। साइन मॉड एक्स का ग्राफ बनाना है, साइन मॉड एक्स का ग्राफ, है ना। साइन एक्स का अपने पास ग्राफ है, साइन मॉड एक्स का भी ग्राफ बना सकते हैं। निगेटिव वाली चीज को इग्नोर मार देना, साइन एक्स के बस इस साइड वाले ग्राफ्स को सबको बना लो, इधर साइड मत बनाओ, सिर्फ इसी साइड बनाओ। इधर साइड में ऐसे ऐसे ग्राफ आता है, ये ऐसे करके ग्राफ आता है। इसका मिरर इमेज ले लो इस साइड में, मिरर इमेज, इसकी मिरर इमेज, क्योंकि इधर साइड बनाने की जरूरत ही नहीं है, इसकी मिरर इमेज ले लो तो ये मिरर इमेज आ जाएगी। तो ये इसका ग्राफ आ गया, इसका ग्राफ आ गया, ये साइन मॉड एक्स का ग्राफ आ गया। अब तुम जैसे कॉस मॉड एक्स का ग्राफ खाते हो, टेन मॉड एक्स का ग्राफ जाते हो, ये सब बनाना बैठ के, है ना, सब बता दिए। जैसे मॉड एक्स के ग्राफ में क्या करना है, नेगेटिव वालों को हटा देना है और बस वाई एक्सिस के मॉड इसकी इमेज लेनी है। तो किसी का भी तुम ग्राफ बना सकते हो, है ना। तो ग्राफ बनाने के लिए क्या करना, सबका पहले ग्राफ बनाना जितने भी है। मैं तुम्हें होमवर्क दे रहा हूँ, इसको तुम सॉल्व भी करना। जैसे मान लो फर्स्ट को y is equal to tan mod x का ग्राफ कैसे बनाएंगे ये सोचना। फिर नेक्स्ट मान लो सेकंड वाला सर अपने पास आ गया y is equal to mod of sine of mod x का ग्राफ कैसे बनाओगे, इसके बारे में सोचना। नेक्स्ट थर्ड वाला, थर्ड वाला ये आ गया y is equal to आ गया अपने पास cos of mod of x का ग्राफ कैसे बनाएंगे, इसके बारे में सोचना है। ये जितने भी ग्राफ है इनके बारे में सोचना है। Y is equal to लिखा हुआ है सिग्नम ऑफ, सिग्नम के अंदर मॉड एक्स, उसके बाद लिखा हुआ है मॉड के अंदर, है ना। देख रहे हो ये सारे ग्राफ अब तुम बना सकते हो।
मैंने बता दिया ना ट्रांसफॉर्मेशन कैसे करना है, बस उसके बाद तो बहुत आसान है, कुछ करना ही नहीं है, है ना। Y is equal to आ गया मॉड ऑफ ई की पावर मॉड एक्स का भी ग्राफ बना के देखना, दस बार बनाओगे अपने आप बैठ जाएगा, दस बारह बार बनाओगे ना अपने आप बैठ जाएगा। सिक्स वाला y is equal to आ गया, y is equal to mod के अंदर fractional part of mod of x का ग्राफ ऐसे करके, है ना। फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का अपन को पड़ता है, तो पहले क्या करना, fractional part of mod x का ग्राफ बनाना, उसके बाद क्या करना, उसका ही मॉड लेना, बस खत्म हो गया answer. Fractional part of x का ग्राफ अपन ने बनाया ना, जीरो से लेके वन तक उसकी आती है, तो fractional part of mod x का ग्राफ बनाना, तो जो चीज़ यहाँ पे है वो सेम यहाँ पे आने चाहिए, मतलब उसकी बस मिरर इमेज ले लेना अपने को। उसके बाद तुम्हें मॉड लगाना है, वैसे तो इसमें कुछ निगेटिव में आता नहीं है तो नहीं लेना कुछ भी, इसमें निगेटिव में आएगा नहीं, जो भी आएगा ऊपर की दिशा में आते हैं। तो ये छह ग्राफ को बनाना डेफिनेटली एक अच्छा फील होगा कि हाँ मैं कुछ कर रहा हूँ ये, मतलब उसके बाद एक बहुत अच्छा फील होगा कि हाँ मैं कुछ कर रहा हूँ ये, है ना। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान रखना है जो भी मैं चीज़ें बता रहा हूँ, क्योंकि जब तुम करोगे within a time frame practice करोगे तभी बनेगी बात, ऐसे बिना प्रैक्टिस के नहीं बनेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत करने के लिए रेडी हो जाओ, क्योंकि लास्ट मोमेंट है, बिल्कुल दम लगा के बिल्कुल एक एक पीवाईक्यू करेंगे, इसलिए तुम्हें सब बेस्ट ऑफ बेस्ट कंटेंट दिया जा रहा है ताकि तुम्हारा एक एक क्वेश्चन तुम्हें छूटे ही नहीं बिल्कुल। इसमें ग्राफ में क्या होता है ना कि मान लो सोल्यूशन निकालने के केसेस आते हैं, तो ग्राफ्स अपने को आगे भी काम आएंगे, जैसे लिमिट्स पढ़ेंगे या ईटीएफ पढ़ेंगे तो वहां पे भी बहुत सारी चीजें काम आएंगी, या इंटीग्रेशन पढ़ेंगे तो डेफिनेटली काफी यूजफुल है ये, काफी मजेदार टॉपिक भी है। बस तुम्हें ध्यान रखना है कि यार एफ एक्स की जगह एफ एक्स प्लस ए करेंगे तो क्या आएगा, एफ एक्स माइनस ए करेंगे तो क्या आएगा, वरना वैल्यू डाल के चेक करें तो बहुत डिफिकल्ट है, वो तो बस बताया जाता है कि वर्बली कैसे कर सकते हैं, बस हमें ध्यान रखना है, वो ध्यान अपने आप हो जाएगा, प्रैक्टिस से आएगा कि एफ एक्स की जगह एफ एक्स प्लस ए करना है तो क्या आएगा, एफ एक्स माइनस ए करना है तो क्या आएगा, f x minus f of x minus a करना है तो क्या आएगा, f of x plus a करना है तो क्या आ जाएगा अपने पास, एफ ऑफ ए एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, ए एफ एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, एफ एक्स की जगह एफ ऑफ माइनस एक्स रखे तो क्या ग्राफ आएगा, एफ एक्स की जगह माइनस एफ एक्स रखे तो क्या ग्राफ आएगा, एफ एक्स की जगह मॉड ऑफ एफ एक्स का ग्राफ क्या आएगा, एफ एक्स की जगह जो है एफ ऑफ मॉड एक्स का ग्राफ कैसे आएगा, या मान लो mod of f of mod x का ग्राफ कैसे आएगा, minus of f of minus x का ग्राफ आएगा। अब ये नेक्स्ट लास्ट बचता है अपने पास mod of y is equal to f x का ग्राफ, ये लास्ट अपना बस, तो mod of y is equal to f x का ग्राफ कैसा है, है ना। Draw the graph of mod of y is equal to f x, mod of y is equal to f x. तो mod of y is equal to f x में क्या करोगे, clearly mod of y should be equal to zero, the graph of mod of y x should not be exist if f x is greater than zero, तो तभी एग्जिस्ट करेगा। अगर मान लो एफ एक्स की वैल्यू लेस देन जीरो होगी तब ग्राफ ही नहीं आएगा, क्योंकि अगर ये निगेटिव हो गया तो ये ग्राफ ही नहीं आएगा, तो f x not less than zero पे तो ग्राफ ही नहीं आएगा, सिर्फ f x greater than zero पे ही ग्राफ आएगा इसका ये, है ना। तो वाई की वैल्यू क्या आनी चाहिए, प्लस माइनस एफ एक्स, अगर f x greater than zero है। Hence the graph of mod of y of fx will only in the region where where fx is non-negative. तो fx जब non-negative होगा वहीं पे आंसर आएगा। Will reflect about the x-axis only in those region where fx is। और fx less than zero को क्या करना है, तुम्हें इग्नोर मारना है।
जैसे कि तुम्हें ये ग्राफ दिया हुआ है, तुम्हें ये क्या बोल रहा है, जहां जहां पे एफ एक्स निगेटिव है उसको इग्नोर मारो। जैसे यहाँ पे y की वैल्यू जहां जहां निगेटिव आ रही है ना उसको इग्नोर मारो, इसको इग्नोर मारो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एफ एक्स की वैल्यू निगेटिव आएगी तो पॉसिबल ही नहीं है, ग्राफ पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल नहीं है ना। जैसे एफ एक्स की वैल्यू मान लो माइनस फाइव आ गई, माइनस थ्री आ गई, तो मॉड वाई की वैल्यू निगेटिव नहीं हो सकती है, इसलिए वो पॉसिबल ही नहीं है। तो नीचे वालों को क्या करो, हटा दो, और जो बाकी जनता बची उसको क्या करना है, इमेज ले लेनी है, क्योंकि दो वैल्यूज आएंगे मॉड वाई की, तो वाई की दो वैल्यूज आने वाली है। तो बस तुम्हें क्या करना है, अंडा आकारी बनाते जाना है, ये अंडा आकारी, ये अंडा आकारी बनते जाएगी, यहाँ पे अंडा आकारी है ना। अब तुम्हें मैं एक ग्राफ बना के दिखाऊंगा तो उससे थोड़ा सा और कम क्लियर होगा, है ना। जैसे मान लेते हैं अपन को ग्राफ बनाना है mod y is equal to e की पावर एक्स या mod y is equal to sine x, है ना। काफी एक बेटर फील हो रहा होगा यार, कुछ तो कर रहा हूं मैं, ये चीजें हैं, देखो कॉम्प्लिकेटेड है बट तुम सीखोगे तो बहुत आसान है, सीखोगे, सीखेंगे तो बहुत आसान है, सीखेंगे तो सीखना है ही, सही निकालना है तो सीखना पड़ेगा ना, सही निकालना है, फोड़ना है तो सीखना पड़ेगा। तो अगर मान लेते हैं अपने पास लिखा हुआ है mod y is equal to e की पावर एक्स, इसका ग्राफ बनाना है, सोचो इसके बारे में। सबसे पहले काम क्या करो, y is equal to e की पावर एक्स का ग्राफ बना लिया, बना लिया। मॉड y के केस में क्या करना है, अगर कुछ निगेटिव है तो हटाओ, यहाँ पे कुछ निगेटिव है ही नहीं, तो अगर निगेटिव नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, तो जो नीचे लिखा हुआ है उसको ऊपर भी लिख दो, बस खत्म। तो ये आएगा mod y is equal to e की पावर एक्स का ग्राफ, खत्म। ये आ गया mod y is equal to e की पावर एक्स, ये ग्राफ आ गया। और अगर तुम्हें जैसे मान लो बनाना है mod y is equal to sine x का graph, mod y is equal to sine x का ग्राफ, इंटरेस्टिंग लग रहा होगा, काफी मजा आ रहा होगा अगर अब तुम देख रहे होगे तो। Mod y is equal to sine x का, तो y is equal to sine x का ग्राफ कैसे आता है, देखो ये इस तरीके से साइन एक्स का ग्राफ आता है, ये आता है। तो जितने भी निगेटिव वाली चीजें उसको बोलोगे चल चल इग्नोर हो जाओ, तो इसको इग्नोर कर दिया, ये चल चल जाओ तुम लोग निकलो यहाँ से, तो ये निकल जाएंगे, ये सब सब निकल जाएंगे ये, है ना। तो ये सब निकल जाएंगे और जो भी ऊपर में बंदा बैठा है वो नीचे आ जाएगा, तो वो नीचे बैठ जाएगा, आ जाओ आ जाओ, ये बैठ जाएंगे, ये ग्राफ हो जाएगा, ये सब इग्नोर हो जाएगा, बस ये ऐसे करके गोल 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 गोल, है ना, ऐसे बढ़िया फुटबॉल फुटबॉल बन जाएंगे, दो चार फुटबॉल ऐसे बनते जाएंगे, या फुटबॉल फुटबॉल बीच बीच में गैप छोड़ते हुए फुटबॉल फुटबॉल बन जाएगा। क्लियर, मजा आ रहा। अब चले एक ग्राफ देखते हैं जिसमें कि तीन चार मॉड लगाएंगे तो मजा आएगा, नहीं अब इतना कुछ सीख लिए तो कुछ तीन चार मॉड लगाएंगे तो एक दमदार तरीके से बहुत मजा आएगा। हाँ सर मजा आएगा। अब देखिए इसके बारे में सोचना, कॉपी में खुद से ना ना अपने दम से बनाना, तो इससे ये लगेगा कि यार एक कॉन्फिडेंस आ रहा है सर, अब मजा आ रहा, अब लग रहा है कि कुछ कर रहे हैं अपन jee की तैयारी। इसके बारे में सोचना, विचार करना इसके बारे में। मॉड वाई लिखा हुआ है, फिर यहाँ पे लिखा हुआ है mod of sine of mod of x और एक्स के बराबर। मजा आ गया, मजा आ गया कि नहीं? सवाल देख के ही अलग लेवल का फील आना चाहिए कि यार तीन चार मॉड लग गए, अभी तो हम एक मॉड से डर लगता है ना, यहाँ पे तीन चार मॉड लग गए भाई, क्या करेंगे अपन, कोई दिक्कत नहीं। पहले साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, पहले जो है साइन एक्स का ग्राफ बनाना है, तो y is equal to sine x का ग्राफ आना चाहिए, पहले बेसिक ग्राफ आना चाहिए y is equal to sine x, ये बेसिक ग्राफ आना चाहिए y is equal to sine x का ग्राफ बन गया। अब तुम्हें किसका बनाना है, पहले क्या करो साइन मॉड एक्स का ग्राफ बनाओ। क्या बोले, साइन मॉड एक्स का ग्राफ बनाओ। तो साइन मॉड एक्स के ग्राफ के लिए मैंने बोला था इसको हटा दो, ये कोई काम के नहीं है। एफ एक्स की जगह एफ ऑफ मॉड एक्स अगर आप बनाओगे तो साइन मॉड एक्स का ग्राफ तुम्हें इस तरीके से मिलेगा। कैसे मिलेगा? जो जो यहाँ पे लिखा हुआ है वो सब यहाँ पे बनाने पड़ेंगे। क्या करना है, इसके अबाउट तुम इमेज ले लेनी है। तो इसके अबाउट तुमने क्या किया, इमेज ले लिया, सब इमेज ले लिया, हो गया काम, मजा आ गया। अच्छा अच्छा, अब जितने भी यहाँ पे लिखे हुए हैं निगेटिव में, तो उसको क्या करो, सबको ऊपर ले आओ। ये किसका ग्राफ है, ये किसका ग्राफ है, ये किसका ग्राफ है, बड़े भाई बड़े भाई ये किसका ग्राफ है, y is equal to है, ये साइन मॉड एक्स का ग्राफ है। मेरे भाई क्लियर हो रहा है? अब तुम्हें जैसे बनाना है mod of sine mod x का ग्राफ, तो मॉड वाली चीज में जो निगेटिव व्यक्तिगत है, निगेटिव व्यक्तिगत, तो जो निगेटिव व्यक्तिगत होते हैं वो क्या पहुंच जाएंगे, ऊपर की दिशा में। अच्छा अच्छा, ऊपर की दिशा में, तो ये सारे के सारे क्या आ जाएंगे, ऊपर की दिशा में। ये ये सारे के सारे क्या आ जाएंगे, ऊपर की दिशा में, मतलब ये यहां पहुंच जाएंगे, सॉरी ये वाला क्या पहुंच जाएगा, यहां पहुंच जाएगा, ये वाला कहां पहुंच जाएगा, ऊपर की तरफ। तो जितने भी होंगे ऊपर ऊपर तुम्हें पहाड़ दिखेंगे, ऊपर ऊपर पहाड़। तो mod of sine mod x का अगर तुम्हें ग्राफ बनाना था तो ये ऊपर ऊपर की तरफ पहाड़ आएंगे, ऐसे करके ऊपर ऊपर की तरफ, समझ रहे हो? तो ये ऊपर ऊपर की तरफ पहाड़ आएंगे। अब किसका ग्राफ बनाना है, तो पहले अपन ने बनाया साइन मॉड एक्स का, उसके बाद बनाया मॉड साइन मॉड एक्स का, उसके बाद अपन बनाएंगे अब अब फाइनल वाले में किसके बनाएंगे, मॉड के अंदर साइन ऑफ मॉड एक्स का ग्राफ कैसे बनेगा। तो जितने भी निगेटिव है तो उसको हटाओ, कुछ है ही नहीं निगेटिव, तो ऊपर है तो उसको लटकाओ, तो सारे सारे बहुत सारे फुटबॉल फुटबॉल बन जाएंगे अपने साथ, बन जाएंगे कि नहीं सारे फुटबॉल, देखो फुटबॉल फुटबॉल, ऐसे सारे बहुत सारे फुटबॉल बन जाएंगे। तो ये इसका आंसर है, यहीं पे बना हुआ है। तो ये मॉड साइन मॉड एक्स का अपन ने आज लेवल में बना लिया। डरने की जरूरत है? बिल्कुल जरूरत नहीं है, है कुछ भी जरूरत है? देखो सोचो इसके बारे में। तो मैं ऐसे तीन चार यहाँ पे लिख देता हूँ, खटाक से आज जाके बढ़िया से प्रिपेयर करके सारी चीजों को कंप्लीट करो, है ना। मजा आया होगा जितना भी हमने Function पढ़ा, जितना भी मैक्सिमम हो पाए। हाँ थ्योरेटिकली हमने बहुत सारी चीजें कवर की हैं। देखिए क्वेश्चंस वाइज तो तुम्हें और भी बहुत सारी चीजें लेनी पड़ेंगी, और भी बहुत सारी चीजें क्वेश्चंस तुम्हें अपने आप से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। बस कंसेप्ट वाइज मैंने हर चीजें डिलीवर कर दिया। क्वेश्चंस वाइज हो सकता है थोड़ी सी कमी हो, बट हाँ हमने क्वेश्चंस जो कंसेप्ट वाइज से जितने भी कंसेप्ट वाइज, चाहे वो ग्राफ से रिलेटेड हो, चाहे वो तुम्हारा मैपिंग से रिलेटेड हो, चाहे वो तुम्हारा डोमेन रेंज से रिलेटेड हो, है ना, चाहे वो Relation से रिलेटेड हो, चाहे वो Function इक्वेशन से रिलेटेड हो, हर एक की थ्योरी कंसेप्ट डेफिनेटली क्लियर होगा। एक आध सवाल देखिए, सवाल का वेरिएशन इतना सारा है ना कि कवर करना बहुत मुश्किल है, पर जितना मैक्सिमम हो पाया पीवाईक्यू के साथ वो सारा चीजें डिलीवर हो चुका है। अब तुम आज जाके इनको ट्राई करना, mod y is equal to, डरने की बात नहीं है, डरना कहीं है ही नहीं। अब देखो इनको ग्राफ को बनाना, फिर ऐसे लिखा हुआ है mod y is equal to लिखा हुआ है, अरे बाप रे, ई की power mod x into mod x, है ना। तब एक मजा है कि हाँ यार सजा टाइप नहीं लगना चाहिए, मजा टाइप लगना चाहिए कि हाँ कुछ कर रहे हैं। Next mod y is equal to आ गया मॉड के अंदर आ गया सिग्नम ऑफ एक्स आ गया, समझ रहे हो, mod y is equal to आ गया मॉड के अंदर सिग्नम ऑफ एक्स, है ना, मॉड के अंदर signum of x. Fourth number सबके ध्यान में मैंने बता दिया, एक बार अच्छे से रिवाइज करने के बाद फिर इस ग्राफ को बनाना तो बहुत मजा आएगा। अब जैसे मान लो लिखा हुआ है mod y is equal to, यहाँ पे लिखा हुआ है कॉस के अंदर माइनस ऑफ एक्स, तो mod y is equal to आ गया कॉस के अंदर माइनस ऑफ एक्स। फिफ्थ वाला, फिफ्थ वाला, फिफ्थ वाला ऐसे आ गया, y is equal to आ जाएगा मॉड ऑफ, यहाँ पे आ जाएगा टेन के अंदर, टेन के अंदर मॉड ऑफ एक्स। तो इन सबको, सभी को जितने भी तुम्हें यहाँ पे जितने मैं क्वेश्चन देते जा रहा हूँ सबको एक बेहतरीन लेवल में बनाते जाना। जितना हम प्रैक्टिस करें, हमने बोला ना जितना अपन करेंगे उतनी अपनी गेन होगी, उतना अपन सीखेंगे अपन, है ना। तो यहाँ पे अगर mod y is equal to आ गया फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स, अरे वाह, mod y is equal to fractional part of x. Fractional part of x का हमने ग्राफ बताया हुआ है, तुम्हें ध्यान नहीं है तो मैं फिर भी बना देता हूँ। यहाँ पे जीरो से लेके वन तक के बीच में आता है ग्राफ, इसका जो ग्राफ आता है जीरो से लेके वन तक, मैंने तुम्हें बताया था, इसकी पीरियोडिसिटी बताई थी कि फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ एक्स का जो पीरियड आता है वो वन के बराबर होता है, है ना। तो इसका ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है ये, है ना, ये वोडाफोन टाइप के इसके ग्राफ आते हैं, वोडाफोन, जैसे वोडाफोन, तो ये वोडाफोन का ग्राफ है ये, है ना, हो गया। अब इसमें कुछ निगेटिव तो है ही नहीं, कहाँ है निगेटिव, कुछ है नहीं, तो मॉड वाई में क्या हो जाएगा, बस नीचे की तरफ, तो ऐसे नीचे नीचे भी वोडाफोन बन जाएंगे, नीचे बस ये नीचे ये लोग बना भी दिया हमने, जैसे नीचे नीचे तुम्हारे ऐसे वोडाफोन बनते जाएंगे ये, तो नीचे की दिशा में क्या बन जाएंगे, वोडाफोन, तो ये नीचे की दिशा में वोडाफोन बन गए, समझ रहे हो, ऐसे तस्वीर बन जाएगी ये, है ना, आसान, ये रहे, मजा आ रहा। तो आई थिंक सारी चीजें हमने क्लियर करने की कोशिश की है, जितना भी हमने तुम्हें ग्राफ्स बताया, एक एक चीज हमने कोशिश की है। जैसे y is equal to, मैं फिर से एक बार रिकॉल करवा देता हूँ क्या क्या हमने बताया, ताकि तुम्हें क्लैरिटी आ जाए कि क्या हो सकता है। सवालों की प्रैक्टिस एक बेहतरीन लेवल में सॉल्व सॉल्व करिएगा। तो हमने जैसे तुम्हें बताया कि y is equal to लिखा हुआ है एफ एक्स, तो अगर एफ एक्स प्लस ए आ जाता है तो upwards, f x plus a, अगर एफ एक्स माइनस ए आ जाता है तो डाउनवर्ड्स। अगर y is equal to आ गया एफ एक्स, एफ एक्स की जगह f of x plus a हो गया left side, f x minus a आ गया राइट साइड, और एफ एक्स की जगह एफ ऑफ ए एक्स आ गया। अगर ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, कंप्रेशन, बड़ा आदमी है ना, कंप्रेस कंप्रेस। अगर ए की वैल्यू लेस देन वन आ गया, जीरो से लेके वन तक, एक्सपांड, बड़ा हो जाएगा। जैसे साइन एक्स का ग्राफ बताए थे, साइन टू एक्स का graph, sine x by two का ग्राफ, ठीक है, याद आ रहा होगा। ए इंटू एफ एक्स का ग्राफ बनाएंगे, अगर ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, जैसे टू साइन एक्स का ग्राफ बनाना है तो हमने पास क्या होगा, जो ग्राफ बना है बस ऊपर की तरफ ले जाओ। अगर one by three sine x का लेके आना है उसको नीचे चपका दो बस ये, तो एफ एक्स वाले ये था। अगर एफ एक्स की जगह एफ ऑफ माइनस एक्स का ग्राफ बनाना है तो जैसे कि मान लो इवन Function जो होते हैं वो वाले टाइप के आएंगे, तो इवन Function जो होते हैं वो वाले टाइप के आएंगे, इसका मतलब आ जाएगा symmetry about the y axis, या रोटेट अपन को करने ना वन एट्टी के अबाउट डिग्री, जिसमें कि वाई एक्सिस के अबाउट।
अगर एफ एक्स की जगह माइनस एफ एक्स का ग्राफ बनाओगे तो क्या आ जाएगा अपने पास, इमेज लेना है अबाउट द एक्स एक्सिस, अगर माइनस एफ एक्स का बनाओगे, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाता है minus of f of minus x, f x की जगह, मतलब वो ऑड Function होगा वो वाला Function, एफ एक्स की जगह minus of f of minus x, उसमें क्या होगा, या तो माइनस एफ एक्स लेना फिर एफ ऑफ माइनस एक्स, या फिर पहले वाई एक्सिस फिर एक्स एक्सिस, या फिर एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस, जो भी चलेगा। अगर y is equal to mod of f x का ग्राफ बनाना है तो जो भी नीचे वाला पार्ट है डिनोमिनेट, नीचे जो लिखा हुआ है y के निगेटिव वाले साइड का, उसको ऊपर लगा देना। अगर अपने को क्या बनाना है, y equal to mod f x का, अगर y is equal to f of mod x का ग्राफ बनाना है तो क्या होगा, जो लेफ्ट साइड में x एक्सिस के उसको इग्नोर मानना, और इसमें क्या करना, जो भी इधर साइड में लिखा हुआ है x के पॉजिटिव साइड में उसकी इमेज ले लेना। तो ये किसका ग्राफ बन जाएगा, y is equal to f of mod x का। मैंने बताया था mod of y is equal to f x का ग्राफ बनाना है तो अगर एफ एक्स का जो भी निगेटिव साइड का उसको इग्नोर मानना, जो भी पॉजिटिव साइड का लिखा हुआ उसको इमेज ले लेना, क्योंकि y की दो वैल्यूज आएंगी, है ना। इतनी सारी चीजें बनाएगी, इनको तुम ट्राई करना, जो जो क्वेश्चंस मैंने दिए इसको बहुत अच्छे से बनाना। जो भी प्रीवियस ईयर question है, खास करके जो लेटेस्ट के 21, 22, 23 और jee एडवांस के जो लेटेस्ट वाले, उनको जरूर जरूर ट्राई करना, डेफिनेटली तुम्हें बन जाएंगे। कोई दिक्कत आ रही होगी तो डेफिनेटली do comment कि यार ये चीजें सर होनी चाहिए, तो नेक्स्ट वीडियो में अपन ट्राई करेंगे कि उस चीज को लाने के भी। आई थिंक तुम्हें समझ में आ गया होगा जो जो टॉपिक हमने बताए, क्लियर क्रिस्टल क्लियर सारी चीजें बताई गई हैं, जो बेस्ट हो सकता रहा, है ना। तो अगर चीजें क्लियर है तो बता दियो कि यार सब कुछ क्लियर है, मामला बिल्कुल खतरनाक चला सर, एक एक चीज बारीकी से क्लियर हुई, बिल्कुल अपने को चमक गया, बिल्कुल सीके स्टार की तरह बहुत सारे ऐसे दिल बन जाए कि हाँ भाई हो चुका है ये, है ना, ये चीजें बन जाए कि हाँ भैया बहुत सर मजा आ गया, चीजें मजा आ गया तो बहुत बढ़िया। अगर कुछ चेंजेस चाहिए, कुछ लगता है कि कुछ डिफरेंट होनी चाहिए, तो डेफिनेटली नेक्स्ट वीडियो में अपन उस चीज़ में ला रहे होंगे। तो आज के लिए सेवा की समाप्ति करते हैं। बाय बाय ऑल, जय श्री राम, बाय बाय।